आप सभी लोग को नमस्कार, मैं अलोक सिंग, हाले मैंने भारती भूगोल पर अपने किताब लांच की, जो कि आफ्लाइन और ओनलाइन दोनों जगों अपलब्ध है, किताबों में भूमिका लिखी जाती जिसमें किताब के बारे परचे दिया जाता है, भूमिका के नीचे मै एक ऐसी वीडियो क्लास बनाओ, जिसमें सरसरी तोरपे में पूरे भारती भूगोल को समझाते हैं, पढ़ा दूँ, मेरा मकसद यह था कि एक ऐसा 15-16 घंटे का वीडियो क्लास बने, जिसको किसी भी परिच्छा से पहले आप कम समय में पूरे भारती भूगोल को रिवाइ नहीं देंगे, भले ही आप मन लगाके पढ़ रहा हैं, पसंद भी कर रहा हूं, लेकिन रेटिंग और रिव्यू नहीं देंगे, सजेस्टन में नहीं जाती है, तो आप सभी लोगों से मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि जो लोग भी आप किताब को खरी दिये, तो डिलि पार्तियोग महादीव के उत्तरी सीमा पर नविन वलित परोत्तों की एक सरिंखला दिखाए देती है, इसके अंतरगत उत्तर में हिमाले, उत्तर पस्चे में हिंदकुष, और पूरुत्तर भारत में, यानि पूर्वी भाग में पूर्वांचल पहाडियां इस्थे थे थे तीन तरफ से कोई किसी भी महादीव का वह भाग जो तीन तरफ से जलराशी से घीरा होता है या समुद्र से घीरा होता है, उसे हम प्रायदीव कहते हैं, भारती प्रायदीव पूरी भाग में बंगाल की खाड़ी, भारत का जो दक्षडी हिस्सा है, पूरी भाग में बंग कगतार पतला होता जाता है जिससे हिंद महासागर दो सीर्ष समुद्रों में बट जाता है यानी विभाक्ट न हो जाता है पूरती प्रहदीप का जो तक्षरी छोर है वो अंतरीप की रूप में है अंतरीप क्या होता है भारती प्रायदीप का जो एकदम धुर सुदूर दक्षली छोर है वो अंतरीप की रूप में है अंतरीप किसी भी प्रायदीप का वह अंतिम बिंदु होता है जहां पर तीनों समुद्र आपस में मिल जाते हैं यह वह स्थान होता है जहां से पूर्व दिशा में सूरज समुद्र में उगते हुए दिखाए देता है और पस्ची में समुद्र में दूगते हुए दिखाए देता है ऐसे छेत्रों को हम अंतरीब कहते हैं उधाराण के लिए भारत पी अंतरीब का नाम है अंतरीब को हम अंगर गम स्रिंग खलाओं और दक्षण में हिंद महासागर से घिरे इस एसी आई भूखंड को भारती उप महादुईप की संग्या दी जाती है भारती उप महादुईप के अंतरगत कुल साथ देश हैं यहाँ पर साथ देशों के नाम लिखे हुए हैं जो कि बहुत डिटेल में आ कि अच्छिड में हैं जैसे भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भुटान, बंगलादेश, स्रिलन्का और मालदीव यानि जो भारत के साथ साथ बिल्कुल में पहले हों है इसमें म्यामार को हम नहीं सामिल कर सकते हैं क्योंकि म्यामार क्या है है हिमाला के बहार स्थित है जो पू मिला हुआ है ऐसे तो भारती उप महाद्यूप में उसी इसे को सामिल करेंगे जो इस छत्र चाया के नीचे है तो यह साथ देश है जो भारती उप महाद्यूप के अंतरगत आते हैं भारत की अवस्थिती कैसी है थोड़ा साम देख लेते हैं भारत की अवस्थिती इसको आप थोड़ा ऐसे समझ सकते हैं यहां पर आप देख पा रहे होंगे यह ब्लू कलर से भारती प्रायवडी बना हुआ यहां पर भारत है अक्छांसी तृष्टी से यह जीरो डिग्री अक्छांस रेखा को विश्वत रेखा कहते हैं और जीरो डिग्री देशांतर जो कि लंदन की ग्रीन विश्वत से होकर गुजरती है तो जीरो डिग्री देशांतर रेखा कि पूरु में जो गोलार्द हैं उसे हम पूर्वी गोलार्द करते हैं और उसके पस्चिम में जो है उसे हम पस्चिमी गोलार्द कहते हैं तो देशांतरी दिरिष्टी से भारत पूरी गोलार्द का देश है। इसी तरह से 0-degree अक्छांस रिखा पृत्वी को दो भागों बाड़ती है। उत्तरी गोलार्द और दक्षडी गोलार्द। 0-degree अक्छांस रिखा को हम विश्वत रिखा भी कहते हैं। तो अक्षानसी द्रिश्ची से आप देखें तो भारत उत्तरी गोलार्द में है जब कि देशांतरी द्रिश्ची से पूरी गोलार्द में है यहां पर आपको यह थोड़ा से समझने की जूरत है यहीं पर तो अभी तो आपने इतना समझ लिया कि भारत पूर्वी और उत्तरी गोलार्द में इस्तित है जो बुलू कलर से लाइन में ने बना रखी है ना तो यह पूर्वी और उत्तरी गोलार्द में इस्तित है यहां पर आ समझ लिजे कि जीरू डिगरी देशांतर रिखा है इसके पस्ची में जो देशांतर होते हैं यह ब्लैक कलर से रिखा हैं खिची यहां कहीं भी प्रस्चमी देशांतर रिखाओं का जिक्र नहीं होगा भारत का देशांतरी विस्तार की बात कर रहा हूं इस अंदर में हमेशा पूर्वी देशांतर का ही जिक्र होगा क्योंकि पूरा का पूरा भारत पूरा भारत पूर्वी देशांतर में है इसी तरह से भा अब्बे डिग्री उत्तरी और नब्बे डिग्री दक्षडी तो भारत चुकि उत्तरी अक्षांसों में इसलिए भारत का अक्षांसी विस्तार हमेशा उत्तरी अक्षांस से उत्तरी अक्षांस से उत्तरी अक्षांस तक होगा इसमें कहीं भी दक्षडी अक्षांस का जिक्र नहीं आएगा दिशांतर रिखाएं जैसे जैसे पूरब मेर जाएंगे उनकी numbering बढ़ती जाती है जैसे एक दिग्री दिशांतर दो डिग्री दिशांतर तीन दिग्री दिशांतर चार 2 boundary इसी तरह से होते हुए आ जाएगा आज़ायगा 68 डिग्री देशांतर 68 डिग्रीं देशांतर की और पूरव में आएगा तो आजाएगा शंतानबर पूरव में चलते जाएगे तो पहले 68 आएगा एक, दो, तीन, चाहर होते हुए, पहले 68, फिर 97, थोड़ा सा समझने के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि अक्सर लोग अक्षान, देशान, तरुक याद करते करते ठक जाते हैं, और समझ नहीं पाते हैं, क्यों हम इसा बता रहे हैं, थोड़ी दिर में आप समझ जाएंगे, इ आठ दिगरी उत्तरी से होते हुए, एक समयसा आएगा, कि 37 दिगरी उत्तरी पर पहुंच जाएंगे, कितने, 8 दिगरी उत्तरी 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 पहुंच जाएंगे, इसी तरह होते हैं, आप 90 दिगरी उत्तरी उत्तरी पहुंच जाएंगे, इस तरह से अक्षान अरत हैं को हम थोड़ा समस्ते हैं भारत मान लेते हैं ये डेशांतर जीरो डिगरी देशांतर रेखा इस तरह से होते हुए जब आप पूर्व में आएंगे तो एक डिगरी पूर्वी दो डिगरी पूर्वी तीन डिगरी दस डिगरी पूर्वी होते हुए आप यहां पर आ जाएंगे तो भारत का जो पस्मी छोर है वह 68 दसमलो 7 डिगरी पूर्वी देशांतर समझ गें तो भारत का पस्मी छोड आर्षट से दसमलो 7 डिगरी पूर्वी देशांतर से भारत सुरू होता है और किस देशांतर पर आके खतम होता है 97.25 डिगरी पूर्वी देशांतर पर आकर भारत खतम हो जाता है देशांतरी विस्तार की बात कर रहा हूँ थोड़ा समझने के लिए अगर आर्षट साथ से 97.25 तक गिंती करेंगे काउंटिंग तो भारत का देशांतरी विस्तार कितने देशांतरों के मद्ध है भारत का देशांतर आजाएंगे भारत का देशांतरी विस्तार 30 देशांतरों के मद्ध है आर्षट से आप काउंटिंग करेंगे 97 तो लगभग लभग 30 देशांतरों का अंतर दिखाए देगा इसी तरह से 0 डिग्री अक्षांस रिखा जिसे हम क्या कहते हैं विश्वत विश्वत स तो मुख्य भूमी का भारत की मुख्य भूमी का जो दक्षडी बिंदू है यहां पर यह किस अक्षांस परिस्तित है 8.4 उत्तरी अक्षांस यानि 0 से आप उत्तर की तरह बढ़ेंगे तो पहले 1 आएगा 2, 2 डिगरी, 3 डिगरी, 4 डिगरी इस तरह से 8.4 डिगरी उत्तरी अक्षांस जहां पर है वहीं पर भारत का सबसे दक्षेड़तम छोड़ा है मैं बात कर रहा हूं भारत के मुख्य भूमी का दक्षेड़तम छोड़ा है भारत का जो सबसे उत्तरी छोड़ा है भारत खतम कहां पर होता है उत्तर में शुरू तो होता है अक्षांसी विस्तार अगर आप 8,4 उत्तरी अक्षांस से 37,6 उत्तरी अक्षांस की काउंटिंग करेंगे, जैसे ये वाली काउंटिंग किया, तो ये वाला विस्तार भी, यानि अक्षांसी विस्तार, जिस तरह से देशांतरी विस्तार, 30 देशांतरों के मद्ध है, उसी तरह से भारत का अक्षां अक्षांस से विस्तार भी 30 दिसांतरों के मद्ध है ध्यान देजेगा यह तो हो गया अक्षांस दिसांतरों का विस्तार नंबर की कहां से कहां सुरू होता है आपने देख लिया आप आए हम इसको थोड़ा सा इसके दोरा समझते हैं यह सब जो डिटेल है कुछ नया नहीं जो मैं बता रहा हूं यही से बता रहा हूं आप यह मैं सुझेगा कि गुरुजी तो बिल्कुल अपनी बुक को दिखाना ही नहीं चाहते पढ़ाते जा रहे हैं यही सब मैं बोला था भी लेकिन यहां पर खड़ा होके अगर मैं इस मेरा मक्सद यहां लाइन को पढ़ाना नहीं है पढ़ा रहा हूं वही तो अभी जो मैं पढ़ा रहा हूं यह सारा कुछ वेवरंड जो देख रहा है वही मैं बताऊंगा यह है आपका भारत है ना अब हम पहले अक्छान से विस्तार देख लेते हैं भारत का जो अक्छान से विस्तार देख लेते हैं भारत का जो अक्छान से विस्तार है यह अक्छान से रेखा है कौन से रेखा है इस अक्छान से रेखा का नंबर क्या है आठ चार उत्तरी अक्छांस तो भारत की मुख्य भूमी का जो दख्षडतम बिंदु है वह आठ दस्मलों चार उत्तरी अक्षांस परिस्थित है अभी आपने देखा कि भारत कहां है विश्वत रिखा कि उत्तर में और विश्वत रिखा कि उत्तर में हमें सा उत्तरी अक्षांस ही आएगा तो भारत की मुख की भूमिका दक्षडतम बिंदु कन्या कुमारी है जो कि आठ चार उत्तरी अ च्छांस परिस्थित है इसी प्रकार भारत हां लेकिन भारत के आज पास कुछ दूइब भी है यह तो मुख के भूमिकाओं दक्षणतम बिंदु है लेकिन अगर दूइपों समय भारत का दक्षणतम बिंदु आप देखें तो इंद्रा इंद्रापॉंट ड्क्षणतम बिंदु क्यों हो गया है इसलिएए क्योंकि इंद्रापॉंट 6 something चार उत्तरी अक्षांस पर अगर आप विश्व सुरत्रेका से उत्तर की तरब चलें विश्व सुरत्रेका से तो तो पहले 6 चार आयेगा या पहले 8 चार, नोटिस करिएगा, विश्वत रिखा से आप उत्तर की तरफ चलें, एक डिगरी उत्तरी, दो डिगरी उत्तरी, तीन डिगरी उत्तरी, यानि विश्वत रिखा की ज्यादा नजदी कौन सा है, इंद्रा पॉइंट, क्योंकि ये 6 चा भारत भी कर सकते हैं. तो दुपों समय भारत का दख्षिडतम बेंदु इंद्रा पॉइंट ये इंद्रा पॉयंट से जा अंडमाण निकुपार दुफ का जो सबसे दुफड़तम तुप उसे हम कहते हैं। इंद्रा पॉयंट ग्रेट निकुबार पर ही इस्थित है। पहले इसे पिगमेलियन पॉइंट या पार्शन पॉइंट कहा जाता था इंद्रा पॉइंट को पहले पिगमेलियन पॉइंट या पार्शन पॉइंट कहा जाता था अब हम देखते हैं कि वास्त्विक दूरी इंद्रा पॉइंट और कन्या कुमारी का विश्वत रिखा से कितना है है यहां पर वही चीज में जो अभी आपको बताया आप देखेंगे सेम बाते हां पर लिखी हुई है तो ऐसा नहीं है कि खास करीब पहला अध्या है तो बिल् विश्वत रिखा से इंद्रा पॉइंट की दूरी 876 किलोमेटर है और कन्या कुमारी 899 किलोमेटर है यानि विश्वत रिखा से ज्यादा नजदी कुन सा है इंद्रा पॉइंट क्योंकि 876 किलोमेटर ही है और कन्या कुमारी या पेक्छा की दूरी पर 899 किलोमेटर दूर ह अब भारत का हम उत्तरी बिंदु देखते हैं भारत का सबसे उत्तरी बिंदु अभी तो हमने दक्षडी बिंदु पर बात की मुख्य भूमी पर दक्षडी बिंदु और दीप समुहों समय दक्षडी बिंदु पर देखा भारत का सबसे उत्तरी बिंदू, यहां पर है भारत का केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख, यहां से शुरू होता है और यहां तक आता है, यह पूरा है भारत का केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख, भारत का सबसे उत्तरी बिंदू, इंद्रा कॉल है, जो कि केंद्र प्रदिश लद्दाख में सियाचीन ग्लिसियर के उत्तर में एक परवती दर्रा है इंद्रा कॉल क्या है यह परवती दर्रे का नाम है के जब आप भारत का उत्तरी विस्तार देखते हैं अकछांसी विस्तार तो 37 nah 6 6 से यहां पर जाता है उत्तरीुंच से भी देके तो भारत का सबसे उत्तरी sì हा तक जाता है क्योंकि यह 10 पा कि पीयोकर की कभजे में है तो है भारत का उत्तरी बिंदू वास्तों में तेरेस्ट उत्त diagnosis है लेकिन भारत के नियंहें नहीं होने के चलते भारत का उत्तरतम और इंद्राकाल को मानते हैं क्योंकि लड़ाक में स्याचिंग स्याचिंख ड्लेस ये принद्में इस्थिदी पर्वती दर्रह है भारत के पहुंच में है भारत का पस्जमी की विंद्व देखते हैं सभेरा गुजरात में जिस तरह से यह अब तरह से ही प्रएदिफ इसी तरह से अब 2- झोटे प्रएदिफ देखते हैं उत्तरी कच्यप प्राइदुभ fear love बुकल पूरी तॉर से ब हुआ ऐसेंक कच्यप और regret लोग इस गौहार मोटी भी कहते हैं इसको गौहार मोटी है गौहार मोटी कहते हैं गौहार मोटी नहीं हो सकता है तो बाष्ट का जो पस्मी छोर है गुहार-मोती 64 Tack पूर्वी देशान्तर पर भाय्त का जो पूर्वी छोर वह 2795 पूर्वी देशान्तर प्रिस्थित है अब भारत का जो सब्समी बिंदु है गुहार-मोती सब सबसे पूरों चल पड़िस में धारातल लुशार के बीच वास्त्रविक दूरी अपायं पूर्वी बिंदो और प्र सर्मिव दूरि कितनी है 2933 किलोमेटर जब कि आप सब से दक्षडğin बिंदू और उत्री बिंद्द ॏ ने 1 004 कि इसाया झाल विस्त्री जादा है धरातल पर किलोमेटर की बात कर रहा हूं 3214 किलोमेटर है जब कि पूर्वी और प्रस्चिमी विस्तार भारत का 2933 किलोमेटर यह है ऐसा क्यों एक आपको विरुदा भास यहां पर लगा होगा जब भारत का देशांतरी विस्तार कितने है भारत का देशांतरी विस्तार और ती सबस्क्राइब आपको दिशांतर के मध्यैनिकर भारत का benefit विश्तार समान है ये वाला भाग 30 देशांतर की मद्धे और ये वालब भाग 30 अक्छांसों की मद्दे तो जब अक्छांसी और देशांतरी विश्वतार समान है तो धरातल पर वास्तिरीक दूरी अलग-लग क्यों है इसका जबाभ आपको यहां पे मिलेगा यह जीरो डिग्री अक्षान से रिखा जिसे हम विश्वत रिखा कहते हैं यह देशानतर रिखाएं देशानतर रिखाएं उत्री धुरू से दक्षडी धुरू तक खेची गई कालपनिक रिखाएं प्रतिक देशानतर रिखाएं उत्री धुरू से दक्षडी धुरू तक खेची गई कालपनिक रिखाएं प्रतिक देशानतर रिखाएं उत्री धुरू से शुरू होता है दक्षडी धुरू पर जाकर समाप्त होता है यानि धुरू पर देशानतर रिखाएं आपस में मिल जा बना है मैंने आप Bennett बना दिया ठीक है यह भारत भारत उत्तरी गोलार्थ में स्थित है और जैसे आप विश्वत रेखा से द्रुँ उत्तरी द्रुग की तरब जाएंगे तो विश्वत रेखा से द्रुग की के बावजूद चुकि भारत उत्री गोलार्द में है तो देशांतरों की बीच की दूरी घरते चली जाती है यही कारण की धरातल पर भारत के पस्मी छोर और पूर्वी छोर के मद्द की दूरी केवल 2933 किलोमेटर ही पाई जाती है जबकि आक्छांस रिखाओं के साथ ऐसा है बात का आक्छांसी विस्तार भी 30 अक्छांसों के मद्द है लेकिन अक्छांस रिखाए एक दूसरे के समानांतर खिजि जाती है यह कहीं भी आपस में मिलती नहीं है आपस में बराबर दुरी बनाया रखती है यही औराण है कि जहां देशांतर रिखाओं की लंबाई ब बिल्कुल बराबर हैगी 360 संत्रों की अक्षांस रेखा नहीं है अक्षांस वृत्त के समान होते हैं यह पृत्वी को चारों तरफ से गोल गोल घेरे हुए है और एक दूसरे के बराबर दूरी पे है पृत्वी गोल है सौभाईक रूप से जैसे जैसे विश्वत रेखा से द झुटरों की और जाने पर अक्षांस वृत्या रेखा की लंबाई घर्ति चली जाती है जबकि देशांतर रेखां के साथai साले होता तो भारत का देशांतरी जो अक्षांसी विस्तार भी 30 अक्षांस के मद्द है≤ लेकिन अक्षांस रेखाय हैं समान दूरी पर होती हैं यहां पर बात मैंने भी बताई हो यहां पर लिखा हुआ है अब यह भारत के चतुर्दिक अंतिम सीमा बिंदु हैं जिनको आप किताब में देख सकते हैं आगे चलते हैं कि ग्लोब पर किसी स्थान का अक्षानसी मान हम कैसे ग्याद करते हैं कैसे डिगर एक्षांस पर है या फिर 45 डिगर एक्षांस पर यह कैसे ग्याद करते हैं कैसे पता करेंगे कि कोई इस्थान किस अक्षांस पर इस्थित है कौन सा इस्थान किस अक्षांस या किसी इस्थान का अक्षांसी मान क्या है देखिए पृत्वी पर किसी इस्थान का अक्ष कि खा रहा हूं अब उस इस्थान का अक्छांसी मान ग्याद करने के लिए हम प्रित्वी की केंद्र तक एक रेखा खीचेंगे तो प्रित्वी की केंद्र पर जो कोंड बनेगा अगर 45 डिगरी का कोन बन रहा है तो वही उस स्थान का अक्छान सी मान इसी तरह से निकाला जाता है किसी स्थान का अक्छान सी मान धर्ती की केंदर भाग में बने कोन से ग्याद किया जाता है कैसे किया जाता है जैसे किसे भी स्थान का अक्षांसी मान ग्याद करना है तो पहले उस स्थान को पृत्वी की केंदर से मिलाने वाली रेखा कीचेंगे उस स्थान को पृत्वी की केंदर से मिलाने वाली रेखा और विश्वत रेखा के बीच जो कोडी मान बनता है, वही उस स्थान का अक्छांस ये मान होगा इस चित्र में किसे स्थान की भूमद रेखा जे कोडी दूरी यहाँ पर 45 डिगरी दिखाई गई है अब इस कोड़ी दोरी पर जितने भी इस्थान होंगे उन्हें मंदली में रेखा 45 दिगरी उत्री एक चांस होगी जैसे कोड़ी दोरी 45 है तो यहाँ पर जितने भी इस्थान होंगे इस रेखा पर जैसे ये इस्थान 45 डिगरी उत्रिक छांस पर है ये भी 45 पर है ये भी या नहीं ये सभी स्थान किस कोड़ी दोरी पर है पृत्वी की केंद्र से यह सभी स्थान 45 जगरी की कोड़ी दूरी पे हैं आप कहेंगे कि सर यह तो दूर दिख रहा और यह तो पास दिख रहा है नहीं पृत्वी पलेट की तरह चिपटी नहीं है पृत्वी फुटबॉल की तरह ऐसे गोल है जब आप इसको गोल समस्की कल्पना करेंगे न तो ये सभी पृत्वी केंद्र से समान कोड़ी दूरी पर आपको दिखाये देंगे क्योंकि पृत्वी ऐसे गोल है यानि ये बाहर की तरह पैसे फैले हुए हैं तो समान कोड़ी मान वाले इस्थानों को मिलाने वाली इस्थानों को मिलाते हुए अगर आप रेखा खिश देंगे तो वो एक समान अक्छांस पर इस्थित हैं इसका मतलब यहाँ पर बाकी बाते लिखे हुए हैं इस तरह से हम किसी विस्थान का अक्षांसी मान ग्याद कर लेते हैं अब भारत के अक्षांसी विस्थार का प्रभाव हम देखेंगे भारत के अक्षांसी विस्थार का प्रभाव इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि हम या तो इसको पढ़ें लेकिन हम आपको चुकी किताब पढ़ने मक्सद नहीं है तो हम मैप के पास जाते हैं थोड़ा सा एक मैप है भारत के अक्षांसी विस्तार का प्रभाव इससे देखते हैं है ना जो साथे तेज डिगरी उत्तरी अक्षांस है हमने कहा कि भारत विश्वत रिखा के उत्तर में स्थित है पहले एक डिगरी एक्षांस दो डिगरी एक्षांस तीन डिगरी एक्षांस इस तरह से होते हुए हम उत्तर की तरह बढ़ेंगे तो एक समय आएगा कि हमें कौन सा अक चांस रेखा है वो भारत के बीचों बीच आठ राज्यों से होकर गुजरती है गुजरात राजस्थान में छोड़ा से गुजरती है गुजरात राजस्थान मध्यपदेश चत्यसगड जारखंड पस्चिमंगाल एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ त्रिपुरा और त्रिपुरा से होकर गुजरती है हालाकि इसमें थुद्धा सा गवड़ हो गया तो साधे तेज दिगरी उत्तरी अक्षानस से कहते हैं साधे तेज दिगरी उत्तरी साधे तेज दिगरी उत्तरी अक्षानस को हम करकर रेखा कहते हैं इसी तरह से दक्षडी गोलार्थ में साधे तेज दिगरी दक्षडी अक्षानस यह तो उत्तरी एक्षांस है दक्षडी गोलार्द में 35.30 डिगरी दक्षडी एक्षांस को हम मकर रेखा करते हैं 35.30 डिगरी उत्तरी एक्षांस जो करक रेखा है यह भारत के बीचों बीच आठ राज्यों से होकर गुजरती है पस्चि मंगालों तिरपुरा की बीच यह बांगला देश से होकर गुजरती है करक रेखा की सबसे ज़्यादा लंबाई मध्य प्रदेश में है इसकी सबसे कम लंबाई राजस्थान राज्य में है पस्ची में सबसे पहले गुजरात राज्य में प्रोश करती है पूरु में सबसे पहले ये मिजुरम राज्य में प्रोश करती है करकरेखा पर इस्थित राजधानी का नाम राची है बाकी वहाँ डेटेल में आप देखेंगे कि करकरेखा के समयी पस तिस्ति कौन कौन से शहर है वो लिस्ट आप देख लेंगे थोड़े दिर में तो एकमात राजधने जो बिल्कुल करकरेखा पर उसका नाम राची है करकरेखा भारत की बिल्कुल बिचु 20 से होकर गुजरती है करकरेखा और मकररेखा प्रभाव क्या डालते हैं यह है पृत्वी पृत्वी सूर की चारुतरब 365 दिन में एक चक्कर लगाती है दूसरा काम क्या क्या करती है अपने अक्षपर 3.5.30 डिगरी जुकी होई है कितनी जो करकर मकर कमान है यह है करकरेखा यह क्या है साढ़े तेज डिगरी N N मतलब उत्तरी और ये हैं मकर रेखा ये हैं साढ़े तेज डिगरी दक्षुरी तो पृत्वी दो काम करती है विशिस्ट पहला विशिस्ट काम क्या करती है कि सूर की चारोत रुप 365 दिन में एक चक्कर लगाती है एक साल केते हैं दूसरा विशिस्ट काम करती है कि अपने अक्ष पर 35 दिगरी जुकी हुई है इन दोनों के चलते प्रभाव ये पैदा होता है कि पृत्वी इस्थिर्ट है नहीं अपना स्थान बदल लिए सूर की चारोत तरफ सूर बीच में और जुकी हुई भी है तो सूर की जो लंबोत किरणे हैं वो विश्वत रिखा पर इस्थाई नहीं रहती है साथ पृत्वी जुकी हुई है सूर की लंबोत किरणे करक और मकर रिखाओं के बीच विचलन करती हैं एक साल में कैसे विचलन करती है चो महीना में सूर की लंबवत किरणे में जानते हैं क्या होती है जब आप मैई जुन में यहां कहीं भी इलाबाद बनारस पतना बोपाल जबलपूर दिल्ली आसपास कहीं भी खड़े होते हैं तो आप देखते हैं कि जुन या मैई के महीना मे कैसे तिर्शा डूब जाती है तो सूर की लंबोत किरणे कभी उत्री भाग में चमकती है और कभी दक्षडी यानि सूर की लंबोत किरणे करक और मकर रेखा के बीच विचलन करती है कभी करक रेखा पर चमकती है कभी मकर रेखा पर यह घटना साल भर एक साल के दौरान होत यह हो गये चाम्हीने विश्वत रेखा पर आ जाती ए तीन महीने में कर के रेखा से वापस विश्वत रेखा पर आ यह भिर तीन महीन एंते मरतती है और अजयसा कौन सुर्य की लबवत पीरणे तो जब सुर्य उत्तरी गोलारद में ग्रेश रही होती है और सतुर की लंबोत केड़ें म franchise प्राप्ट करते हैं वही你在 दूब थोड़ा सा मिलना शुरू होता है ठंडे की दिनों में आप देखते हैं साड़े तीन बजा पौने चार बजा लगता है कि अभी प्रकाशी नहीं दे रही है टेपरिचर मिलना बंद हो जाता है लगता हो बहुत लेट से उठा जो धूब भी नहीं ले पाया क्यों क्यो करकर रेखा यहां पर बीचों बीच ऐसे गुजरती है तो यहां पर और जब कि शूर की लंबवत के लिए कहां पड़ रही है मकर रेखा पर पड़ रही है इसलिए उस समय सीतरी तुमें यहां पर ठंडी पड़ती है और यहां पर यानि आस्ट्रेलिया में जिस समय हमारे भारती उपमादुईपा और आजपास के छेत्रों में ठंडी कम उसम होता है। ठीक उसी समय आस्ट्रेलिया में बहुत भैंकर गर्मी पढ़ रही होती है। आप एक नोटिस करेंगे कि गर्मी की दिनों में एकसर क्रिकेट होता है। भारत में नहीं होता है, कहा होता है। तो उस समय ICC कोई भी क्रिकेट प्रत्यों कीता भारत में नहीं करवाते हैं। क्रिकेट खेलेगा इसलिए अब देखते होंगे कि गर्मी की दिनों में वो प्राय आस्ट्रेलिया और सौथ अफरीका में क्रिकेट मैच के आजजन करवाते हैं ताकि आराम से खेल सके तो सूर की लंबोत केड़ें कर्क और मकर रेखा के बीच दोलन करती हैं विचलन करती है इसलिए इन छेत्रों को हम क्या कहते हैं उस्र कटिबंद कहते हैं यह गर्म छेत्र होते हैं कर्क और मकर रेखा के बीच जबकि कर्क और मकर रेखा के जो बाहर के छेत्र हैं इसे हम क्या कहते हैं उपोस्र कटिबंद कहते हैं क्या कहते हैं यह उपोस्र और यह उपोस्र इस भारत के अक्षांसे विस्तार का प्रभाव बता रहा था, तो जो कि विश्वत रिखा से साड़े तेज डिगरी अक्षांसों के मर्दे का छेत्र उस रड़कटी बंद है, और करक रिखा भारत के बीचों बीच आठ राज्यों से होकर गुजरती है, यही कारण है कि करक रिख कि दक्षिड का भारती छेत्र हो के रूकटी बंद के अंतर expelled आता है, और करक रिखा कि उतर का यहारती रूतर पोर्यकट से यह क्षांसी विस्तार का प्रभाव करक रिखा कि समी प्रिश्थित अलग-अलग राज्यों के सहर हैं है नोग गुजरत कि राजस्थान के प्रित्वी भारत का देशांतरी विस्तार का प्रभाव हम देख लेते हैं बड़ा मज़ेदार है यह भारत का देशांतरी विस्तार तीज देशांतरों की मत्थ है अधा पूर्वी से लेकर संतान बिदस मेलों दो पांच पूर्वी प्रित्वी भारत का देशांतरी विस्तार कितने देशांतरों के मत्थ हैं प्रित्वी एक चकर अपने अक्ष पर लगाती है अपने एकसेस पर एक चकर कितने दिर्म लगाती है 24 घंटे में और कितनी दिर्शानतर रिखा हैं प्रित्वी पर 360 कोई भी गोल वस्तु में कितनी डिगरी होती है 360 डिगरी, तो हर एक डिगरी के अंतर पे, हर एक डिगरी के अंतर पे, देशांतर रिखाएं खिची गई हैं, हर एक डिगरी के अंतर आल पे ऐसे, जो दुरो से चलती हैं, दुरो पे मिल जाती हैं, 360 देशांतर रिखाएं, कितनी हैं, 360, पृत्वी 24 गंटे में 360 देशांतर र कि 30 देशांतर घूमने में पृत्वी को 120 मिनट का समय लगता है 120 मिनट मतलब दो घंटा यानि भारत को भारत में यानि कि भारत का जो पूर्वी छो रहा है और परस्वी छो रहा है उसके बीच कितने का समय अंतराल है कि अगर और उरण्छल प्रदेश का जो पूर्वी बिंदु है यहाँ पर 5 बजे समरा होगा तो गुजरात में समरा कितने बजे होगा साथ विजए होगा दो घंटे का अंतर है ये है ना तो क्या और अंतिर प्रदेश और गुजरात का समय अलग-अलग हो सकता है नहीं एक ही देश में अलग-अलग राज्यों में घड़ियां अलग-अलग समय बताएंगी तो देश भर में समस्या पैदा हो जाएगी इस समस्या से कैसे बजा चाहें इस समस्या से बचने का सबसे अच्छा उपा है कि ये कौन सा देश अंतर है संतान्व दसमलो दो पांच पूरवी देश अंतर ये कौन सा देश अंतर है कि भारत के बीचो बीच जो दिशांतर रिखा गुजरती है ठीक भारत के मद्ध में उसी को प्रधान भारत का प्रधान समय रिखा माल लिया गया भारत के बीचो बीच देखिए यहां से यहां और यहां से एकदम बीचो बीच है यह भारत के बीचो बीच गुजरने वाली द पूर्वी देश आंतर पर जो समय होगा वही पूरे देश का समय होगा अब 18.000 पूर में यह का समय है यह कैसे पता चलेगा यह लंदन से गुजरने वाली जी रौ्दि देशांतर डिखा लंदन से गुजरने वाली zero degree देशांतर रिखा लंदन की green वीच से गुजरती है लंदन के green वीच से इसको हम अंतरास्ट्रिय मानक समय रिखा कहते हैं क्या कहते हैं अंतराष्ट्री मानक समय रेखा इसे हम ग्रीन वीच में टैम भी कहते हैं कुछ खान को सारद करते हैं चयां पहस्यमी गोलारत को या फिर पूरी गोलारत के देश तो दुनिया की सभी देश ग्रीण वीच मिन टाइम या निया थाए अपने समय भारत करते हैं भारत के कितना दूर है वहारत की से exit States better पूरुवी देशांतर पर समय होगा वह पूरे देश का समय होगा तो भारत की देशांतरी दुरी मानी गई साड़े 22 से डिगरी पूरुवी देशांतर अब साड़े 82 डिगरी पूरी दिशांतर पर समय कैसे ग्याद करेंगे पृत्वी को एक दिशांतर घुमने में 4 मिनिट का समय लगता है तो पृत्वी को 85 डिगरी घुमने में आप निकालेंगे तो 5 घंटा 30 मिनिट का समय लगता है पृत्वी को 85 डिगरी दिशांतर घुमने में 5 घंटा 30 मिनट का समय लगता है चो कि भहारत पूर्वी गुलार्द में है इसलिए भारत का समय आगे होगा जो देश लंदन या Greenwich से पस्वी गुलार्द में है उनका समय लंदन से पीछे होगा लेकिन जो भी देश लंदन से पूर्वी दिशा में है यानि पूरी गुलार्द में हैं, उनका समय लंदन से आगे होगा, तो भारत का समय जो है, लंदन के समय से सारी 5 घंटा आगे है, अब लंदन में जो समय होगा, जो भी बज़ रहे होंगे, वहां से अपनी देशांतरी दूरी के अधार पर, इसी अधार पर सभी देश अपना समय निर्धारित करते हैं, यही कराणे कि जब आप होटलों अगर होगे हो जाते हैं, तो लंदन में जो समय हो रहा है, उसे जरूर बताने वाली घड़ी टंगी रहती है, हलां कि कई देशों की रहती है, लेकि लंदन वाली जरूर हो हाँ पर रहती है, क्योंकि सभी देश लंडन यानि Green विष से अपनी देशांतरी दूरी के अधर पर समय निकाल देते हैं यानि कि अगर भारत में 10 बज़ रहे हैं सुब्हके सिंपल सी बात है भारत में अगर सुबख दस बज़ रहे हैं तो लंडन में कितना बज़ रहोगा सुबख के साथे चार बज़रे होंगे क्योंकि भारत के समय आगे हैं और लंदर के समय पीछे हैं यह भारत की देशांतर विस्तर का प्रभाव कि देशांतर रिखाओं के बारे में कुछ बाते लिखी हैं जो मैंने आपको भी बता दी वॉक्स में है अधिकांस बाते आप इनमें से पढ़ लिए हैं जनसंख्या और अकार भारत में अंतिम जन गड़ना सेंसस 2011 में हुआ भारत में पहली जन गड़ना उनली सो अठारसो बहततर में लाड़ मियो के समय में हुई थी उससे अगर पहली जन गड़ना मानी जाए 1872 वाली को तो 2011 की जनगर्णा 15 में जनगर्णा थी सो तंत्र भारत की 7 में जनगर्णा थी 2011 की जनगर्णा लेकिन 2011 के बाद चुकी पृतिक 10 वर्ष के इंतराल पर जनगर्णा होती रही है 2021 में नहीं होई सन्यूक तुराश जनसंख्या कोश एक विभाग सन्यूक तुराश जनसंख्या कोश ने एक गड़ना किया था जिसके आधार पर उसने पाया कि वर्ष 2030 में धान देजेगा इस वर्ष को आपको जानना पड़ेगा ये बात 2030 किया उसने पाया कि वर्ष 2030 में भारत चीन को पचाड़ते हुए दुनिया का सबसे अधिक अबादी वाला देश बन गया है भाले ही जनगर्णा भारत में नहीं हुई लेकिन इसने बताया कि 2030 में भारत ने चीन को पचाड़ दिया और भारत की अबादी कितनी हो गई 142.86 करोन मतलब 142.86 लाग भारत का अबादी है भारत की जो जनसंख्या है वो विश्यो की कुल जनसंख्या का साड़े सतर प्रतिशत है भारती जनसंख्या विश्यो की कुल जनसंख्या का साड़े सतर प्रतिशत लेकिन भारत में जो धरातली भगोली छेत्र है वो विश्यो के कुल धरातल का केवल 2.4 प्रतिशत है जो महादुईपी छेतरफल है दुनिया भर का दुनिया के कुल महादुईपी या इस्तलखंड की छेतरफल का भारत में केवल 2.4 प्रतिशत है बात का छेतरफल यहां पे लिखा हुआ है चेटर्फभल की लिहासे भारत दुनिया सात्वों बड़ादेस है ए Sieya का तीसरा सबसे बड़ादेस है रूस औरचन के बाद और दक्षड Sak 원 का सबसे बड़ादेस है चाहे चेटरफभल हो चाहे जेश संख्या ऐसे हैं भात के आकृति चतुस कोड़ी है और भारत का जो दक्षडी भाग है वो त्रिबुज की रूप में है ऐसे यानि भारत का प्राइदिपी भारत त्रिबुजाकार है जो पुरूत्तर भारत है अभारत की आकृति आप देख रहे हैं चतुस कोड़ी है चतुस फलक की तरह है और भारत का जो दक्षडी भाग है ये तिरे भुजाकार है भारत पर दक्षणी भारत तर भारत की भूमी का हिस्सा है लेकिन इसके बवजूद ये बहुती सकरी गलियारी की मध्यम से भारत से जुड़ा हुआ है इस सकरा गलियारा एक तरह से आप देखें तो बांगलादेश दक्षण में बांगलादेश और उत्तर में नेपाल से घिरा हुआ है यानि बांगलादेश और नेपाल के बीच में फासा हुआ छेत्र है बहुत ही सक्रा है इसकी चोड़ाई कितनी है 22 किलो میटर कितनी है 22 किलो मेटर इसे हम सेलिगुड़ी, गली आरा कहते हैं तो भारत का जो पूरत्तर भारत का छितर है मुख्य भूमि का हिस्सा होते हैं मुख्य, ब्हुम्य का हिस्सा होते हैं विख के यह बाइस किलो इसलिए हिंद महसागर नाम हिंद महत सबस्य मढम हिस्ते-मेंभारत के नाम हिसरा मेंभारत के नवी हिरह सबसे रहा है क्योंक hij यानि कि ये दोनों समुद्र भारत को प्रिथ्वी की तरिज्या के बराबर तर्ट रिखा परदान करते हैं जानने लाइक बात थी भारत की मुख की भूमी की तर्ट रिखा की लंबाई एक सट सो किलो मेटर है लेकिन भारत की चारो तरप कुछ द्वीप भी है हम मैप में आना पड़ेगा तभी आवर इस बात को समझ पाएंगे इस चीज को हम यहां बता देंगे मैप में आईए जो भी वहां लिखा है यहा एक सट सो किलो मेटर है चारो एक सो किलो मेटर है लेकिन भारत की चारो तरप कुछ द्वीप है जैसे लक्ष दीप अरफ से अगर बंगल की खाड़ी में अंड मानने को बार तो द्वीपो समेत भारत की कुल तट रिखा 71516.6 किलो मेटर है अगर 10.6 को हम पूढंक में पर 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 पस्वी तट पर अगर आप देखें मुख्य भूमी पर तट रिखा पर इस्थित पस्वी तट पर गुजरात, महरास्ट, करनाटक, केरल पस्वी तट पर चार राज्जे हैं तट्रेखा पर पूर्वी तट पर पांच राज्जे तट्रेखा पर इस्थित हैं तमिलनाडू, आंधरा प्रदेश, उडिसा और पस्वी मंगाल ये पांच राज्जे हैं इस तरह से भारत के कुल नौ राज्य तट रेखा पर इस्थित हैं भारत के कुल नौ राज्य तट रेखा पर इस्थित हैं नौ राज्यों के अलमा चार केंद्र शासित प्रदेश भी हैं जो जिनके पास तट रेखा है नौ राज्यों के अलमा यह तो सवाल बनता है कि भारत में कितन केंडर शासित प्रदेशों के पास तर्ट रेका है, चार, यह कौन कौन से हैं, पुदुचेरी के पास तर्ट रेका है, इसके अलाओं दादरा और नगर हवेली, तथा दमन और दीव, अब एक ही केंडर शासित प्रदेश बन गया है, जिनके बारे में भी बात होगी, तो दा केंदर शासित प्रदेश लक्षदीप चोथा केंदर शासित प्रदेश जिनकी पास तत्र रेखा उपलब्द है पुदुचेरी दादार नगरहवेली तर्था दमन और दीव लक्षदीप अंडमान और निकोबार देश समय दिर समय भारत की सबसे लंबी तत्र रेखा वाला राज्य केंदर शासित प्रदेश दिर समय समय अंडमान निकोबार दिर समय समय सबसे लंबी तत्र रेखा वाला राज्य अंडमान निकोबार है मुख्य भूमी पर सबसे लंबी तत्र रेखा वाला राज्य गुजरात है मुख्य भूमी पर सबसे लंबी तटरिखावला राज्य गुजरात है गुजरात के बाद सबसे लंबी तटरिखावला राज्य आंद्र प्रदेश है आंद्र प्रदेश के बाद सबसे लंबी तटरिखावला राज्य तमिलनाडु है इसके बाद सबसे लंबी तटरिखावल राज्य क्रमस्वा, गुजरात, आंदर प्रदेश, तमिलनाडू, महरास्ट, केरल, ओडिशा, सबसे छोटी तर्टरेखा वला राज्य गोवा है, दक्षिड भारत में पूछा जा सकता है कि दक्षिड भारत में या प्रायद्विपी भारत में सबसे लंबी तर्टरेखा वला राज्य कौन सा है, तो दक्षिड भारत में प्रायद्विपी भारत में सबसे लंबी तर्टरेखा वला राज्य आंदर प्रदेश, आंदर सीमा और 7,500 का दोगुना कर देजिए, 7,516, तो दोगुना करने पर लभग निकलेगा 15,200 किलोमेटर, तो यानि कि इस्ठली सीमा की लमभाई, लभग लभग दोगुनी है, तर्ट रिखा की तुल नामे है, तो भारत क्या है कि इसे अंतराष्ट्री सीमा भी कहते हैं, तीसरा सबसे बड़ा देश है रूस होचीन के बाद एसिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है और दक्षिड एसिया का सबसे बड़ा देश है एक बड़ा देश है भारत छेतरफल में इसके चलते भारत की जो अंतराष्टी सीमा है कई देशों से सपर्ष करती है भारत की अंतर हम यहां पर मैप में आई जाते हैं कि मैप में आ जाते हैं वहां पर पढ़ेंगे इच्छा रहेगा भारत की अंतराश्ची सीमा साथ देशों से सपर्ष करती है यह कौन-कौन से हैं पाकिस्तान अफगनिस्तान चाइना, नेपाल, भुटान, यहां पर है म्यामार, बंगलादेश, काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ, साथ देशों से भारत की अंतराश्ची सीमा सपर्ष करती है क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा देश है इन में से उत्तर पस्ची में पाकिस पाखिस्तान, अफगानिस्तां के साथ, उत्तर में चीन-नेपाल, भुतां के साथ और पूरु में मयामार, बंगलादेश के साथ भारत की सीमा इसपर्ष करती है भाद के साथ सबसे लंबी सीमा साजा करने वाला देश बांगलादेश है दिखने में चाइना का लगता है लेकिन बांगलादेश की सीमा रिखा बहुत ज़्यादा टेढ़ी मेड़ी और कटी छटी है इसके चलते बांगलादेश की सीमा रिखा के लंबाई सबसे ज़्यादा है भारत के साथ कितनी है 4,96 km लंबी सीमा साजा करता है बंगलादेश बंगलादेश के बाद दूसरी सबसे लंबी सीमा साजा करने वाला देश कौन सा है भारत के साथ दूसरी सबसे लंबी सीमा साजा करने वाला देश चीन है चीन के बाद तीसरा सबसे लंबा सीमा साजा करने वाला देश पाकिस्तान है पाकिस्तान के बाद तीसरा पाकिस्तान है पाकिस्तान के बाद यानि दूसरे नंबर पे चीन है तीसर च未po नंबने नेपाल रपाचवें कि देखेंगे तो अब् ang 22 सकरी पट्टी के माध्यां तो भारत के सपाष करता है फोछ किपो चुछ अईसा है कि आप गतिखेंगे कि अगरने में ई theor च अफगानिस्तान के पूरी भाग में एक ऐसी पतली जी पट्टी आती है यह ऐसे मुर्गी की गर्दन की तरह हैं बिलकुल अफगानिस्तान की दक्षिण करें यह तो पाकिस्तान है यह क्या है पाकिस्तान यानि अफगानिस्तान पाकिस्तान की पस्षिम है लेकिन पाकिस्तान के उत्तर में अफगानिस्तान का जो पूर्वी गलियारे जैसा छेत्र ही चलाता है भारत तक है उजबेकिस्तान और पाकिस्तान के बीच में फंसा हुआ छेत्र है इसको हम अफगानिस्तान का वाखन प्रदेश कहते हैं क्या कहते हैं वाखन प्रदेश तो अफगानिस्तान के यह वाखन प्रदेश भात के साथ इस फर्ष होता है कितना किवा एक सो छे किलो मिटर आप चेक कर लेज़ेगा साइद 1106 किलो मिटव किवलंबी सीमा साजा करता है अवगानिस्तान तो सबसे जादा नंभी सीमा बंगलादेश चेक कर सकते हैं go to the country वांट प्रोसी देश गी करते हैं इसे पांच अइसए ते हैं जो भारत के साथ त्राकृतिक रूप से सीवा बनाते हैं और दो डेश्र्चेश से हैं जिनकी सीमा भारत के साथ प्राकृतिक हैं मानो निर्मित हैं पाकिस्तान और बंगला देश की सिमाय भारत के साथ मानो निर्मित हैं और पांच देश कौन-कौन से हैं जिनकी सिमाय भारत के साथ प्राकृतिक हैं अफगानिस्तान चाइना नेपाल भूतान और मियमार इन पांचों देशों की सिमाय प्राकृतिक कैसे है और उनचल प्रदेश की उत्तरी सीमा पर हिमाले के उच्छे उच्छे सिखर उत्तर में चाइना को लग कर देते हैं और दक्षिण में भारत को लग कर देते हैं इन पांच देशों के साध भारत की सिमा या तो किमाई की उचे सिखर को द्वारा निर्धारित होती के इसको एक बार से एक बार आपको चीन और भारत की सीमा हिमाले में निर्दायद कर दी है हिमाले के साथ साथ इन दुनों देशों की सीमा हैं खासकर भूटान के पूरु में यहाँ पर हिमाले के उचे उचे सिखर हैं और अंचर पर देश के उत्तरी सीमा पर तो यह जो हिमाले के उचे सिखर हैं इनको मिलाने वाली एक खीचे गई उससी सिखरों को मिलाने वाली र्यखा को मैक मुहन निर्धायत के रिखार अधिकारी थे उन्होंने भुटान के पूर में हिमाले के उंचे जिखरों की बिलाने वाली एक रेखाषए है ना और उसी के सहरीं भारत चीन की सीमा बना दी उसे मेग मोहन रेखा कहते हैं तो हिमाल्यक की शिखरों द्वराने दाइधा होती तिन ही सबीता होती है बारत बादर ही बाने निरधा ही जैसे आप उतरप्रदेश और बिहार से नेपाल की तरफ बढ़ेंगे अचानक से हिमाले उठने लगता है तो यह हिमाले का तलहटी छेत्र नेपाल के साथ हिमाले की तलहटी सीमा बनाती है इसी तरह से भूटान के साथ भी कौन से राज्य लगे हैं असम और पश्यमंगाल त के साथ हिमाले की तलहटी दोरा निर्दहट की गई है यह मैं अभी पढ़ा रहा था जो मैंने आपको पढ़ाया उसका जो बिलकुल आंकड़ा यहां पर आप देख सकते हैं कि कौन सा कोड़ोसी देश है उसकी सीमा की लंबाई कितनी भारत के साथ सीमा रिखा का नाम यह मै कुछ सब्सकते है भारत के राजी लिखी है कि प्रशासनी को बारत के समझना ज़रूरी है कि भारत में 28 राजज और आठक की इंससित प्रदेश है क्यों निर्माड और विनाश या विगटन से समंदित पूरा अधिकार है तो भारती संसद ने 2019 की बात है भारती संसद ने अनुछेट तीन द्वारा दी गई शक्तियों का प्रयोग करते हुए 2019 में पार्ति संसर ने 2019 में अनुछे तीन दौरा प्रदित शक्तियों का प्रयोग करते हुए जम्मू और कस्मीर राजय को भंग कर दिया विगटित कर दिया और जम्मू कस्मीर राजय को भंग करके दो नए केंदर शासित बनाए इन दो नए केंदर शासित प्रदेशों का नाम था जम्मु कश्मीर और लद्दाक जम्मु कश्मीर की राजधानी बनाई गई स्रीनगर और लद्दाक की राजधानी बनाई गई ले लद्दाख जो केंदर शासित प्रदेश है न तो लद्दाख केंदर शासित प्रदेश दो जिलों को मिला कर बनाया गया कारगिल और ले दो ही जिले हैं तो कारगिल और ले जिलों को छेत्रों को लेकर मिला कर लद्दाख केंदर शासित प्रदेश बनाए गया जिसकी राजधानी ले है ये 2019 में भंग कर दिया गया जमुकस्मी राज्य को फिर 2020 में दो केंदर शासित प्रदेश को अपस में अटेच कर दिया गया ये थी दादरा और नगर हवेली, दमन और दीव ये पहले अलग-अलग के अंदर शासित प्रदेश थे दादरा और नगर हवेली यहाँ पर है दादरा नगर हवेली के यहाँ पर थी यहाँ यहाँ और यहाँ दीव था गुजराद के दक्षिण में समुद्री छेतर में दीव और दादरा नगर हवेली के पास में यहां पर दमन था तो दीव यहां दमन यहां दीव और दमन अलग केंदर शासित प्रदिस थे गुजरात तट पर और दादर नगर हवेली अलग केंदर शासित प्रदिस था लेकिन 2020 में दोनों को भारती संसर ने अनुचेतीन दोरा दीग का नाम है दाद्राः और नगरवेली तथा दमन और दीव नैक इंसासीत प्रदेश जो बनाया गया उसकी रजधानी कहा है दमन कहाँ पर है गुजरात्तट पर है यह यहां दीव यह दमन है गुजरात्तट के डिए इंहीं दुनों के बीच है दमन और दीव के बीच यहीं कभात की खाड़ी का मुहना बनाते हैं यहीं से खमबात की खाड़ी में आप प्रविश करते हैं कि इस तरह से वर्तमान में भारत में 28 राज्य और 8 केंदर्श रासित प्रदेश हो इसके पहले 9 केंदर शासित प्रदेश हुआ करते थे लेकिन अब 8 हो गया है जब जम्मु कस्मीर को दो केंदर शासित प्रदेश में बदल दिया गया था तो उसमें 9 केंदर शासित प्रदेश हो गये थे कुछ दिनों के लिए लेकिन 2020 में जब इन दोनों के एक कर दिया गया तो फिर से आठ हो गया, तो सबसे बड़ा केंदर सासित प्रदेश भारत का लद्दाक है, 2019 में बना, भात के सबसे बड़ा केंदर सासित प्रदेश लद्दाक, दूसरा सबसे बड़ा केंदर सासित प्रदेश जम्मू कस्मीर, तीसरा सबसे बड़ा केंदर सासित प्रदेश अंडमान और निको बाढ़िस्व्यूं मोई । तीस्रा सबसे बड़ा केनल जासी प्रदीस, दिल्ली यानि यहां पर अब ध्यान देना है । भारत की सबसे बढ़ा केनल सासीप्रदेस, लद्दाइस, दूसरा जममू कस्मीर सबसे छोटा राजा ग 2012 से थोड़ा से बड़ा से वह क्रम में है। अब में से बहुत से लोग इस अधिया हूंग अग आपे से बहुत से लोग को पैचान रहूंगे अगर द्यां से देखेंगे तो अगर आप बताते तो अच्छा है मैं अपने से क्या ही बोलू अंडमान और निकोबार्दु इस समों के बारे में कुछ जानकारिया हैं अंडमान निकोबार का बहुत विवस्ति तर्धियन भारत की भुवाकृति की विभाजन वाले अध्यामी किया गया है तो यहां पर थोड़ा सा बताऊंगा तो आपको मज पढ़ाना ही है इसलिए यहां पर छोड़ रहा हूं यहां पर खलका सा परचे दे दिया था भारत में पुदुचेरी केंदर सासित प्रदेश है इसकी बड़ी विशेशता है कि यह तीन राज्यों में स्थित है पुदुचेरी और इसकी चार अलग-अलग-अलग छेत्र है पुदुचेरी चार अलग-अलग छेत्रों में है और तीन राज्यों में फैला हुआ है पुदुचेरी भारत का एक मात्रेशा केंदर सासित प्रदेश है जो पस्मी तर्ट पर भी है और पूर्वी तर्ट पर भी है द्यान देजेगा पुदुचेरी तीन राज्यों में फ यहां यह तो है पुदुचेरी राजधानी यह करेक्ट यहीं पर है यहां से कावरी नदे निकलती है और दक्षिन में मुर्ती है करनाटक में मालनड और मैदान प्रदेश है मालनड और मैदान से क्रॉस करते हैं तमिलाड में आती है फिर पूरप की तरह घुम जाती है और य ऐसे ऐसे तो कावरी नदी की डेल्टा छेत्र में दो छेत्र है पुदुचेरी के एक तो पुदुचेरी और दूसरा कराईकल यहां पे कराईकल यह पुदुचेरी और यहां पर है कराईकल मालाब कोरो मंडल तठपर तमिलाड़ राज में कोरो मंडल तठपर पुदुचेरी की दो छेतर हैं पुदुचेरी और कराइकल चन्गिह के ठीक दखषण में पुदुचेरी है और पुदुचेरी की बसमें कराइक दोनों कहाँ है कोरमंडल टट पर इसके लवा है यह जो आप देखते हैं न यह व्लाisf acabou धुमकर आईसी होता ता है फिर अ ऐसे होते हुए यहां पे अपना यहां पर बनाती है यहां पर यह वाला हिस्सा गोदारु यहां नद्री का डेटा है और क्रिश्णानदी महांदेस्वर चोटी से निकल कर ऐसे प्रवाइत होती है और यहां पर अपना डेल्टा बनाती है यानि यह आगे बढ़े वे भूभाग है यह देखी तट से आगे निकले वे भाग है भारत के डेल्टा छेतर है नदियां क्या करती है कि पहाडों को काट कर धेर सारा आवसाद लाती है और पाटती है यही करना कि जहां बही डेल्टा छेतर होते हैं वहां पर तट आगे कीतर निकला होता है यानि डेल्टा छेतर में नदियां नई भूमी का निर्मार कर रही होती है एक तरीके से सोचिए मत पूर्चीज है हजारों सालों बाद ये डेल्टा चेत्र और आगे तक बढ़ जाएगा साथ कोई कालोनी भी महाँ पर बज़ जाए तो ये जो गोदावरी ने दिका जो डेल्टा चेत्र आप देख रहा है न इसके ठीक उत्तर में यहाँ पर यनम है क्या है यनम के पास ही काकी नडा है इसे हम गोदावरी डेल्टा चेतर में इसके ठीक उत्तर में यनम है यनम के पास ही काकी Перज़ एक पुद्चेरी तमिलनाडों में दो छेत्र है और कराईकल तीसरा छेत्र कौन से है यनम के पास ही काकिनाडा है इसको हम यनम काकिनाडा तट कहते हैं क्या यनम काकिनाडा तट कहते हैं तीस्ट्र और हों गया चौथा चेत्र यहां पर माहें किते स्ऱ्ट्है ये कौन से है मालाभार्त कर दाट कर केरल राज में मालाभार तट पर है इस तरह से से पुदौचेरी 10 इन एक तमिलनाडू केरल और आंध्रप्रदेश इसके चार चेत्र को princioter है यrhनम यह हमने आपको अभी बताया राश्ट्री रधानी छेत्र के बारे में कुछ पर चाहिए आप जानते होंगे जोद पढ़ने पर मैं उसे रिपीट कर दूँगा अंतराश्टी सीमाओं से लगी भारती राज्य और केंदर शासित प्रदेश भारत की कौन-कौन से राज्य से लंबी 4,096 किलोमेटर लंबी सीमा बनाता है तो सभावी कि बात है कि भारत के कई राज्य बांगलादेश के साथ सीमा बनाते होंगे है ना 4,096 किलोमेटर लंबी सीमा बनाता है भारत के 5 राज्य ऐसे हैं जो बांगलादेश के साथ सीमा साचा करता है इन में से 5 राज् पांच राजे सीमा बनाते हैं एक पांच मंगल दूसरा यहां पर देखिए असम सीमा बना रहा है असम यहां भी सीमा बना रहा है और यहां भी बना रहा है असम यूटरन लेता है यहां पर ऐसे यह लोकल लोक आरिया ऐसे यूटरन लेगी यहां भी दो जगों बंगलादेश से सीमा बनाता है यहां भी और यहां भी तो दूसरा आसम हो गया तीसरा मेगाला सीमा बना रहा है चौथा त्रिपुरा सीमा बना रहा है और पाचमा मेचवरम भारत की पांच राज्य बांगलादेश के साथ सीमा बनाते हैं इनमें से बांगलादेश के साथ सबसे लंबी सीम सीमा बनाने ऒबाद दूसरा राज्य कौन सा है तो पस्षी मंगाल के बाद दूसरा राज्य rouड़िंप टिलिपूरा बनाता है है और पर बंगला कि सबसे छोटी राजर्ब ने वला राज्य मिय जोराम है फेरे फॉर बाद भारत के साथ दूसरी सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश चीन है मांगला देश के बाद दूसरी सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश चीन है चीन के साथ भारत के कौन-कौन से राज्य सीमा बनाते हैं चीन के साथ पस्चिम उत्तर भारत के कुछ राज्य सीमा बनात जैसे कि मैप में सकते हैं कि पस्षी में लदाख हिमांचल प्रदेश और उत्तराखंड सीमा बनाता है। पाकिस्तान के साथ भारत के तीन राज्य और दुटी शीर्श परदेश सीमा बनाते हैं। म soup देख लेते हैं सबी को यहां पर देखते हैं। बागी को चीन के साथ पस्ची में तीन राज्य सीमा बनते हैं दो राज्य हिमांचर प्रदेश उत्तराखंड और केंद सासिर प्रदेश लद्दाक पूरु भाग में सिक्किम और और रांचर प्रदेश चीन के साथ कुल कितने राज्य हो गए हैं दो राज्य और एक केंद सा श्रासित परदेश भी पाकिस्तान के साथ सीमा बनाते हो जमू कस्मिर और लटक। दूसरा सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश चीन है, तीसरा सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश पकिस्तान है, चौथा सबसे लंबी सीमा बनाने वाला देश नेपाल है, जो भारत किसा सीमा बनाता है, दो देश भारत के ऐसे हैं, जो तीन तरफ से भारती राज्यों से ग से घिरा हुआ है बोटान पस्ची में सिक्किम से घिरा हुआ है दक्षण में पस्ची मंगाला और असम राज्य सीमा बनाते हैं और पूरी भाग में और अंचल प्रदेश से सीमा बनता है हिमाले की पहाडियों की लगतार स्रिंखला से निरधारीत होती है हिमाले की पहाडियो और नामचा वर्वा चोटी के पास पहुंचता है तो वहां से दक्षिण वर्ती मोड लेता है दक्षिण वर्ती मोड लेने के बाद हिमाले कई छोटी छोटी पहाडियों की रूप में भारत और मयामार के बीच में फैला हुआ है दक्षिडवर्ति मोड लेने के बाद हिमालय भारत और मैमार देशों की सीमा पर कई छोटी छोटी पहाडियों की रूप में फैला हुआ है यहां पर हिमालय अविच्छीनिस रिंखला की रूप में तोटा हुआ नहीं है यहां पर हिमालय अविच्छीनिस रिंखला की रूप में ना होकर छोटी-छोटी पहाडियों की रुप में मबटा हुआ है पुरोत्तर भारत में हिमालय की इन पहाडियों को हम पुरवांचल पहाडियां कहते हैं भारत और मियमार किसी में पुरवांचल पहाडियों द्वारते होती है इसके नाम है अरवांचल प्रिदिस में हाँ यहां पर अफगानिस्तान का हमने पर जिक्र पहले कर दिया था अफगानिस्तान भारत की साथ सबसे छोटी सी मारेका साजा करता है अफगानिस्तान यह बहुत ही सगरा चेत्र ऐसे चला है और ऐसे करता है कि देखें भारत का मैप काम यहां पे हर जगह रहता है और बिना मैप के जोगर्फी जराभी अगर आप पढ़ेंगे या कोई भी पढ़ाया गया मैं ही पढ़ाऊंगा तो जिससे लगेगा कि बिल्कुल समय में नहीं हा रहा है बहुत ही प्यार से बहुत ही रुची के साथ बहुत ही अच्छा समय वेतीत करते हुए मैंने ये किताब लिखिये अपनी जिन्दगी में अगर मैंने सबसे मन से कुछ काम किया होंगे जिसको निस्वार्थ भाव से करते हैं क्योंकि स्वार्थ भाव से किया गया काम कभी बहुत अच्छा नहीं हो सकता तो बहुत ही निस्वार्थ भाव से किया गया दो-तीन काम हैं जिनको मैंने किया है जैसे मैंने आपको जोगरफी पढ़ाई इंडियन जोगर्फी और वर्ल्ड जोगर्फी का भी कुछ हिसा उसी तरह से मैंने रात-रात भर जगके क्योंकि मेरी एक आदत है कि जब भी मैं कोई काम अपने दिल से करता हूँ तो दिन में नहीं कर पाता हूँ बच्पन से यादत रहिया उसके लिए मुझे रात में जगना पड़ता है और पुरी रात भर कभी एक अपचाय बना लिया इस तरह से कभी ब्रेट खा लिया रात में ही तो इस तरह से सुबर पांच यच छे या साथ बजे तक जगते हुए करता हूँ पिर सो जाता हूँ इस किताब को लिखते हुए लाभग एक साल का समय मेरा बीटा तो एक साल का समय पूरा लिखने में नहीं गया बहुत से काम होते हैं मैप बनाना इसों मैप अगर दिखा रहा हूँ सब मैंने अपने हाँ से बनाये थे अब ही आप भारत का भुवाकरतिक विभाजन में जब पढ़ेंगे परवत पठार दर्रे घाटियां एवरी लोकेशन में चुकी जोगरफी में ग्राफिक डिजानर को ऐसे दे दिया जाए तो बहुत गबड कर देगा वह तो साथ में बठा के करवाना पड़ता था तो एक साल में इस तरह से पुस्तक त्यार होई और बाकी काम तो दिन में हो जाते थे लेकिन लिखने वाला काम सोचना पड़ता है कि क्या लिखें कैसे लिखें और क्यों लिखें चुकि पहला वस्ति और विस्तार वाला जो टॉपिक है बहुत फैक्चुल है लेगिन आगे आप पढ़ेंगे जिसमें आप लगेगा पढ़ते समय कि हाँ यह कुछ लिखा गया है अलग से देता है आपको इस पुस्तक को पढ़के वास्तों में जो इंडियन जोगर्फी के वीडियोस असी वीडियोस पढ़के जो अच्छा लगा दिल से अच्छा लगा कहते हैं न कि हाँ कुछ समझ में आया शायद उतना ही या उससे ज्यादा ही आपको एक किताब पढ़के लगेगा और एक अपना पंसा महसूस होगा जो की प्राइ हैं और दू केंदर शासित प्रदेश हैं बात कि कितने राज्य पढ़ोसी देशों से सीमा बनाते हैं अभी जमने काउंटिंग कर रहा था सभी राज्यों से लगने वाली सीमा तो उसको आप काउंटिंग करेंगे तो पायाएंगे कि भारत के 16 राज्य और दो केंदर शासि प्रदेश पड़ोसी देशों से सीमा बनाते हैं दो केंसा सी प्रदेश आप देखी लिए होंगे जमुकस्मीर और लद्दाक सोलर राज जिभी आप गिन सकते हैं अब हम देखते हैं भारत पाकिस्तान सीमा निर्धारण रेट क्लीफ लेखा इसमें हम देखें कि भारत पाकिस्तान का विभाजन के बाद दोनों देशों में सीमा निर्धारण से समंधित क्या समस्य आएं भारत का विभाजन धर्ब के धार पर हुआ था इसके अंतरगर तो मुस्लिम बहुल छेत्रों को भारत से प्रिथक कर दिया भारत में दो प्रमुक मुस्लिम बहुल छेत्र थे पस्ची में पंजाब प्रांथ और पूरा में बंगाल प्रांथ ठीक है तो 1947 में देश का भी भाजन होता है और उसी वर्ष 17 अगस्त 1947 को भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सीमा रिखा यानि लाइन खिची गई उसी क तो हम रेट कलिफ लाइन कहते हैं मैंने पहले ही बताया कि भारत का विभाजन धर्म के अधार पर हुआ था तो भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन था उसके इंतरगथ पंजाब और बंगाल इन दोनों प्रांथों का विभाजन हिंदू मुसलिम जनसंख्या के अधार करना था हिंदू मुसलिम जन्सन क्या थापर कैसी किया जाएगा ऐसे होगा कि जो हिंदू बहुल छ्फिर हैं और मुसलिम बहुल छिते रहे उन दोनों को अलग करके बीच मेंए क्लाइंडी दी जाएगी तो इसकाम के लिए बॉर्डर कमीश न न का गठन किया गया जो लाइन कहिची गई उसी को हम रेट अलिफ कहता हैं 1947 में भारत जैसे ही आज़ात हुआ पाकिस्तान ने एक चाल चलिया उसने क्या और भीरे से जमो कस्मीर की कबाइलियों को अपनी ट्रंफ मिलाया जमो कस्मीर भारत का सबसे उत्री ठीक है इसकी राजधानी जो है मुझफराबाद है आम तोर पह में लगता हुगा कि पी-ओ-क वाला छेतर यहां पर है तो राजधानी मुझफराबाद यहीं पर कही होना चाहिए लेकिन आप स्री नगर को देख रहे हैं जम्मो और कस्ची में यहां पर मुझफराबाद है य है इसको थोड़े दैर के लिए आप जम्मो कस्मिर प्रांथ यहां पर दिखाता है उतने बड़े पस्चमी और पस्चमी उत्र छेत्रों में पाक का अधिकार हो गया है, पकिस्तान का अधिकार हो गया है, जिसे हम पाक अधिकृत करस्मी कहते हैं, और जम्मु कस्मीर का यह जो लद्दाख वाला छेत्र है, इसके एक बहुत बड़े छेत्र पर चीन ने कब्जा कर लिया, 1962 मे किया था सभी पूरे सीमा पर हमला किया दुझे सब से बड़ा कवजा कहा पर किया लडदाह्त में चिंदारा लीजն के लिसेया झि언 भरते सिन है और इसके सिन की सीमा+, ये एक तरह9 जो देखndarर हैं, और यह ये रिखा भारत और पाकिस्तान के बीच एक तरह से युद्ध विराम रेखा है उसी तरह से ये वाली लाइन जिसे हम LAC कहते हैं लाइन आफ एक्चुल कंट्रोल इसे हम LAC कहते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच जो लाइन है उसे हम LAC कहते हैं लाइन आफ कंट्रोल और लद्दाख भारत के नियंतर्ण वाले लद्दाख और अकसाई चीन जो चीन द्वारा कबजा किया गया है उसके बीच जो लाइन आफ देख रहे हैं इसे हम लाइन आफ एक्चुल कंट्रोल यानि ले सी कहता है इतना आपने देख लिया जम्मू कस्मीर में भारत के नियंतर्ण वाले च्हेटर और पाक अध्कृत कस्मीर के मध्य यथा इस्थेती को दर्शाने वाली रिखा उसी को हम कहते हैं यह था इस्तेती मतलब 1947 में जब पाकिस्तान ने यहाँ पर अवय दुरुप से कबजा कर लिया और अंदर घुसाया बिल्कुल जम्मु कस्मीर में तो भारती सिनाओं को यहाँ पर पीछे हटना पड़ा भारती सिनाओं यहीं तक थी इसके आगे नहीं वड़ पाई तो एक त भारत के नियंतरण वाले छेत्रों और पाक अधिकरित कस्मीर के मध्य नियंतरण इस्थिती को दर्शाने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं नियंतरण इस्थिती थी दोनों देशों की मध्य उस नियंतरण इस्थिती पर एक लाइन खिच दी लेकिन उससे में इसका नाम नियंत्रण रेखा नहीं था यानि एलोसी लाइन आफ कंट्रोल उसमें इसका नाम नहीं पड़ा था उसमें इसको हम सीज फार लाइन कहते थे जब सेट राश संग ने दोनों देशों के बीच मध्यस्ता करते हुए एक लाइन खिछ दी तो उसमें इसका नाम एलोसी नहीं थ था 1972 में दोनों देशों के बीच एक सिमला समझोता हुआ और सिमला समझोते के तहट इस रेखा को एलोसी नाम दिया गया पहले इसका नाम था सीज फार लाइन यानि युद्ध विराम रेखा के तोर पे था ठीक है इसके एक तरफ आपने पहले देखा कि एलोसी के एक भारत किसे नए है मैक मोहन रेखा भुटान का पूर्वी भाग भुटान की पूर्वी भागों में भारत और चीन की सीमा हिमाले की उचे सिखरों को मिलाने वाली रेखा द्वारा निर्धारित होती है यानि भुटान की पूर्वी भाग में हिमाले की उचे सिखरों को मिला मिलाने वाली रिखा भारत और चीन को अलग अलग करती है दोनों देशों के सीमा का निर्धारण करती है कौन सी रिखा हीमाले की ऊंची सीखरों को मिलाने वाली रिखा इस रिखा को हम क्या कहते हैं मेक मोहन रिखा कहते हैं 1947 से पहले भारत पर ब्रिटि Kurdish आसन था पहले भी उभरता रहता था, 1947 के पहले ही, तो एक ब्रिटिस अधिकारी थी सर हेंडरी मेक मोहन, उन्होंने इस विवाद को हल करते हुए कहा कि जो हिमाले के उचे शिखर हैं, उसके उस पार आप रहिए, उसके इस पार हम रहते हैं, तो उन्होंने ही इसका निर्धारन किया था, और 1914 में भी एक सिमला समझोता हुआ था, ब्रिटिस राज, ब्रिटिस वाइसराय और चीन के मध्य सिमला समझोता हुआ था, उस समय चीन ने इस सीमा को सुईकार कर लिया था, लेकिन जब भारत आजाद हुआ, तो चीन ने इस सीमा को सुईकार करने से, जब अंग्रे है कि line of actual control ही दोनों देशों के बीच वास्तविक सीमा है मैक मोहन रेखा दोनों देशों के बीच सीमा नहीं है चीन का मन्ना है कि मैक मोहन नहीं बलकि line of actual control वास्तविक नियंत्रड रेखा ही दोनों देशों के बीच सीमा रेखा है वास्तविक नियंत्रड रेखा वास्तविक निंत्रड रेखा भारत और चीन के बीच की वास्तविक सीमा है इसके लंबाई कितनी है बारत अपने राजनीतिक मया जिस्टर उत्तरी सीमा को दर्शाथा है उस पूरे उत्तरी सीमा तक भारत अधिकार नहीं है यानि यहां तक भारत की पूरी संप्रबुता नहीं हैं नहीं है वह यह था कि 1962 में जब चीन ने भारत पर धोखे से छल से अचानक से हमला कर दिया तो चीन की जो सीमाएं थी काफी अंदर तक चली आई थी कुछ छेत्रों में काफी हद तक अंदर चली आई थी जैसे लड़ाक के इतने छेत्र तक चीन की सीमा से नाय अंदर आ गई है उसी तरह से आवरांचल प्रदेश में भी इसपस्ट डाटा भारत सरकार द्वारा इस बारे में कभी भी जनकारी साजा इसपस्ट डाटा सरकार द्वारा नहीं दिया जाता लेकिन चीन जब कहता है कि यानि लाइन आफ एक्चुल कंट्रोल ही दुनों देशों के भी सीम घुसके दोरा लाइन अफ एक्चुल कंट्रोल तक लाइन अफ एक्चुल कंट्रोल हैं यहां अभी भी भारत देस में यहां भिराजमान है हाला कि भारत इसको सिकार नहीं करता है यह नहीं देता है अकसाई चीन को लेकिन वास्तवी किस्तिती यही है कि इन पांची और पांचो राज्यों में चीन की सेनाय कुछ हद तक अंदर प्रवेश करती है ठीक है और अकसर यहां पर समस्य विद्पंध होती है चीन के छेत्रों में इस पस्ट नहीं कि लाइन आफ दोनों देशों के भी सीमा रिखा है कितने राज्यों से होकर गुजरती है पाँच राज्यों से होकर गुजरती है तो जब 1962 में चीन ने अकर्मन किया था और चीन की सिनाय अंदर घुज गई थी तो जब युद्ध समाप्त हुआ तो युद्ध समावत होने पर जो वास्तिरिक नियंतर इस्तिती थी जहाँ पर चीन की सिमाएं अंदर तक प्रवेश कर चुकी थी उसी को हमने लाइन आफ एक्चुल कंट्रोल मान लिया हाने पुरुत्तर भारत के वह सात्राजियों को हम सेवं सिस्टर कहता है यह राज्य हैं असम मिधालै अरुनाचल प्र déjà नागालैंड मडीपूर मिजोर्म और तृपूर यह सात्राज्य इन्हें हम Seven Sisters कहते हैं पुरोत्तर भारत में कुल कितने राज्य हैं आठ राज्य हैं आठावा राज्य सिक्किम है लेकिन सिक्किम को पुरोत्तर भारत में आठ राज्य है लेकिन सिक्किम को Seven Sisters में सामिल नहीं किया जाता है ध्यान रखिएगा सेवन सिस्टर्स में असम एक मात्र ऐसा राज्य है जो कि अन्य छे सभी राज्यों को की सीमा को इसपर्ष करता है पुरुत्तर भारत अखंड भारत का एक हिस्सा है भारत के मुख्य भूमी का हिस्सा है भारत से अलग नहीं है लेकिन पुरुत्तर भारत का यह जो पूरा छेत्र यह जो साथ राज्य है यह बांगलादेश और नेपाल के मध्य एक बहुती सक्रे भुखंड के माध्यम से जोड़ा हुआ है पूरुत्तर भारत का जो छेत्र है वो बांगलादेश और नेपाल के बीच एक सक्रे भुखंड के माध्यम से जुड़ा हुआ है इस सक्रे भुखंड को ही हम क्या कहते हैं चिकननिक या चिकननिक के अलमाई से हम सिली गुडी गलियारा भी कहते हैं सिली गुडी गलियारे की जो चौडाई है वो किवल 22 किलोमेटर है इसी गलियारे में सिली गुडी सहर बसा हुआ है यहाँ पे देखें आपे लिखा हुआ है इसी गलियारे में सिली गुडी सहर बसा हुआ है और सिली गुडी सहर दारजलिंग जिले में इस्तित है दारजलिं इसलिए कहा जाता है कि दिखता भी मुर्गी के गर्दन की तरह अगर चीनी सेनाय कभी इस रास्ते से यह चुम्भी घाटी है ध्यान देजेगा यह लाइन जो मैंने खीची चुम्भी घाटी है तिब्बत का छेत्र भारत का छेत्र नहीं है चीनी सेनिकों की यहां पर छावन खुम्भी घैसे चीन द्वरा यह नाम दिया गया है चीकननिक का है ना एकटरह से भारत की मुर्गी की कभिते मर्दन कभीबी इसे दमोचा जा होचता है और संपर्ग बना रहता है अगला टॉपिक हम देखेंगे सिक्किम भूटान की मद्ध चुम्भी घाटी का छेत्र है इसको हम देखेंगे थोड़ा सा इसके अलवा हम सेली गोडी गलियारा का बस्तित्यों में आया और समझते हैं क्या है यह थोड़ा सा समझेंगे सिक्किम और भूटान की मद्ध तिब्वत का खंजर जयसा घुसा हुआ च्शेत्र आप देख सकते हैं मैंने ब्लैक लाइन से इसको दिखाने का प्रयाश के आहिए भारत का च्छेत्र नहीं है तो य testimजिया में इसको हम हम चुम्भी घाटी कहते हैं चुम्भी घाटी में सेनिकों की च्छावनी आएक्षों कि तिबद पर चीन का राजनेतिक नियंत्रण है और चीन के सेनिक यहां पर अपनी च्छावनी बना के रखते हैं चोंबी घाटी में सिक्किम और भूटान के बेच में जो कि भारत के लिए हमेशा एक खत्रे वाली बात है सिली गोडी गली आरे को हम थोड़ा समझते हैं 1947 में भारत का विभाजन होता है लेकिन भारत की विभाजन से पहले हम चलते हैं जब भारत का विभाजन नहीं हुआ था तो यहां पर आप नाम पढ़ गए लेकिन बांगलादेस का पहले नाम क्या था पूरवी पाकिस्तान यहां पूरवी पाकिस्तान भी नहीं होता था उननी से से सयतालेश की पहले यह बंगाल था क्या था यहां से शुरू होता था बंगाल यहां तक आता था तो 1947 के पहले जो बंगाल परांत था भारत का वह यहां से यहां तक फैला हुआ था तो जो बंगला देश की वर्तमान भूमी है वो भारत का ही हिस्सा थी तो जब यह भारत ही था तो सिली गोड़ी गलियारे का कोई अस्तित्तु नहीं था लेकिन जब 1947 में देश का विभाजन हुआ, तो देश की विभाजन के बाद पूर्वी पाकिस्तान बन गया, यानि पूर्वी बंगाल भारस से अलग हो गया, यह क्या बन गया, पूर्वी बंगाल बन गया, क्या बन गया, जब देश का विभाजन हो गया, तो पूर्वी काट कर भारत से अलग कर दिया गया, बीच में एक लाइन खिच दी गई, उस लाइन का नाम क्या था, रेट कलिफ लाइन, यहां भी रेट कलिफ लाइन खिचे गई थी, बहुत से लोग समझते हैं कि पूरी बारत में क्यों पाकिस्तान जो दिख रहा है, वहीं पर रेट पूरत्तर भारत के बन गया, केवली सिलीगोड़ी गलियारे का च्छेतर है केवली यही भारत को जोड़ता था, पूरोत्तर भारत को शेष भारत की भ्होमी से, विभाजन के बाद 1947 में ही भारत सरकार ने इस गतिरोद को दूर करने के लिए सिली गुडी गलियारे का विकास करना शुरू किया गलियारे के विकास से मतलब है कि यहाँ परिवहन मारगों का विकास प्रारम कर दिया था ताकि सड़क परिवहन के माध्यम से भारत सरकार पूरोत्तर भारत से अच्छी तरह से जुड़ी रहे किसी भी तरह की आप पात कल की स्थिति में सेना और प्रशासन की आवाजाही में बाधाना पड़े इसलिए 1947 में सिली गुडी गलियारे का विकास प्रारम हो गया था लेकिन 1947 में क्या स्थिति थी सिक्किम 1975 में भारत में शामिल हुआ सिक्किम ने अपना विलेक अप किया 1975 में 1947 में सिक्किम भारत का भाग नहीं था यानी चीन की सीमा यहां तक थी ठीक है सिली गुडी गली आ रहे कि उत्तर में चीन था 1947 के स्थिति बता रहा हुँ जब देश का विभाजन हो गया तो राजनितिक गतिरोट तो बनी गया और यह फंसा हुआ छेटर था जिसके उत्तर में चीन था और जिसके में नेपाल था और उसके दक्षिड में बंगलादेश था यारे की सुरक्षा करता हुआ ये कि 1975 में सिक्किम ने एक जन्मत संग्रह कराया और भारती संग में इसने अपना विलय कर लिया एक जन्मत संग्रह कराकर सिक्किम ने भारती संग में जब अपना विलय कर लिया तो सिक्किम की रूप में भारत को सिली गोडी गली यारे के उत् भारत की प्रादेशिक समुद्री सीमा के बारे में आप जानते ही हैं कुछ खास नहीं यहाँ पर है ना प्रादेशिक समुद्री छेत्र संगलगन छेत्र और अनन्य आर्फिक भारत के पड़ोसी देश हैं काफी कुछ हमने अभी तक देखा लेकिन बहुत सी खास बाते अभी बची हुई है उनको भी हमिआपर कवर करने का प्राज कर रहा है चीन भारत का सबसे बड़ा परोसी देश है चीन और भारत की सीमा प्रकृति की रूप से हिमाले द्वारा नि तरह से हिमाला की गोद में वसे हुए है नेपाल और भुटान चीन और भारत के मध्य बफर स्टेट के रूप में हैं अंतस्थ राज्य यानि बफर स्टेट होता क्या है दो बड़े और शक्तिसाली देशों के बीच में जो छोटे इस्थलरुद्ध देश होते हैं फसे हुए जिनके पास समुद्री सीमा नहीं होती दो बड़े और ताकतवर देशों के बीच में जो इस्थलरुद्ध देश होते हैं उन्हें बफर स्टेट या अंतस्थ राज्य कहते हैं उधारण के लिए नेपाल और भुटान भारत और चीन के मध्य बफर स्टेट के रूप में है बफर स्टेट की खासियत क्या होती है यह सक्तिसाली यानि बड़े देशों को उनकी सीमाओं को एक दूसरे से दूर रखते है यह है नेपाल और यह है बुटान उत्तर में क्या है चाइना दक्षिन क्या है इंडिया नेपाल बुटान यह 2 बड़े देशों के बीच में फंशेवी चेत्र होता है इस्थल रुधु चेत्र होता है यह दोनों शक्तिसाली देशों के स्थली सीमा को ईक दूसरे से दूर रखने का प्रयाश करते हैं सह offense नहीं कि रखते हैं सुथा बप्र स्टेट यानि जो अंतस्त राज्य होते हैं उनकी एक समस्षा यह होती कि यो स्वतंत्र विदेशनीती का पालन नहीं करते हैं क्योंकि दोनों सक्तिसाली देश इन बफर राज्यों को अपने प्रभाव छेत्र में रखने का प्रयास करते हैं चीन और इंडिया जैसे देश दो दोनों देशों से लाली पॉप प्राप्त करने का प्रयास करते हैं और दोनों इनको लाली पॉप देते भी हैं ताकि हमारे प्रभाव छेत्र में रहें इनकी जो भोगोलिक इस्तिति होती है वो परिवहन और वियापार के दृष्टी से अनुकूल नहीं होती है विदेश के लिए ये प्रया शक्तिसाली देशों के बंदरगाहों पर निर्भर करते हैं यहां पर कोलकाता और हल्दिया बंदरगाह है पसी मगाल राज्य में तो नेपाल अपना अधिकांस विदे से अपर कोलकाता बंदरगाह की माध्यां से करता है नेपाल भारत के साथ तो समस्या क्या है कि चाइना अगर नेपाल जैसे देश को संगहाई या बीजिंग में बंदरगा आवेलेबल कराता भी है तो उसकी दूरी नेपाल से बहुत ज्यादा है संगहाई संगहाई वहाँ चाइना का प्रमुक बंदरगा है विदेश वयापार के लिए लेकिन नेपाल स इस्थल मार्ग से होते हुए चीन के संगाई बंदरगाह तक पहुंचना नेपाल के लिए बहुत बड़ी बात है, मुश्किल काम है, इसलिए भारत के साथ संबंध नेपाल कभी बिगार नहीं सकता, तो यह सो तंत्र विदेश नीती का पाला नहीं कर पाते हैं, और इनकी जो जाद इसे भरे पड़े हुए होते हैं, तो अभी तो हमने बताया कि भारत और चीन के बीच में दो वाफर एस्टेट हैं, तिबबत के बारे हम जानते हैं, चीन का जो दक्षडी छेत्र है, वो तिबबत पठार के रूप में है, चीन का पूरा का पूरा दक्षडी भाग, जो कि भारत से इसपर्ष करता है, वो पुरा पठारी है, 1901 के पहले तिबबत एक सोतंतर देश हुआ करता था, लेकिन 1901 में जब चीन ने तिबबत पर कबजा कर लिया, तो तिबबत एक सोतंतर देश नहीं रह गया, अब वो चीन का भाग बन गया है, हलाकि भारत इसे मान नहीं देता है, लेकिन भारत के मानने से कुछ नहीं होता है, चीन तिबबत में अपनी पूरी प्रशासनिक और आर्थिक सनरचना बिछा चुका है, सबकुछ बना चुका है, सेना की छावनिया, पूरी तरह से उसने तिबबत को अपने कबजे में कर लिया है, वहां के जो धार्मीक और राजनेतिक प्रमुग दलाई लामा कहलाते हैं, वो भारत में सरण लिया हुए है, भारत उन्हें सरण देता भी है, तो जो तिबबत का छेत्र है, अब उचीन की नियंत्र में है, तो उत्तर में कुल्लून परव से घिरा है और दक्षण में हिमाले से घिरा तिबबत के साथ भारत का महतपूर्ण धार्मिक सांस्कृतिक और आर्थिक तीनों तरह का समंद्र है, आज भी भारत से बड़े प्यमाने प्यात्री कैलास और मांसुरवर की आत्रा पर प्रतिक वर्ष जाते हैं, बड़े प्यमाने पर, चीन उन्हें आने जाने की पले टिबद भी एक बफर स्टेट की रुप में था, और भारत और चीन की सिमाओं को एक दूसरे से दूर रखता था जब और भारत की सीमाय आपस में मिल गई। इसकी जो राजधानी लासा है भारती सीमा से केवल 300 किलोमेटर की दूरी पर है। तिबत की राजधानी लासा केवल 300 किलिमेटर की दुरी पर हैं भारती तरफ परिसित खाडियां मैं पूर्ण भाग है इसको हम समझने का प्रयास करेंगे ऐसे समुद्री भूभाग जो तीन तरफ से इस्थल खंडों से घीर होते हैं उन्हें हम खाड़ी कहते हैं तीन तरफ स ही घीरा हुआ है दक्षण में कैसा है दक्षण में हिंद महा सागर से मिल जाता है बंगाल की खाड़ी की बात कर रहा हूं तो तीन तरफ से इस्थल खंडों से घीर हो भाग को हम खाड़ी कहते हैं जैसे बंगाल की खाड़ी अंग्रेजी में जो बड़ी खाड़ियां होती उनको हम बे कहते हैं और छोटी खाडियों को हम गल्फ कहते हैं बंगाल की खाड़ी को हम बे आप बंगाल कहते हैं बड़ी खाड़ी है लेकिन जो मनार की खाड़ी है खंबात की खाड़ी है कच्च की खाड़ी है गुजरात कर तटकी किनारे चोटी खाडियां, सकरी खाडियां, चोटी और सकरी खाडियों को हम गल्फ कहते हैं, जैसे गल्फ आफ मननार, गल्फ आफ कच, गल्फ आफ खंबात, इस तरह से अलग करते हैं, चोटी और बड़ी खाडियों को, हम सुरुआत करेंगे कच्च की खाड़ी से, कच्च की खाड गुजरात तट पर दो खाड़ियां है कच्च की खाड़ी और खंबाद की खाड़ी गुजरात तट पर दो सकरी खाड़ियां दिखाए देंगे आपको कच्च की खाड़ी और खंबाद की खाड़ी गुजरात का जो पस्मी छोर है पस्मी भाग दो प्रायदीपों में बटा हुआ है उत्तरी प्रायदीप को हम कहते है कच्छ प्रायदीप और दक्षरी प्रायदीप को हम कहते हैं काठिया वार प्रायदीप हम पढ़ेंगे सबसे पहले कच्छ की खाड़ी के बारे में कच्च की खाड़ी, कच्च प्रायदुइप और काट्या प्राइदूइप के मत्धमेस्थित है, यहां पर है, फ्रॉलाएदू żypt के मत्धमेस्थित है, कच्च प्रायदीप, यह तीन तरफ से गुजरात राज्य से घिरा हुआ है गुजरात के पस्यमी भाग में है तीन तरब से गुजरात राज्य से घिरा हुआ है ध्यान देजेगा कच की खाड़ी के उत्री भाग में गुजरात का कच्छ जिला है कच्छ प्रायद्वी पर ही गुजरात का कच्छ जिला है, जो कि भारत का सबसे बड़ा जिला है, कोई जिला छोटा बड़ा कब होता है, किसी जिले का निरिधान जनसंख्या क्या धार पर किया जाता है, अगर जिले में जनसंख्या सघंता जादा है, तो जिला छोटा हो जाएगा, क्यों कि जनसंख्या क प्राइदुई पर यहां पर जनसंख्या बहुत कव निवास करती है जब जनसंख्या नहीं है तो दस जिले बनाओगे तो दस डियम बैठाओगे तो इसकी जुरूत नहीं आप पर दल्दली छित्र है इसलिए इसको हमने एक ही जिला मान लिया इसको हम कहते हैं कच्छ जिला यह भारत का सबसे बड़ा जिला है लेकिन यह दल्दली जिला है तो उत्तर में कच्छ जिला है जो कि भारत का सबसे बड़ा जिला कच्छ की खाड़ी की दक्छिण में यहां पर जाम नगर जिला है कच्छ की खाड़ी का जो सबसे पूरी छोर आपको यानि पूरी और अंत मेंग्रो वनस्पतियों से सघन रूप से धका हुआ है यहां पर धेर सारी मेंग्रो वनस्पतियां पाई जाते हैं चारों तरफ इसके तठ पर इसका जो तटी छेत्र है मेंग्रो वनस्पतियों से धका हुआ है जो कच्च की खाड़ी का जो बाहरी सिरा है इसको हम बाहरी किनारा केरता है तो बाहरी किनारे पर यहाँ पर ओखा बंदरगा रिस्तित है उखागर का बहुता बंदरगा यहां पर कंट्छ प्रायदीन और बंदरगा यहां पर काठी से अंतिम छे एंधिला मुंदन देजेगा गुजराज में दो मत्पूर बंदरगा हैं कांदला बंदरगा और काठिया और प्राइदीब के बिलकुँ अंतिन सिरे पर यानि कच्छ प्राइदीब के हां मुहाने पर उखा बंदरगा है खंबात की खाड़ी कच्च की खाड़ी हो या खंबात की खाड़ी दोनों भुखंडों की तरफ अरफसागर का ही विस्तार है पर नर्वता और तापी नदियां अपना मुहाना बनाती है गुजरात राज्य में कमबात की खाड़ी का जो पूरी तठ है और इसका जो उत्तरी तठ है इसके उत्तरी तठ पर साबरमती और माही नदी दो नदियां एक तो साबरमती जो उत्तर से चलिए आती है और माही नदी जो उत्तर में जाती है फिर करकर रिखा को क्रॉस करते हुए दक्षण में घुमती है तो ये दोनों नदियां खंबात की खाड़े में अपना मोहना बनाती है इसके जो कंभात की खारी का जो सबसे उत्तरी सीरा है अंतिम सीरा कहते हैं जो सखरी खारिया होती है उसका जो सबसे अंतिम सीरा जैसे यहाँ पर अंतिम सीरे पर कांडला है उसी तरह से यहाँ पर अंतिम सीरे पर खंभात बंदरगा है एक बंदरगा का नाम है उसका नाम है उसी बंदरगा के नाम पर इस खाड़ी का नाम पड़ा है इसके अलावा नर्मदा नदी के मुहने पर यहाँ पर भड़ोच बंदरगा है बड़ोच को भरूच भी कहते हैं यहाँ पर भड़ोच बंदरगा है और तापी नदी के मुहने पर यहाँ पर सूरत सहर है तापी दीव और यहां पर दमन और दीव की बीच, ठाड़ी तो दोनों खाडियां, भारत में जवारी उर्जा उतपदन के दिश्टे से माटपोर्ण छेत्रा है, जवारी उर्जा उतपदन क्या होता है? श्री दिर मताते हैं, तो दोनों ज्वारी उर्जा उत्पादन की सरवाधिक छमता वाला जो छेत्र है वो है खंबात की खाड़ी आप से सवाल पूछा जाएगा कि भारत में ज्वारी उर्जा उत्पादन की सरवाधिक छमता वाला जो छेत्र है वो है खंबात की खाड़ी आप से सवाल पूछा ज हम अरब सागर के कोई भी खाड़ी तीन तरफ से घीर होती है तो आप सागर की पूर्वी भाग में प्राइड हमें भारा से घीरा हुआ है पस्मी भाग में मैं तो काफी नजदीक बना दे रहा हूं लेकिन थोड़ा दूर है लेकि फिर वी में यहाँ पर सुविधा के रिया आपके लिए नस्दीक बना दे रहा हूं कुछ ज़्यादा ही नस्दीक बनाना पड़ेगा वरना हो नहीं पहेंगा यह अरब प्रायदीप अफरीका के उत्तर में लाल सागर के उत्तर में इतना नस्दीक नहीं लगी में सुविधा के लिए बना रहा हूं तो अरब सागर पूर्वी भाग में भारती प्रायदीप पस्मी भाग में अरब प्रायदीप से घिरा हुआ है बुखंडों की तरफ अरब सागर के बहुत सारे संकीड विस्तार दिखाई देता है चाहे कच्च की खाड़ी हो, चाहे खंबात की खाड़ी, या फिर मननार की खाड़ी, या फिर यहाँ पर फारस की खाड़ी, या फिर यमन की खाड़ी, या फिर यहाँ पर अधन की खाड़ी, फारस की खाड़ी, और अब प्रायदुप के पूर्वी भाग में फारस की ये सभी खाडियां आरफ सागर का ही भुखन्डों की तरब सकरा विस्तार है भारत का सबसे छोटा केंदर सासित प्रदेश लक्ष द्वीव समू आरफ सागर में ही इस्थित है तिब्बत भारत और पाकिस्तान से होकर बहने वाली सिंधु नदी है ना प्राचीन काल में आपने इरिथ्रियन सागर का अग्यात नामा लेखक इतिहास में एक किताब का जिकर आता है इरिथ्रियन सागर का अग्यात नामा लेखक एक पुस्तक में जिकर है कि युनानी यात्री भारत की यात्रा पर आया था और उसने यहाँ पर बहुत सारे बंदरगाहों की आत्रा किया और उनका जिकर उसकी ताद में उसने किया है तो युनानी यात्रियों ने इरिथ्रियन सागर अरफ सागर को ही बोला है अरफ सागर को ही नाम दिया गया है इरिथ्रियन सागर बंगाल की खाडी को हम देखेंगे बंगाल की खाडी पस्चे में भार्ती प्रदीप स्रीलंका उत्तर में बंगला देश पूरब में मयमार थाइलन्ड और मलायः प्रदीप । इसे मलायः प्रदीप कहते हैं जोकि इंडोनेशिया तक चली जाती है यहां मलाया परदीव पर सिंगापूर बसा हुआ है, जो मलाया परदीव का बिल्कुल अंतिम सिरा आपको दिखाई देता है, मलेशिया है, यह पूरा देश को है, मलाया परदीव पर कौन सा देश बसा है, मलेशिया, लेकिन उसका अंतिम सिरा उसी पर सिंगापूर बसा तिब्बत और भारत और बांगलादेश से प्रवाहित होने वाली ब्रंपुत्र नदी बंगाल की खाड़े में गिरने वाली सबसे लंबी नदी है इसके बाद भारत और बांगलादेश में प्रवाहित होने वाली गंगा नदी बंगाल की खाड़े में गिरने वाली दूसरी स बनाती है गंगा ब्रम्पुत्र का जो डेल्टा है बंगाल की खाड़ी के उत्री तट परिस्थित है गंगा ब्रम्पुत्र का डेल्टा दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है यहां तक है गंगा ब्रम्पुत्र डेल्टा को हम सुंदर्वन डेल्टा भी कहते हैं वन डेल्टा का दिकान्स भग कहां पर है बंगला देस में हैं सुंदर वन मैंग्करो जंगलों से भरा हुआ है चारो तरफ यहाँ पर मैंग्रो के वन पाए जाते हैं मैंग्रो वन क्या होते हैं समुद्री छेत्रों में यानि तटी छेत्रों में समुद्र के खारी पानी में दल्दली भूमी में तटी छेत्रों में समुद्र के खारी पानी में गरान इन्हें हम गरान वनस्पतियां भी कहते हैं परंपुत्र गंगा के अलवा एक अन्य महत्रपूम नदी बंगाल की खाड़िम गिरती है इरावदी तिब्बत के पठार से निकलने वाली और म्यामार में प्रवाहित होने वाली ये पूरे म्यामार को उत्तर दक्षड देल्टा या मुहाना बनाती है यहां पर ये डेल्टा बनाती है इसे इरावदी का डेल्टा कहते हैं यानि दो महत्रपूर यहां पर डेल्टा है दो बड़े डेल्टा है एक सुन्दरबंड का डेल्टा दूसरा इरावदी का डेल्टा बंगाल की खाड़ी में दो महत्रप समूह भी है ये इसके लबा मियामार का कोको दूइप और अंडमान ये बंगाल की खाडे में इस्थित महत्पोर्ट दूइप है इन नदियों के अलामों भारत की अन्य नदियां भी बंगाल की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती हैं जैसे स्वाणरेखा नदी, ब्राहमडी नदी, महा नदी, स्वाणरेखा नदी, ब्राहमडी नदी, महा नदी, गुदावरी नदी कृष्णा नदी आंदरप्रदेस तट पर बहने वाली आंदरप्रदेस तट तक पुरहाईत होती है पेनार नदी उसके लमा आंदरप्रदेस से निकलने वाली एक अन्य नदी जो तमिलनाडू में यहां पर गिरती है चन्य के दक्षिण में पहुच जाती है पलार नदी पेनार तो आंदरप्रदेस तट पर गिरती है उसके दक्षिण में पलार नदी उसके दक्षिण में ब्रह्मगिरी चोटे से निकलने वाली और तमिलनाडू में बहने वाली करनाट्टा के ब्रह्मगरी से चोटिस निकलती है और तमिलानों में प्राहित होती है कावेरी नदी कावेरी के दक्षिण में यहाँ पर वैगाई नदी तो भारत की बहुसी नदिया बंगाल की खाड़ी में अपना महाना बनाती है हैं जैसे फिर से रिपीट कर दो स्वाड रेखा ब्रामणी महानदी गोदावरी कृष्णा पिनार नदी पालार नदी कावेरी और वैगाई यह सब बंगाल की खाड़ी में अपना महाना बनाती है कि इसके बाद हम देखेंगे मनार की खाड़ी कि मैं अध्यपूड टियान से आगर आप देखेंगे तो यहां पर कैसे कहां पर दिखाओं ठीक है और आप इहीं पर देख लें तो अच्छा है कि मनार की खाड़ी का पहले देखर करता है मनार की खाड़ी भारत वैं इस लैंका या रमसे समय जंगीख इसको आपको देखना पड़ेगा समझना पड़ेगा यहां पे तमिल नाडू तमिल नाडू का जो पूर्वी तठ है उसे हम कहते हैं कोरो मंदल तठ तमिल नाडू के पूर्वी तठ पर दो कॉर्नर पाए जाते हैं तठ पर जब आप चेन्ने से दक्षिड की ओर जाते हैं तो तमिल नाडू का तठ अचानक से यहां पे 90 डिग्री पस्यम की तरव घुमता है उसे हम क्या कहते हैं कैलीमर पॉइंट कहते हैं आप में देख सकते हैं कैलीमर पॉइंट यहां पर कोरो मंदल तठ 90 डिग्री पस्यम की तरव घुमता है इसको हम कहते हैं रामेश्वरम क्या बोलते हैं रामेश्वरम भारत के साथ स्री लंका की जो आवस्थिती है वो थोड़ी से जतिल है आंतोर पर लोग वहां पर गल्तियां कर देता है समझ नहीं पाते हैं सिलिंका को यहां से बनाए कि यहां से बनाए कि यहां से बनाए सिलिंका कहां से निकला हुआ यहां से यहां से यहां से यहां से यहां पर लोग इंफिज हो जाएंगे तो यह कलीमर पॉइंट और यह है रामेशुरंदीप यहीं परिस्थित है तो कलीमर पॉइंट से लेकर रामेशुरम दीप तक कौन सी खाड़ी है पाक की खाड़ी है यहाँ पर पाक की खाड़ी है कलीमर पॉइंट से रामेशुरम दीप तक रामेशुरम दीप की दक्षिड में यहाँ जो छेतर है इसको हम कहते हैं मनार की खाड़ी द्यान रहे आप को पले एक बार में समझा दूं कैलीमर पॉइंट से रामेश्वरम तक पाक की खाड़ी रामेश्वरम की दक्षिण में यहां पर मन्नार की खाड़ी अब सवाल यह कि सिलंका कहां से अलग होना शुरू होता है सिलंका का जाफना प्राधीप यहां कलीमर पॉइंट से अलग होना सुरू होता है यहां सिलंका का जाफना प्राधीपτο आर उसके दक्षिन बें यह सिलंका का जाफना प्राइद्वीप कोरो मंडल तठ और सिलंका का जाफना प्राइद्वीप में जो सक्रा जली छेत रहे हैं यह सक्रा जली छेते हैं इसे हम क्या केते हैं पाक की खाड़ी स्वरी पाक स्ट्रेट का मतलब है पाक-जल्डमरु मध्य पाक कि खाड़ी और बंगाल की खाड़ी यहां पर बंगाल की खाड़ी दोनों का अपस में जोडता है पाक की खाड़ी पाक स्ट्रेट के मद्धन से बंगाल की खाड़ी से जुड़ी हुई है यानि कोरो मंडल तट और जापना प्रैदी के मद्धन जो सकरा जली छेतर उसम कहते हैं पाक स्ट्रेट क्या करता है पाक की खाड़ी को बंगल की खाड़ी से जोड़ता है अब यहां पर आपको दिखाई दे रहा है रामेश्वरम यहां पर रामेश्वरम एक द्वीप है इस द्वीप का नाम है पंबन द्वीप इसका नाम क्या है पंबन दूइप को हम रामेशोरम दूइप भी कहते हैं क्योंकि रामेशोरम इसी पंबन दूइप पर इस्थित है यह तो कलिमर पॉइंट है यह पंबन दूइप यह रामेशोरम दूइप पंबन द्वीप से चुना पत्थर या कैल्सियम कार्बोनेट की जो चटाने होती है चुना पत्थर चटान उसी को हम कैल्सियम कार्बोनेट चटान भी कहते हैं और वास्तों में क्या ही प्रवाल भित्तिया है समुद्र में जो पुरॉल भित्तियां होती हैं काल्सियम कार्बोनेट के चट्टानों से बनी होती हैं ठीक है तो पंबन द्वीप से काल्सियम कार्बोनेट या पुरॉल भित्तियां की जो चट्टाने हैं उनसे बनी हुई दीपों की एक स्रिंखला चली आती है यहां पर सिर तक आती है से लंका का दूइब है इसका नाम क्या है तलाई मननार तलाई मननार तक आती है सिर्णका का दूइब है उसे में रामसेतु कहते हैं राम सेतु के दक्षण में मननार की खाड़ी है और राम सेतु के उत्तर में पाक की खाड़ी है ध्यान देजेगा राम सेतु के दक्षण में मननार की खाड़ी राम सेतु के उत्तर में पाक की खाड़ी पाक की खाड़ी की उत्तर में पाक स्ट्रेट और पाक स्ट्रेट के सबसे नजदीक स्थिति में हैं अगर आप से पूछा जाएगा कि स्रिलंका का कौन सब्सक्राइब करो मंडल तटके सबसे समीफ है तो आप कहेंगे जाफना परायदूइब यह कोरो मंडल तटकी बिल्कुल नजदीक पढ़ता है यह आपने समझ लिया चलिए आगे देखते ह तो हम अभी पढ़ रहे हैं मनार की खाड़ी खाड़ी मंन की नाम कैसे पढ़ा सिलंका की तलाई मननार द्वीप के नाम पर पढ़ा है, यहाँ पर सिलंका की तलाई मननार द्वीप, उसी के नाम पर मननार की खाड़ी का नाम पढ़ा है, मननार की खाड़ी वास्तों में भारत और सिलंका के मद अरब सागर का ही सकरा विस्तार है, राम सेत्यु की बारें इसलिए इसे हम रामेशुरम द्रीप भी करते हैं पंबन द्रीप के बिलकुल पूर्वी छोड़ पर यहां पर एक गाउं है उसका नाम है धनुष कोड़ी धनुष कोड़ी से ही कल्सियम कर्बोनेट चट्टान या प्रवाल भृत्यों से बनी द्रीपों की एक स्रिंखला स्र अपनी नाव लेकर इधर से गुजर रहा था बेजारा तभी उसका बोट था जहाज पुर्णाने समय में जहाज यहाज यहां पर टकरा गई तो उससे स्वेमिन आज है कि यहां समुद्र तट काफी छिछला है जितना गहरा समझ रहा था उतना नहीं है तो राम सेत्व कि आ सुरक्षित नहीं है तो उसे पता चला कि यहां प्रवाल भित्यों से बने द्वीपों की एक स्रिंखला जाती है पर पंबंद्विप से कलाई मननार तक उसका नाम एडम्स था इसलिए इस राम सेतु को बाद में इसका हमने जब मिल गया तो हमने फिर खोज करना शुरू किया तो अपने धार्मिक तौसे जोड़ा इसका नाम रख दिया राम सेतु एडम्स से खो जा इसलिए इसको एडमिक भिरिज हम करते हैं इसे हम आदंपुल भी कहते हैं ठीक है तो यह हो गई रंस नुकी काहनी रामसेत्यू की उत्तर म्हें यहां प्र काहरी बंद्ध के भारत दीब तक का जो कोरो मंडल तठ है वो पाक की खाड़ी की तठ पर ही इस्थित है कलिमर पॉइंट से लिकर पंबन दीब तक जो कोरो मंडल तठ है वो पाक की खाड़ी के तठ पर ही इस्थित है पाक की खाड़ी एक तरफ भारा से घीरी हुई है दक्षण में राम सेतु से घी बंगाल की खाड़ी से जुड़ी हुई है कोई और है सागर बंगाल खाड़ी रमेशरम everything हुआ है हो गया समुद्री चैनल कुछ भारत में इस ट्रेट और समुद्री चैनल अलग-अलग नहीं होते हैं बहुत से इस्ट्रेट क्या है, दो भुखंडों की बीच में, दो भुखंडों की मद्ध में जो सक्रा जली छेतर होसे हम क्या कहते है, इस्ट्रेट क्या करता है, हिंदि में क्या बोलता है, जल्डमरु मद्य या जलसंधी, तो इस्ट्रेट दो बड़े समुद्रों को जोड़ने वाला एक सकरा जली छेतर होता है एक सकरा जली छेतर जो दोनों तरब दो बड़े विशाल सागरों को जोड़ता है स्ट्रेट के दोनों तरब क्या होता है भुखंड होता है दो भुखंडों के बीच में सकरा समुद्री छेतर को हम क्या कहता है जल्डमुर मध्या स्ट्रेट लेकिन जब दो द्वीपों के बीच कोई सकरा जली छेतर होता है जैसे अंडमान और निकोबार दो दूसमों हैं तो अंडमान और निकोबार दूसमों के बीच में जो सकरा जली छेतर है उसे हम क्या कहते है चैनल समझ के आप चैनल किसे कहते हैं दो दीपों के मदे सकरे समुदरी छेतर को चैनल कहा जाता है। उधारण के लिए इंग्लिश चैनल के बारे में अपने पढ़ा होगा। फ्रांस और युनाइटिट किंगटं के बीच में सकरा समुदरी छेतर आप देखते हैं। फ्रांस के उत्तर में युनाइटिट हैं। दोनों के बीच में सकरा समुदरी छेतर हैं। उसी को हम इंग्लिश चैनल के पस्चे में अट्लांटिक महसागर है और इंग्लिश चैनल के पूरव में उत्तरी सागर है नौर्थ सी। इंग्लिश चैनल अट्लांटिक महसागर को नौर्थ सी से जोड़ता है। और कि उनका नाम रिखाओं के नाम पर रखा गया है विश्वत रिखाओ , J0 By सुने छान्स दो टीगरी She दज डिगरी एक चांस पचास डिगरी एक चांस फिर आज जागे नबबे डिगरी उत्तरी एन क्रमस बढ़ते हैं ठीक है तो विश्वत रिखा भारत के दक्षण में यहां पर हिंद महास आगर मान लेते हैं थोड़े दिर के लिए यह जीरो डिगरी एक चांस जीरो डिगरी यह झाल डिगरी नए इन होता है ना एस यह बस जीरो डिगरी है यहां से जब नोर्थ के तरह बढते हैं एक डिगरी उत्तरी दो डिगरी और यहां curry एक बड़ा loan का показыв झाक्टा कने यहां तक तो माल्टी слож और मिनिकाय की बीच में जो सक्रा जौली जड़फ रहे इसको हम क्या किहते हैं भाव यानि यहाँ से आठ डिग्री एक च्छांस रेखा गुझरती किक है इसलिए रहा हुड रौव कि किसके बीच है मैनि काय और लक्सिद्यफ की वीच में नाइंज डिगरी आत के बाद नोας ही तो फढ़ेगा ना क्योंकि 90 डिगरी तक है उत्तर में क्यूलस चीक के बीच में 9 डिगरी उसके बाद एप अंडमान और निकुपार दुषत स्रमों के बीच में यहां पर जो है भारत में चैनलों का नाम अक्षास रिखाओं के नाम पर रखा गया है इसके अलामा भी कुछ चैनल है जैसे कोको चैनल यहां पर कोको का मैमार का कोको दूप है तो उत्तरी अंडमान और कोको दूप के मद्ध जो सक्रा जली छेत्र है उसे हम कहते हैं कोको चैनल ठीक है इसी वारत की जो अवस्यति और विस्तार है खतम हुआ और इसके बाद हम खोल रहे हैं भारत की आवस्यति विस्तार में इतना ही पढ़ना था जितना आपने देखा पर्याप्त है उसके बाद भारत के 28 राज, उसी चेप्टर के लाश में कुछ आउकडे दिए होया, 28 राज रोके इन सासीत प्रदेशों के बारे में, उसके बाद भारत का एक संचित परचे है, ठीक है? इसके बाद हम प्रवेश करेंगे सीधे तीसरे चेप्टर में, जिसका नाम है भारत क भुगर्भीक संरचना भारत को आप भारत की खनी संसादन तो वहां पे आप उसको पढ़ लेंगे क्योंकि भारत की भुगर्भीक संरचना में हम दो ही तीन बाते पढ़ते हैं एक तो भारत में कौन-कौन सी चत्थाने हैं ए उनमें से कौन पूरानी है कौन सी नहीं है जैसे गुन्डवाना चट्टाने धर्वड चट्टाने कुडप्प चट्टने उसके लावा विंद्यन चट्टने तो अलग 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 तरह की संसाधन पाय जाते हैं खनी संसाधन इसपेसली खासकर धात्विक खनीच ये कुछ कट गया है भी आ जाएगा वो पेडिया लगा हुआ है तो भारत का भुवाकृति की भाजन भारत में कई तरह के भुवाकृतिया है जैसे उत्तर में विशाल हिमाले है हिमाले के दक्षिड में गंगा ब्रेंपूत्र और सिंधु नदीन दौरा निर्मित मैदान है जो कि हिमाले से बहा कर लाए गया उसादों को पाठ कर बना हुआ है उत्तर भारत के मैदान की दक्षिड में प्रायद्यपी भारत का पठार है मुखे रुप से हिमाले है वो प्रायद्यपी भारत का पठार है उत्तर भारत का जो विशाल मैदान है दोनों के मद्रिक फसा ह हुआ छेतर है इन तीनों बहाकृतियों के निर्माड अलग लग समयकाल में हुआ है तीनों बहुत पहले कुछ भी नहीं था यहां पे घटना तब शुरू हुई जब गोंडवाना लेंड से टूट कर प्रायदेपी भारत उत्तरपूर की तरफ प्रवाहित हुआ तो उसी की उत्तरपूर की तरफ प्रवाहित हुआ जब उरेसिया से टकराया एक बड़ा भुखंडत था जो अब भी है उस करसादों से पाठ दिया उससे क्या बना उत्तर भारत विशाल मेदान ना वह मिट्टी और बालू नहीं मिलती मतलब ही में मिल सकती है लेकिन आप ज़्यादा गहराई भी नहीं जा पाएंगे तुरण चट्टान मिल जाएगी इसी तरह से प्राध्यपी भारत का भाग पठारी है वहाँ पर मिट्टी की गहराई ज्यादा नहीं है लेकि उत्तर भारत का मैदान क्या है एकदम जलभरित की तरह है सोखते क की तरह है आप नीचे तो ड्रेलिंग करते जाएं एक किलोमेटर दो किलोमेटर तिन किलोमेटर तक आप ड्रेलिंग कर सकते हैं नीचे क्यों क्योंकि मुलाय मिट्टी से बना हुआ है यह मुलाय मिट्टी कहां से भाग लाई गई है हिमालय प्राध्यपी भारत के पठार से जो नदिया निकलती थी, उन्हों नहीं परोती और पठारी छेत्रों को काट कर आवसाद लाया और उन आवसादों को भर कर उत्तर भारत का विशाल मैदान बनाए दिया जो कि बिल्कुल संतल है, और जिसका ढाल की दर है, दोनों सागरों की तरफ है पस्यमी भाग का ढाल अरवसागर की तरफ है और पूर्वी भाग का ढाल बंगाल की खाड़ी की तरफ है तो भारत में अलग-अलग हिस्सों का निर्माड अलग-अलग समय में हुआ है भारत में जो उत्तर में हिमाले परवसरिंखला है उसे मुत्तरी परवसरिंखला कहते हैं उसका निर्माण आज से केवल 6 करोण वर्ष पूर्व टर्शियरी काल में परारम हुआ किस काल में तर्शियरी युग में प्रारम हुआ भुगर्वी की इतिहास में 6 करोण वर्ष के समय को बहुत लंबा नहीं माना जाता भूत प्राचीन नहीं माना जाता हिमाले दुनिया की सबसे नमीन वलित परवस रिंखला है जिसका निर्माण आज से किवल 6 करोण वर्ष पहले टर्शियरी काल में प्रारम हुआ था जबकि जो प्राधुपी भारत है जो पठारी भारत है वो दुनिया की सबसे प्राचीन पठार से निर्मित है और वो गॉंडवाना लेंड का भाग है, यानि गॉंडवाना लेंड से टूटकर अलग हुआ, उत्तरपूर की और प्रवाहित हुआ, और यूरेशिया से टकराया, यानि जहां हिमाला एक नवीन वलिद पर वसरिंख लाया, दुनिया की सबसे नवीन, वहीं पे जो पठारी प्रादिपी भारत है, वह दुनिया की सबसे प्राचीन पठार से मिलकर बना है, है ना, दोनों के मद्धे गंगा सिंधो बरेंपूत्र का मैदान है, जिसका निर्मान सबसे बाद में हुआ, यानि भारत में अगर हम तीन सनरचनाओं को ध्यान से देखें, तो सबसे पठार से बना हुआ है, उसके बाद हिमालय का निर्माड हुआ, क्योंकि वही प्रादिपी भारत का पठार जब गंडोना लेंज से तूटकर उत्तरपूर की तरफ प्रवाहित हो रहा था, यूरेसिया से टकराया, तो उसी की टकराने से ट्रेथिस सागर में जो आवसाद जमा थे, उसमें मोड पढ़ गया, वलन पढ़ गया, ऐसे से लहर पढ़ गया, उसे हिमालय परवत का निर्माड हुआ, दूसरे नमबर पर हिमालय है, हिमालय प्रादिपी भारत पे बहने वाली नदियों ने अपने आवसादों का जमाओ किया, टेथिस सागर का कुछ हिसस भी बचा रह गया था, उसमें पाट दिया ले आके, मिट्टी और बालू पाट दिया नदियों ने, नदिया जब परोतों से निकलती हैं, तो उनको काटती रहती हैं, बालू और मिट्टी के रूप में, कंकड के रूप में, पत्थर के रूप में, और बहाती रहती हैं, त तो उसको नदियों ने अपने अउसादों से पाट दिया और उत्तर भारत का विशाल मैदान नर्मित हो गया तो अलग-अलग यहां पे इस सब चीज़ें वही बिलकुल आसान भाहसा में लिखी होई हैं तो भुभारत की भुवाकृति के अध्यान के लिए अध्याम को सुग कम बनाने के लिए इसे हम 5 भागों में बातेंगे तो अच्छा रहेंगा यह है उत्तरी परवसरिंखला के बाद प्रायदीपी भारत का पठाण उत्तर भारत का विशाल मैदान ततवर्ती मैदान और दीवसमों के अंदर गथ हम लक्ष दीप अंडमान बलकी धीर सारे कि यहां पर कुछ लिखा हुआ है तो अगर हम इसको पढ़ेंगे तो मजा नहीं आएगा आप एक बार इसको देख सकते हैं कि कुछ बाते रिखी हुई है फिर यहां से सुरू होता है लेकिन हम तभी पढ़ेंगे जब सामने मांचीत्र होगा बिना मांचीत्र की कोई भी अध्यन करने में खासकर भुगोल भुगोल एक ऐसा वीचा बिना मांचीत्र लगाए उसको करने मजानी आता है तो आए मैप की सब्सक्राइब चलते हैं कि उत्तरी प्रवसरिंखला को हम पढ़ेंगे हैं यहां से हम उत्तरी प्रवसरिंखला को सुरू करते हैं भारत की जो उत्तरी सीमा है भारत की उत्तरी सीमा पर उत्तरी प्रवसरिंखला का विश्तार है उत्तरी प्रवसरिंखला जिसे हम सामान रुप से हिमालय केरते हैं सिंधू नदी की मोड से प्रार Urban होकर पूर्मैं ब्रह्मपुत्र नदी के मोड तक विस्तरित है 2500 यानि 2500 किलोमेटर के लंबाई में सिंधुनदी के मोड से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी के मोड तक विस्तरित है हम दूसरे भासा में कह सकते हैं कि यहीं पर नंगा परवत है सिंधु नदी के मोड के पास लद्दाख में नंगा परवत है और यहां पर ब्रंपुत नदी के मोड के पास हिमाला की सबसे पूर्वी चोटी यहां पर हिमाला की सबसे पस्मी चोटी नंगा परवत है सिंधु नदी के मोड के पास लद्धाक में और हिमाले के सबसे पूरी चोटी नामचा बरवा है जो कि ब्रह्मपुत्र नदी के मोड के पास है लेकि नामचा बरवा चोटी भारत में नहीं तिबबत में इस्थित है इसकी जो अवस्थिती है पूरी तरह से तिब्बत में है। बहुसे लोग गलत फ्हमीन समझते हैं कि रौणांचल प्रदेस में है। नामचा बरवा चोटी रौणांचल प्रदेस के उत्तर में तिब्बत में पढ़ता है। पूरो पस्ची में विस्तरित दुनिया की सबसे लंबी परवसरिंग्ला है अगर आप हिमालय को देखेंगे तो इधर पूरव है हिमालय पूरो पस्ची में विस्तरित दुनिया की सबसे लंबी परवसरिंग्ला है इसके अलमा ये दुनिया की सबसे उची परवसरिंग्ला भ भी उत्तर देला हुआ है यहां पर हमने क्या देखा कि सभी जुक दुनिया की पर्वत हैं लंबी परोसरिंग खला है वो पूर्व पस्चे में विस्तरित न होकर उत्तर दक्षण में विस्तरित है इसलिए पूर्व पस्चे में विस्तरित हिमालय सबसे लंबी परोसरिंग खला है अगर हम सभी परोतों को सामिल करके देखें सभी परोतों में अगर हम देखें तो हिम तीसरी सवसे परवसरींखला लंबी परवसरींखला आस्ट्रेलिया के पूरुवी तट पर ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है चौथे नंबर पर है हमाल्य है चौथी लंबी परवसरींखला है हिमाला की लंबाई हमने पहले बताई पचीस सो किलो मेटर की लंबाई में विस्तरित है इसकी चोड़ाई औसतन कितनी है 150 से लेकर 400 किलो मेटर 150 से लेकर 400 किलो मेटर इसकी औसत चोड़ाई है पूरुई भाग में हिमाला की चोड़ाई कम पाई जाती है काफी कम है जबकि पस्मी भाग में हिमाले की चोड़ाई ज्यादा पाई जाती है इन सब चीजों को आगे पढ़ेंगे अभी तो मैं संचित परचे दे रहा हूँ आगे मैप भी अच्छे आएंगे आप देख पाएंगे कि किस तरह से पूरी हिमाले कम चोड़ा है आगे आप ये भी देखेंगे कि पस्मी भाग में इतना सकरा क्यों आए तो मैठ के माध्य में से हम आगे इन सब चीजों को समझेंगे तो पूरी हिमाले सकरा है जो कि पस्मी हिमाले की चोड़ाई अधिक है ऐसा इसलिए क्योंकि जब प्रायद्रिपी भारत का भुखंड गौंडवाना लेंड से तूटकर उत्तर पूर की और प्रवाहित हुआ तो उसके प्रवा की दिशा उत्तर पूर की तरफ थी उसके प्रवा की दिशा कैसे थी? उत्तर की तरफ नहीं थी. गुणडवना लेंड से टूट कर जब प्रयादिपी भारत का भुखंड प्रवाहित हुआ, तो उत्तर पूर की तरफ प्रवाहित हुआ. तो इस कारण पूर्वी हिमाले में दबाव अधिक था. पूर्वी हिमाल की चोड़ाई ज्यादा, लेकिन उचाई कम मिलती है. किसी चीज को आप दबा देंगे, तो उसकी उचाई बढ़ जाती है. तो यहाँ पूर्वी भाग में नंगा परवत के समीप, और पूर्वी भाग में नामचा वरवा चोटी के समीप. हिमाले में तीखे अक्षसंगी म कहते हैं. सिं্नटैक्सैल बेंद. अक्षसंगीय मोड, अक्ष में छत्री वाल अचा रहेगा. सिंटैक्सैल बेंड को हम हेरपीञ, अपने देखा है, हेरपी Finn जैसे अचानक जैसे मोड जाता है. तो अक्षसंगीय मोड को हम दूसरी सब्दों में हेरपीन कि समीफ हिमाले में अक्ष संगी मोड़ पाये जाता है यानि हिमाले दोनों छोरों पर अचानक दक्षिड की तरफ मुड़ जाता है अर्थात अपने दोनों छोरों पर हिमाले दक्षिड वर्ती मोड़ दरसाता है clear, ऐसा इसलिए है क्योंकि पूर्वी भाग में दबाव, sorry, ऐसा इसलिए क्योंकि परायदिपी भारत उत्तर की तरह पुराइथ हो रहा था जिसकी बारे हम आगे बाख्या करेंगे पस्मी भाग में दख्षिण वर्ती मोर के बाद जो हिमाला है उसको पाकिस्तान में दो नामों से जानते हैं दख्षिण वर्ती मोर के बाद ये पाकिस्तान में चला जाता है पस्मी भाग में यहाँ पर दो परवसरेडिया हैं किर्थार पाकिस्तान में, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, और दूसरी सुलेमान, पाकिस्तान में इसे किर्थार और सुलेमान के नाम से जाना जाता है, पूरी भाग में दक्षिन वर्ती मोर के बाद, हिमाले पुरोत्तर भारत में चला जाता है, दक्षिन वर्ती मोर के और पुरोत्तर भारत में हिमालाय कई छोटी छोटी पहाड़ियों के रूप में विश्तरी थे, सिंखला बद्ध कई छोटी छोटी पहाड़ियों के रूप में विश्तरी थे, जिसे हम सम्मिलित रूप से पुर्वांचल भारत की पहाड़ियां कहते हैं, क्या कहते हैं, पु आवतल है माल लेते हैं यह है नौर्थ और इधर है साउथ तो हिमालय के नौर्थ में क्या है तिबथ और हिमालय के साउथ में क्या है गंगा ब्रम्पुत्र का मैदान तो तिबथ की तरफ हिमालय आवतल है यह तिबथ इधर क्या है तिबथ और इधर भारत तिब्बत की तरफ ओतल होने के कारण हिमालय का ढाल मंद है जबकि गंगाब बंपुत और सिंदु के मैदान की तरफ हिमालय उत्तल है जिस कारण भारत की तरफ हिमालय का ढाल काफी तीव रपाये जाता है इस बात को समझने जुरूत है इधर ढ़ाल आउतले इसलिए ढ़ाल मंद पाया जाता है जबकि भारत की तरब उत्तल होने की कारण इसका ढ़ाल काफी तीवर पाया जाता है हाँ, आगे हिमाले की उत्त्ति हमने पहले ही बित्ता है कि हिमाले दुनिया की सबसे नमीन परोसिंखला है जिसका निर्मान आज से केवल 6 करोन वर्ष पहले तर्शियरी युग में प्रारम हुआ था इसकी आयू काफी कम होने की कारण हम हिमाले को युवा परवत भी कहते है अलपाइन भू संचलन का परडाम था जिन परवतों का निर्मान आज से केवल 6 करोन वर्ष पहले प्रारम हुआ उन परवतों को हम अलपाइन भू संचलन का परडाम मानते है इसे हम अलपाइन आल्प्स दक्षण अमेरिका महादूइप में एंडीच और उत्तरी अमेरिका महादूइप में रॉकीच ये सभी नवीन मोड़दार परवत हैं और इन सभी का निर्माड जितने का मैंने नाम लिया हिमालय आल्प्स एंडीच परवत और रॉकीच परवत इन सभी का वेगिनर का महादुपी सिध्धान्थ, कोबर का भूस अनिति सिध्धान्थ और प्लेक्टिक्टॉनिक थेरी, पहले हम वेगिनर का महादुपी सिध्धान्थ देखते हैं, महादुपी विस्थापन सिध्धान्थ, क्या कहती है? वेगनर का माहादव oluşपी विस्थ आपた सिदान वेगनर महादोई ने बताया कि वर्तमान में जितने भी माहदुईअ समश्थ स्थलखंड अभी कितने स्थलखंड हैं सात और छोटे-छोटे दूइप हना तो जितने भी स्थलखंड हैं वो सभी कार्बोनी फिरस यूग वेगनर के नुसार पैंजिया के चारोतरप एक ही विशाल महसागर था उसको उन्हें पैंथा लासा नाम दिया है वेगनर मोदे ने बताया कि कार्बोनी फेरस युक के अंत में पैंजिया में विखंडन हो गया पैंजिया का उत्तरी भाग अंगारा लेंड को प्रदर्शित क करता था वेगनर के नुसार प्रित्वी के आंतरी कारणों से कार्बोनी फीरस युक के अंतिन चरण में पैंजिया में विखंडन हो गया जिससे अंगारा लेंड और गॉंडवाना लेंड अलग-अलग हो गये उत्तरी भाग को उन्हें अंगारा लेंड का है दक्चिणी भागों में बट जाने से मद्द'के भाग में 55 चलप प्रवेस कर गया जो विशाल महासागर था और दोनों की बीच एक संकीड सागर का विस्तार हो गया इसे वे टेथिस का खुल निर्मित हुआ उसे जो संकीड सागर का निर्माड हो गया इसके बाद उन्हों में बढ़ गया था जुरसिक युग में गॉंडवाना लेंड का भी विखंडन हो गया गॉंडवाना लेंड के विखंडन से दक्षिडी गोलार्द की महादुईपों का निर्माड हुआ जब आप मैपको गलोब को देखते हैं तो विश्वत रिखा कि दक्षिड में जो अस्ट्रेलिया और अफरिका महादुईपोर में बड़ा सद्वीप है में अगास कर तो इससे दक्षिडी गोलार्द के महादुईपों का विखंडन हो गया इसका मतलब है कि जो प्रायदुपी भारत है वो प्राचीन गोंड़वाना लेंड का भाग है और गोंडवाना ल अगर गॉंडवानलेंड के विखंडन से कई महादूइपों का निर्मार भूए तो उसका अवशेश भाग क्या है उसका अवशेश भाग अफरीका है माना जाता है कि अफरीका ही गॉंडवानलेंड था जिससे टूटकर महादुप अलग-अलग दिशाओं में प्रवाहित हो गया, जैसे अस्ट्रेलिया तूट गया, पूरव में प्रवाहित हो गया, दक्षिन अमेरिका महादुप तूटकर पस्ची में प्रवाहित हो गया, प्राइदिपी भारत का भुखंड तूटकर उत्तर पूर दिशाओं म हुआ उसके बाद जुरेसिक यूग के अंत में अंगारा लेंड कई महादुपों में बट गया बाद में अंगारा लेंड भी कई भागों में बट गया जिससे यूरोप एशिया और उत्तरी अमेरिका महादुपों का निर्मार हुआ अंगारा लेंड के चूटने से और इस त पत्ति को समझाने का प्रयाज किया है। उन्होंने बताया था कि जग्यों प्रयाद भारत उत्तरपूर की तरफ प्रवाहित हो रहा था, तो ये यूरेशिया की together समीब पहुंच। बिल्कुल used और मद्धमें टेथिस सागर की उपस्थिति थी युरेशिया और प्रायदेपी भारत से निकलने वाली नदियों ने लंबे समय में टेथिस सागर में आउसादों का जमाव किया करोणो वर्सों में तेथिस सागर में आवसादों का जमाव किया आवसादों की जमाव से धेरे धेरे वे आवसादी चटान का रूप धारण कर लेते हैं एक दो दिन में नहीं लाखो करोण सालों में तो इस प्रकार नदियों के प्रवाहित होने से टेथिस भुसनती में आवसादी चट्टानों का निर्माड हो रहा था, और जब आज से छो करुण वोर्ष पहले प्राइदिपी भारत का भुखंड यूरेशिया से टकराया, तो टेथिस भुसनती में जमा आवसादी मलबा वलित हो गया, जैसे यह माल लेते हैं प्रतदार चट्टाने है, अब उस पर दो तरफ से बल लगता है, प्राइदिपी भारत प्रवाहित हो रहा है और इधर यूरेशिया भी है, तो यह प्रतदार चट्टाने है, इसे हम संपीडनात्मक बल कहते हैं, दो तरफ से जब फो सिंखलाओं का निर्माड हुआ, तो उन्होंने बताया कि जब भारती भुखंड, प्राइदिपी भारत का भुखंड, यूरेशिया से टकराया, तो टेथी सागर में जमा अवसादी मलबे में वलन की क्रिया हो गई, और जिससे हिमाले, मोड़दार परोत हिमाले का निर्मा लाइक, नहीं है, जाने लाइक है भी, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आप इतना चाल लेजिए कि कोबर ने अपना भूस अनति सिध्धान्त, इस्पेसली हिमाले की उत्पत्ती की व्याख्या करने के लिए ही दिया था, जैसे वेगनर मोड़े ने अपना महाद सिध्धान्त, इस्पेसली विशेश रुप से लिए की उत्पत्ति की समस्या को सुझाने के लिए ही दिया था, इसलिए उन्होंने बताया कि आज जहां पर हिमाले है, वहाँ पर पहले तेथिस भूसननति थे, उनुनिने तेथिस अगर को तेथिस भूसननति कहा है, उनके अनुसार टेथिस भूसनती में जमाऊ साधी चट्टानों से हिमाले का उत्थान हुआ उन्होंने टेथिस भूसनती को परवत निर्माड यानि हिमाले का निर्माड इस्थलका है कि वहीं से हिमाले का उत्थान हुआ यह है बूसन अतिक सिध्धानत के बारे में प्रमुख बात लेकिन सबसे महत्पूर सिध्धानत हम पढ़ेंगे प्लेक टेट्टॉनिक थिरी इसे हम बढ़ियां से पढ़ेंगे ठीक है आराम से बिलकुल कोई जल्द बाजी नहीं हो कि मतलब ज्यादा ज्यादा दस मिनट का स 1960 के दशक में प्रस्तुत किया था ध्यान देजेगा 1960 के दशक में प्रस्तुत किया था है रही हैस महोदय ने लगी प्लेक्ट टेक्टॉनिक थिरी जब मैं अपनी वर्ड जोगर्फी पढ़ाउंगा या उस बुक को आप पढ़ेंगे वर्ड जोगर्फी अगले तीन-चार बानों का युगदान है है ना बहुत सारे लोगों ने उसमें अपना युगदान दिया तब जाके प्लेट टेटॉनिक क्योंकि यह इतनी जटिल थियोरी है यहां तो हम आसान भासाम समझेंगे बेलकुल लगी प्लेट टेटॉनिक थियोरी इतनी जटिल थियोरी कि एक व्यक्ति कभी भी इतना अध्यन करी नहीं सकता तो एक लंबे समय में लभग पिछले 100 सालों से जो अध्यन किया जा रहा था उसका पड़ाम निकला 1960 के दसक में और इस इधान को समझाने और सुल्जाने का काम ह इसलिए हम सामान रुप से बोलते हैं कि हैरी हैस महदेद द्वाराई दिया गया था प्लेट टेटॉनिक जो प्लेट टेटॉनिक थियोरी है वो केवल मोड़दार यानि वलिक परवतों के उत्पत्ति की वाक्षा नहीं करती बलकि महासागरी मोड़दार परवत जैसे जो अलामुखी दीपों समुदरी खाईयों की उत्पत्ति की व्यक्षा प्लेट कीनारे के सहरी करता है इन सभी भुगर्विक सरचनाओं की व्यक्षा प्लेट कीनारों के सहरी करता है प्लेट क्या होते मैं थोड़ी दिर्म बताऊंगा इसके अलमा भुकंप और जो ठीक है, अब यह theory है क्या, इसके बारे में हम समझते हैं, start करते हैं, थोड़ा सा पहले हम देख लेते हैं, ज्यादा नहीं, दो मिनट में समझ जाएंगे plate teutonic theory क्या है, मैं यहाँ पर विश्व भूगल नहीं पढ़ा रहा हूँ, plate teutonic theory क्या है, यहाँ पर लिखा हुआ है box मे लेकिन उसको समझने के लिए आप एक बार यहाँ देख सकते हैं, इसको समझेंगे आप अच्छे से तब, जब यहाँ पर हम map के द्वारा समझेंगे, पृत्वी का जो यह आपने पृत्वी के आंतरिक सरचना में यह सब चिजह देखी होंगी, लेकिन वो रासायनिक विभ आप देख रहाए है नदेजिएगा, पृत्वी की सता से लेकर 200 किलोमेटर घ्राएवाली जो 200 किलोमेटर की घ्रावी लेकिन परत है, उसे ध्रण इस्थली भूखंड कहते हैं, क्या कहते हैं? 200 किलोमेटर की परत को यहाँ पर लिखा हुआ है, यानि ध्रण इस्थली भू पाई वाली जो परत है वह द्रिण इस्थली भुखंड की रुप एगा नी काफी कठूर भाग है और उसे हम समान रूप से लिफोस्फियर का बाग जो है की यांतरिक रूप से एक ही भाती व्यवार करता है लितोस्फियर के encryption क्रश्ट और mental के उपर ही भाग को क्रस्ट की लेकिन मेंटल की गहराई कितनी है 30 किलोमेटर से लेकर 2900 किलोमेटर कितनी 2900 या 2800 किलोमेटर तक मेंटल का विश्थार है अंदर 30 किलोमेटर से लेकर 2900 किलोमेटर तक मेंटल का विश्थार है लेकि मेंटल का जो यह उपरी भाग है खासकर उपरी mental का जो उपरी भाग है 200 km की घारही तक, crust plus उपरी mental का उपरी भाग, मैं यहाँ पूरा नहीं लिख रहा हूं समझ जाएगा, उपरी mental का उपरी भाग, इन दोनों को हम सम्मली तुरूप से क्या कहते हैं, 200 km की मुटाई वाला यह भाग है, इसको हम सम्मली तुर एगत, crust और उपरी mental की उपरी भाग को सामिल किया जाता है, लिफुष्टक है काफी काफी कठोर है, क्योंकि ग्रिणाईट और शेसाल्ट जैसे चत्टानों से बना है, दो कठोर चत्तानों से बने होने की कारण, लिफुष्पएर का भाग एक कठोर भाग है, लेकिन लिफ लिथो स्फियर एक जो पृत्वी का ऊपरी 200 km मुटाई वाला भाग है वो क्रमबद पट्टी की रूप में नहीं है हम यहाँ पर 200 km मुटाई वाला भाग बना दे रहे हैं पृत्वी का बारी आप समझ जाएगा यह पृत्वी का 200 km गरहाई वाला बाहरी भाग में बनाया हू है ना यहाँ से यहाँ तक आप 200 km की गरहाई समझ लेजे तो यह जो द्रेण स्थली भुखंडे नहीं लिथो स्फियर है यह क्रमबद पट्टी की रूप में नहीं है बलकि अलग-अलग प्लेटों में भाजित है यह लग-भग 6 बड़ी देखे अलग-अलग भागों में भाजित है एक दो तीन चार पांच और एक यहाँ पर कर दीजित एक यहाँ पर और यह छे तो छे बड़ी प्लेटों में और लग-भग लिथो स्फियर का भाग क्रमबद पट्टी की रूप में ना होकर छे बड़ी और लग-भग बीस छोटी भुगरभी प्लेटों में विभाजित है यह क्रमबद नहीं है यह 200 किलोमेटर का भाग है इसके अलग-अलग टुकड़े पाए जाते हैं इसे हम प्लेट कहते हैं तो प्लेटों के सोभाव और गतियों यह एक दो तीन चार जो बाहरी 200 किलोमेटर मुटाई वा के लेक्ने दो सो किलोमेटर से लेकर लगभग 356 किलोमेटर की घार आई तक एस्थोन ब्लेटर 5 teach में कियो loves लिए 156 के प्लास्टिक जुञाए तक एस्धोन स्फियर करों Esther जोन कहते हैं लेकिन अर्द द्रवी अवस्था होने की अर्द द्रवी रूप अवस्था में होने के बावजूत जो एस्थनोस्फियर का भाग है वो लिथोस्फियर से अधिक घनत वाला है कठोर लिथोस्फियर है लेकिन ज्यादा अधिक घनत तो किसका है एस्थनोस्फियर तो एस्थनो स्फियर चुकिं है अधिक घनता वाला और अद्रवी अवस्था में हैं इस कारण लिथो स्फियर की प्लेटे एस्थनो स्फियर के उपर तैरती हुई अवस्था में लिथोस्फियर की जो बाहरी प्लेटे हैं वो एस्थनोस्फियर के उपर धीरे-धीरे सरकती रहती हैं क्योंकि यह प्लास्टिक जोन है क्या है प्लास्टिक जोन है पेस्ट की तरह है तो वर्तमान में जितने भी आप महादुईपी और महासागरी भाग देख रहे हैं वो सभ पर सबसे गहरा छेत्र कौन सा है मेरियाना ट्रेंच 11 किलो मेटर प्लेटों की मुटाई कितनी है 200 किलो मेटर इसका मतलब कि जितने महादुईपी और महास्वागरी भाग है इनहीं प्लेटों के ऊपर स्थित हैं इधर महास्वागरी भाग है और इधर महादुईपी क्रस्ट है महासागरों पर प्लेटों की मोटाई कुछ कम है ऐसा क्यों क्योंकि महासागरी क्रस्ट पतला होता है क्रस्ट की आउसत मोटाई कितनी होती है 30 किलोमेटर तो महासागरी क्रस्ट पतला होता है जबकि महाद्वीपों पर प्लेटों की मुटाई अधिक पाई जाती है, क्यों कि महासागरी Crust मोटा होता है, महादुपू पर क्रस्ट की मोटाई 50–60 km होती है, इसलिए पलेट की मोटाई भी महादुपू पर अधिक हो जाती है, जब कि महासागरी प्लेटों महासागरों पर प्लेटों के मुटाई कम पाई जाती है तो चुकि महादुईपी और महासागरी भाग इनी प्लेटों के ऊपर इस्थित हैं इस करण इन प्लेटों के प्रवाह के साथ ही महाद्वीपी और महासागरी भाग भी धीरे-धीरे प्रवाहित होते रहते हैं इतना समय में आ गया? clear तो मैंने बताया है कि प्रिथ्वी पर स्वरी जो द्रेंड इस्थली भुखंड कई प्लेटों में भाजित है छे बड़ी और 20 लगू प्लेटों में भाजित है इनी प्लेटों के गतियों के कारण प्लेटें आपस में या तो टकराती है या आपस में दूर जाती है जब प्लेटे प्रवाहित होती है तो या तो प्लेटे आपस में टकरा रही होती है तकराती है तो एक दूसरे के नीचे कोई एक प्लेट ऊपर उठ जाती है कोई एक प्लेट नीचे चली जाती है ऐसे होता है यह देखी जैसे मेरा हाथ देख रहे हैं प्लेट टकराती है कम घनत वाली प्लेट नीचे चली जाती है इसको हम अभी सरण कहते हैं तकराने की घटन या तो आपस में अगर दो प्लेटें आपस में दूर हट रही हैं तो निश्ची तरुप से कि वो प्लेटें कहीं दूसरी प्लेट से जाकर वापस टकराने वाली हैं आप समझ गए तो प्लेटों की टकराने की क्रिया को हम अभिसरण कहते हैं और प्लेटों की दूर हटने की क प्रड़ाम शरूप हुआ है इन्द्मार के निर्मार क्या है इंडियन प्लेट और इयुरेसियन प्लेट की मध्य कि अबिस्वनर के प्रड़ाम शरूप हुआ हिमाला का निर्मार कैसे हुआ जब इंडियन प्लेट अफ्रीकन प्लेट से तूटकर अलग हुआ पहले इंडियन प्लेट प्लेटें इस्थिर नहीं है नई प्लेटों का जन्म होता रहता है और पुरानी प्लेटें समाप्त होती रहती है क्योंकि जब प्लेटें ठकराती है तो कोई एक प्लेट जो कम गनत्वाली होती है वो नीचे जाती है और नस्ट होती रती कहां मेंटल में चली जाती है जब दो प्लेटों में अभिसरण की क्रिया होती है तो कम घनत्वाली प्लेट जो अधिक घनत्वाली प्लेट है वो कम घनत्वाली प्लेट के नीचे प्रवेस कर जाती है उसको धकेल के पीछे की तरफ और चली जाती है मेंटल में में टेंपरेचर जादा होता है प्लेट में जाकर लावा में तबदिल हो जाती है मैगमा में और इस तरह से प्लेट नस्ट होती रहती है नई प्लेट का निर्माद कब होता है जब कोई बड़ी प्लेट दो भागों में तूट जाती है और विपरीज दिशाओं में प्रवाहित होने लगती है तो इसे नई प्लेटों का जन्म होता है उधारण के लिए इंडियन प्लेट अफ्रीकन प्लेट से तूट कर अलग हुआ और उत्तर पूरो दिशा में प्रवाहित हुआ है ना इंडियन प्लेट और युरेशियन प्लेट के बीश चक्राओं के प्रडाम सुरूप ही हिमाले का निर्माड हुआ आज से ल ठीक है प्लेटे या तो महादूइपी होती है जैसे मैं बोल रहा हूं अगर आप वैसे लिखेंगे तो और अच्छा ही रहेगा अगर आप किताब को पढ़ना है आपको तब लिखने की जूरुत नहीं है लेकिन आपको इस किताब को नहीं पढ़ना है मेरे लेक्षर से भाने हैं क्या बताया कि प्लेटे या तो महादूइपी होती ही या महासागरी है महासागरी प्लेट अधिक घंत्वाली अटेरा अदिक घंत्त वाली होती ह्यें ऐसे नहीं मत्लब है उसका नेचर यह घंक्त है कि महासागरी प्लेट की मोटाई ख wildly होते है congressional और महाद्वीप परता है और अगर प्लेटें एक प्लेट महाधुऑपी और एक महासाःगरी तो हो रही है तो आधि गनत्यवौली के प्लेट कंगा में प्रउश कर जात थी नश्ठी क्यों प्लेट नीचे में यरी य। उसको गलाती रहती है इसको लिखेंगे आप किताब में भी ऐसे लिखा है को अंतर नहीं तो लेकिन यहां पर एक दिक्कत है यह महादुपी प्लेट है महासागर नहीं है यह देखे भारती भुखंड क्या है इसको हम उप महादुपी करते हैं यह एक महादुपी छेतर है भुखंड है यह क्योंकि महासागरी प्लेट जो प्रायदुपी भारत का पठार है तो ये महादुपी प्लेट है यूरेशियन प्लेट भी महादुपी है किकि यूरेशिया महादुप है तो दो महादुपी प्लेटों का घनत समान होता है इसलिए अगर टकराव होता है तो छेपड की क्रिया नहीं होनी चाहिए, अभिसराड के परड़ाम सुरूप छेपड, छेपड मतलब अधोगमन, वही जो मैंने बताया, दो प्लेटों में जब अभिसराड होता है, तो कोई अधिक घनत्वाली प्लेट नीचे चली जाती है, इस क्रिया को हम छेपड कहते है छेपड को हम दूसरी भासा में अधोगमन, तो अधिक घनत्वाली प्लेट का, कम घनत्वाली प्लेट के नीचे चेपड या अधोगमन होता है, है ना, लेकिन यहाँ दोनों प्लेटों महाद्वीपी हैं, दोनों प्लेटें, तो यहाँ पर अभिसराड के परड़ाम छेपड की क्रिया नहीं होनी चाहिए, लेकिन इंडियन प्लेट सक्क्री प्लेट है, क्यों, क्योंकि यह आगे बढ़ रहा है, किसकी तरफ, यूरेशिया प्लेट की तरफ, उत्तर पूरु दिसा में प्रभाहित है, यह सक्क्री प्लेट है, जब क्यों, क्योंकि यह इधर यह नहीं रहा है यह किधर जा रहा है यह यूरेशियन प्लेट के प्रवा की दिशा पूर्व की तरफ है यह पूर्व की तरफ प्रवाहित होती है तो यह निश्करी प्लेट है इंडियन प्लेट जो कि उत्तर पूर्व दिशा में प्रवाहित थी इस कारण अभिष्रण के प टेथ्ी सागर के आउसादों क्यों उपस्ते थी थी ते थी सागर में जमा उसादों क्यों पस्ते थी यहां पे इस करण भी इंडियन प्ल neon का गनद तो अभी इसलिए छै पन की क्रिया उतनी प्रभावी सिध्धर नहीं हुई क्योंकि आम तोर पर जब दो प्लेटे टकराती है अधिक घनत्वाली और कम घनत्वाली तो अधिक घनत्वाली प्लेट सीधा ऐसे टकराकर नीचे में घुस जाती है नीचे चली जाती है वो लेकिन यहाँ पर इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट का घनत्व में बहु तो चुकि दोनों महादुईपी प्लेट थी इंडियन प्लेट का अभिसराण, दोनों प्लेटों का अभिसराण के परड़ाम शुरूप छेपन तो हुआ, लेकिन इंडियन प्लेट में जाने के बजाए, यूरेशियन प्लेट को उठा कर उसके नीचे समनांतर रुप से घु इसका परड़ाम यह हुआ कि हिमाले की पीछे तिबबत जैसे उंचे पठार का निर्माड हो गया, ऐसा प्लेट टिक्टोनिक थेयरे में कहा गया है, तो इंडियन प्लेट, यूरेशियन प्लेट को उपर उठा कर उसके नीचे समनांतर रुप से घुस गई, परड़ाम से हिमाले की उत्तर में, यानि हिमाले की पीछे तिबबत पठार का निर्माड हो गया, क्लियर, हिमाले का निर्माड अभी भी जा रही है, कैसे, हिमाले की नीचे इंडियन प्लेट का छेपड अभी भी चल रहा है, हिमाले छेतर की नीचे इंडियन प्लेट की छेपड की क्रि आज से लाखों साल बाद हिमालाय अगर रहेगा तो और उचा हो जाएगा यानि धिरे धिरे इसकी उचाई बढ़ती जा रही है दूसरे ये दो महादुपी प्लेटों के बीच अभिसरण का छेतर है दोनों महादुपी प्लेटों में यहाँ पर रगड होती है जो मैंने स्प चीजें आपस में विप्रीद इसा में जोर लगाएं तो अचानक बहुत जादा जोर लगा हुआ है आमने सामने से और ऐसे छुटा तो अचानक से हिल जाएगा आप समझें यह दिखिए ऐसे अगर जोर लगाएंगे दो तरफ से ऐसे आ रही है और कई साल से इसे दबाई बना हुआ है, तो उर्जा वहाँ संचीत है, इस्तिती जो उर्जा है वो, लेकिन जैसे ही अगर बैलन्स बिगडा, तो हिल जाएगा पूरा, तो रगड की कारण यहाद दबाव संचीत होता रहता है, और जब कभी बटा गया था, चार जोन में ही है, तो हिमाले का जो छेत्र है, जोन पाँच में आता है, जो कि भारत में भुकम की दिश्च से सरवाधिक समेदन शेल छेत्र है, हिमाले, अब हम देखते हैं कि हिमाले की पस्मी मोड और पूरी मोड पर अक्ष्य संगीय मोड क्यों पाए जात है, सिंटेक्सियल बेंड क्यों पाए जाते हैं, यहां तो नहीं बना हुआ है, पीछे आले मैप में बना हुआ था, हम इससे समझ लेता है, यहां से है, ऐसे अक्ष्य संगीय मोड पाए जाता है, आप समझ लिजए, यहां बना नहीं है, लेकि समझ लिजए कि बन गया है, अक्षव्य संगी मोड्र क्यों पार यहां, इस मैसमी के बजी remembering इस मैप से ज़र अच्छी संगी मोड्र के इसका करण गर्विक हो उत्तर-पूर का उत्तर पूर्पूर की तरह पुड़ा की पूर con के पठार के दबाव के चलते ही यह मोड बने प्रयादिपी भायत का पठार का जो दोनों उत्तरी सिरे थे एक उत्तरी सिरा ये था आज ये कहां तक जाता है दिली तक जाता है और अलिस रेड़ी की रुप में फिर यहां से वापस आता है और पूरो में राजमाल पाड़ी है, छोटा नागपूर पाड़ी है, छोटा नागपूर पाड़ी है, छोटा नागपूर पाड़ी है, राजमाल पाड़ी, और यहां तक जाता था, मिघाले पाड़ी से बिलकुल आगे तक जाता था, ऐसे था, बा समझ गये, तो उत्तर जो दोनों उत्तरी सिरे थे उत्तर पस्चमी सिरा और उत्तर पूर्वी सिरा ये दोनों नुकीले कटक की तरह आगे की तरफ निकले हुए थे इसका प्रमाड क्या है कि आगे की तरफ निकले हुए थे आज भी जो दिल्ली रिज है और आवली पर उस्रेडी को दिल्ली की पास राजमहल गारोरिज उसी निक्वीले कटक के आउसेस्ट भाग हैं आप कहघेंगे राजमहल गारोरिज क्या है यहाँ पर च्षोटनागपुर पठार के सबसे पूरी सिरे पर एक पहाड़ी ऐसे निकली हुई है अवसेश भागया वो, उसी को राजमहल पहाड़ी कहते हैं प्राचिन काल में राजमहल पहाड़ियां काफी विस्तरी तो चौड़ी थी और वो चली जाती थी बिल्कुल ब्राभुत्र गाटी जो है उसके लाज शतक यहां तक चली जाती थी लेकिन यहां राजमहल पहाड़ी थी और यहां पर मेघाले पठार श्रीलांग पठार लिखा है इसी को हमेघाले पठार केते हैं मेघाले में जो पठार है उसी को हमेघाले पठार केते हैं तो प्राइदिपी भाग पठार का जो उत्तर पूर्वी सिरा था वो ब्रह्मपुत्र की घाटी के अंतिम सिरे तक निरंतर विस्तरित था लेकिन बाद की काल में एक समय ऐसा आया कि बीच का भाग नीचे की तरब धसक गया बैठ गया और इस धसके वे भाग को गंगा यहां से गंगा निकलती है और ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा लाए गये आवसादों से पाट दिया गया जिससे बांगलादेश की भूमी का दिर्माड हो गया बीच का भाग नीचे धसक गया प्रनशन हो गया और इस घहरे भाग को गंगा और ब्रंपुत्र नदियों द्वरा लाए गया अवसादों से पाट दिया गया इसलिए बंगलादेश की भूमी बिल्कुल संतल है वहां कोई परवत नहीं पाया जाता है बंगलादेश में इसी को हम राजमहल गारो गैप कहते हैं यह राजमहल पाड़ी है और अब तो बीच का भाग जो है गैप आ गया है उसे वर्तमान में हम क्या कहते हैं राजमहल गारो गैप लेकि प्राचीन काल में राजमहल गारो रीज था क्योंकि तब गैप नहीं था तो राजमहल से गारो गारो क्या हैं मेघालय पठार है not मेघालय पठार प्राज़इपि भारत की पठार का ही हिससा है पसगे शर्इडिक से थिंद पाड़ी ऑर यह राजमहल इसको हम समान तोर पर जब निरंतर था इसको हम कहते हैं राजमहल गारो रीच तो पस्मी भाग में दिल्ली रीच और पूरी भाग में राजमहल गारो रीच उसी नुकीली कटक के आउशेश भाग है जब ये दोनों नुकीली कटक उत्तर की तरह प्रवाहित हो रहे थे तो इ हिमाले के पस्वी भाग में और पूर्वी भाग में मोड पड़ गया और मोड की करण सिंटेक्सियल बेंड यानि हेर पिन की भाती मोड का निर्माड हो गया पूर्वी हिमाले पतला क्यों है और पस्वी हिमाले चौडा क्यों है जो इंडियन भारती इंडियन प्लेट के ऊपर पठारी भारत प्रवाहित हो रहा था उत्तर पूर की तरफ इसके प्रवा की दिशा किधर थी उत्तर पूर की तरफ थी उत्तर की तरफ नहीं थी अगर आपको कभी पूछा जाएगा कि इंडियन प्लेट के प्रवा की दिशा उत्तर की तरफ है तो गलत अंसर है उत्तर की तरफ नहीं है अभी प्रवाइट हो रहा है ठीक है? तो इसके प्रवा की दिशा उत्तरपूर की तरफ थी या अभी भी है, तो इसके चलते क्या हुआ, कि जो उत्तरपूरी नुकीला का टक था, वो ज्यादा सक्रिय था, इसके दबाव के चलते, तो पूरवी भाग में हिमाले की स्रिंखला यां, बिलकुल यहां पे चिपक गई इस कारण पूरी हिमाले की चोड़ाई कम पाई जाती है और दबाव की कारण इसकी उचाई ज्यादा पाई जाती है जबकि पस्वी भाग में दबाव उतना ज्यादा नहीं था जितना की पूरी भाग में था पस्वी भाग में दबाव कम होने की चलते हिमाले की तीनों स के मध्य अंतर परवतिय घाटियां पाई जाती हैं यह समतल सपाथ घाटियां हैं यह कैसी घाटियां यह समतल सपाथ घाटियां जैसे कस्मीर घाटी कस्मीर में आप जाएंगे तो अचानक से बिल्कुल मैदानी छेतर सुरू हो जाता है कस्मीर घाटी जो घाटी की बात कर र पहली है कश्मीर घाटि जोकि जम्मु कश्मीर केंदर शाषित प्रदिश में है। दूसरी है हिमान्चल प्रदिश में कुल्लू घाटी और तीसरी है उत्राखंड में पूलों की घाटी और भी इन्ने बहुत सी घाटिया हैं, जिसको हम घाटी वाले अध्या में पढ़ेंगे, एक चप्टर आएगा घाटी, भारत की घाटियां और दर्य वहाँ पर हम पढ़ेंगे, ठीक है, तो हिमाले की उच्चावच और व्वाकृति की विवस्थी तद्धिन के लिए हम पांच भागों बा करेंगे, ट्रांस हिमाला छेतर, महान हिमाला के उत्तर में और उसके समाना अंतर, महान हिमाला के उत्तर में और उसके समाना अंतर, ट्रांस हिमाला का विश्था है, कैसे है, आप इस मैप क्यों देखेंगे तो अच्छे से समझाएंगे, महान हिमाला के उत्तर में और उसके एकदम समानांतर यह जो लाल रंग की लंबी रिखाब देख रहे हैं, यह महान हिमाला या वरिहद हिमाला है, इसके उत्तर में ट्रांस हिमाला का विस्तार है, उत्तर में और समानांतर, इसको हम पार हिमाला भी कहते हैं, ट्रांस हिमाला मतलब पार हिमाला, यानि हिमाला के उ ये तीनुप पर्वेस्रेणियां भारत की केंदर शासेचीप्र परदेश से फैली हुई है है लेकिन इनका जो अधिकांस भाग ह een हम तो वही पड़ेंगे बभारती भुगल पड़ रहा है इनका अधिकांस भाग इंप में फैला हुआ है इसको हम दूसरे कलर से दिखा दें ताकि आपको समझेने में सुविधार है इनका अधिकांस भाग परपल कलर से बनाते रहे हैं तो इनसेड़िएं का अधिकांस भाग तिबबत में फैला हुआ है ज्यादा तर इंकी लंबाई कहा है तिबबत में है तकिन भारत में यह तीनो तो परुसरी खलाओं के निरमाड़ हीमाला से भी पहले हो चुगा था, चुकि यहाँ पर उचाई बहुत ज़्यादा है, यह काफी उचे च्छेत्र हैं लदाख में, उचाई बहुत ज़्यादा है और साथ ही यह काफी बरफीला च्छेत्र है, उचाई होने की कारण और नहीं पाई जाती थोड़ी बहुत घास आशाइवाल हिं उकती है जर्ण प् सामाने रूर्फ के रूप से इंजाताँ में वनस्पतिय नहीं पाई जाती है। और यहां से तीन नदिया की कर दिश्य जो तिब्बत हिमाले उसे हो पर से यहां पर मांसरोवड जिल है निकलती हैं यानि तिब्बत हिमाले में इस्थित मांसरोब जिल चेतर पर मांसरोड जिल जिल निकलती हैं जो कि भारत में प्रवाईत होती हैं सिंधु उसके दक्ष्ण में सतलच और हिमाला के उत्तर में यहाँ पे सांगपो या ब्रहंपुतर नदी हाँ पहती है तो तीन अंतराश्ची नदियां तिब्बत हिमाला से ही निकलती है इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे कारा करा कोरम नकेवल ट्रांस हिमाले की बलकी पूरे भारत की सबसे उत्तरिस रडी है करा कोरम बेसाल्ट चट्टानों का बना होने के करण इसका रंग काला है इसलिए इसे हम क्रिष्ण गिरी भी कहते हैं क्रिष्ण किरी मतलब परवत होता है कारा कोरम विशेश रूप से अपने उची चोटियों और गलेसियरों के लिए जाना जाता है भारत के सबसे भारत की सबसे उची चोटियां और भारत के सबसे बड़े गलेसियर कारा कोरम स्रेडी पर ही पाए जाते हैं यहां पर जो उची चोटियां है उनका नाम है केटू अथ्वा गौडवी नास्टेंड दूसरी है प्राट पीक प्राट पीक और तीसरी है गासेर ब्रह्म कारा कोरम स्रेडी पर यह तीन चोटिया पाए जाती है इन में से जो गाडवी नास्टेंड है वह भारत की सरोच चोटी है और एवरेस्ट के बाद हिमाला के मांट एवरेस्ट के बाद दुनिया की दूसरी सबसे उची चोटी है मांट एवरेस्ट के बाद दुनिया की दूसरी सबसे उची चोटी है केटो के बाद जो गाशेर ब्रह्म है वो कारा कोरम की दूसरी सबसे उची चोटी है लेकिन गाशेर ब्रह्म भारत की दूसरी सबसे उची चोटी नहीं है यह सिर्फ काराकूरम की दूसरी सबसे उची चोटी है की च托चर फो एंच पर रावी को रावी है क्यू इंञि प्यू conceived कर दो हुआत debit में झालोशने की प्यूंच कारा कोरम स्रेडी पर भारत के सबसे बड़े ग्लेसियर में पाए जाते हैं बात के सबसे बड़े इसी पाए जाते हैं सियाचीन, बाल्टोरा, बियाफो और हिस्पर, इनमें से सियाचीन ग्लेसियर भारत का सबसे बड़ा ग्लेसियर है, और दुरुई छेतरों के बाहर दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेसियर है, प्रित्वी पर सबसे बड़ा ग्लेसियर के बाहर, दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेसियर धुर्वी छेत्र के बाहर दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेसियर ताजिकिस्तान में फेदचेंको है फेदचेंको ग्लेसियर ये धुर्वी छेत्रों के बाहर दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेसियर है ताजिकिस्तान में है फैद जनकों के बाद सियाचीन दूसरा सबसे बढ़ा गले सियर है काराकुरम स्रेडी के दक्षिण में लद्दाक स्रेडी इस्थित है ठीक है अब आप हेडिंग डाल देंगे लद्दाक स्रेडी यानि कि आपने देखा कि ट्रांस हिमाले के अंदर का तीन स्रेडियां है तो सबसे पहले आपने काराकुरम के बारे में पढ़ा अब लद्दाक के बारे में पढ़ रहे हैं लद्दाक स्रेडी के ठीक उत्तर में शियोक नदी परवाहित होती है यहां पर लद्दाक स्रेडी के ठीक उत्तर में शियोक नदी परवाहित होती है य उसके दक्षिड में सिंधु नदी प्रवाईत होती है श्योक नदी सिंधु की सहयक नदी है जो उत्तर पस्चिम में जाकर सिंधु नदी में मिल जाती है श्योक नदी उत्तर पस्चिम में प्रवाईत होती है और सिंधु नदी भी उत्तर पस्चिम दिसा में प्रवाईत होत लगती है सिंद्धु नदी जोकी मांसुरोवर जील छित्र के पास चेमा यूंगडुंग ग्लेसियर ग्लेसियर का नाम है अग्लेसियर सिंद्धु नदी जोकी टिबत हिमाला के अंतरगत मांसुरोवर जील के समीप चेमा यूंगडुंग ग्लेसियर से निकलती है उत्तरपस्चिम में प्रवाहित होती है लग्दाक और जासकस रेडियों के मद्धे से होकर उत्तर प्रस्चिम दिशा में प्रवाहित होती है और आगे जाकर दक्षण की तरफ मुड़ती है और पाकिस्तान में चली जाती है ठेक है? केंद्र शासित प्रदेश लद्दा की जो राजधानी ले है वो सिंधुनदी के दाहिने तट परिस्थित है पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले नंगा परवत ये क्या है? हिमाले की सबसे पस्मी परवत चोटी इसे हम नंगा परवत कहते हैं तो सिंधुनदी पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले नंगा परवत के उत्तर में एक स्थान है हापर उसका नहीं है बुंजी बुंजी नामा की स्थान पर एक बहुती गहरे गार्ज का निर्माड करती है किस परवसरिंखला में करती है लद्दाख परवसरिंखला में मैप को देखने से नहीं समय में आएगा आप किसी मैप को देखनेंगे समय में नहीं आएगा कि लद्दाक सिंखला में ही कर रही है दर्रे का निर्माड लेकिन लद्दाक सिंखला में ही करती है तो सिंध नदी पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले नंगा परवत के ठीक उत्तर में बुंजी नामा की स्थान पर इस्थान का नाम क्या है बुंज नदी कहते हैं, उसे हम सिंद्यू गार्ज कहते हैं, सिंद्यू गार्ज की गहराई बावन सो मीटर है, यानि 5 किलो मीटर से भी अधिक गहरी है, इतना गहरा गारज एक तरण की घाटी होती, इतने गहरी गार्ज का निर्मार कैसे हुआ, समकल्पना करिए, परवत्य स्रेडी पर उपर खड़े हैं, और घाटी में अगर आप जाक रहे हों, तो सिंध नदी बिलकुल बाल कीतना दिखाए देगी, सफेद सी चमकती हुई, पांच किलो मेटर गहरी है, अपनी घाटी में भती है तो सिंध नदी एक पुरुवर्ती नदी है, इसलिए इसने अपनी घाटी को काफी गहरा कर लिया है, क्योंकि पांच किलो मेटर कोई कम गहराई नहीं होती, किसी नदी तोरा बनाए गया है, पांच किलो मेटर गहराई कैसे होगी, क्योंकि एक पुरुवर्ती नदी है, और और हिमाले के समानंतर पूरब में बहती है मांसरवार जिल से निकलकर बर्मपूत्रया दिहंग नदी ये तीनों नदिया पुरवर्ती नदिया हैं पुरवर्ती नदिया क्या है पुरवर्ती नदिया का मतलब होता है कि जो हिमाले के उत्थान से पहले भी वहीं पर बहती थी जहां पर आज बह रहे हैं, जब हिमाले का उत्थान नहीं हुआ था, तब भी वो उसी स्थान पर बरती थी, जहां पर आज बह रहे हैं, इन नदियों ने हिमाले की उत्थान की सभी अवस्थाओं में परवस्रेडी को काट दिया है, यानि हिमाले की उत्थान के साथ साथ वे अपनी घाटी को गहरा करती रही हिमाले उठता रहा लेकिन इनको कोई फरक नहीं पड़ा हिमाले उठता रहा लेकिन ये नदी अपना रास्ता नहीं बदली जहां बहती थी वहीं बहती रही हिमाले की उठान के साथ साथ ये नदियां अपनी घाटी को गहरा करती रही और इस प्रकार एक लंबे समयकाल में इन तीनों नदियों ने गहरे गार्ज का निर्माण कर लिया है सिंधु नदी द्वरा बनाए गार्ज को सिंधु गार्ज, सतलज नदी द्वरा बनाए गार्ज को सिपकीला गार्ज और ब्रंपुत्र नदी द्वरा बनाए गार्ज को दिहंग गार्ज कहते हैं गार्ज कैसे बनता है? उसका एक प्रोसेस दिखा दें ऐसे, माल लेते हैं कोई नदी यहां बह रही थी और परवत का उत्थान हो गया लेकिन परवत उत्थान के साथ-साथ नदी जिस घाटी में पहले बहती थी उसी घाटी में आज भी बह रही है ये क्या है? हिमाले का छेत्र माल लेते हैं ये हिमाले छेत्र है सिंद्ध नदी यहां पर ये घाटी है ये क्या है? इस ने के वह द्शेक्श divine कृटि दृस्टी रही आपको दिखाई दे रहे हैं नीचे कौन्त सब्सक्रों है भूलू ब्रहिए satisf की फिसने अपनी राता honor बनकी डृटिको गहरा करती रही कित्ना गहरा करकर डाली है बा्वन सूमेटर बावन सूमेटर गहराई बहुत ज़ादा होती है तो भारत नहीं बनकी 50 जका सबसे गहरा को अचही है उसके दक्षण में यानि कारा कूराम की दख्षण में लद्दाक की दख्षण में जासकर है मपनुत इसके बाद हम पढ़ें गी ट्रांस हिमाले की बाद अगला इभरिह धीमाले व्रियाद हिमाले ट्रांस हिमाले से स्रचर जोन द्वारा अलग होता है एक फॉल्ट होता है दो परवत दो परवतों के बीच में एक फॉल्ट का निर्माड होता है उसे भरंड़ भी कह सकते हैं तो स्रेक भरंड़ द्वारा अलग होता है व्रियर हिमाले को चार पांच नामों से जाना जाता है जैसे सरोच हिमाले हाँ, सरोची हिमाले, हिमाद्री हिमाले, आंतरिक हिमाले, महान हिमाले, कई नामों से जाना जाता है वरियद हिमाले पस्ची में नंगा परवत के समीब से प्रारम होता है जैसे हिमाले फस्ची में नंगापरवा से सुरू होता है पूरो में नामचा वर्वा चोटी तक जाता है तो हिमाले का सबसे बड़ा भाग कुन सा है वरियाद हिमाले है तो वरियाद हिमाले भी वही नंगापरवात के समीब सिंधु गार से प्रारम होता है और नम्चा बर्वा चोटी के समीब ब्रंपुत्र नदी द्वरा बनाए गए दिहंग गार्ष तक पचीस सो किलोमेटर के लंबाई में फैला हुआ है ये तीनों मुखी स्रेडिया जो है हिमाल शिवालिक लगो और विरियत चापाकार है विरियत हिमाले सबसे आंतरिक चाप क रूप में इसलिए आंतरिक हिमाले कहते हैं चाप क्या समझते हैं आप जैसे कोई वरित जब आप खीचते हैं है ना जब आप कोई वरित बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं माल लेते हैं एक परकाल होता है ना रेखा गड़ी जब हम पढ़ते थे तो परकाल कांटा बीच में र तो ऐसे तो हिमाले तो इसमें बताए आंतरिक चाप कौन सा होगा यह हुआ ना और यह बाहरी चाप है यह आंतरिक चाप है अब आप समझ गए कि हिमाले की अगर तीनों सुरिंखलाओं को अगर आप देखेंगे तो यह देखेंगे अगर यहां पे हम तीनों हिमाले इस मेहित में बनाए होते किसे वर्याद हिमाले और ये था लगो हिमाले और यह था शिवालिक इस तरहीं कीसी तो व्रिहाद हिमाले सबसे आंतरिक चापा किके इसका केंदर कहां पड़ेगा उत्तर में पड़ेगा इसलिए इसको हम आमतरिक हिमाले कहते हैं इसको हम हिमादरी हिमाले भी कहते हैं या हिमादरी क्यों हिमादरी कहते हैं क्यों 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 कि टेथिस आगर में आवसादी चट्टाने जमा थी, जब प्रयादीपी भारत का भुखंड उत्तर की और बढ़ा, उत्तर पूर की तरफ यूरेसिया से टकराया, तो टेथिस में जमा आवसादी चट्टानों में वलन किक्रिया हुई, और उसे से हिमाले का निर्माड हुआ, त इसके कोर में लिखा न, वरियाद हिमाले के कोर में, कोर मतलब अंदर जाने पर रवेदार आगने चट्टानों की प्रधानता है, यह रवेदार आगने चट्टाने किसकी बनी हुई है, ग्रेनाइट और नीज की रूप में है, इसे थोड़ा सा समझ लेंगे, दो मिनट ठी इसके कोर में रवेदार आगने चट्टानों की प्रधानता है, आगने चट्टाने जब पृत्वी की भीतर से लावा निकलता है, जो अलमुखिक्रिया होती है, पृत्वी की गर्व में से लावा बाहर निकलता है, तो लावा के चट्टान के जमने से जो चट्टान बनती ह लावा के जमने से कौन से चट्टान बनती है लावा जब बाहर निकलता है उपर की ओर उठता है तो लावा के जमने से आगने चट्टान बनती है जब लावा धरातल के बाहर प्रकट हो जाता है भूसता के बाहर प्रकट हो जाता है तो आगने चट्टाने दो प्रकार की होती जब धर्ति के भीतर से निकलने वाले लावा बाहर निकल जाता है भूसता के उपर आ जाता है तो उसे हम बेसार्ट जटाने कहते हैं लेकिन जब लावा भूसत के बाहर न निकल कर धरती के अंदर ही कहीं जम जाता है आंतरिक दरारों में ही फस गया मा लेते हैं यहां से लावा उठ रहा था यहां से लावा उठ रहा था बाहर नहीं निकल पाया यहीं पर जम गया आप समझिए लावा बाहर ही निकल पाया अंदर ही जम गया लावा उठ रहा था और यहीं पर जम गया तो जब आगने चट्टाने दो प्रकार की होती है लावा के जमने से कौन सी लावा जब धर्ती की गर में से लावा बाहर निकलता है तो उसी की ठोस होने से लावा के ठोस होने से आगने चट्टान बनती है लावा जब धूसता पर बाहर निकल जाता है तो उससे बेसाल्ट चट्टाने बनती है अगने चट्टाने दो प्रकार जरो में कही अंदर ही जंड कर ठोस हो जाता है और लिफो तो अगर इसे घर तो एक हर एक तो पर न Village harbor को तोड़ कर बाहर निकल जाएगी बहुत तीरी इस फोट करेगी धनाम बिल्कुल ऐसे है ना लेकिन हाँ तो अगर अंदर ही फसकर ठोस हो गया तो ऐसी चटानों को हम ग्रेनाइट कहते हैं ग्रेनाइट का जब रूप परिवर्तित हो जाता है पुराना हो जाता है तो उसी चटान को हम नीज कह बेदन हुआ भेदते हैं ओर बाहर की तरफ निकला लावा लेकिन आपने कभी सुना हैं कि वहिए हमाले नए सभी परउद थे एंडीच एंडीच पर तो बाइस जॉझा पर उत पाए जाते हैं, इंडेज की सबसे उची चोटी, एक आंका गुवा चोटी, वो खुद जौला मुखी चोटी है, इसके अलावा आप जितने भी चोटियां पढ़ते हैं, इंडेज में चिंपा राजो, एक कोटो पैक्सी, है ना, ओजस डेल सलाडो, एक आंका गुवा ये सभी, सभी के सभी, इंडेज के जितने भी सीखारं हैं, सब जौला मुखी क्रियां से बने हैं, लेकिन हिमाले पर एक भी जौला मुखी है, क्योंकि यहां लावा निकलता तो है, भोगर और से लावा ऊपर की तरब उखता है, लेकिन लिठो स्फेर को तोड़ नहीं पाता और अंदर ही जमकर ठोस हो जाता है इसलिए हिमालय की गर्व में हिमालय की उसमें कोर में अंतरिक भागों में रवेदार आगने चट्टानों पाई जाती है रवेदार अगने यहां रवेदार में क्यों लिख रहा हूं रवेदार में इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि आगने चट्टानों में रवे पड़ जाते हैं जैसे गुड़ देखा है कोई-कोई गुड़ ऐसा होता है जैसे उसमें चीनी के दाने पड़े होते हैं क्रिस्टल उसे हम क्या कहते हैं क्रिस्टल उसके कड मोटे मोटे होते हैं दाने पढ़े होते हैं, उसे हम रवा कहते हैं, क्रिस्टल, तो अगने चट्टाने रवेदार होती हैं, क्योंकि यह अपर धीरी-धी थंडी होती है, हिमालेक atmosphere से तो कोई contact है नहीं अंदर ही जम कठोस हो रही है तो तुरंत नहीं जमेगी लावा धर्ती को तोड़ कर बाहर निकल गया तो तुरंत जम जाता है क्यों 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 atmosphere की संपर्क में आ गया लेगिन अंदर ही जम रही है तो इसको जमने मोग समय लग जाता है इसका राण उसमें रवी पढ़ जाते हैं क्रिस्टल पढ़ जाते हैं इसलिए आगने चट्टाने हमेसा रविदार कहते हैं उसको क्रिस्टल होते हैं तो आंतरिक भागों में रविदार आगने चट्टानों की प्रधानता है और यह जो रवीदार आगने चट्टाने हैं दो रूप में पाई जाती है गरे नाइट की रूप में और नीज की रूप में पाई जाती है क्लियर अब समझ गया इसका मतलब देखे लिखने को तो दो ही लाइन लिखा था लेकि समझने में टाइम ले लिया हाँ हाँ अब लगू हिमाले की ठीक उत्तर में स्थित है वरियाद हिमाले वरियाद हिमाले की दक्षिम लगू हिमाले की उत्तर में स्थित वरियाद हिमाले की जो आउसत उचाई है वो एक सट सो मिटर है मामली उचाही की बात कर रहा हूँ मैं की बात कर रहा हूं और इसकी दुनिया की 8000 मीटर से उची जितने विचोटिया हैं और तो चाहिए 100-100 मीटर हैं लेकिन दुनिया की 8000 मीटर से भी अधिक उंची सभी चोटियां पर दुनिया की बात कराओं सभी चोटियां वरिहद हिमाले के अंतरगत ही पाए जाती है आपसे सवाल पूछा जाएगा कि 8000 मीटर से अधिक उंची चोटियां कौन-कौन से जाती है यह 8000 मीटर से उंची चोटियां केवल हिमाले में ही पाए जाती है उदार्ण के लिए कौन-कौन सी है उदार्ण के लिए कंचन-जंगा मकालू, एवरेस्ट, मनासलू, अनपूर्ण, धौला-गिरी, नंदा-देवी, कामेट, नंगा-परवत, कहां पे है लद्द नेपाल में इस्थित जो हिमाले का मध्य भाग है, वो सबसे उंचा है, हिमाले का मध्य भाग जो कि नेपाल देश में इस्थित है, वो सबसे उंचा है, यही करण है कि अगर नंगा-परवत को आप छोड़ दें, लद्दाख में इस्थित नंगा-परवत को अगर आप छो हो कृमेट और नंदा दरीं के उचाई 8000 मीटर से अधिक नहीं है यह केवल नेपाल हिमाले में ही 8500 मीटर उची चोटियां केवल नेपाल में मिलती अगर नंगा पर रत को छोड़ों एक है तो जो हिमाले भागे वो सबसे नेपाल हिमाले सबसे उचा है, उधारण के लिए कौन-कौन से 8000 मीटर से उची चोटिया है, कंचन जंगा, मकालू, एवरेस्ट, है ना, मनासलू, अनपूर्णा, धौलागिरी, अब हिमाले की जो चोटियां उसका पूरव से पस्चिम की तरफ करम देख लेते हैं, नोट करिएगा, प्रियद हिमाले की चोटियों का पूरव से पस्चिम की तरफ करम, नामचा वर्वा चोटी तिबत में है, कंचन जंगा, सिक्किम और नेपाल की सीमा पर है, मकालू, नेपाल में है, एवरेस्ट, नेपाल में है, एवरेस्ट के बाद है, एवरेट के ठीक पस्चिम है, माउ माउंट चो ओयू एवरेश के पस्षी में माउंट चो ओयू माउंट चो ओयू के पस्षी में माउंट मनासलू उसके पस्षी में अनपूर्णा उसके पस्षी में धौला गिरी यह सभी नेपाल में थे उत्राखंड की दो चोटियां हैं नंदा देवी और कामेत इसे कामेत और नंदादवी और लद्दाख में नंगापरुवत यह पूरा कि तरफ के तरफ मेले में लग इतन Day रहा है यह जानते हैं तो यह हमाले की सबसी उची चो मैं इसको तिब्बत में क्या बोलते हैं तिब्बत में परवतों की रानी परतों की रणभी लेकिन नेपाल के लोग इसाघर माथा बोलते हैं ठीक है नेपाल की लोग सागरमाथा बोलता है एवरेश्ट दुनिया की सबसे उची चोटी है हिमाले की दूसरी सबसे उची चोटी कौन सी है हिमाले की दूसरी सबसे उची चोटी कंचन जंगा है क्लियर हिमालाई की सबसे उची चोटियों के बारे में जान लेते हैं सबसे उची एवरेस्ट दूसरी सबसे उची चोटी मौंट कंचन जंगा तीसरी सबसे उची चोटी माउंट लोट से माउंट लोट से यह नेपाल सीमा पर है जो नेपाल और तिब्बत की सीमा है उस पर रिस्तित है माउंट लोट से यह हिमाले की तीन सबसे उची चोटिया है भारत की सबसे उची चोटी अब भारत की तीन सबसे उची चोटिया देख लेते हैं भारत की सबसे उची चोटि माउंट केटु या गाड़ोईन अस्टेन लेकिन माउंट केटु या गाड़ोईन अस्टेन हिमालय पर नहीं है ये ट्रांस हिमालय के अंतर गता आता है तो भारत की सबसे उची चोटी है, मांट केटू, भारत की दूसरी सबसे उची चोटी, सेम, वही, कंचन जंगा, भारत की सबसे उची चोटी, मांट केटू, दूसरी सबसे उची चोटी, कंचन जंगा, और भारत की तीसरी सबसे उची चोटी, कौन सी है, नंगा परवत, यह यहां पर लोट से है हिमाले की तीसी सबसे उची चोटी लोट से भारत में नहीं है यह कहां पर है नेपाल और तिबत की सीमा पर यहां पर है नेपाल और तिबत की सीमा तो भारत की तीन चोटिया जो क्रमसा सबसे उची है केटू कंचन जंगा और नंगा परवत भारत हिमाले पर इस्थीत भारत की सबसे उछी चोटी कौन सी है हिमालय की तो सबसे उची चोटी कंचन जंगा है क्लियर हाँ आगे यह परोज चोटियों के वस्तेती दी गई है आप आप से देख के समझ सकते हैं कि कौन कौन से चोटियां कौन से देश में और उनकी उचाई कितनी है जैसे 8000 मीटर सुची चोटियों को आप देख लीजिए माउंट एवरेस्ट केटू कंचिन जंगा मकालू धौलागिरी मनसलू चो यू नंगा परवत आठ जार मीटर से जितनी उची है उनसे और आप याद कर लीजिए ज़़ूरी है इसके अलेमा अन्यपूर्ण गाशेर ब्रह देख कुमाओं हिमाले की चोटियां यहां पर आठ जार मीटर से उची है ध्यान देख काराकॉरम की दूसरी सबसे उची पार्प कारब की सबसे उची चोटी केटू है ना के दूसरी सबसे उची चोटी कौन सी है गाश्य प्रम इसके उचाइब आपको पता होने चाहिए अब आगे क्या है कि स्वभाविक सी बात है तिब्बत की तरफ हम पहले ही बिता चुकिए हम व्रिया धिमाले पड़ रहे हैं अब ठीक है इधर भारत और इधर है तिब्बत भारत की तरफ प्रिया धिमाले के ढाल आवतल है और भारत की तरफ उत्तर ढाल है यह जो आवतल ढाल है तिब्बत की तरफ है और भारत की तरफ उत्तर ढाल है इसलिए तिब्बत की तरफ मंद ढाल है धीरे धीरे उचाई बढ़ती है मंद गलती से यह लिग गया तिबस की तरफ मंद डाल है और भारत की तरफ तीव डाल है इस बारे में लोग अकसर पढ़ते हैं बादर की तरफ जाते हैं मैंने देखा है हाँ अगे चलते हैं क्या लिखा हुआ है अब हाँ जब आप मंडल में उपर की तरफ जाएंगे थोड़ा सा किमालिय की जारत चोटियां साल भर ही माच्छा दीत रहती हैं साल भर क्योंकि अधिकतर चोटियां 8000 मिटर से उची हैं जब आप 6,000 मिटर से छोब मंडल में जाएंगे तो तापमान हिमांग से उपर कभे नहीं आता है, हमेशा हिमांग के नीचे रहता है तापमान, कहाँ पे, 6000 मीटर की उचाई पर, छोब मंडल, वाई मंडल की सबसे निचली पर रहता है, है ना, तो इसमें उपर की तरफ जाने पर, तापमान धिरे-धिरे घटता चला जाता ह है, छोब मंडल, जैसे से उपर जाएंगे, धर्ति के पास तो तापमान ठिक ठक रहता है, लेकिन जैसे से सब उपर जाएंगे, तापमान गीरता चला यानि बादल जब पानी छोडते हैं तो कई बार उपर बरफ की रूप में बरस रहा होता है नीचे आते हैं जल्बूदों बदल जाता है ठंडा हो जाता है क्लियर बर्फ के जो बादल तेरते हैं आसमान में वो क्या है द्रव है कि गैस है बादल के कड़ द्रव होते हैं लेकिन कई बार धोस भी होते हैं कई बार वो बरब भी होता है बरफ के कड़ भी तैरते रहते हैं वो बादल के रूप में दिखाई देते हैं तो कई बार बरसा हिम पात की उरुप में होती है तो चोब मंडल में हम उपर जैसे जाएंगे तापमान गिरता है 6000 मिटर के उचाई पर कभी भी तापमान हिमांग से नीचे नहीं आता है तो हिमाले के ज़्यादा तर सिखर है से हैं ना लिए सिखर साल भर भर घ्ल नहीं पाते कि णति हैं थीघुलरत क्या है और जीरू डिग्री जीरु डिग्री संस्ट तपमान को मिलाने वाली जो लाइन किसी जाती इससे वहीं मरेखा कि एते हैं कि मालेते हैं पहाड़ों पर आप उचाई पे गए और उचाई पर जाने की बात जैसे पहाड़ है उचाई पर गए उपर नीचे हो सकता है यह जीरो डिगरी सेल्सियस तापमान वाले छेत्र हैं इनको मिला रही एक लाइन यह सभी छेत्र जीरो डिगरी सेल्सियस तापमान वाले थे ठीक है तापमान कहीं भी कभी इस्थिर नहीं रहता है घटा बढ़ता रहता है आज यहां पर जीरो है कल को हो सकता है 10 दिगरी सल्सेस हो जाए है ना तो घटा बढ़ता रहता है तो पहाडों पर 0 डिगरी सल्सेस अपमान को मिलाने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं हेम रेखा कहते हैं या पहाडों पर उचाई की वह सीमा है हीम रेखा परवतों पर उचाई की वह सीमा है उचाई की सीमा जिसके उपर का छेत्र हमेशा हीमा छादीत रहता है यह पूरा का पूरा छेत्र साल भाव बरफ से डका रहेगा यह हीम रेखा परवतों पर छेत्रों से लेकर ध्रों तक एक ही समान नहीं पाई जाती है, पृत्वी हम बना देते हैं, गोल है, इसके बीच में हम खिचेंगे, विश्वत रेखा, विश्वत रेखी छेत्र गर्म होते हैं, कैसे होते हैं, क्योंकि साल भर सुर्यातब की अधित्तम मातरा परात करते हैं, यह गर्म खेत्र होते हैं, यहां पर धर्ती का जो सत्व होता है, काफी गर्म होता है, विश्वत रेखी छेत्र हैं, इसके चलते जल्दी हैं बरफ जम नहीं पाता, उचाई पर भी नहीं जम पाता, क्योंकि गर्म खेत्र हैं, विश्वत रेखी छेत्रों में जो हीम रेखा होती है जादा होचाई पर पाई जायगी अगर यहां पर कोई परवत है तो वहां पर हीम रेखा विश्वत रेखा पर तो जादा होचाई कर जाने पर हिम रेखाult को मिलेगी तब उसके उपर का सेत्र हे म अचा दित मिलेगा आ समझ रहे हैं यानि विश्वत रेखी छेत्रों में हेम रेखा की उचाई अधिक होती है मान लेते हैं यहाँ पर हेम रेखा क्यंचाई इतनी थी कितनी कि पच पंसो 1 विश्वत रेखी छेत्रों में हीम रेखा की उचाई अधिक होती है, लेकिन जैसे जैसे हम विश्वत रेखा से धुरुओं की तरह बढ़ते हैं, यह क्या है? विश्वत रेखा से जैसे हम धुरुओं की तरह बढ़ते हैं, यह क्या है? यह हीम रेखा है, विश्वत रेखा पर हीम रेखा की उचाई अधिक पाये जाती है, लेकिन विश्वत रेखा से जैसे हम धुरुओं की तरह बढ़ते हैं, हीम रेखा नीचे आती चले जाती है, क् क्योंще दौरव क्यक्कि उत्थ धुरुया इसे जाता धुम रेखा भी नीचे आती चली जाती है और द्रोव पर हीम रेखा बिल्कुल धरातल पर पाई जाती एकदम नीचे ही यानि द्रोई छेत्र इसलिए हम अच्छादी तरते हैं वहां पहाड चड़ने की जुरुत नहीं है अंटर का डिका में आप जाएंगे पहाड नहीं भी चड़ने तो चाहतर आपको बरफ ही बरफ मि ही आपको मिल जाएंगी क्योंकि वहां हीम रेखा नीचे है आप मन बहुत नीचे है यहां सूरा है स्ल की किरने और उत्री द्रूपर फिर अधिरी और लिए रपार हम को 45-500-500-2008 जैसे मांट केनिया थे कर दो केनिया में मौंट केनिया है अफरिका में विश्वत रिखा पर है लेकिन यह भी ट्रहता है लेकिन इसके लिए आपको बहुत ऊपर जाना पड़ेगा विश्वत रिखा पर होगा लेकिन आपको पच्पन सो मीटर की उच्पाई पर जाना पड़ेगा तब आपको बरफ मिलेगा इतने असान इसे नहीं मिलेगा तो विश्वत्रे की छेत्रों में हीम रेखाक कि आउसत उच्पाई 400-500 मीटर होती है 4500-500 मीटर जबकि धुरों पर या धरातल पर पाई जाती है कुछ क्लियर हो आपको कमेंट करिएगा जो भी चीज़ें आपको पूछनी हो, जाननी हो आप वीडियो को देखते समय बीज-बीज में कमेंट छोड़ते रहिएगा, यह मेरा बिल्कुल पर्सनल प्रोग्राम है है ना, और एक साथ चुकि 15 या 20 घंटे की कच्छाएं है तो आप जब भी पढ़ते रहिएगा तो अपनी बातें पूछते रहिएगा कमेंट में, जब भी आप आईएगा तो पूछते रहिएगा उसे मैं देखता रहूँगा देखता रहूँगा और जहां पर जिरूरुत हुआ आपको खुद रिपलाई करता रहूँगा आप हमेशा कमेंट करते रहेगा, जब भी आप कुछ पूछेंगे तो आप एक सिक्षन आगे है, निवेस्ट कमेंट मैं निवेस्ट वाला आपसन दबाऊंगा आपका जो लेटेस्ट कमेंट है, रोज उपर में देख लिया करूँगा और जो भी उचीत जबाब होगा, वहाँ कमेंट में में डाल दिया करूँगा ठीक है, इस तरह से पूछ देरेंगे बुक के बारे में भी पहला संस्क्रण जब मार्केट में आता है, तो जल्दीबाजी में जो टाइपिस्ट लोग होते हैं तमाम चीजी सही करने के बाउजूद हर दो-चार पन्ने के अंतर पे या चार-चार चार पन्ने के अंतर पे कोई एक आखड़ा समंधी मिस्टे को करी देते हैं तो चार-चे गलतियां पहले संस्क्रण में होने की हमेशा संभावना होती है तो आपको जहां भी वहां पर कुछ लगे कि मुझे बताना चाहिए तो आप वीडियू के डिस्क्रिप्ट्प्सन में मेरी मेल आड़ी भी दी होई है video के description में मेरी mail ID भी है और मेरी Facebook की personal ID भी है तो आप mail भी कर सकते हैं मुझे और मेरी Facebook को join करके आप वहाँ भी सवाल पूछ सकते हैं book के समंद्र में कोई सवाल पूछना हुआ या book से समंद्री कोई बात ऐसी कोई तूटी हुई है जिसके बारे में आपको ध्यान अगुत कराना है तो आप कर सकते हैं मैं सुधार कर लूँगा जब अगली बार में अगला संस्क्राण आएगा तो उसमें मैं सुधार करके सामिल कर लूँगा ठीक है हाँ तो मैं हिमरेखा के बारे मता दिया आपको अब हिमाले पर ही रेखा देखते हैं देखे जुप पूरी हिमाले है नहीं है इसके चलते लगु हिमाले के और शीत रितु में ही हिमाच्छा दित रहता है जैसे लगुई माले पर इसी सहर है मसूरी और देहरादून, है ना, मसूरी देहरादून, नैनी ताल, चकराता, रानी खेत, डलहोजी, इस सब सहरों की जलवाईव अच्छी मानी जाती है, क्यों, क्योंगी साल पर ही मच्छादित नहीं है, गर्मी आने पर यहां बरब पिख जाती है, इसी तरह सिदार जिलिंग, है ना, नैनी ताल, शिमला, मसूरी, देहरादून, डलहोजी, रानी खेत, यहां पर सर्दियों में ही क्यों बरफ गिरती है, यह लगु हिमालय के सहर है, सर्दियों में बरफ गिरती है, और गर्मी आने पर बरफ पिखल जाती है, और जाती है, चारोतर, फूल के बहुत धे उग जाते है, इसलिए मौसम बड़ा सुहाना हो जाता है, गर्मी ओ लोग यही पर घुमने जाते है, लेकिन तो लगु हिमालय साल भर हिमाच्छादित नहीं रहता है, और शीत रूत में होता है, लेकिन जो वरिहत हिमालय है, वो वर भर हिमाच्छादित रहता है, क्योंकि इसके अधिकान सिखर 6000 मीटर से उपर है, और 6000 मीटर से उचाई पर जाने पर कभी भी तापमान हिमांग से उपर नहीं आता है, हमेशा हिमांग से नीचे रहता हमापे तापमान, तो हाँ, एक चीज और है, पूर्वी हिमालय जो है, वरियाद हिमालय सालवर हिमाच्छादित रहता है, पूरी हिमालय में हिम रेखा अपिक्छा करित नीचे पाई जाती है, और पस्मी हिमालय में हिम रेखा उचाई पर पाई जाती है, ऐसा क्यों है, वरियाद हिमालय की, थोड़ा अस लाइन को देखते है, वरियाद हिमालय सब्सक्राइब के बंगाल की खाड़ी साखा जो है, दक्षिणी पस्वी मासुरून की बंगाल की खाड़ी साखा उत्तर की तरफ तेजी से बढ़ती है जुलाई अगस्त में, है ना, तेजी से बढ़ती है, और किसे टकराती है? यहाँ पर है गारो खासी जैंतिया यानि मिघाले मिघाले पठार मिघाले पठार से ठकरा कर भेंग कर वर्षा करती यही करणए कि मासिन राम चेरा पूजी जैसे इस्थल मिघाले पठार पर बहुत वर्षा वाले इस्थल है यही से इसकी एक साखा बरंपुत्र घाटी मिप बंगाल की खाड़ी की चाखा का एक हिस्सा बरंपुत्र घाटी में यानि सूर्मा घाटी में और बरंपुत घाटी में प्रवेश करता है और हिमाले के दक्सुनी ढाल पर ठकराकर वर्शा कर देता है तो यहां पर पानी अधिक है पूरी हिमाले में वर्शा की अच्छी खास नीचे पाई जाती है 400 मिटर की उचाई पर जाने पर चुकि यहां आर्दरता की मातरा अच्छी खासी आप इतना समझेए आर्दरता अच्छी खासी है इसलिए 400 मिटर की उचाई पर हम्रेखा मिलने लगती है जबकि जो पस्मी हिमाले का भाग है पस्मी हिमाले की भाग में 500 मिटर की उचाई पर आप जाएंगी तब आपको हम्रेखा मिलेगी ऐसा क्यों बारिश नहीं होती है बंगाल की खाड़ी की शाखा जब मेगाले पठार से टकराती है तो उसका एक हिस्सा उसका एक भाग उत्तर भारत यह भाग तो देखिए पठा लेकिन मखाले पठा से टकराने के बाद बंगाल की खाड़ी की एक चाहँ घुस जाती है उत्तर भारत के मैदान में और कॉलकाता पहले जाती है यहाँपे लकाता फिर कानपूरíasa pras को दिल्ली पहुंचती है थोड़ी भूर्शा करती है कि बंगाल की घडी साखा जब उत्तर भारत की मैदान में वर्शार करती है उत्तर की तरफ ऐसे मुड़ती है, है ना, उत्तर की तरफ मुढ़ने के कारण, आपने को रियालिजबल पढ़ा है ना, कि उत्तरी गोलार्द में पहुने अपनी बाई तरफ मुढ़ जाती है, कि तरफ मुढ़ जाती है, बाई तरफ, और दक्षडी गोलार्द में पहुने अ जाती है लेकिन बात कर रहे हैं वरियाद हिमाले की, वरियाद हिमाले का जो छेत्र है, वो बिलकुल शुष करा जाता है, ये पौने वरियाद हिमाले तक नहीं पहुच पाती है, क्रश्मीर का छेत्र एक शुष का छेत्र है, वरियाद हिमाले का छेत्र, इसे हम कश्मीर हिमाले का सकते हैं, बारिश नहीं होत को मिलते हैं थो ने बृट ऊब्ली जो पर जाएंगे तो अपको जगाई पे चोटे बड़े मिलते हैं कए चोटे glacier होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, जादा तर glacier के जो लंबाई होती है, 3-5 km होती है, जादा तर glacier के लंबाई कितनी है, 3-5 km, लेकिन कुछ glacier ऐसे भी है, जिनकी लंबाई 20 km से अधीक होती है, अधिक तर glacier 3-5 km लंबे होते हैं, 20 km से भी अधीक लंबे glacier का उनकों से है, उत्राखंड में दो है, मिलाम और गंगोत्री, उत्राखंड का मिलाम हिमनत और गंगोत्री हिमनत, इसी तरह से सिक्किम का जेमो हिमनत, तो इन तीनों हिमनतों की लंबाई 20 किलो मिटर से अधिक है, इन हिमनतों से बहुत सारी नदिया निकलती है, कैसे निकलती है, अचानक से यहार से नदी नहीं चल पड़ती है नदियों के निकलने का अएक तरीका होता है, सिस्टम होता है erlebt यहाँ पर धारा निकल पड़ी। थोड़ा सा समझ agree लगाइए झाली नदी नहीं है जल्धारा यहां निकली फहाड होता है पहाडों के बीच भीच में घाति यहां होते हैं जैसे आप देखते हूं के बह कि दुसरा प्रव मे Bluetooth उसके बीच में घाटी, तो ग्लेसियर से जब बरब पिखलता है, तो नदी धाराएं घाटियों बहती रहती है, एक धारा यहाँ पर, अब यह आगे बढ़ रही है, तीन धाराएं आगे बढ़ी है, आपसे मिल जाती है, क्यों? क्योंकि इन तीनों को आगे एक बड़ी घाट समझ रहे हैं, आप ऐसे से बती भी आ रही है, फिर यही खेल यहाँ पर भी हो रहा है, कई जगह होता रहता है, लगाता है, यहाँ पर ग्लेसियर पिखल रहा है, और ग्लेसियर के पिखलने से, यहाँ पर एक धारा निकल रही है, दूसरी धारा निकल रही है, तीसरी धारा अब एक तीसरे गलेसियर से भी इसी प्रक्रिया से होते हुए कई धराया आपस मेली एक छोटी धरा बनी अब बड़ी धरा भी वह भी यहां पर आके मिल गई अब तीन बड़ी धराएं आपस में मिल गई सोचिए नदियों का उद्भो ऐसे होता है अब जाके गंगा नदी बनेगी क्या बनेगी अब जाके गंगा नदी बहेगी अब उत्तर प्रिदेश बिहार थोड़ा सजहार खंड पस्ची मंगाल होते हुए बंगलादिस तक पहु वह जाती है अपने लक्ष की तरफ वह वह भत्वी जायेगी किसी बड़ी धराखर निर्माड करेंगी वह अकेले नहीं बहर रही है उसके सासा सेकुण धराएं बहती है और शबके पहुंछती है किसी बड़ी घाटी में आपसे मिल जाती है और ये बड़ी नदी का दीरी- नदी निकलती है, इसी तरह से मिलाम हिमनत से कौन सी नदी निकलती है, काली और शारदा नदी निकलती है, जेमो हिमनत से तेस्ता नदी निकलती है, सिक्किम में, सिक्किम में जेमो हिमनत से तेस्ता नदी निकलकर चली जाती है, सिक्किम से निकलकर पस्रिमंगाल में बहती है पर चली जाती है बांगला देश में और ब्रंपुत नदी में मिल जाती है यानि ब्रंपुत की सहायक नदी है इसी तरह से अभी आपने थोड़े दिर पहले पढ़ा लेते तो बताया कि लदाख स्रेडी सिंधु परवत सिंधु नदी और शियोक नदियों के बीच जलवी भाजक है शियोक नदी कहां से निकलती है आगे हम पढ़ेंगे शियोक नदी रेमो गलेसियर से निकलती है रेमो आगे पढ़ेंगे इसको बढ़ियां से अभी मैप में ही पढ़े जाएगा कि एपने देखी सी इर चीन ग्लेसियर के टीक पूरो में चोटा से गलेसियर है उसका नाम है रेमो तो शीयोक नती रेमोग्लेसियर निकल कर उतर इसे बैठे प्रूरे पध्यन करेंगे तो यह आपने पढ़ा कुछ लाइने आप लिखी है तो आप ने पढ़ा अभी तक हिमालय का अच्छा खासा भाग हमने कभर किया अब इसके बाद लगो हिमालय देखते हैं लोग यहाँ पर लगो हिमालय या हिमांचल हिमालय छेत्र हेडिंग आपको दिखाई दे रहा है कुछ बाते लिखी हुई है लेकिन इसको मैं मैप से पढ़ाऊँगा आप इसको देख सकते हैं आप इस मांचेत्र को ध्यान से देखिए इसमें मुक्रुप से दो परवसरेडिया है जो ऊत्तरी निरंत्र हो परवसरेडि हैं वह वरियद हिमालय के दक्षड मेरं डिखाई दे रही है वह वरियद हमालय की ठीक दक्षड में उसके संकरेज 허ani panours प्रवसरेडिया NEW हिमालय का विश्थार है नाम्हेल जानते हैं जासे हैं मुक्रुप से तीन नामहें से जानते ह होहें लगू हिमालए या मैं वरिया से छोटा है इसलिकों लगू हिमाल प्रदेश में इस्थीथ है मुख्यlı रूप से हिमानचल प्रदेश में इसका अच्छा खासा विश्थार है इसलिए इसको हम हिमांचल थाका Oh मांचल का मतलब होता है जो हिम से धका हो बरफ से धका रहता हूँ खास कर जाड़े की दिनों में मांचल हिमालय भी कहते हैं वरियेद हिमालय लगुहेमालय और उसके दक्षर में श्रीवालिक हिमालय यहाँ पर बना नहीं है मैं बना दूं गा भी तो चुकि ये मध्ध में इस थी थे लगू हिमाले इसलिए इसको हम मध्ध हिमाले भी कहते है मध्ध हिमाले लगू हिमाले की जो उचाई है जहां वरिहद हिमाले की आउसत उचाई एक सट सो मिटर है मैं महान हिमाले या वरिहद हिमाले की बात कर रहा हूँ महान हिमाले की आउसत उचाई एक सट सो मीटर है लेकिन लगू हिमाले उसे अपिक्छा करें काफी छोटा है लगू हिमाले की अधिक्तम उचाई पैंतालीस सो मीटर तक ही जाती है कितनी 4500 मीटर है व्रियाद हिमाले उससे काफी उचा है और हम यह भी देख रहे हैं कि व्रियाद हिमाले की जो सर्वोच चोटिया है उनमें से अधिकांस 8000 मीटर से भी उची हैं लेकिन लगू हिमाले में 6000 मीटर से उची कोई चोटी नहीं है लगू हिमाले की चोड़ाई व्रियाद हिमाले के पिक्छा जादा है जहां व्रियाद हिमाले की चोड़ाई कीवल 25 किलो मीटर है वहीं लगू हिमाले की चोड़ाई लभग 80 से लेकर जगा जगा पर 100 किलो मीटर की बीच पाई जाती है लगू हिमाले की चोड़ाई और व्रि लगई हिमाले जो है की वर्यध हिमाले के साथ-साथ पूरो से पस्लिट दिशा में तो फैला हुआ है लेकिन इसके साथ automate हमाले की भाटि यह निरंतर और करमबध नहीं है अज़रों के माध्यम से ही वर्यध हिमाले को पार किया जा सकता है बहुत से दर हैं अब रेद हिमाले पर जिनके बारे में बात करूँगा लेकिन लगू हिमाले उतना निरंतर और करमबध नहीं है पस्चिन से पूर की ओर अलग अलग परवस्रेड़ियों के रूप में जाने जाती है जैसे पस्चिन से पूर की और पीर पंजाल स्रडी सबसे पस्चिवी स्रडी है इसकी पीर पंजाल उसके पूर में धौलाधार स्रडी उसके पूर में नाग टिबबा स्रडी यहां पे लिखा हुआ है और उसके पूर में नेपाल में महाभारा स्रडी तो पस्चिन से पूर की जाने पर अलग अलग स्रेडियो की रूप में दिखाए देती है और उनाचल प्रदेश में जब आप जाएंगे तो ये वरियद हिमालय की बहुत नजदीक आ जाती है क्योंकि मैंने पहले बिताया था कि पूर्वी भारत में दबाव काफी जादा था इसके चलते लगू हिमा इमालय की सबसे पस्चमी लेकिन सबसे लंबी परवस्रेड़ी है अगर आपसे पूछा जाएगा कि लगू इमालय की सबसे लंबी परवस्रेड़ी कौंसी है तो यहां पर चार आपको दिखाई दे रहे हैं शिवालिक धोलाधार उत्राखंड में नाक टिबा और नेपाल म है उनमें सबसे लंबी परवस्रेड़ी कौंसी है पीर पंजाल है पीर पंजाल स्रेड़ी के दक्षिड में यहां पर जम्मू डिवीजन है जहां पर वैसरोड़ देवी माता का मंदिर है आप यहां पर ब्लू कलर का डॉट देख रहे होंगे और पीर पंजाल स्रेड़ी के छम्मू डिविजन को कश्मीर घाटी से अलग करता है. इसके उत्तर में कश्मीर घाटी यानि स्रीनेगर है और उसके दक्षिल में चम्मू डिविजन है. पीर पंजाल पर दो महत्यपूर दर्रे हैं जिन से होकर पीर पंजाल को हम पार आर पार कर सकते हैं इन दो महत्यपूर दर्रों का नाम है बनिहाल और दूसरा है पीर पंजाल परवस्रेडी के नाम पर ही दूसरे दर्रे का नाम है पीर पंजाल बनिहाल दर्रे की ठीक पस्चे में यहां पे पीर पंजाल दर्रा है आवागमन की लिहास से जादा महत्यपूर इनमें से बनिहाल दर्रा है और जादा प्रचलन में भी रहता है साथ ही जम्मू डिविजन से स्री नगर तक जाने के लिए जब हम बनिहाल दर्रे का प्रयोग करते हैं तो कम दोरी तेक करनी पड़ती है 1956 के पहले लोग बनिहाल दर्रे से ही होकर आया जाया करते थे दर्रा है तो निश्यत रुफ से अगर ये पीर पंजाल परोस रेड़ी है तो दर्रा है तो निश्चेत रुफ से उसके से उपर ही भाग में होगा यहां पर दर्रा है ना तो कोई भी सड़क जाती थी तो ऐसे दर्रे से होकर गुजरती थी कस्मीर की तरफ यहाँ पर जम्मो डिविजन इधर, जम्मो है और इधर स्री नगर है, तो इस दर्रे से होकर हम जाते थे, चड़ाई करते थे और दर्रे से होकर फिर उस धाल पर उतर जाते थे, कैसे भी परवत पर चड़ते हैं पर इस तरह से आप जाते हैं, फिर दूसरे धाल पर उतरते है इस तरह से होता है, तो पहले क्या होता था, कि बनिहाल दर्रे से ही आवागमन होता था, 1956 के पहले, लेकिन जो दर्रे होते हैं, परवत के शीर्ष भाग पर होते हैं, और ये हिमाले का उचाई वाला छेत्र है, शीत काल में यहां पर बर्फ बारी होती है, तो बर्फ बारी के चलते दर्रा बरफ से भर जाता था, हिमाच्छादित हो जाता था, आवागमन जाड़े के 4-5 महीनों में आवागमन बंध हो जाता था, जम्मू से कश्मीर खाटी की तरफ जाने के लिए जो रास्ता था, जो की बनिहाल दर्रे सोकर गुजरता था, वो बंध हो जाता था पहल भारा सरकार ने 1956 में क्या किया पीर पंजाल स्रेडी पर बनिहाल दर्रे के नीचे पीर पंजाल स्रेडी को काट कर एक सुरंग बनाया आर पार यह सुरंग बिलकुल पीर पंजाल स्रेडी को आर पार करती है यानि इगर से आप जाएंगे जम्मू डिविजन से तो अंदर आप सुरंग को जब आप पार करके उस पार निकलनेंगे तो आप पहुंग जाए कश्मीरगाटी की तरफ भारत स्रकार में बनिहाल डर्रे के नीचे पीर पंजाल-स्रेडी काटकर जवाहर सुरंग निर्माठी किया बलकि हम बनिहाल दर्रे के नीचे बने जवाहर सुरंग का प्रयोग करते हैं और सुरक्षित यातायात करते हैं क्योंकि यहां पिनब बारी होगी क्योंकि परवत के अंदर का छेत्र है और नहीं सुरक्षा समंधी खत्रे होंगे जम्मो से स्री नगर जाने वाला जो प्रमुक राश्ट्री राजमार्ग है उसका नाम है एनेच फॉर्टिफोर तो जम्मो से स्री नगर की और जाने वाला राश्ट्री राजमार्ग एनेच फॉर्टिफोर बनिहाल दर्रे के नीचे जवाहर सुरंग से होकर गुजरता है बह पीर पंजाल स्रेडी के पूर में धौला धार स्रेडी है एक बात मैं यहाँ यह भी बता दूँ बाद में आपको काम आएगा पीर पंजाल स्रेडी ऐसे तो मुख्यूरुप से जम्मू कस्मेर में इस्थित है लेकिन इसका जो दक्षड पूरवी भागे आप देखेंगे यह हिमांचल प्रदिश में आगया इस बात को याद रखेगा पीर पंजाल स्रेडी पूरी तरह से कस्मेर में इस्थित नहीं है बलकि इसका दक्षड पूरवी भाग हिमांचल प्रदिश तक आगया है इसको जब आप आगे पढ़ेंगे तो आपको यह काम आएगा पीर पंज की शेयल की की Best रोलत में चलाता है उसी तरह से दोला स्रेडी का कुछ भाग पूरुवी भाग चलाता है उत्राखन में यहां पंजल प्रदिश की राजधानी शिंवला की प्रसित नहीं कि याफ पिर पंजाल सभी लगोई माले के भागे हैं अधिक्तम 6000 मीटर की उचाई वाला जो धौला धार है एक भेहत खोसुरत द्रिश्च्यों वाला परोस्रेडी है ऐसा क्यों क्योंकि धौला धार का मतलब होता है सफेद परवत धौल का अर्थ सफेद होता है तो इस सफेद परवत की भात दिख आगे बढ़ेंगे न मन्दी के मंडी से नजर आने लाँ तो बिल्कुल सफेद दिवार की तो बिल्कुल दिखतागा है हिमांचल-प्रदेश एक बहुत ही खुसूरत द्रिश्यों वाला राज्य है किसके चलते धौलाधार स्रेड़ी की चलते हिमांचल प्रदेश के जितने भी परेटन इस्थल है खुसूरत जगह हैं सभी धौलाधार स्रेड़ी के धालों पर ही बसे हैं चाहे कुल्लू घाटी हो, चाहे कांगडा घाटी हो, है ना, तो यह बहुत खुसरत द्रिश्यों वाला परवसरेड़ी है, कौन सी? धौलाधार, हिमांचल प्रदेश में दो प्रमुक घाटियां, धौलाधासरेड़ी के अंतरगथी पाई जाती है, खासकर कुल्लू घाटी में प्रमुक परिटन इस्थल है मनाली, कुल्लू घाटी में ही इस्थित है, और कांगडा घाटी में प्रमुक परिटन इस्थल है धर्मशाला, व्यास नदी कुल्लू घाटी में बहने वाली प्रमुक नदी है, व्यास नदी रोतांग दर्रे के समीव से निकल कर कुल्लू और उसके बाद कांगडा घाटियों को पार करती है यानि दो जो प्रमुग घाटियां ही मांचल प्रद्रस्की जो की धौला धार से नेड़ी के उत्री ढाल परिस्थित है उन दोनों घाटियों से होकर कौन से नदीप प्रवित होती है व्यास नदीप यह पूछा जा सकता है हाथ से हैं ना जो मांचेत्र में वीजिस से पढ़ा रहा थो यहीं मांचेत्र है यह किताब में है मैंने सुविधा के लिए आपको वहां पे लगा लिया है है ताकि इस्थिर है मैं यह इस्थिर नहीं है तो फीडियाफ आपके बढ़ता रहे है और मैं डिग जाएगा हाँ हम यहाँ पर पढ़ेंगे धौला धा स्रेडी की पूर में उत्राखंड में नाक्तिब्बा और मसूरी हिल है नाक्तिब्बा स्रेडी और मसूरी हिल उत्राखंड में नाक्तिब्बा स्रेडी की पूर में नेपाल में लगु हिमाले को महाभारस स्रेडी के रूप में जाना जाता है ठीक है नेपाल के पूर में लगू हिमाले पूरोत्तर भारत में चला जाता है लेकिन अरुणाचल प्रदेश में लगू हिमाले विर्यद हिमाले के अत्यधिक समी पा जाता है दबाव के चलते दबाव के चलते लगू हिमाले का जो ढ़ाल है अरुनाचल प्रद्यस में विल्कुल कगार की तरह खड़ा है विल्कुल इसे दिवार की तरह खड़ा हो गया है यानि लगू हिमाले के सबसे तीवर ढ़ाल आपको कहां दिखाई देगा अरुनाचल प्रद्यस में यानि पूरी भारत में दिखाई देगा लगू हिमाले की खास बात है कि जैसे व्रियाद हिमाले साल भर हिम अच्छा दीत रहता है व्रियाद हिमाले की ऑसवत उचाई एक्सो सो मीटर है और जबकि हिमाले पर हिम रेका अधिक्तम बाउन सो मीटर की उचाई पर पाई जाती है और पूरी भारत में चावाली सो मीटर तो बर्फ में कमी आने लगती है, तो बर्फ का जो निचला छेतर होता है, उपर से लेके नीचे तक हीमाच्छादित है, तो उसके निचले छेतर धीरे-धीरे पिघलने लगते हैं, यानि जो परवती ढाल है बर्फ से मुक्त हो जाती है, वहां से बर्फ धीरे-धीरे हटने लगती है, तो जब गर्मी आने पर बर्फ पिघलती है, और परवती ढालों पर भर्फ हटने लगती है, तो दूर तक खु शितोसर घास छेत्र कहता हैं कौन से घास होते हैं ठंडी जगयां पर उखते हैं इन्हें फितोसर घास की मैदान बोलते हैं यह विशेश रूपसे फित2 कैसे उक्ते हैं इनका तो सीतोसर घास के मैदानों को जम्मु कश्मीर में मर्ग कहते हैं क्या कहते हैं मर्ग और उत्राखंड में इन्हें क्या कहते हैं उत्रा खंडवी नहीं बुग्याल और पयार बुग्याल और पयार कहते हैं जमुकस्मिल में मर्ग क्या है आज से पुछा जाएगा जमुकस्मिल मर्ग क्या है सीतोस रघास के मैदान जो परवती धालों पर पाए जाते हैं कप पाए जाते हैं गर्मियों में क्योंकि जब दुबारा शीत रुत आता है तो फिर से बर्व बारी हो जाती है और घास के मैदान किस से ठग जाते हैं चारो तरफ बरव से ठग जाएंगे तो शीत रुत में आपको घास के मैदान का आनंद वहां पर नहीं मिलेगा यह विश कि तौस्र-खास के मैदान के लिए नाम याद रखेगा गुलमर्ग, सोलमर्ग और पहलमों इसी तरह कि सितौस्र-खास के मैधानों के लिए प्रसिद्ध हैं। 270 में ऐसे घ्ञास के मैदानों को हम गुलमर्ग कहते हैं। ऑपकी बीच एक कowtuhal होगा कि यह उगते Cевич छित्रों में ये हमने कहा कि सितोस्र घास के मैदान पाए जाते हैं जैसे मर्ग और बुग्याल पयाल तो ये घास के मैदान ऊपर जहां बर पिखलते हैं मैदान कैसे हो सकता है कि इन्हें मैदान क्यों कहते हैं क्योंकि परुती भाग तो धाल दार होता है और हमने ये भी पड़ रखा था की मर्ग चरागास के मैदान क्यों कहते हैं इसको आप ऐसे समझेगे यह एक तरफ का ढाल मैं दिखा रहा हूँ ठीक है आप ध्याम दिजीगा यह परवत की उपरी भाग है जो बिल्कुल ही मच्छा दीत है ठीक है ऐसे होता है परवत की उपरी भाग बिल्कुल खड़ी ढाल वाला होता है लेकिन जैसे जैसे हम ढ़ाल के साहरे थोड़ा नीचे आएंगे तो इक कम ढ़ाल वाला छेत्र आपको मिलेगा जब आप जम्मू कसमें घुपने जाएंगे तो आपको ऐसे छेत्र हमेशा दिखेंगे वहाँ पर जब आप दूर किसी पर चोटी को देखेंगे तो उपरी भाग यह बर्व से ढखा हुआ है रेट कलर से जरूर बना है इसको आप बर्व मान लेजे बर्व से ढखा हुआ है इमाच्छा दी छेत्र है गर्मियों में जब बर्व पिखलती है तो यह वाला जो छेत्र है इस पर भी बर्व भिच्ही रहती है यह कंड ढालदा से डिखाए दे रहा है इस पर भी बर्व इची होती है लेकिन गर्मिया अने पर यहां की जब बर्व है प्य्हलकर बहह पर क्या होता है चोटे चोटे घास के मैदान उग जाते हैं इन्हें ये सितोस्र घास के मैदान बोलते हैं ये देखिए ये बिल्कुल संतल न जाराते हैं और सितोस्र घास के मैदान इस्थाई नहीं है फिर जाड़ी का जब दिन आएगा शीत रित्व आएगा तो फिर से बरबारी होगी और तो बुग्याल, पयाल या मर्ग छेत्र हैं, मर्ग छेत्र यानि सिर्टो सुड़खास के मैदान, वो हीम रिखा और वनस्पती रिखा की बीच के छेत्र होता है, उनके नीचे वनस्पती छेत्र होता है, और उनके उपर हिमाच्छादित छेत्र होता है, गर्मी आने पर सीत्र तुम्हें ये पूरी तरह से बर्व से ढखा होता है मतलब इसको भी बर्व फिला छेत्र माले जब जाड़े का दिन आएगा तो ये पूरा एरिया जो है पूरा हिस्सा यहां तक हिमाचादित हो गया क्या हो गया हिमाचादित हो गया लेकिन फिर से जब गर्मी आएंगी तो ये वैला हिस्सा साफ हो जाएगा और यहां पर हरी हरी घास उख जाती है तो जब आप वहाँ पर घूमने जाएंगे तो आप देखेंगे कि घास के मैदान हीम रिखा और वनस्पति रिखा कि बिल्कुल मद्य के छेत्र में पाए जाते हैं जमू कस्मीर में जब आप जाए कि आप जाएगा तो गुल मर्ग जरू घूमिएगा तो या पहलगाम जरू जाएगा तो ऐसी ँचाई वाले चेत्रों पर ढालदार घास के मैदान होते हैं पहलगाम को हम जमू करक्श्मीर का स्विटजर्लेंड कहते हैं पहलगाम एक उचाई परिस्थी पैसे ही दूर तक मखमली घास का मैदान यहां पर बिछा रहता है चारो तरफ बहुत ही सुन्दर जगह पाई जाती है इसके चारो तरफ यह हाँ नीचे जाने पर वनस्पती छेतर होता है चुकि नीचे घाटी से आप चढ़ाई शुरू करते हैं ऐसे गोल-गोल घुमते हुए ढालों पर ढाल फाला रास्ता होता है क्यों जब आप ढाल पर रास्तों पर चलते है जाती है और बहुत ही खतरनाख जगह होता है तो पहल्गाम ऐसे ही छेतर में गोलमर्ग, सुनमर्ग 24 नाकिकर वैसन यह बर्याद कि मालई बिच दो इस्जाल्ड जाती आन् gross या Wasnach अंतर परवतिय अनुदैर्ध घाटियां व्रियत हिमाले और लगु हिमाले की मद्य दो सम्तल सपाथ अंतर परवतिय अनुदैर्ध घाटियां पाए जाती है उधारण के लिए व्रियत हिमाले और पीर पंजल की मद्य कश्मीर घाटि व्रियत हिमाले और महाभारासरणी की मद्य काठमांडू घाटि यहां पर है सबसे बड़ी घाटी कश्मीर घाटी है कश्मीर घाटी में ही स्री निगर है स्री निगर में ही डल जील इस्थित है और उसके ठीक उत्तर पस्चे में यहाँ पर उसके ठीक उत्तर पस्चे में यहाँ पर बूलर जील है कश्मीर घाटी में ही स्री निगर बसा हुआ है डल जी जब जेलम नदी कश्मीर घाटी में ही प्रवाहित होने वाली सबसे प्रमुख नदी कौन सी है जेलम जेलम नदी यहां पर बेरी नाग जहर्डे से निकलकर उत्तरपस्यम की तरव प्रहाइत होती है और स्री नगर होते हुए बूलर जिल होते हुए भारत पाकिस्तान सीमा पर पहुशती है तो भारत पाकिस्तान सीमा के सास कस्वीर घर्टी में इसके अलावा भी अन्य महुत से जिले जैसे की से खेती के लिए बहुत से प्रसिद्र जिले जहां भी मुख्यों वहां किसानों का से खेती करना से बगीचों के लिए फिर मसंथ जैसे अनंतनाग, बारा मुला, पुलुवामा, शोपिया, बढगाम, कश्मीर घाटे में इस्थित ये जिले बढगाम, थोड़ा गलत लिख दिया है, समझ जाएगा, ये जिले सेफ़ी बगीचों के लिए प्रसिद्ध है, लगुई मालय का जो दक्षणी ढाला है, वहाँ पर उपोष्ड स्वास्थ वर्धक जलवाई पाय जाती है, इसके चलते हैं, मैं जब लगुई मालय के नाम ले रहा हूँ, ठीक है, माल लेते हैं, ये नौर्थ है, और ये साउथ है, तो दक्षण की तरह भारत है, तो उपोष्ड स्वास्थ वर्धक जलवाई उसके दक्षणी ढालों पर पाय जाती है, इसके चलते हैं, यहाँ पर दक्षणी ढालों पर बहुत सारे नगरों का विकास हुआ है, जोकि जलवाई बहुत अच्छी पाय जाती है इसलिए इसके दक्षणी ढालों पर बहुत साई नगरों का विकास हुआ है, जैसे हिमांचल प्रदेश में कौन कौन से नगर है, शिमला, डलहोजी, धर्मशाला जैसे नगरों का विकास हुआ है, उत्राखंड में ननिताल, मसूरी, चक्राता, रानिखेत, ननिताल, मसूरी, चक्राता, और रानिखेत, जैसे नगरों का विकास हुआ है, इसके लिए पस्षिम मंगल, जिनके मैंने भी नाम लिए, ये सभी लगु हिमाले के दक्षणी धालों पर इस्तित है, नेले के लड़्श में बना रहा हूँ, सिंधु नदी के मोर से प्रारण होता है, भारत नेपाल सीमा के साथ साथ फैला हुआ है, और यहां सिक्किम में है तिस्टा नदी, शिवालिक लगु हिमाले के दक्षणी में परसिंध से पूर की तरफ फैला हुआ है, जहां लगु हिमाले की औसरत उचाई एकसर सो मिटर है, लगु हिमाले की औसरत उचाई एकसर सो मिटर है, लगु हिमाले की उचाई लगभग अधिक्तम लंबाई लगभग तालिस सो मिटर है, वहीं शिवाले की जो उचाई है, 900 मिटर से लेकर 1500 मिटर के मध्य पाई जाती है, यानि हिमाले की सबसे निचली स्रेडी है, इसको हम वाह हिमाले कहते हैं, वरिहत हिमाले को हम आंतरिक हिमाले कहते हैं, तो यह सबसे बाहरी चाप है, इसके चलते ही से हम वाहे हिमाले या उप हिमाले भी कहते हैं हिमाले की तीनों स्रेडियों में कौन से स्रेडि को हम उप हिमाले कहते हैं शिवालिक स्रेडि को शिवालिक स्रेडि की जो उचाई है लभक 900 मीटर से लेके 1500 मीटर के मद्ध है शिवालिक की खास बात ये है कि जैसे व्रियद हिमाले और लगू हिमाले सिंधु नदी के मोड यानि सिंधु गार्ज सिंधु नदी के मोड से सुरू होकर पूर में ब्रंपुत्र नदी के मोड तक जाते हैं लेकिन शिवालिक सिंधु नदी से लेकर तिस्ता नदी यहां पर सिक्की में तिस्ता नदी निकलती है जेमु गलेसियर सिक्की में जेमु हिमनद से तिस्ता नदी निकलकर पस्वि मंगाल में प्रभाईत होते हुए बांगलादेस में चले जाती है और यहां आकर ब्रंपुत विये ब्रम्पुत्र नदी है जो कितिब्भ से आ रहे हैं तो तिस्टा नदी इसको तिस्ता भी बोलते हैं तो तिस्ता नदी सुक्न से निकल और पॉर में मैश भी नहीं पाög पाए जाता है ऐसा क्यों है दर्शल शिवालिक जिसे जिसे पूरी भाग में चलते हैं शिवालिक की चोड़ाई घटती चली जाती है और ये लगू हिमाले से सटता भी चला जाता है परसिमी भाग में लगू हिमाले और शिवालिक की बीच दूरी जादा है लेकि पूरी भाग में पर ये ल सोतंत्र अस्तित तो नहीं रह जाता है और ये दिल्कुल उसे छोटी छोटी पहाडियों के रूप में विखरा हुआ दिखाई देता है उन छोटी छोटी पहाडियों को पसिन से पूर की और नाम दिया गया है डफला डफला पहाडी मीरी पहाडी अबोर पहाडी और मिश्मी पहाडी पसिन से पूर की और इनका क्रम है इन पहाडियो गोलाश्मों का जमाव पाये जाता है, बड़े-बड़े चट्टान के गोल-गोल टुकडे परत्पदी भागों पाये जाता है, धेर शारे गोलाश्मों का जमाव पाये जाता है, इसे हम क्या कहते हैं, भाबर छेतर कहते हैं, इसे हम भाबर छेतर कहते हैं, बड़े-बड़े छोटे बड़े चट्टानों के चुकड़े जो की गोलाकार लगभा दिखाए दिते हैं गोल चट्टान के चुकड़ों को हम क्या कहते हैं गोलाश्म गोलाश्मों का जमाव पाई जाता है जिसे हम भाबर छेदर कहते हैं जब हिमाले के ऊचे ग्लेसियरों से निकलने वाली नदियां जब शीवालिक को पार करती है, ये धस्छड दिशा यानि भारत की तरह पाती है, बहुत से नदिया निकल कर, कौन-कौन सी है, सतलच, यमुना, गंगा, काली, घाघरा, रापती, गंडक, है न, कौन-कौन सी नद बहुत सी नदियां जो हिमाले की गले सीजों से निकलती हैं और हिमाले को पार करते हुए चली आती हैं शिवाले की परोतपदी भागों में ये नदियां मोटा मोटा दिखा दे रहे हैं सतलज, यमुना, गंगा, काली, घागरा, राप्ती, गंडक, कोसी, नरैडी, सत्कोसी, आरोण, महानन्दा ये पस्चिन से पूरक्यूर नदियों का मैंने करम बनाया हिमाले की उची गले सीजों से निकलकर भारत में प्रवाहित होने वाली नदियां करम पस्चिन से पूरक्यूर याद कर लिजेगा सतलज, यमुना, गंगा, काली, घागरा, राप्ती, गंडक, कोसी, नाराणी, सब्त कोसी, अरोण, महानन्दा ये नदियां हैं तो हिमाले की उची गले से निकलकर बहुत से नदियां जब सिवाले की परवत बदी भागों में प्रवश करती हैं तो इन नदियों का जल भाबर छेतर के नीचे जाकर विलुक्त हो जाता है सत्ख पर नदियों का जल यहां समसता पर विलुक्त हो जाता है जब यह नदियों भाबर छेतर को पार करती हैं तो इनकी कोई स्पस्ट धारा नहीं होती है और अचानक से बाहर निकलती है तो इनका जल बिल्कुल तीतर भीतर हो जाता है तो श्रीवाले के ठीक दक्षण में भाबर और भाबर छेतर के दक्षण में यहां पर तराई छेतर है यहां पर नतियों की स्पस्ट धारा के भाव में जल बिल्कुल तीतर भीतर हो जाता है जिससे दल्दली छेतर करने मान हो जाता है जिससे वह समानतों पर तराई छेतर करते हैं यह दल्दली छेतर है यहां धान की श्रीवालिक पढ़ा हमने, इसके बाद हम देखते हैं पुरवांचल पहाडियां, हिमाले की तीन स्रोडियों के बारे में आपने पढ़ा, पुरवांचल पहाडियां हिमाले का वे भाग हैं, जो पुरुत्तर भारत में हैं, भारत में अमार सीमा के साथ साथ थेले हुई हैं, हिमालय का वह भाग ज हमार सीमा के साथ सकत्ष थीला है मोटा मोटा उसी को हम पुरुवान्चल पहाड कहते है यह प्रू उत्र भारत में ऍज częściठay यहां उसकी बारे में लिखा हुआ है उसका डिटेल है आपर बहुसी बात है हापर इसको हम समझेंगे मैप के थ्रू ठीक है हिमाले में दो तीखे अक्षसंगी मोड पाये जाते हैं पूर्वी छोर पर और पस्मी छोर पर तीखा अक्षसंगी मोड सिंधु नदी के मोड के सहरे पाये जाता है और पूर्वी सिरे पर अक्षसंगी मोड दिहंग यानि ब्रहंपुत्र नदी के मोड के सहरे पाये जाता है तो हिमालाय अपने पूर्वी अक्षसंगी मोड के सहरे अरुनाचल प्रदेश की पूर्वी सीमा पर अचानक से दक्षिड वर्ती मोड लेता है और यहाँ पर भारत में अमार सीमा के साथ साथ चार छोटी छोटी पहाडियों के रूप में फैला हुआ है इन पहाडियों के नाम है उत्तर से दक्षिड की और पटकोई बूम अरुनाचल प्रदेश में फैला हुआ है उसके दक्षिड में नगा हिल नगा लैंट उसके दक्षिड में मडिपूर हिल मडिपूर में मडिपूर हिल के दक्षिड में मिजो हिल मिजोरम में ये पहाडियां भारत और मैमार की सीमा के साथ साथ खर ली हैं और भारत मैमार की बीच जल विभाज़क का काम करती है यानि पुरवांचल पहाडियां जो चार पहाडियां इसके अंतरगर्ट इसके पस् यहारी मयमार का जल, यानि मयमार की कोई भी नदी भारत में प्रवेश नहीं कर पाती, दोनों तरफ दो तरह किया अपवात्नतरों का विकाश हुआ है, इसलिए से हम जल युभाज़क कहते हैं, मिजोरम के दक्षण में जो हिमाले है वो मयमार में चला जाता है, ऐसे निकल कर यहाँ से म्यामार में चला गया है म्यामार में इसे हम अराकान परवत कहते हैं अराकान परवत या फिर अराकान योमा भी बोलते हैं अराकान परवत के रुप में हिमालय म्यामार में होते हुए बंगाल की खाड़ी के तर्ट तक पहुँच गया है ठीक है? तो भारत में हमार सीमा के साथ जो पहाड़ियां हैं उन्हें हम समर्षिक रुप से पुर्वांचल पहाड़ियां कहते हैं क्या कहते हैं पुर्वांचल पहाड़ियां आप से इस बात को चिक किया जा सकता है सुक्षम कुर्शन पूछ के कि पुर्वांचल पहाड़ियों के भाग कौन कौन से है मिजो, मडिपूर, नगा, पटकोई बॉम इसके अलावा दो पहाड़ियां और है इन चारों के अलावा दो पहाड़ियां है बरेल सिरेडी और लेमाटोल पहाड़ी यानि पूर्वांचल पहाडीयों के इंतरगत मोटे-board मोटे 6 पहाड़ियां दिखाए दे रहे हैं नगा लेंड में, नगा हिल के ठीक पश्चिम है एक स्रेडी निकलकर असम में इसका नाम है बरेल स्रेडी बरेल स्रेडी का विस्तर नगा लेंड और असम में है जैसे ये है मडीपूर हिल, रेट कलर से दिखाये गया है ना, ये है मडीपूर हिल, उसके ठीक पस्से में यहाँ पर लेमाटोल पहाड़ी है, ये दोनों पहाड़ियां मडीपूर में हैं, लेमाटोल पहाड़ी भी पुरवांचल पहाड़ी का ही हिस्सा है, मड़ीपूर में लैमाटोल पहाडी और मड़ीपूर हिल के ठीक बीच में यानि मिजोरम के दक्षडी भाग में यहां पर लोक तक जील है दोनों पहाड़ीों के बीच में लोक तक जील है लोक तक जील के ठीक उत्तर में इमफाल बेसिन है यहां पर लोग तक जील के बेसिन उत्तर में इमफाल बेसिन इमफाल बेसिन क्या है इमफाल बेसिन अपने चारो तरफ पहाडियों से घीरी हुई है चारो तरफ पहाडियों से घीरी एक समतल मैदान जैसा छेतर है बिचो बीच, समतल मैदान जैसा छेतर है, राजधाने इमफाल बेसिन में ही इस्तित है, पहले बहुत पुरानी बात है, पहले इमफाल बेसिन भी लोग तक की भाती एक जील छेतर हुआ करता था, चारो तरफ पहाडियां थी और बीच में एक बड़ा सा जील था, लेकिन पह तो अब यहाँ पर समतल मैदान का निर्माड हो गया है, इस तरह से जो इमफाल बेसिन है, एक तरह से इसको हम सरोवर मैदान का प्रमुख उधारण है, इसे में राजधाने मड़ीपूर रिस्तित है, पहले ही बताया कि मड़ीपूर के देक्षण में मैमार में इसे हम हिमा अलक को क्या कहते हैं, अराकान परवत कहते हैं, ठीक है, आगे, यहाँ पर यह जानना आपका जरूरी है, थोड़ा सा, यह बेख लिजेए, पुरुआंचल पहाडियों की कौन-कौन से भाग है, पटकोई बूम, नगा हिल, मड़ीपूर हिल, मिजो हिल, बरेल्स रेडी, ल सारा मती है, बताना भूल गया, पुरुत्तर भारत की सबसे उची चोटी, सारा मती हिल, नगा हिल परिस्ति थे, यहाँ पर, यह सबसे उची चोटी, पुरुत्तर भारत की, पुरुआंचल पहाडियों की ठीक पस्चिम में, मिघालय पठार है, यहाँ पर, ठीक पस्चिम म गारो खासी जयन्तिया पसिन से पूर्ट्योर मिखाले पठार और इस पर रिस्थित ये तीनों पहाडियां हिमाले अर्थात हिमाले का भाग ना होकर अर्थात पुर्वांचल पहाडियों का भाग ना होकर ये पूरी तरह से प्रायदिपी पठार का ही भाग है और जारखंड में विस्तरी जो छोटा नाकपुर पठार है अतीत कल में उसी का विस्तार पूरब में मेखाले पठार तक था लेकिन बाद में बीच का भाग आउतलित हो गया जिससे यहां पर बांगलादेश और पसीम मंगाल के मैदान का निर्मार हुआ कैसे हुआ यहम प्रायदिपी भारत की पठार में विस्तरी तोर पर बताएंगे तो मेखाले पठार हिमालय का भागना होका प्रायदिपी पठार का भाग है मेखाले पठार के उत्तर पूर में यहां पर एक छोटा सा पठार और है ब्रह्मपुत्र घाटी म मिघाले पठार के उतर में असमराज है डिव कि बिल्कुल मैदानी छेतर में sulph। क्यों कि ब्रंपुत्र नदी की घाटी है यह बिल्कूल मैदानी छेत्र नदी नहीं मिट्ति बिच्छा कर संतल मैदान की निर्मार के दिया है तो मेघाले पठार की ठीक उत्तर-पासी में यहां पर जो पठार उसका नाम है कर भी कार्वी एंगलांग कार्वी एंगलांग पठार असा में ब्रह्मपुत्र घाटे में अस्तित है कार्वी एंगलांग पठार के उत्तरी सिरी पर और दक्षडी सिरी पर दो पहाडियां है, चोटी-चोटी पहाडियां है आप देखते होंगे मैप में उत्तर में और दक्षड में, कार्भी एगलांग पठार के उत्तरी और दक्षडी सिरे पर दो पहाड़ियां है, इन दोनों पहाड़ियों का नाम है, मिकीर, मिकीर हिल और रेंगमा हिल, मिकीर हिल और रेंगमा हिल, कार्भी एगलांग पठार के हिस्से हैं, कार्भी एगलांग पठार भी हमाले का भाग नहीं है बलकि मेगाले पठार कही पूर्वी विस्तार है और दूसरी अर्थ में आप कहेंगे की लांग पठार भी हमाले का भाग नंपा पुरिवां चल पाटिया आगो हिमाल। हिमालय का प्रादेश्यक विभाजन हम देखेंगे हिमालय काप्रादेश्यक विभाजन सबंसे पहले हैं कश्मेर हिमाले पढ़ेंगे, ये कश्मीर हिमाले के लिए सब कुछ लिखा हुआ है, कश्मीर हिमाले के बाद कुमाओ हिमाले है, कुमाओ हिमाले के बाद हम पढ़ेंगे, नेपाल हिमाले और नेपाल हिमाले के बाद असम हिमाले है, इस तरह से हिमाले को चार भागों बाटा गया है, इस map को हम देखते हैं यहां से ठीक है हम इसी map के थूप पड़ते हैं हिमाले पर 5 प्रमुक ऐसी नदिया है जो गहरे गार्जों का निर्मार कर दिया है गार्ज क्या होता है खड़ी धाल वाली घाटियां बहुती सकरी और गहरे घाटियां होती है तो हिमाले की बहुत से नदियों ने हिमाले की स्रेडियों को काट कर गहरी घाटियों को खड़ भी कहते हैं क्या कहते हैं खड़ या महाखड भी बोलते हैं तो नदियों ने हिमाले को काट कर खड़ या महाखड़ों का निर्मार कर दिया है यानि गहरी घाटियों का तो इन मे कीला गार्ज कहते हैं काली नदी दोरा बनाई गई घरिघाटी किस्टा नदी और बनाई गई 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 घरिघाटी थो फज्ट नदी जवरा गई गहरी घरिघयां में से मात्रपूर्ण एक बिटिटी बिटिश सेंड अधिकारी थे ज़ि99 एंधार परaser भागों बाटा है हम यहाँ पर इनका व्रिहार द्ध्यन करने का प्रयाज करेंगे कि हिमाले को पढ़ने के दौरान जो चीज छूट भी नहीं हो यहाँ पर पूरी हो जाएं कश्मीर हिमाले मुख्रुप से सिंधु नदी से लिकर सतलज नदी तक है यह मैंने ब्लू कलर की जो लाइन बनाई है हिमाले को इतना ही नहीं है बलकि यहाँ पर हिमाले पूरी जम्मु कस्मीर और लद्दाक छेतर में फैला हुआ है यह पूरा भाग है हिमाले आप ऐसे समझेंगे यह पूरा हिसा क्या है कश्मीर हिमाले है ठीक है यह पूरा हिसा यह लाइन तो नदियों के विभाजन को दिखाने के लिए बनाई गई है कि यहां से यहां तक कश्मीर हिमाले यहां से यहां तक कुमाउं हिमाले यहां से यहां तक नेपाल हिमाले और यहां से यहां से यहां तक असम हिमाले चार भागों बढ़ता गया है सबसे पहले हम पढ़ेंगे कश्मीर हिमाले कश्मीर हिमाले सिंदु नदी की घाटी से लेकर सतलज नदी द्वारा बनाये गई गहरी घाटी तक 560 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है यहां पर हम बता दें कि इसकी लंबाई 560 किलोमीटर है लेकिन सरवाधिक 800 किलोमीटर की लंबाई वाला नेपाल हिमाल है इन चारो भागों में सबसे लंबा हिमाले कौन सा है नेपाल हिमाले है इसके लंबाई सबसे ज़्यादा उचाई भी नेपाल हिमाले की ही है यह सबसे ज़्यादा लंबाई भी है सबसे ज़्यादा यहां उचाई भी मिलती है ठीक है नेपाल हिमाले की लंबाई भी ज्यादा है 800 किलोमेटर और इसके लमा उचाई भी सबसे ज्यादा नेपाल हिमाले में ही मिलती है लेकिन अभी अंपड़ रहे है कस्मीर हिमाले जो की 560 किलोमेटर की लंबाई में फैला हुआ है इसके इंतरगत हिमाले की बहुत से स्र लद्दाक जासकर है ना इसके अलावां पीर पंजाल और धौलाधार आप देखे कश्मीर हिमाले में कुण कुण सी परवस्रेडिया सामें है विशे सुरूप से कारा कोरम उसके दक्षिर में लद्दाक जासकर और रियाद हिमाले के दक्षिर पीर पंजाल और धौलाधार य सियाचीन, बाल्टोरो, बियाफो और हिस्पर, चार बड़े गलेसियर पाए जाता है, ये चारो बड़े गलेसियर भी कश्मीर हिमालय का ही भाग है, कश्मीर हिमालय का जो उत्तर पूरुवी भाग है, ये है, ये क्या हकालाता है, लद्दाक, कश्मीर हिमालय का सबसे उत्तर पूरुवि भाग लद्दाक। लद्दाक क्या है? एक शीत मरुस्थल है। इसका उत्तर पूरुवि भाग लद्दाक इसके अलावां हेमांचल प्रदिस में तीन घाटियां पाई जाती हैं मैं उनका लोकेशन भी भी दिखा रहा हूं कौन-कौन सी कुलू घाटी आसे पूछी जाएगा कि कुलू घाटी हिमाले की किस भाग में है कुमाओ हिमाले कशमीर हिमाले तो आपको पता होना च Hoş睹 एक तू कुलू घाटी कुलू घाटी कॉलू घाटी काहंगरा घाटी और उसके अलवा लाहौल इस्पीती घाटी हालाकि हम घाटियों का अध्यान अलग से करेंगे एक चेप्टर आगे भारत की दर्रे और घाटियां कश्मीर हिमाले में मुख्यर उसे चार घाटियां कश्मीर घाटी खुलू घाटी कांगड़ा घाटी लाहौल इस्पीती घाटी इनके बारे में संचित स्री नगर डल जील वूलर जील कश्मीर हिमाले में है और यहां पर बहने वाली प्रमुक नदी है जेलम नदी जेलम नदी की तड़ पर स्री नगर बसा हुआ है जेलम नदी हिमाले की एक मात्र नदी है जो विसरपड करते हुए चलती है ऐसा इससे क्यों क्योंकि परवती वहाँ के साथ घाटियों को गहरा करते हुए प्रवाइट होती है नदियों का विसरपन करना उत्तर भारत के मैदान की विशेस्ता है क्योंकि ढाल बहुत मंद होता है तो नदियां अपना रास्ता बनाते हुए चलती है जैसे साप रेंखता है उसे हम कहते है विसरपण करना जेलम हिमाले की एक मात्र ऐसी नदी है जो विसरपण करती है ऐसा इसलिए क्योंकि विरिहध हिमाले पीर पंजाल के मध्ध हिस्तित कस्मीर घाटी बिल्कुल संतल सपाट छेतर है इसलिए सिर्णगर वहाँ पर घाटी आप लोकेशन देख लेजिए यहां से और जो पीर पंजाल है वो अब मुटा मुटा हम इसको थोड़ा पूरब में बना दे रहे हैं ठीक है ऐसे समझेए ऐसे थोड़ा पूरब में आ गया है हिमांचल प्रदेश में मैंने बता कि कश्मीर हिमालय का विस्तार जम्मु है तो कश्मीर हिमालय के इंतनर नहीं कर देखत प्रदेश में तीन हाटिया और उसके उत्तर में आपार लहौल स्थिति घंगाटी धिये कुल्यू घटि में प्रमुक्रिश्थल कों सा है मनाली॥ कांगडा घटि में धर्मशाला। कश्मीर हिमाले में ही यहां पर रोतांॡ दर्रा है। पीर-पन्जाल-स्रेड़ी पर इस्तित है। पीर परंजाल स्रेडी के सबसे पूरुई भाग में यहां पर रोतांग दर्रा है रोतांग दर्रे से होकर हम यहां पर पीर परंजाल स्रेडी को हिमांचल प्रदिस में पार कर सकते हैं रोतांग दर्रे के दक्षिड में कुल्लू घाटी और रोतांग दर्रे के उत्तर में है यहाँ पर लाहौल इस्पीती घाटी इस्पीती यह पर लिखा हुआ है कुल्लू घाटी से लाहौल इस्पीती घाटी में जाने का रास्ता रोतांग दर्रे से मिलता है यानि कि हम रोतांग दर्रे से हुकर कुल्लू घाटी से लाहौल इस्पीती घाटी में पहुँच सकते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि लहौल इस्पीती घाटी पीर पंजाल स्रेडी के उत्तर में है और जाने कर रास्ता कौन प्रदान करता है रोहतांग दर्रा प्रदान करता है तो रोहतांग दर्र के उत्तर में इस्थी जो लहौल इस्पीती घाटी है वो लद्डाक सीत्वरुस्थल का भाग है ऐसा इसलिए क्योंकि रोतांग के दक्षण में जो कुल्लू घाटी है वहाँ पर अच्छी खासी बारिश होती है ठीक है जब गर्मियां होती है तो यहां गर्मियां में अक्सर बारिश होती है कुल्लू घाटी में और बर्फबारी भी होती है लेकिन रोतांग दर्र में लाहूल स्पीति घाटी बारिश नहीं होती है व्रिय धीमाले और पीर पंजाल की बीछं एँ लेकिन लिखा और खाटी दो पोस्तांस घाटी का मतलत होता है है ने लेकिन जहां कुल्लू घाटी में बरबारे भी होती है वर्षा भी होती है और खुब वनस्पतियां भी पाई जाती है लेकिन जब आप रोतांग को पार करके आप इसपीती घाटी में पहुंचेंगे लाहॉल इसपीती में तो वहां बारिश नहीं होती है दूर तक न बरफ में बिल्कुल शुष्क है मतलब ड्राइब लेसे और निर्जन इसलिए वहां कोई रहता भी निया थोड़े बहुत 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 संब्दाय के लोग रहते हैं सोड़ी अडर्सों की संख्या में बहुत दूर तक जाने पर तो यह सुष्क और निर्जन प्लेस है और इसलि जहलें पाई जाती हैं कौन-कौन सी है कश्मीर हिमाले में डल जील कर यहाँ पर कौन-कौन सी जह प्लब जाती है यह पॉइंट लिख वह हैं जील, बूलर जील यह ताजे पानी वाली जिल है, इनके अलावाँ दो लवडी, यानि खारेपानी की जिले भी पाए जाती है, खारेपानी की जिलों का हम लवडी यह कहते हैं, जैसे पांगांग सो तिब्वती भासा का सब्द है पांगांग सो लिखने से पहले तो लगाते हैं पांगांग सो और सो मुरिरी या कश्मेद घाट में स्थित क्षारफण पांगांग की जील हैं और डलर ताजे पांगांग इसके बाद हम देखिंगी के कुमाओं हिमाले के विस्तारफ सुद्क नदी की घाटी से लेकर काली नदी की घाटी से नदी की आपके passing नदी के यह सuld चार भागें उसमें सबसे साकरा भाग है यानी इसकी लंबाई सबसे कम है क्यअब भक 320 किलोमेटर या your 340 किलोमेटर आप चेक कर लीजाएगा इसकी लंभाई सबसे कम है कुमाऊ हिमाले की चुकि पूरे हिमाले की एक विशिस्ता है कि पस्षिन से पूर दिसा में जाने पर लंबाई उचाई बढ़ती जाती है हिमाले पर जैसे जैसे अब पस्षिन से पूर की तरफ जाएंगे तो उचाई बढ़ती चली जाती है इसलिए स्वभाविक रूप से कुमाओं हिमाले की अधिक है कश्मीर हिमाले जब मैं अभी पढ़ा रहा था तो उसमें एक बहुत ध्यान रखने वाली बात है कश्मीर हिमाले की यहां अभी में कुमाओ हिमाले मत आईए वापस कश्मीर हिमाले चलते हैं वहाँ दो बाते बहुत ही महत्पूर्ण है जो की छूट गई है कौन-क हिमाले का जो पस्मी भाग है पस्मी भाग में हिमाले की चोड़ाई 500 किलो मिटर है लगबग और जबकि इसके पूरी भाग में हिमाले की चोड़ाई घटकर लगबग 200 किलो मिटर ही रह जाती है यानि यहां पर चोड़ाई कितनी है 200 किलो मिटर पूरी भाग में और पस्मी छोड़ पर हिमालय की चोड़ाई लभग कितनी है 500 किलोमेटर तो कश्मीर हिमालय की चोड़ाई सबसे जादा है यह लभग 500 किलोमेटर चोड़ा है इसके अलमा कश्मीर हिमालय यहां पर हिमाले के इस हिस्से में हिमाल कि घाटी के ठीक उत्तर में आप देखेंगे तो हिमालय अचानक से उचाई पराप्त करता है के उत्तर में जो आसम हमाला के भाग के यह हैं उसमें हिमाले अचानक शुचाईब आट करता था भाँ तेजी स्यानी की खड़े ड्हाल वाला है पूरी शुच हिमाले बिलकुर कगार युपता है इसके लवग कस्मीर हिमाले की दूसरी बात है कि यह शुश्क छेत्र है आप एक्छा करें पूरी हिमाले में अच्छी खासी वर्षा होती है जबकि पस्मी हिमाले यानि कश्मीर हिमाले में शुश्क है यह वर्षा पर्याप्त नहीं हो पाती वर्षा होने की चलते यहां पर क्या है वनस्पत जो ह हीम रेखा है बहुत जद़ा उचाई पर पाई जाती है कश्मीर हिमाले में हिम रेखा आम तोर पर 2.2 tolerance कि यहां कि या पर वर्षा बहुत ही कन होती है कि वर्षा हो या फिर धूप में दक्षणी ढ़लों पर ही प्राप्त होता है अब यहां पर कैसे समझाँ उत्तरी ढालों पर न वर्षा होती है और नहीं धूप राप्त होता है ऐसा क्यों होता है यह जानना चाहिए आपको क्योंकि जो सवाल नहीं पूछे गया है अब वहीं पूछे जाएंगे इसलिए आप यह में सूची कि जो चीज बड़े असानी स से आप पढ़ लेते हैं वहीं आप से पूछा जाएगा हां आई इसको हम देखने करते हैं कि माल लेते हैं कि भारत अक्षांस रिखा कहां से गुजरती है बताइए अक्षांस रिखा गुजरती है गुजरत, राजस्थान, मद्यप्रदेश, चतिसगर, जहार खंड, अब यह भी जानते हैं कि सूर की जो लंबोत किरणे हैं वह विश्वत रिखा कि उत्तर में करकर रिखा तक ही, मैं इसको अक्षांस बोला था, सुरी, करकर रिखा, तो भारत की बिज़ों बिच करकर रिखा गुजरती है, साड़े तेज डिगरी, उत्तरी अक्षांस, साड सूर की लंबोत किरणे नहीं जा पाती हैं, और दक्षडी गोलार्द में यही बात मकर रिखा के साथ है, यानि सूर की लंबोत किरणे करक और मकर रिखा, यानि की साड़े तेज डिगरी उत्तरी अक्षांस और साड़े तेज डिगरी दक्षड रिखांस के बीच विचलन क प्छांसों यानिकर्क और मकररेखां के बाहर के छित्रों में सुर Rocky लंबोत किरणें नहीं पड़ती हैं करक और मकररेखाओं के बाहर के छित्रों में सुर्ग की कृड Jenkins दिर्ची पड़ती है इसके चलते एक प्रभाव ये उत्पन होता है क्या कि अगर ये हमाले है सिवालिक辉द मालव ने वर्याद सिवालिक दूसरा है लगु हमाले और तीसरा है वर्याद हमाल जो सहरे इधर है याँ है है इधर स्वाउदप सूरी नार्थ और इधर मानना पड़ेगा हिमालाय के साउथ में कर करेखा है तो सुर की जो लंबवद किरणे हैं वो अधिक से अधिक साड़ेतेज दिग्री उत्तरी अक्षांस पर ही पढ़ती है उसके बाहर के छेत्रों में शूर की जो लंबवकृत किरने नहीं पढ़ती है तिर्ची किरने जाती है अईसी आस समझते अब हिमाले का दक्षडी ढाल कि दर है इधर है इधर हिमाले का दक्षडी ढाल और इधर हिमाले का यानि ये ढाल उत्तरी है ये डाल भी उत्तरी है मैं आपर दक्षडी डाल बता दू हिमाले की तीनों स्रेडियों के दक्षडी डाल ये हैं सिवाली का दक्षडी डाल लगु हिमाले का दक्षडी डाल और वरिहद हिमाले का दक्षडी डाल जो रेड कलर की लाइन है वही हिमाले की तीनों सरीडियों के दक्षडी डाले है तो कश्मीर हिमाले में यहाँ पर वर्षा और धूप केवल दक्षडी डालों पर ही प्राप्त होता है एक तो वर्षा कम होती है दूसरे जो थोड़ी बहुत वर्षा होती भी है वो के वल दक्षडी डालों पर ही प्रा वनिस्पतियां होती हैं उनको हम दो नाम देता है सितोस्र वन और वर्याथीढ़ यVER पर पर नहीं पाई जाती हैज्य क्योंकि धूप Sidu वर्शा किवल इसके जगषड़ाइड़ीढ़ यहाँ पर ही प्राप्त होती है अग्षणी धालों पर जो वनस्पतियां उनको क्या नाम देते हैं शीतोसरवन या कोडधारिवन जिसके बारे में हम भारत की प्राकृतिक वनस्पति पढ़ेंगे तो इसका उत्तरी ढाल कैसा है हिमालय की तीनों स्रेडियों का उत्तरी ढाल है तीनों स्रेणियों का उत्तरी ढाल के से है शुष्क शुष्क है बारिश नहीं होती वनस्पत्ती विहीन है वनस्पत्ती विहीन को हम दूसरे भासाम कहते हैं अनावरित जिस सतह पर या ढालदार सतह पर वनस्पत्ती नहीं पाई जाती उसे हम कहते हैं अनावरित है वनस्पत्ती विहीन है शुष्क है अनावरित है और निर्जन है जहां पर वनस्पत्ती नहीं मिलती और बारिश भी होती तो वहां लोग क्यों बसने जाएंगे ना खेती होगी ना कोई वर्नसपती होगी तो उत्तरी ढाल तीनों सेड़ियों के जो उत्तरी ढालने वो शुष्क निर्जन और अनावरित यानी वर्नसपती विहीन है आप समझें अब हम आते हैं कुमाओ हिमाले इसकी लंबाई चारो भागों में सबसे कम कुमाओ हिमाले की है कुमाओ हिमाले का जो पस्मी भाग है इसे हम गड़बाद हिमाले करते हैं कुमाओ हिमाले मुख्युरुप से उ तुरा खंड में स्थित है इसकी पस्वी भाग को हम कहते हैं यहां पर पस्वी भाग को हम कहते हैं गढ़वाल हिमाले और पूरी भाग को हम कहते हैं कुमाओ हिमाले अलग अलग नाम दिया जाता है लेकिन सामयित रुप से हिमाले की चारों यह भाजन जब हम करते हैं तो दो कि मीर हिमाले की अपिक्षा अधीकुंचा है अगर हम नंगा पर्वत जो कि लद्दॉक में यहां पर है नंगा परवत आठ 2000 मीटर से अधीकुंचाई वाला परवत है अगर नंगा परवत के उधारन के अगर हम छोड डे दें जो कि एक अपवध यह round मीटर से उची चोटी, एक मात्र उची चोटी है, जो कि भारत में है, वरना 8000 मीटर से उची सभी चोटियां या तो निपाल हिमाले में है या सिक्की में है, तो भारत के जो पस्मी तीन पहाडी राज्य हैं, या चार, लद्दाख, जमुकस्मीर, हिमान्चल, प्रदेश, उत हैं, तो कुमाओं हिमाले, जो की उत्राखंड में है, उसकी उचाई कश्मीर, हिमाले की तुलना में अधिक है, यहां की सबसे उची चोटी कौन सी है, यहां पर देखते हैं, कुमाओं हिमाले की सबसे उची चोटी का नाम है, नंदा देवी, यहां की सबसे उची चोटी है नंदा देवी की अलावा यहां की अन्य चोटियों के नाम है कहां पर लिखो यहां पर सबसे उंची चोटि कौन सी है कुमाओं हिमाले की आज से पूछा जाएगा कुमाओं हिमाले की अन्य चोटियां है जो कि उत्राखंड में के दारनात बादनातं इसी तरह से थ्रीशूल इकामेट माना माना भी यहां की एक चोटियों जाती है देखे नाम है उसको हॉना बदरिनार्थ केधरना ट्रिशूल कामेट माना और बंधर पूच का बंदर यहां को पूच यहां कै चोटिए उन्में क्रिकर्ड़कराश और कामेत वो भी आपर शामिल करेंगे आप यहां की उची चोटिया इसके लावा कुमाओ हिमाले में बहुत से जीले पाई जाती है उस्वहाई और ँसे प्राक्रीतिक जीलों के विकास हुआ है इन जीलों के नाम कुं में कुंकान से ह consistent जीले हैं प्लियर 대ो Richt और यहां की कुमाओ हिमाले में इस्थित जीले हैं क्लियर। अगला पॉइंट, फूलू की घाटि और नंदादीवी बायो सफियर रिज्व कुमाउ हिमाले में ही इस्तित है। विरियत हिमाले की threat, अकि ठीक उत्तर में यहां पर कौन सा पहाड़ी है MID कोज़ है जासकरेल, कौन सी है जासकरेल, अच्छ। हिमाले भी कहते हैं तो जासकर सेड़ी है उत्राखंड होते हुए उत्राखंड की सीमा से होते हुए चली आई है नेपाल तक तो वरियाद हिमाले और जासकर के मध्य जो घाटी है उसको हम कहते हैं फूलों की घाटी वरियाद हिमाले और जासकर के मध्य जो निचला छेतर है दोनों तरब ढाल इधेर विरिया दीमालिय और अधेर है चाशकर है तो नीचे की घाटि एक नदी बहें हो difficulties तो दोनों की मद्द इस्थिथ घाटि में बेहती है ये है विरिया धिमालिय और ये है जासकर जोल्ए घाटी में यहाप एक नदी बैती है उस नदी का नाम है पुषपावती नदी इस बीच की घाटी में घाटी है तो उसकी गराई देख पाएंगे लंबाई नहीं देख पाएंगे आप तो दोनों व्रिया धिमाले और जासकर के मद्ध बीच की घाटी में पुषपावती नदी बैती है थोड़ा धूमिल दीख रहा होगा अभी मैं कलर चेंज कर दोंगा पुश्पावती तो पुश्पावती नदी की घाटी की दोनों तरफ क्या है जून के महीने में जब बर्फ बिघलने रखती है तो जून के महीने में बर्फ बिघलने के बाद जब यहां बर्फ बिघल जाती है तो पुस्पावती नदी के दोनों तरब के जो ढालदार छेतर हैं रियद हिमाले के और जासकर के इन ढालदार छेतरों में बहुत ही रंग बिरंगी फूल वाली वनस्पतियां उखती हैं दूर तक कई किलो मीटर दूरी तक आपकी नजर खतम नहीं होगी आसमान और जमिन मिलते नजर आएंगे दूर तक वहाँ पर फूलदार घास के मैदान दिखेंगे और बहुत ये रंग बिरंगे फूल खिलते हैं ये फूल पर घुमने का सबसे अच्छा मोसम है जुलाई अगस्त सितंबर फूलों की घाटी में आप कभी मार्च अपरेल मत जाएगा कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि यहां बरफ पटा रहेगा जाने के नमती भी नहीं मिलेगी वास्तों में खुलता है जुलाई महिने में ही खुला ज हैं सितंबर अंति महीना जब यहां फेपूल होते हैं क्योंकि सितंबर के बाद फ्र अक्टूबर में अनधाया बरबारे सुरह होती यहीं परिस्थी थे कुमाओ हिमाले में अक्चुली में यहां पर दो नेशनल पार्क हैं एक नंदा देवी नेशनल पार्क और दूसरा फूरावर्स वैली भी एक नेशनल पार्क है फूलों की घाटि नेशनल पार्क और नंदा देवी कंसा है पहला बायासफेर रिजर्व भारत का कौन से है नीजी सभा होता कि कभी कभी दिमाक सी मेछ होता है मिला कर बनए गया है फूलों की हाटी ररिजेटर और यहां पे हैं तो नंदा देवी राष्टी Εचा घूरटी dow की कुमाव हिमाले में जो व्रियाद हिमाले की घाटिया की अंतरगत विरय हिमाले की घाटियों में भोटिया जन्जाति निवास करती है तो जब गर्मियां आती हैं बरफ पिखलती है, फरोती धालों पर जब बरफ पिखलती है, तो यह लोग अपने मवेशियों को लेते हैं और कहा चला जाते हैं? बुग्याल छेत्रों में, कौ什麼 से स्ट्रों में? बुग्याल यानि सितोस्ड घास के मैदान वाले छित्रों में चले जाते हैं जो उपर पाये जाते हैं धालों पर हुआ तो यह तोस्र घास के मैदान उपर ढालों पाए जाते हैं तो यह लोग अपने मुश्यों को लेकर महाँ चले जाते हैं लेकिन जाड़े में जब बरबारी होती है तो यह लोग वापस अपने घाटी में लोटाते हैं भोतिया, लोग इसके अलमा गंगा नदी की पवित्र धा भारत में ब्रिटिक्स राज था तो अंग्रविज प्रिशास्कों को भारत में रहना बेचैन कर देता था था का गर्मियों में क्योंकि वो ब्रिटन या यूरोपी कंट्रेज के थे तो उनको यहां बहुत गर्मी लगती थी यूरोप का छेतर उत्तरी ध्रू के बिल्कुल पास है इसलिए वहाँ पर साल के अधिकतर महिनों में बरबारी होती रहती है तो इलोग गर्मी के आदत नहीं हो करते थे इसलिए इन्होंने क्या कि हिमांचल प्रदेश रूत्तरा खंड के छेत्रों में बहुत सारे ऐसे नगरों का विकास किया जिसका उपयोगों ग्रेश्म कालिन सहरगाह के रूप में करते थे गर्मी आने पर उनी नगरों में जाकर बस जाते थे तो ब्रिटिश प्र रहते थे उस तरण ऐसे नगर कौन कौन से हैं ऐसे नगर हैं शमला आप देखेंगे अगर तो शिमला का जो भाग है आप केहेंगे घुरू जी अभी तो डियो आप बोले कि हिमांचल पर देश का कुछ भाग कश्मीर हिमाले में है Hack बाग कुंस में आ थिर està एकश्औ लेका सब्लज नदी स्क सवते गोर karış दाएं तो ला भाग आजाता है कुमाओ हमाले में यानी सवतलत नदी की दक्छिड पूर में जाने पर हिमांचल प्रदेश का सभाग है यहां वह चला आता है कांगडा घाटी और लाहौल इस्पीति घाटी है ना कुल्लू कांगडा लाहौल इस्पीति घाटी यह सभी कश्मीर हिमाले में क्योंकि सतलज के उत्तर पस्चिम में है और जबकी शिमला राजधानी हिमानचल प्रदिस की शिमला सतलज नदी के दक्षिडपूर की तरफ है आ जाता है कुमाम हिमाला के अंतरगत तो जिन नगरुक अविकास अंगरेजों नने अपने गिरिश्म कालीनस डैरगाह के रूप में किया थाूसमें थे शेला नदीं इस Sap जिए हमी मसूरी का सब्सक्राइव होगा है लाहाँ कि सब्सक्राइए इसकश्चा दाउन हеся लेंस डाउन इन जगों का विकास उथो ने गरिश मकाली राजधानी ती जब गर्मिया आती थी तो उनका सबसे पसंदीदा जगों क्या था शिमला में आप जाएंगे तो आपको लगेगा जगा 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 आपको चर्च मिलेंगे इसके अलबा जगा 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 वहां पर मॉल रोड होगा मॉल रोड जहां भी अंग्रेज बसते थे तो वहां एक मॉल रोड बनाते थे उसके अलबा मॉल रोड क्या है वो एक सुंदर बाजाह सबसे लंबा भाग है हिमालय का इसकी लंबाई लभग सरवाधिक 800 किलोमेटर यहां पर लिखा हुआ है और हिमालय का सरवाधिक उंचा भाग है यहां पर लिखा हुआ है चुकि PDF में आप देख रहे हैं कैमरा आपका आपकी स्क्रीन छोटी होती है मोबाईल की इसलिए नहीं दिखा होगा तो सबसे उंचा भाग हिमालय का नेपाल हिमालय है हिमालय जैसे जैसे आप पूरव की तरफ बढ़ते हैं उंचाई बढ़ती जाती है कश्मीर हिमालय से उं हिमालय की आँची इंची चोट primo इमधी मालय की इंघी हिमालय से उंची आधिकाशोटिया नेपाल हिमाली की इंतर घरत है obec क्षोतियां कौन-कौन सी हैं सिक्के में हैं कंचंजंगा लिख दे रहा हूं फिर से कंचंजंगा बोल दे रहा हूं कंचंजंगा के बाद है यहां पर मकालू पूरसे पस्चिन जा रहा हूं अधना पूर्ना धोला गिरी नेपाल के पस्वी भाग में हाँ पर उसके लमा यहीं पर कहीं है गोसाई थान नाम रिख दे रहा हूं गोसाई थान यह संभुता गोसाई थान भी 8000 मेटर से उचा है आप एक बड़ चेक कर लिजेगा फिल्ज तो यह सबी आएता ही जही चोटी है यो नेपाल हिमाले में ही स्थ्यत थै इसके लिवआ नेपाल हिमाले में हिमाले की ह conception भारत उत्तर भारत के मैदान में क्या पूरे भारत में बहने वाला सबसे बड़ा नदी तंतर है भारत में पुराइत होने वाला सबसे बड़ा नदी तंतर गंगा नदी है ठीक है हिमालई सहायक नदियां ऐसी सहायक नदियां जो हिमाले से निकलती है गंगा नदी की बहुत से अधिकान से हिमालई सहायक नद से तो उसके बाद ऐसे जाती है फिर ऐसे आती है फिर चली आती ही बंगलादेश में ठीक है तो गंगा की अधिकांश हिमालाई साहेक नदियां नेपाल हिमालाई से निकलती है जैसे गागरा, राप्ती, गंडक, कोसी, नराडी, सब्त कोसी, महाननदा ये सभी नदियां नेपाल हिमालाई से ही निकल रही है आप देख लेजिए यहां से यहां तक है नेपाल हिमालाई तो गंगा की अधिकांश साहेक नदियां कहांश निकलती है नेपाल हिमालाई से निकलती ह ऑव हम आते हैं असम हिमाले मैं पर दिस्या नधी ब्रम्त नधी तक हिमाले करें असम हिमाले भारत के तीन राज्यों से मुख्यूरुप से घिरा हुआ वैसे तो पर्शी मंगाल का जो दारजलिंग वाला छेतर है वो भी असम हिमाला के अंतरगत ही आता है लेकि मुख्य रूप से तीन राज्यों से घिरा हुआ है सिक्किम आसम अरुणाचल प्रदेश यानि तीन घिरा नहीं है सौरी विस्तरित है यानि कि अगर ह आसम यह सिक्किम से लेते हैं तो असम राज्य में भी फैला हुआ है सिक्किम भी फैला हुआ है । Noah पर प्रसी मंगाल राज्य भी टॉच करता है उसका दार जिल इन जीन तो भारत के तीन राज्यों मुख्यों से प्क्रू capture उस Most 5 जहां पर कश्मीर लाइं की चोड़ाई स सबसे ज्यादा है और हम सोते ही मारा और पर यहाँ पर क्रमिक रूह से झीरे धीरे उचाई प्राप्त करता है यहाँ पर वहीं आसंही मर्य की चोडाइ सबसे कम है और यहां पर हमेरा आचानक से बिल्च चार। ऑर पर करता है तो असम में जो ब्रम्पुत्र घाती है उसके उत्तर में अगर आप देखेंगे तो हिमालय को करा आती भाती यानि दिवार की भाती खड़ा दिखाई देता है जाल बहुत तीव रहे करा इस यहाँ पर शिक्के में असम हिमालय के अंधे पर सिक्के में एक नदी निकलती है त तिस्ता नदि सिक्किम से जीमग से लिखियर पास्ञिम मं गाल में चुझाडें नलाlistि होगी book तो यह बहुत तैजीं से यहां पाती है सिक्किम दाल टीव रह इसलिए बहुत तेजीं से बहुत तेजीं से ल拜拜 यह शोर करती और गहरी घाटी का निर्माण करती है तिस्ता गार्ज बोलते हैं क्या बोलते हैं तिस्ता गार्ज उसके सिक्किम के दक्षण में यहां पर पस्विम मंगाल का दार्जलिंग छेत्र है दार्जलिंग पस्विम मंगाल का हिस्सा है लेकिन यह दार्जलिंग परवतिय छेत्र है जब कि पस्विम मंगल का दिकांस भाग मैदानी छेत्र है ऐसे पस्री मंगाल आया है, समुद्र तर्ट पर यहां पर कोलकाता और हल्दिया है, समुद्र तर्ट से थोड़ी दुरी कोलकाता है, समुद्र तर्ट पर हल्दिया है, अब पस्री मंगाल उत्तर में जाते जाते हैं, इसे सकरा होता जाता है, थोड़ा से टेस करता है, फिर थ लगू हिमाले और शिवालिक के मद्ध में पढ़ता है लगू हिमाले और शिवालिक के मद्ध में तो यहां पर कुमाव हिमाले में पढ़ा रहा था तो आपको यहां पर बताना भूल गया कि जिस तरह से वरिहद हिमाले और यहां पर थोड़ी से आज़ेए जिस तरह से वरिह समतल अनुदैर्द घाटियां पाई जाती हैं जिने हम पस्ची में दून और पूर में द्वार कहते हैं कुमाव हिमाले में जो दून इसला किरतिया हैं वो समतल मैदानी छेतर होती हैं जैसे देहरादून कौन-कौन सी दून इसला किरतिया हैं आपे उनके नाम क्या क्या है देहरा दून उन्हें हम दून या द्वार कहते हैं ना तो प्रमुक्ष दून के उधायान कुण कुण से हैं देहरा दून नाला गड़ दून कालका दून देहरा दून नाला गड़ दून कालका दून हरिके दून लगुई हिमाले श्रीवालिक के मद्धे जो समतल सपाट घाटियां पाई जाती है अनुदैर्द घाटियां उन्हें हम पस्ची में दून और पूर में द्वार कहते हैं जैसे दून के प्रमुकुदार ने देहरा दून नलागर दून कालका दून और हरी दून द्वार थी उत्तराखंड में है तो जो दुआर स्काला कृटियां है वह दारजलिंग छेत्र में भी मिलती हैं कहां सीथ है लगु हिमाले और श्री वालिक के मद्धे तो यहाँ पर द आरजलिंग में द्वारसला क運्व एक जव हम बोल रहा हैं तो आपको मतलथ समझ रहूंगे इंगें कि डो परत्रों चेयां हम्तिल का थियां यहां भी है तो द्वारसला के आनскञ प्रिदिया यहां पर चाय की बामने लगाएगे सब्सक्राइब यहां है। नामचा बरवा से पस्तित में आजब मारेUh whirl tow में पनानचल an ौ 뭐 India गानचल प्रदेस सीमा के नंस्दीक तिबत में हैं नामचा बरवाथight और अचल प्रदेस सीमा पर इस्थित नामचा बवा दिजो की हिमाले की सबसे पूर्मी चोर्टी है असम हिमालय के अंतरगती इस्थित है नामचा वर्वा चोटी के अलावा जब पुत्र नदी मांसुर्वाट जिल से निकल कर हिमालय के समानांतर पूरप की तरफ प्रवाइत होती है और जैसे ही नामचा वर्वा चोटी को क्रॉस करती है नामचा वर्वा चोटी से आगे ब अचानक ऐसे मुड़ती पूरव की तरफ जा रही है अचानक ऐसे गोल गोल हम के पस्टिंग की तरफ आ जाती है तो नाम्चा वर्वा चोटी को पार करते ही अचानक से यू टर लेती है और गार जिका निर्माण करती है असम हिमालय में यानि आरणाचल प्रदेश में प्रव अंग रदी बोलते हैं ठीक है नाम्चा वर्वा चोटी के अलावा कौन कौन सी चोटिया है असम हिमालय की प्रमुख चोटियों के नाम बताईए चलिए आप बताईए कमेंट करिए असम हिमालय की प्रमुख चोटिया है नाम्चा वर्वा काबस पहुनी जांग काबस पहुनी जांग एक और नदी है याद नहीं आ रही है ठीक है यह असमी मेले की प्रमुख चोटियां है यहां की प्रमुख नदियां कौन-कौन सी है दिहंग प्रमुख नदियां है दिहंग नाम लिख दू लिखा हुए क्या है यह अपने लिखा है दिहंग दिबांग लोहीत सुबान सेरी बहुसी नदियां है अब नदियां वाले चेप्टर में पढ़िए सुबान सेरी इसके लाब मानस भी यहां पे एक नदी है हना एक और नदी है जिया भरेली उसका दूसरा नाम भी है हम आगे दिखेंगे नदियांग दिबांग लोहीत दिवांग नदी में तिबबग से निकलती हैए मिल जाती है और भरमपूत्र को दिहांग दिबांग और लोहित नदी तिबस से पूरुवी भाग में आती हैं पूरुवी भाग में तिबस निकल कराकर दिहांग नदी मिल जाती हैं यहां के प्रवक नदियां आसम हिमाला की यहां पर बहुत से जन जातियां पाई जाती हैं जो कि जोम करिशी करती हैं हमने पहले ही बता था डफला मेरी अबउर मिसमी जिनकी नाम पर पाड़ियों की नाम पर हैं जाती है तो यह जब लाव मम कीशिकी को कहते हैं ठीक है इसे का और नाम देते हैं चलवासी कृषी इस तरह अंतरन शील कृषी या चलवासी कृषी भी बोलते हैं जंगल को जलाते हैं खेती करते हैं जब भूमी की दुरूबर छंता चुक जाती है खतम हो जाती है तो फिर दूसरी दरफ मूव कर जाते हैं और दूस हमालय के कारण ही भारत एक उपमहादुईूइब है नौष हमालय भारती उपमहादुऊएब को शेष एसया से EL करता है और इसे महाद्यव का दर्जा देता है हिमाले के चलते ही भारत में हिंद महासागर से आने वाली दक्षडी प्रस्वी मांसूनी पौने उत्तर भारत के मैदानों में वर्शा करती है हिमाले हिंद महासागर से आने वाली दक्षडी प्रस्वी मांसून को मांसूनी पौ इधर से आती है यानि कि दोनों तरफ से हमां आती हैं तो हिमाले इन पौनों को रोग देता है दक्षिनी प्रस्वी मांसूनी पौनों को रोग देता है जिसके चलते भारती पाध्यूप में वर्षा पराप्त होती है हिमाले के कारण ही भारत एक उस्ड कटिबंधी मांसूनी जलवाईव वाला देश है कैसे हुआ उस रिकट बंधी और मांसूनी एक साथ प्रयोग करते हैं इन दोनों सब्दों को ऐसा इसलिए कि हिमाला अगर नहीं होता तो हिंद महासागर से चलने वाली हिंद महासागर से आने वाली आर्द्र पौने उत्तर की तरफ निकल जाती है और भारती महादीप में वर्षा नहीं हो पाती है जबकि हिमाले इन पौनों को उत्तर की तरफ बढ़ने से रोग देता है और ये पौने भारती महादीप में ही रह जाती है जिसके चलते इन पॉनों से वर्षा होती है इसलिए भारत एक मांसूनी जलवाई वाला दिस है उस रिकटी बंदिये कैसे हुआ उस रिकटी बंदिये ऐसे हुआ यह पिर्थ ग्लोब यह एन पी मतलब नौर्थ पोल और यह एस पी मतलब साउथ पोल तो उत्तरी ध्रो से प्रप्र यहां होती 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 ते रीत हैं एध्रोव के आधार होती होती है को किए द्रोवी से विश्वत रेथा की तरफ चलने वाले नौर्य है नोर्त कि अ discya हे हमाल्य उत्तर में डोबड़े देस है रूस और उसके दक्षिन में चीन यह पौने रूस और चीन को पार करती हैं और पूरे एशिया की जलवाई को प्रभावेत करती हैं जिसके चलते रूस चीन समय तिब्बत के पठार तक बहुत ही कडाकी की ठंड पड़ती है तापमान में काफी गिरावट आ जाती है लेकिन ह पवनों को भारती महादृप में प्रवेश करने से रोक देता है और अवरोध की भाती खड़ा होता है जिसके चलते ये उत्री धुरू से आने वाली आतेशी तल पवने भारती महादृप में प्रवेश नहीं कर पाते हैं जिसके चलते भारत की जलवायू गरम बनी रती है और ShreeTi Ritu में भी भारत के तापमान में बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं देखी जाती है यही करणए कि भारत में वास्तविक ShreeTi Ritu नहीं पाई जाती है वास्तविक ShreeTi Ritu हिमाले के उत्तर में पाई जाती है वहाँ पर अक्टूबर से लेकर मार्च तक का जो मौसम होता है बहुत कड़ाकी की ठंड वाला होता है हम भारती जिन्हें उतनी ठंड की आदत नहीं है खुद को समाय जित करने में या तो बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा या तो नहीं कर पाएंगे भागाएंगे तो इसी लिए भारत एक उस्ड कटी बंधी जलवाई वाला भी देश है आम तोर पर उस्ड कटी बंध कहां पाए जाता है जिसे हम कर्क कहते है और भारत का अधिकांस भाग कर्क रेखा के उत्तर में है भारत उत्तरी गोलार्द में है और करकरेखा भारत के बीचो बीच गुजरती है और भारत का आधा भाग करकरेखा के उत्तर में है और जब कि उस रड़कटी बंद कहां पाए जाता है करकरेखा के दक्षड में पाए जाता है यहां पर देखें करकरेखा के दक्षड में ही उ उस्ड़ कटिबंध में आता है उत्तरी भाग उप उस्ड़ कटिबंध में आता है है लेकिन पूरा भारत उस्ड़ कटिबंधी यह इकाई की रूप में काम करता है सक्यों होता है क्योंकि हिमाले की उपस्तिती की चलते बरफिली हमाई जो उत्तरी रूप से चलती है भारत मे जिल्वाई वला देश भारत यह हो गया हिमाले का प्रभाव क्या है हिमाले का महत्तों क्या है हमारे लिए इस के लाबा ऐसा नहीं है कि हम जब जब भी खनी संसादन पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं कि अधिकांस धातवे धातवी खनीच कोईला जयसा और धात्वी खनीज, लोहा जैसा लोहा, कोबाल्ट, मैगनीज, निकल, क्रोमियम, धात्वी खनीज हो गये, इसके लावा पेट्रोलियम हो गया, इधन खनीज हो गया, ये सभी प्राइद वीपी भारत के पठार में ही मिलते हैं, आप जितने खनन छेतर देखते हैं, चाहे कर हिमाले में बहुत सारे धात्वी खनीजों, और धात्वी खनीजों और इधन खनीजों का भंडार दबा हुआ है, धात्वी खनीजों में विशी इस रूम से यहां पर पाए जाते हैं, निकल, कोबाल्ट, ताबा, एंटीमनी, विस्मत, जस्ता, ताबा के साथ जस्ता बोल भंडार भी हिमाले के नीचे हैं, लेकिन हिमाले की इस्तिती बहुत क्या है, दुर्गम छेत्र में है, एक छेत्र बहुती दुर्गम है, बहुती उचाई वाला है, और दूसरा हिमाले की सरचना बहुत जटिल है, जटिल इस्तिती के चलते हैं, यहां पर इन खनीजों का द च्षेत्रों ग्लेसियर होते हैं उन ग्लेसियरों के पिखलने से ध्रीज़्यों में जल प्राप्त होता है अगर यहां पर भुंचन पहुंचने के लिए और पहाड़ी ढालों पर पतले-पतले ढूल पर ऐसे घुमावदार तो बहुत ज्यादा रास्तों का विकास किया जाएगा, सडकों का विकास किया जाएगा, बंग काटे जाएगे, डैनमाइट लगाकर धाल उड़ाए जाएगे ताकि सडके बनाए जा सकें, इनकी चलते विनास बढ़ेगा, भूस खलन बढ़ेगा, धाल सरक नहीं लगती है, अचाना से गाउं की गांव दब जाते हैं धाल सरक जाती है गलेसीर तेजी से पिगलने लगेंगे क्यों जितनी रोड बनाएंगे उतने ज्यदा काबंड एक्साइट के उसर्जन होगा रोड पर गाड़ियां दोड़ेंगे ना पेट्रॉलियम जलेगा डिजल जलेगा तो काबंड एक्साइट के इंसानों द्वारा हिमाले छेत्र में लगातार किया जा रहा है जिसका विरोध भी होता है लेकिन सरकार के सामने चुनोथति है कि विकास तुने या परिया वरण तो बहुत ज्यादा अभी आपने थोड़े दिर पहले पढ़ी प्रायदुपी भारत का पठार यहां से स्टार्ट होता है एक नजर आप डाल सकते हैं चाहें तो लेकिन इसको पढ़ने का मज़ा तब है जब आपके हाथ में किताब होगी यहां पर हम मैप के माध्यम से समझेंगे पढ़ाओंगा यही कुछ है हम प्रायदुपी भारत का दिकांस भुभाग पठार है जिसे हम प्रायदुपी पठार करते हैं कैसा है आए देखते हैं यह है आपके सामने प्रायदुपी पठार गंगा का जो मैदान है गंगा घाटी का मैदान उसके दक्षण में प्रारंभ होकर कन्या कु कुमारी तक जाता है यह बिल्कुल टेबल की तरह उंचा उथा हुआ भूभाग है गंगा का मैदान समुद्र तल से ज्यादा उंचा नहीं है यहां पर कोलकाता है कोलकाता है कोलकाता चाहे फिर पटना वराणसी प्रियागराच कानपूर दिल्ली यह उत्तर भारत के मैदान में से बसे हुए है तो यह बहुत भूभाग समुद्र तल से बहुत उंचा नहीं है सौट डेड़ सो मीटर की उचाई है के वाल समुद्र तल से यह बहुत भूभाग लेकिन जो प्रयादेपी भारत का पठा है अचानक से टेबल की तरह उठा उठा हुआ है और उपर यह अपिछा कृत सम्तल है सम्तल इसलिए बोले हैं कि हिमाले की तरह उचे परवत यहां नहीं पाए जाते हैं कुछ पहाड़ियां जरूर मिलती हैं लेकिन ये टेबल की भाती उचा उठा हुआ उपर से सम् सीर्षवाला भाग है इसमें जगा जगा पर कुछ पहाड़ियां प्राजिपी पठार गंगा की मैदान की दक्षड से प्राराम होकर कन्या कुमारी तक चला जाता है जब कभी आप मिरजापूर यहाँ पर मिरजापूर है जब कभी मिरजापूर या मर्द्यपिदेश में के दक्षिड में बढ़ते हैं या हम मिर्जापूर की जगा इलहाबाद भी ले सकते हैं जब प्रियाग राज और ग्वालियर के दक्षिड में बढ़ते हैं तो अचानक आपकी कार उंचा उठने लगती है यानि जिस रोट से आप चल रहे होते हैं वो सड़क घुमावदार से चलती है ताकि आप प्रायदीपी भारत के पठार पर चढ़ सके हैं और जब आप इस पर चढ़ जाते हैं अब गंगा घाटी की तरफ देखते हैं तो गंगा घाटी के मैदान बिल्कुल नीचे नजर आता है और आप अचानक से ऊपर चले आ चुके होते हैं ठीक है तो इसिरी भारत का प्राचिन्तं भुखन्ड है किसी बना हैं पिसिक लिए नीस और ग्रिनाइट जैसी चाट्टतानों से बना हुआ है नीस और ग्रिनाइट हिमालय जो है तो अची हिमाले में ज्यादा तर आवसादी चट्टाने पाई जाती हैं क्योंकि टेथी सागर में लंबे समय से जो मलबा जमा हो रहा था वह आवसादी चट्टान में पर रितित हो गया और जब प्रायदेपी भारत का भुखंड उत्तर की तरफ बढ़ा तो टेथी सागर में संकुच हो गया और उसमें जमा जो अवसादी चट्टाने थें वो संपिटनादमक बलकी कारण वलित हो गई जिससे हिमाले परवत की उत्ति हुई लेकिन प्रायदेपी भारत का जो पठार है यह भारत का प्राचींतम भुखंड है और नीस और ग्रेनाइट जैसी चट्टानों से बना हुआ है कठोर चट्टानों से बना हुआ है प्राचींतम होने के साथ साथ यह कठोर भी है ग्रेनाइट जब हो ज्यादा पुराना हो जाता है और तो ताप और दबाव के प्रडांसरूप उसका रूप परिवर्तित हो जाता है और नीस में परिवर्तित हो जाता है ठी यह वाला हरे छेत्र को आप मतलिजी बिल्कुल जो कथाई कलर के छेत्र नजर आ रहे हैं कि उतने भुभाग को आप लेजे प्राइदीपी भारत का पठार प्राचीन गोंडवाना लेंड का हिस्सा है और जब यह जुरैसिक युग में जब यह गोंडवाना लेंड से तूट कर अलगवा तो यह इंडियन प्लेट के उपर इस्थित है और जब इंडियन प्लेट अफ्रेकन प्लेट से यूरेशिया महदूइब के दक्षिण में टेथी सागर था, टेथी सागर में नदियां लंबे समय काल से आउसादों का निक्षेपड कर रही थी, जैसे माल लेते हैं उत्तर भारत के मैदान को आप थोड़ी देर के लिए टेथी सागर समझ लेजिए, तो हिमाले से यहां पर कर वलित हो गया हिमाले की उत्पत्ती हुई, ठीक है, इंडियन प्लेट के प्रायदवीपी पठार, इंडियन प्लेट के या प्रायदवीपी भारत का भुखंड, इंडियन प्लेट के ऊपर रिस्थित है, इंडियन प्लेट को हम इंडो आस्ट्रेलियन प्लेट भी कहते है क्यों कहते हैं क्योंकि प्रायदवीपी पठार जिस प्लेट के ऊपर रिस्थित है आस्ट्रेलिया भी उसी प्लेट के ऊपर रिस्थित है इसलिए इसे हम इंडो आस्ट्रेलियन प्लेट कहते हैं संचित में हम इसे इंडियन प्लेट कहते हैं इंडियन कोई भी जो प्लेट होती है जो भी बाते बोल रहा हूं से आप लिखते रहेंगे तो सही रहेगा कोई भी जो प्लेट होती है उसके किनारे पर ही विवर्तनी क्रियाय संपन होती है प्लेटे अपिक्छा कृत अधिक घंदत्वाले एस्थेनो स्फियर के उपर तैरती हुए वस्था में हैं साथ में ये प्लेटे गतिसील है इनकी गतिसीलता यानी प्रवाह की दर कितनी होती है एक या दो सेंटीमीटर प्रतिवर्श एक साल में एक या दो सेंटिमीटर की दर से धीरी-धीरे गतशील होती रहती है तो प्लेटों की गतियों या गतविधीयों का प्रभाव उनके किनारों पर ही पड़ता है क्यों? क्योंकि गती की चलते दो प्लेट किनारे ही आपस में टकराते हैं या विवपरी दिसा में कती होती है तो प्लेट किनारे एक दूसरे से दूर खिसकते रहते हैं, जब प्लेट किनारे टकराते हैं तो अभिसरण कहते हैं, दूर हटते हैं तो आपसरण कहते हैं, तो विवर्तनिक क्रिया हैं हमेशा प्लेट किनारों पर ही संपन होती हैं, हिमाल अभी भी उठता चला जा रहा है क्योंकि इंडियन प्लेट उत्तर दिशा में या उत्तर पूर्व दिशा में प्रवाहित है प्रवा की दिशा क्या है उत्तर पूर्व उत्तर नहीं है ध्यान रहे उत्तर पूर्व में प्रवाहित है इसलिए हिमाले अभी भी उठता जा रहा प्लेट किनारे प्रिस्थित होने की चलते हिमाले में भूकम्प भी आते हैं इस अब आप पढ़ चुके हैं लेकिन जो प्रायदुपी भारत का भुखंड है यह जो प्रायदुपी भुखंड है यह किनारे प्रिस्थित नहीं है यह इंडियन प्लेट के मध्य भाग में इस् स्थिर है जबकि हिमालय प्लेट किनारे के ऊपर स्थित है इसलिए हिमालय विवर्तनिक रूप से और स्थिर है हिमालाय लेकिन प्रायदवीपी भुखंड विवर्तनिक रूप से इस्थिर है इसका करने का आशय यह है कि अगर हम कुछ अपवादों को छोड़ दें तो प्राया पठारी भारत में भुकंप नहीं आते लेकिन इसके तीन अपवाद हमें मिलते हैं भुकंप आने के विवर् कौन-कौन से महाराष्ट्र में कोएना और दूसरा लातूर दो भुकंप आया है कोएना में आया था और लातूर में कोएना भुकंप आया था उननीस सो शर्शेठ में जबकि लातूर भुकंप आया था उननीस सो तिरांवे में महाराष्ट्र चेत्र यहां पर महाराष्ट्र चेत्र यहां पर दून भुकंप आया था गुजरात में भुज भुकंप गुजरात में भुज चेत्र है भुज भुकंप आया था 2001 में भुज चेत्र कच्छ चेत्र में यह काठीवार प्रायदिप है काठीवार प्रायदिप के उत्तर में कच्छ प्रायदिप है एसे हैं तो यहां पर जो कच्छ का प्रायदिप है उसी प्रायद था यह कछ प्रायदिप में अगर हम इन तीन अपवादों को छोड़ दें तो प्रायदिपी भारत में अपिक्षा के लिए भुकम नहीं आते हैं ऐसा क्यों कहा गया क्योंकि हिमालय के ऐसा छेत्र है जहां प्रतिवर्ष भुकम पाते हैं यहां पर हर साल भुकम के 8-10 जटके आते हैं जो की या तो कम तीवरिता के होते हैं तो हमें पता नहीं चलता या फिर बहुत अधिक की पट्टी पाई जाती है यहां पर इसके पस्षी में जलोड मैदान की एक सक्री पट्टी पाई जाती है और आवली की पस्षी में जलोड मैदान की सक्री पट्टी पाई जाती है इसे हम कहते हैं राजस्थान बांगर कुछ बाहरी चेतर भी प्राइदेपी पठार के भाग है उधारण के लिए पहला है राजस्थान बांगर का छेतर आर्रणर की पस्षि में जलोड मैदान के एक शक्री पट्टी पाई जिसे महल राजस्थान बांगर केहते हैं यह भी प्रैदिप पिंप फठार का ही हिस्था है इसके लाँ गुरी की पहाडियां भी प्राइदिपी पठार का ही हिस्सा है तीसरा जो छेत्र है प्राइदिपी पठार का हिस्सा वो है मेगाले पठार शिलांग पठार भी बोलते हैं पुरवांचल पहाडियों के पस्षी में मेगाले का पूरा का पूरा जो भूभाग है वो पठारी है ठीक है और स्रीलांग पथार श्रीलांग या मिगाले पथार भी बोलते हैं। मिघाले पठार प्रायद्यपी पठार का ही उत्तर पूर्वी विस्तार है कैसे अतीत में अतीत में कुछ ऐसा था कि जारखंड में जो पठार उसेम कहते हैं छोटा नाकपूर का पठार जारखंड में जो पठार है उसेम बोलते हैं छोटा नाकपूर का पठार जारखंड में चोटा नाकपूर का पठार प्रायद्यपी पठार के उत्तर पूर्वी सिरे पर स्थित है, प्रायद्यपी पठार के उत्तर पस्चमी सिरे पर अरावली है और उत्तर पूर्वी सिरे पर छोटा नाकपूर का पठार है, उसका जो उत्तर पूर्वी सिरा है उसे हम कहते हैं रा राजमहल पहाड़ी वास्तों में जारखंड में ही इस्थित है जारखंड के बाहर नहीं है तो अतीत में क्या था कि राजमहल की पहाड़ियां मेघाले पठार होते हुए कार्भी एगलांग पठार और उससे आगे तक उत्तरपूर में ऐसे निकली हुई थी यानि प्रयादिपी भारत का पठार अतीत में कुछ ऐसा दिखाई देता था तो राजमहल पहाड़ियां सिलांग पठार होते हुए और कार्भी एगलांग जोके असम में स्थित है उससे आगे तक निकली हुई थी लेकिन बाद में बी ये शलीत होकर नीचे की तरब दसगया जिसे गंगा ब्रह्मपुत्र नदियों ने अपने आउसादों से पाठ दिया गंगा नदी में ह démocrat होती है और प्रहें प्रहाइड होती है इन दोनों बड़ी नदी तंत्रों ने अपने ऑसादों से मद्द के भाग को पाठ दिया इसे से यहाँ पे मद्द के भाग में बांगलादेश और पस्चिम मंगाल मद्द के भाग को गंगा और ब्रंपूत नदी तंत्रों ने अपने जलोड अउसादों से पाड़ दिया जैसे बांगलादेश और पस्चिम मंगाल के समतल मैदान का निर्माड हुआ यहां पर सम्तल मैदान, पस्षी मंगाल यानि पहले से बंगाल कहा जाता था, बंगाल का विभाजन हुआ, तो बंगलादेश और पस्षी मंगाल बन गया है, तो यहां पर सम्तल मैदान का निर्माड हो गया, ठीक है, बीच की भाग को हम क्या कहते हैं, यह बीच का भाग, या कि निकली होई राज बाढ़िए गारो के बीस के भाब को राजमहल गारो गैप कहते हैं क्या करते हैं। तो राजमहल गारो गैप आ या इसे jsum था भी कहते हैं माल्डा नाम का इस्थान पस्ज़ी मंग्ल है उसी के नाम इसे माल्दा गैप भी कहते हैं तो हमने यह समझने का पर्याज क्या कि कुछ बाहरी छेत्र भी है जो कि प्रायदिपी पठार का ही भाग है प्रायदिपी पठार त्रिबुचЕ पेना य। प्रायदिपी पठार त्रिभुजाकार है ऐसा है है ना बिल्कुल त्रिभुज की तरह है त्रिभुज में आधार होता है और शीर्ष होता है तो त्रिभुजाकार प्रायदिपी पठार के उत्तर पस्चे में और आलिस रड़ी स्थित है, इसकी उत्तर पूरी भाग में छोटा नागपुर पठार स्थित है, और इसके सीर्ष पर क्या है? कन्या कुमारी है, कन्या कुमारी में कौन सी पहाड़ियां पाई जाती है? नागर कुईल, प्रादिभी पठार का जो भाग कन्या कुमारी तक पह सिमांकीत कैसी होता है प्रयादिपी-पठार उत्तर में अरावलीष स्रेडि विंध्याचल पर्वत्थ स्यमांकीत होती है पस्मी घाट परवत यहां पर लिखा हुआ पस्मी घाट परवत यह है पस्मी घाट परवत इसकी पस्मी सीमा का निरधारण करता है जबकि पूर्वी घाट परवत इसकी पूर्वी सीमा निरधारेद करता है यह इसकी तीन सीमा है उत्तरी सीमा पस्मी सीमा और पूर्वी सीम पस्मि घाट परवत और पूर्वी घाट परवत दोनों आपस में आकर सुदूर दक्षिश्ण भारत में मिल जाते हैं इन दोनों के मिलने से नील गिरी परवती घाट का निर्माड होता है जिस पठारी छेतर से चारो तरफ पहाड़िया निकली होती हैं यूसे हम परवती गाठ कहते हैं इसके एक तरफ पस्मी घाट निकल ऊएound को और दुसरी तरफ पूर्वी घाट परवत निकलता है दोनों फूर्वी घाट और पस्मी घाट परवतों की मिलने से सुधूष दक्षण भारत में नेल रती गांट का निर्माण होता है निलगिरी के दक्षण में प्रायदिपी भारत का पठार निलगिरी के दक्षण में यह निलगिरी अनामलाई पहाडी उसके दक्षण में काडामाम पहाडी और उसके दक्षण में नागर कोईल पहाडी के रुप में फैला हुआ है निलगिरी के दक्षड में प्रायदीपी पठार, अना मलाई पहाडी, कारडामाम पहाडी, कारडामाम पहाडी को हम इला मलाई भी बोलते हैं, इला मलाई पहाडी और उसके दक्षड में नागर कोईल, पहाडीयों के रोप में चला गया है कर्ण्या कुमारी तक प्रायदीपी पठार की एक विश्यस्ता इसका काली मिट्टी का छेतर है, जो की मुखी रोप से महराश्री छेतर में फैला हुआ है, इसको हम महराश्री छेतर माल देते हैं, प्रायदीपी पठार की एक प्रमुख विश्यस्ता इसका काली मिट्टी का छेतर है, जो की मुखी रोप से महराश्री छेतर में फैला हुआ है, इसे हम दक्कन ट्रैप या दक्कन पठार या दक्कन पठार कहते है दक्कन ट्रैप का जो भाग है वो मुखिरू से महरास्ट में है और महरास्ट के आरपार दूसरे राज्यों में भी चला गया है जो कि थोड़ दिर बादा समझेंगे ठीक है दक्कन ट्रेप का निर्माण कैसे हुआ? दक्कन ट्रेप का निर्माण जो आलमखी लावा से निर्मित जब जो आलमखी लावा की परतें किसी भुभाग पर परती हैं तो धिरी धिरी जम जाती है उनके जमने से जो चट्टाने निर्वित होती है उसे हम बेसार्ट चट्टान कहता है जॉलमखी लावा अगर धरातल पर प्रकट हो जाती है तो उसके जमने से बेसार्ट चट्टान बनती है लेकिन जौलमखी लावा जब यानि मैगमा धरातल पर प्रकट नहीं हो पाता और अंदर की दरारों में ही फसा रहा जाता है, भूगर्ब में ही कहीं फसा रहा जाता है, तो उससे आगने चट्टानों का निर्माड होता है, जैसे ग्रे नाइट, क्लियर, तो यह बेसाल्ट च भूगर्ब में ही फसा रहा जाता है, तो उससे ग्रेनेट चट्टान का निर्माड होता है, और जब धरातल पर प्रकट हो कर जमता है लावा, तो उससे बेसाल्ट चट्टान का निर्माड होता है, तो दककन ट्रैप का निर्माड जौलमखी लावा से निर्मित बेसाल्ट छंडी बरसात कड़ी धूप हमें सब पढ़ने से चट्टानियों का छह होता रहता है इस क्रिया को हम अपक्षा कहते हैं तो महाराश्च में बेसाल्ट चट्टानों के अपक्षा से ही यहां पर काली मिट्टी के छेत्र का निर्माड हुआ है जिसे हम रेगूर मिट्टी भी क इसका निर्माड कैसे हुआ जब प्रहाईद की भारत का जो आप देख रहे हैं जब त्रिभुजा का प्रहईदीपी भारत का भुखंड आफरीका से टूटकर अलग हुआ तो बीच में दरार बन गया आफरीका से टूटकर जब अलग हो रहा था तो मद्देमें दरार का न परवाय से चूटकर अलग हुआ तो The Mental से लावा निकला और लावा का प्रवा महराश्य च्छेतर में हो गया क्रमिक रूप से लावा की कई परते एक यी 000 अनहीं हुआ क्रमिक रूप सधार की जो चट्टाने हैं थोड़ चीडिनुमा तो इसकी जो सत्र है न यह अम उर्मिल परत कहते हैं सीधी नुमा है, इसी के चलते हम इसको दक्कन ट्रैप बोलते हैं, क्या बोलते हैं दक्कन ट्रैप, तो लावा की कई परतें बिशी जाने से यहाँ पर सीधी दार सत्र का निर्माड हो गया, इसी कारण इसे हम दक्कन ट्रैप कहते हैं, काली मिट्टी का निर्माड कैसे हुआ समझ चुके हैं कि विसाल चट्टानों के अपक्छे से यहां पर काली मिर्टी के छेत्र का निर्माड हुआ है चुकि लावा कप्रवह यहां पर पस्वी घाट पर्वत के सारे हुआ था जब अफ्रिकन भुखंड से टूटकर प्राइदीपी भुखंड अ Cathy कि सारे वात था general कि इसलिए प्रुग पठार्फ cynяж भाग में पर इकच्छा करित अधिक हुचा है फिदन ना ऐसे आप दिखेंगे यह क्या है पस्मी घाट यह है पूर्वी घाट और यह पस्मी तटीय मैदान कौन से हिस्सा यह वाला हिस्सा पस्मी तटीय मैदान यह कौन सा हिस्सा है पूर्वी तटीय मैदान चुकि लावा कप्रवा पस्मी घाट परोद के सहरे हुआ था इसलिए पस्मी घाट का हिस्सा पूर्वी घाट की अपिक्छा ज्यादा उठा हुआ है यानि उचा है प्रायदिपी पठार का जो समान अड़ाल हे वह पस्मी से पूरव की तरफ है या तो पूरव क की तरफ है या दक्षण पूरव की तरफ है यही करण कि प्राधिपी पठार की अधिकांस लंबी नदियां जैसे कि महानदी गोदावरी कृष्णा कावेरी महानदी गोदावरी कृष्णा कावेरी यह सभी पूर्व या दक्षिड पूर्व की तरब प्रभाइत होते हुए बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है इसकी विपरीट चुकि पठारी भारत का सामाने ढ़ाल पूर्व या दक्षिड पूर्व की तरफ है लेकिन इसकी विपरीट दो ऐसी नदियां हैं जो पठारी भारत के बिकुल मद्ध भाग से निकलती हैं लेकिन अपनी भरंश घाटी में पस्चिंग की तरफ प्रभाइत ह होती हैं इसकी विपरीट नर्मदा और तापी नदियां पठार के बिलकुल मद्ध भाग से निकलने के बावजूत अपनी भरंश घाटी में पस्चिंग की तरफ प्रभाइत होती हैं क्योंकि इनकी भरंश घाटियों का ढ़ाल पस्चिंग में खंबात की खड़ी या अरब और सागर की तरफ है अरब सागर की कि तरह फेंका ढधाल कि वहीं नर्मदा भरंश के उत्तर में प्रायदय प्थार का जो उत्तर है नर्मदा भरंश के दक्षड में प्रायदेपी पठार के ढाल पूर या दक्षड पूर की तरफ है नर्मदा और तापी नदियां मद्य भाग से निकलने के बावजूद बंगाल की खाड़ी यानि प्रायदेपी भारत के पठार के ढाल के अनुसार नहीं बहती हैं यह अपनी भ्रहांश घाटिय से निकलने वाली नदियां चाहे चंबल नदी हो है ना चंबल नदी पारवती नदी बेतवा नदी के नदी सोन नदी अभी हम मोटा मोटा बना दे रहा हैं समझे यह तो चंबल पारवती बेतवा केन सोन और ऐसी बहुत से नदियां यह नदियां गंगा घाटी की तरफ प् पुट्तर की तरफ है जबकि तापी भरंश घाटिया सत्पूरा सरेणी की दक्षण का ढ़ाल पूर्व या दक्षण पूर की तरफ है नर्मदा और तापी दो ऐसी नदिया है जो पठार के मध्धिवाक से निकलने की तरफ अपनी भरंश घाटियों में पस्ची में अरब प्राइदेपी भरत का पठार एक बहुत ही प्राचीन भुखंड है विश्यों का प्राचीन भुखंड है इसके चलते गाल में अछयादन की शक्तियों से परभावीत रहीं जेटना ही प्राचीन है सवाविक से बात है उतने लंबे समय तक ये अपक्षा और अपर्दन की शक्तियों से प्रभावित रहेगा अपक्षा और अपर्दन की शक्तियों से अपक्षा और पर्दन को हम सम्मिली तरुप से अनाचादन की शक्तियां कहते हैं तो एक लंबे समय प्राचिंतम भुखंड होने की चलती लंबे समय तक अनाच्छादन यानि के अपक्छा और अपर्दन की शक्तियों से प्रावीत रहा है कोई भी चटान जब खुली रहती है लंबे समय तक तो उसमें टूट फूट होती रहती है चटानों में टूट फूट की क्रिया को हम अपक्छा कहते है जब चटाने टूटती फूटती रहती है तो उनके चूण होते हैं उसको जब अपार्दन की दूट इसे हम अपर्दन कहते हैं या इरोजन जैसे कि कडाकी की धूप पड़ी है है खुब तेज धूप है तो चटाने गर्म होकर तवे की तरह बिलकुल गर्म हो जाती है धन्यलगती है अब अचानक से थंडी पानी का बरसात हो गया है है बिलकुल ठंडा जल गिर गया बारिश मे तो वो अचानक से चट्टान ठंडी हो गई, ठंडी होकर चट्टान सिकुड़ गई, इसी तरह से दिन रात में भी होता है, दिन में तेज धूप और रात में एकदम ठंडी, और अचानक से अगर बारिश हो गई दिन में, तो अचानक से ठंडी हो जाती है, इसके चलते फैलन कि चलते चट्टाने टोटती फूटती रती हैं इसी तरह कि बाकी क्रियाएं भी हैं दुरुवी छेत्रों में बेदरिंग अलग होता है जिसे हम आने वाले विश्व भूगोल में पढ़ेंगे मैं विश्व भूगुल पर भी किताब लिख रहा हूं और उसके मैं काम शुरू भी कर दिया हूं मेरे लिए विश्व भूगुल की किताब लिखना ज्यादा जिम्मेदारी भरा काम है क्योंकि उसे मैंने पूरी तरह से कभी पढ़ाया नहीं मतलब यूटूब तो उसको मैं काफी तसली से लिख रहा हूं आराम से ताकि कहीं से भी कुछ ऐसी चीज नहों जो कि इसमें आपको छोड़ सके संपूर्ण मिले आपको बिल्कुल तो लंबे समय तक प्राचिंतम भूखन होने की चलते लंबे समय तक अनाच्छादन की सक्टियों से प्रभा प्राइदीपी भात की दो सबसे बड़ी पाड़िया कौन कौन सी है अरावली पाड़ी और पास्यमी घाट परवत इन दोनों में ही वह विशालता और उचाई नहीं जो कि हिमाले में दिखाई देता क्यों क्योंकि अपरदी धोकरी घिस चुकी है प्राइदीपी भारत गगन चुम्बी विशाल चोटियां ही उसकी सबसे बड़ी विश्यस्ता है उची उची चोटियां हीमाच्छादित गगन चुम्बी चोटियां लेकिन यहां पर भुआ कृता बहुत जादा है कहीं भृणष घाटी दिखाई देगी कहीं अपरदीत और घर्शीत परवती भाग देगा, दिखाई देगा, कहीं बीच बीच में बेसिन जैसा थाला जैसा छेतर दिखाई देगा, जैसे 36 गड़ बेसिन बोलता है, हाना कहीं यहां पर सबसे उची चोटियां दिखाई देगी नील गिरिया और अनामलाई छेतर में, तो वहीं उत्तर में आप मालवा काट कर इसका अध्यान कर सकते हैं वाकृतिक वेट्टा के कारण वो पांच भाकन कुन से हैं मध्यवर्थी अच्छ भूमे दूसरी है पूर्वी पठार तीसरा है दक्कन पठार पूर्वी घाट परवत पांच भागों बाट करेंगे तो अच्छा रहेगा आसानी स्वज में आगा पढ़ते हैं मध्यवर्थी चुभूमी राली परोषरेंट्टे से लेकर विन्द्धय परोषरेंटी तक भाग है इसको उम्हें इन्तरगत्स और आवली परोस्रेडी है ना सबसे दक्षण में विंद्याचल परोस्रेडी दोनों के मद्ध में मालवा पठार की भूमी और आली अरिलिद्याचल की मद्ध में हैं दोनों के बीच में मालवा पठार की पूर में बुंदेलखण पठार, बुंदेलखण पठार के पूर में यहां पे बघेलखण पठार है यह चोटा नायपूर पठार के ठीक पस्य मैं बघ्य खन पठार तो पूरी इस भूमिंग के अंतरगत पांच तरह की ृषय रचनाय शामिल हैं इंमें सब्से पहरे पढ़ेंगे अरावली परवत इस्तित है इसको यहां पर देखते हैं गुजरात की पालनपूर से लेकर दिल्ली तक गुजरात के पालनपूर से लेकर दिल्ली तक 800 किलोमेटर की लंबाई में फैला हुआ है यहां तक चला गया यह रेट किलर की हिस्से है ना पालनपूर से लेकर दिली तक फैला हुआ कितना 800 किलोमेटर की लंबाई में और आली परवत विश्चो की सबसे प्राचेंतम परवस्रेडी है एक लंबे समय तक अनच्छादन की शक्तियों से गुजरी है अपरदन और पक् इसका निर्मार का हुआ था प्रीकेंब्रियन काल में हुआ था बहुत ही प्राचीन है इसका निर्मार प्रीकेंब्रियन काल में हुआ था और इसका निर्मार मुख्यरों से धरवाड करम की चट्टानों से हुआ है किसे हुआ है धरवाड करम की चट्टानों से निर्मित है यह दोने याद रखेगा पूछा जाता है इसका निर्मान धरवार क्रम की चर्टान से हुआ है और आली परोस्त्रेडी ऐसे तो 800 किलोमेट्रिक लंबाई में पालंपुर से दिल्ली तक विस्त्रित है लेकिन भुगर्वीक रूप से अगर दिखा जाए तो यह दिल्ली के उत्तर में हरिद्वार तक चला गया है भुगर्वीक रूप से लेकिन दिल्ली के उत्तर में यह यमुना के आवसादों ने इसे ढख दिया है जिसके चलते यह दिल्ली के उत्तर में दिखाई नहीं देता भुग तो पूर्वी चुभुमी आरावली की पस्ची में जैसल मेर तक है यहां पर पाकिस्तान बाॉडर पर पूरी चुभुमी आरावली की पस्ची में जैसल मेर तक है भुगरवीक रूप से लेकिन जैसल मेर की पस्ची में जाने पर बालू के टिब्बों ने और चापा कर तो आपको ऐसे बालु की टिब्बे दिखाए देंगे एसे राउंड में इसे उठेवेट होते हूं इधर सी इधर इधर बढ़ेंगे ति यह हिस्सा उचा होता है और यह हिस्सा नीचे होता है उपर की तरह आप चड़ते चले जाएंगे आसे तो यह बालु की चापा कर जो बालू की टिब्बे होते हैं, इनको हम क्या कहते हैं, बर्खान बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बर्खान, इनकी विशिष्टा होती है कि इस्थिर नहीं होते हैं, ये पवन परवा की दिशा में सरकते रहते हैं, पवन परवा की दिशा में ये आगे की तरफ खिशकते रहते हैं इसको हम बर्खान कहता है तो मध्यवर्ती उच्छुभुमी अरावले की पस्ची में जैसल मीर तक है लेकिं अरावले की पस्ची में यह चापा कर बालू का इस्तोपों या बालू की टिब्बों से ढख चुका है जिसे हम क्या कहते हैं ग्रेट इंडियन डेजर्ट कहते हैं थारवरुस्थल या ग्रेट इंडियन डेजर्ट कहते हैं अरावले की पस्ची में यहाँ पर एक जलोड मैदान की पट्टी है जिसे हम राजस्थान बांगर कहते हैं थोड़े पहले बताया और राजस्थान बांगर की पस्ची में जाने पर ग्रेट इंडियन डेजर्ट यानि थार मरुस्थल शुरू हो जाता है और आवली का जो दक्षडी भाग है निरंतर और करंबध है यानि गुज़ अर आवली का देखिए 800 किलिमेटर में विस्तार जरूर है लेकिन इसका अधिकांस लंभाई कहा है इसके अधिकांस लंभाई राजस्थान राज में दिख दिखाई देती है और आवली का जो दक्षडी भाग है निरंतर और करंबध है यानि कटा चटा नहीं है जबकि उत्तर की तरफ जाने पर एक खंडित होता चला जाता है उतनी करंबध नहीं यानि उत्तर की तरफ दिल्ली की तरफ जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे यह मांट आबू की निकट है इसकी सरवाधिक उचाई मांट आबू की निकट है जिसे हम क्या बोलते हैं मांट आबू की निकट इसे हम जरगा पहाड़ियां बोलते हैं दचली भाग में इसकी उचाई अधिक है मांट आबू की निकट जिसे हम वहाँ पर जरगा पहाड़िया नाम देते हैं, जबकि उत्तर की तरफ जाने पर इसकी उचाई घटती चली जाती है, मांट आबों से जैसे जैसे आप उत्तर की तरफ जाएंगे, अरावली की उचाई घटती जाती है, साथ ही ये संकीड भी होती जाती है, यानि पतली होती जाती है, क्लियर, दिल्ली के निक की बूंट गुरुषी खर मौंट आबू में स्थित नीचे मौंट आबू लिखा गुओक हुआ है। सरच चोटि गुरुषी सठ मौंट आबू भून में ही दर्ज की जाती है सबसे ज्यादा वर्शा हें मांट अब वारिष नहीं होती इसलिए श्याज़ा बारिष करनें लिके कंद राजर्थान शुष्कप्रदेश mh परनहीं की आनों यहां अपना नहीं सब्सक्रा वर्शा जातीएं लाट हमार जिए निधा के टिन जादा होती है माउंट आबू की निकट इसलिए यहां पर सदा बहार वनस्पति यहां भी ज्यादा नहीं थोड़ी भूत मात्रा में उगती हैं होता क्या है दक्षणी पस्वी मांसून की दो शाखाएं भारत में पुरिश करती हैं ज्यादा नहीं यहां समझाओंगा सितंबर तक भारती महाधुर्त में वर्शा करती हैं और हम दक्षणी पस्वी मांसून कहते हैं यहीं गारत में पुरिश करता है तरहyy बंगाल की खड़ा सबसे पहले पस्मी घाट परवसे ठकराती है और उत्तर की तरब बढ़ती है पस्मी घाट इसे रोग देता है अंदर नहीं प्रवश कर पाती है अरब सबस्मी घाट के पस्मी ढाल पही होती है क्योंकि पस्मी घाट परवसे उचा है और इन पहलों को पठारी भरत के बीच के भाग में इन पहनों से वर्शा नहीं होती है थोड़ा थोड़ा समझ दीजिए और इसके बाद यह पौने उत्तर की तरफ बढ़ने लगती है तो जब यह फोने उद्तर की तरफ बढ़ती है तो अरावली और उसे तकरा नहीं पाती है चुक्ति कि यहां पर अग्सागर शाखा पसमी गाट पर व से तकराती है प्रडाम सुरूप मालाबार तट पर केरल का जो तट है पस्मी तट पर केरल का जो तट है उसे मालाबार तट कहते हैं वहाँ पर खुब वर्षा होती है घंगोर उसे मांसुन प्रसफोट कहते हैं भारी बारी से हैं पर दस्की जाती है भारत में सरवादीक वर्षावला प्रवाईत होने की चलते यह उससे टकरान ही पाती प्रवाजस्थान शुष करा जाता है राजस्थान में बारिश नहीं होती है लेकिन माउंट आबू की जो उची पहाड़ियां है वहाँ पर थोड़ी बहुत अरब सागर से खट टकरा जाती है यहां पर माउंट आबू में राजस्थान में सबसे ज़्यदा वर्षा माउंट आबू होती है ठीक है माउंट आबू की मान्ट आबू है कहाँ पर एक जैट लोकेशन आपसे पूछा जाएगा उसकी पूर उदेपूर है ये उदेपूर की ठीक पश्ची में माउंट आबू है और वहीं पर गुरुष उनकी जनसंख्या भी कम है जनियों की तो उनमें से सबस्विम का प्रसिद्य तीर थिस्त्रों में से एक है माउंट आबू अब माउंट आबू की या उदैपूर के उत्तर में यानि दक्षडी अरावली में ही गोरम घाट दर रहा है आप लिखा हुआ है गोरम घाट अरावली पुर चलाता है दिल्ली तक तो अगर दिल्ली के हिसाब से देखें तो गोरम घाट उत्तरी अरावली में नहीं पढ़ेगा बलकि दक्षडी अरावली पढ़ेगा गोरम घाट दर रा राजस्थान का एक हुसूरत परण इस्थल है क्योंकि यह हरे-भरे जंगलों से से ठका हुआ है इसकी विश्यस्ता है कि यहां पर हरे बरे जंगल पाए जाते हैं इसलिए जंगलों से ठका होने के चलते हैं इसको हम राजस्थान का कश्मीर भी कहते हैं सुन्दर इस्थल है बनास एक मात्र नदी है जो अरावली को पस्रिम से पूर दिशा में पार करती है क चंबल नदी यहां तकाती चंबल नदी यमना नदी मिल जाती है यह यमुना उत्तर भारत के मैदान में गंगा की सहक नदी यमुना यमुना की सहक नदी चंबल और चंबल की सहक नदी बनास बास समझे यमुना की सहक नदी चंबल गंगा की सहक नदी यमुना यमुना की सह नदी चंबल चंबल की साहयग नदी बनास और यहां पर कौशट्री उध्यान के समीब चंबल नदी में मिल जाती है चंबल एक मात्र नदी है जो अरावली से पस्चिम में अरावली से आकर चंबल नदी मिलती है पस्चिम में अरावली से आकर मिलने वाली कोई दूसरी नदी नहीं है जो कि चंबल में मिलती है यह अकेली नदी है बाकी सभी नदियां जो चंबल म मिलती हैं पस्चिम से आकर नहीं मिलती है ध्यान देजेगा बाकी मिलने वाली जो नदिया है चंबल से यही पर आप जान लें आगे हला कि पढ़ेंगे आप चंबल में जो मिलने वाली नदिया है कौन-कौन से हैं एकमात नदी बनास है पस्चिम से आती है बाकी चंबल मिलने भाग से आकर मिलती हैं, किधर से चंबल में πूर्वी भाक से आकर मिलती है, नाम नोट कर लेजी, कालिसिन्ध पारवथी शिप्रा, कूनो, यह 4 साहिकनदियां चंबल की हैं जो की पूर्वी भाक से आकर मिलती है है विंधा मालवा पठार यह मालवा पठार इसको आप थोड़ा सा यहां पर ज्यादा ही कुछ नदियां हैं लेकिन आप देख सकते हैं यहां भी आप देखिए चंबल नदी प्रवाइद हो रही है काली सिंध फिर पार्वती है ना इसे में छिप्रा कुनों भी हैं लेकिन दिखाई नहीं दे रही हैं यहां पर दो नदियां दिखाई गए चंबल मिलने वाली काली सिंध परवती यानि चंबल काली सिंध परवती सभी नदियां कहा प्रवाइद होती है मालवा पठार पर पर पहले हम यहां से देखें ब्लूप ज्यादा समय आएगा हां विंधा चल परवस्त्रेड़ी और अ मालवा पठार का जो धाल है जहां प्रायदवी पठार का सामान ने धाल पूरव या दक्षिणपूर की तरफ है वहीं मालवा पठार का धाल उत्तर में गंगा नदी की तरफ है इसलिए चंबल मालवा पठार पर बहने वाली प्रमुख नदी है जो कि अपनी सहायक नदियो के साथ उत्तर में प्रवाहित होती है और मालवा पठार के जल को यमुना नदी में गिराती है चंबल नदी मालवा पठार पर भने वाली प्रमुक नदी है जो की उत्तर में मालवा पठार के जल को अपवाहित करते हुए यमुना नदी में गिराती है अपनी सहायक नदियों क के साथ, चम्बल की सहयक नदिया है, कालिसिंध, पारवती, शिप्रा, कुनो, कुनो भी यह, कुनो यहाँ पर, कुनो नेशनल पार्क है, जहां पर की चीत चूड़े गये थे, है ना, कुनो नदी के नाम पर ही पढ़ा है, तो यह चारो नदिया कहा प्रभाइत होती है, देजेगा चंबल नदी के साथ यह 4 नदियां मालवा पठार पर प्रवाइद होती है आपसे पूछा जा सकता है यह 4 नदियां मालवा पठार पर प्रवाइद होती है और चंबल को मिला ले तो 5 नदियां मालवा पठार पर प्रवाइद होती है क्योंकि मालवा पठार से बाह पर सिम कि खाड़ी की तरफ है। ज यही करण है यहां से निकलने वाली माही नदी मालावा पठार की पस्समी इससे का धाल निखाणी की तरफ ढ़ाण से हुआ है कि मालावा पठार की निर्माड हैँ या बेसाल चटानों से हुआ हैox इस तरह से दक्कन पठार का निर्माड ज्वालमखी लावा से निर्मित बेसाल चट्टानों से हुआ है उसी तरह से भारत में दूसरा पठार मालवा पठार है विंधि परवत के उत्तर में मालवा पठार भी ज्वालमखी लावा से निर्मित बेसाल चट्टानों से निर्मित यही कारण है कि मालवा पठार पर भी काली मिट्टी पाए जाती है मैं मालवा पठार पढ़ा रहा हूं आपको है यहां पर भी काली मिट्टी पाए जाती है मालवा पठार एक बीहर खड की तरह हैं बीहर खड चंबल उर्थी सहयक नदियों ने अवनालिका अपर्दन इसको हम क्या कहते हैं अवनालिका अपर्दन जब हम मिर्दा अपर्दन आगे पढ़ेंगे तो वहां पर अवनालिका अपर्दन को विस्तरी तरूप से समझेंगे और इसके रोकनी की तरीकों के बारे में भी बात की जाएगी किताब में बताया गया अच्छे से कि अपर्दन बड़ी बड़ी नालियां बना दी है इसके चलते ही इसको बीहड खड में बदल दिया है बीहड खड को हम उत्खात भूमी भी कहते हैं उत्खात भूमी कैसे जैसे ऐसे यह कोई धरातल है एक दो इस तरह से कि शौğa यह stat framed 1-2-3-525 आपको दिखाई दे रहे हैं यह सत्था ओपर क्या है सट्था धरातल की सत्था और इसने बीच बीच में आपको नलीकां दिखाई दे रह McD यह इए होते हैं अम नलीका विश्वा का प्राचेनतम भुखंड है। बहुत पहले इन अवनालिकाओं में नदिया बैटे थी और नदियों नहीं इनका निर्मार कर दिया है। इसे हम अवनालिका परदं कहते हैं यानि बहुत गहरी गहरी चोड़ी चोड़ी अवनालिकाइं बना दी हैं। तो दो आउनालिकाओं के बीच में जो सम्तल उचा उठावा भाग है, सम्तल बिलकुल, सम्तल उचा उठावा भाग है, उसको हम क्या कहते हैं, सम्तल उचे उठावे भाग पाई जाते हैं, दो आउनालिकाओं के बीच में, उसे हम मेसा बुटी इस्तला किर्थियां कहते हैं, जो समतल उचे उठ्वे भाग हैं इन्हें हम मेशा बुटी यानि कि मालवा पठार पर मेशा बुटी इस्थला कृतियां पाई जाती हैं दो और नालिकाओं के बीच में समतल उचे उठ्वे भाग को मेशा बुटी इस्थला कृतियां कहते हैं और जो ब मेंशे यह यह हो आप आराम से देखेंगे इसको सभव 멋있 नहीं ह्याएगा, नदियों के साथ साथ आप पठार को भी समझ सकते हैं विंधियों के बेच में किस तरह से बगहिल खंड पठार, कौन से दो नदियों के बेच में हिसम यहाँ पर दिखाएगा है मोटे रूप में आप यहाँ समझेंगे अभी के लिए तो अच्छा रहेगा मालवा पठार के ठीक पूर में यहाँ पर बुंदेल खंड का पठार है बुंदेल खंड का पठार एक बहुती पुरानी जेड और अपरदित सता है यानि जेड मतलब घीस पिट चुकी है और अपरदित सता है तोरह इसे बहुत ज़्यादा अपर्दित कर दिया गया है यहां पर ग्रेनाइट और नीश चट्टानों से बना है चुकि जो बुंदेल खंड़ पठार है हम क्या पड़ रहा है कि बुंदेल खंड़ पठार कि यह पुरानी अपर्दित सत्य है और जेर्ड सत्य यानि काफे परिद्ध हो गई है यह कि इसका निर्माठ किसे हुआ है कि आपसे पूछा जा सकता है किसी पर तो निर्मार नीश में लीशों क्या और सामाने रुप से यह मध्यपरदेश में इस्थित है यहां पर बुंदेल खंड पठार का जो जल है तीन नदियों द्वारा गंगा घाटी की तरफ अपवाइद किया जाता है यह तीन नदियां है बेतवा धसान और केन यह तीनों यमुना नदी की सहयक नदियां थे अंद पुद्धत से इंवाद देख रहें मान लेते हैं इसको यमुना नदी माल देजिए थ्वोड़े लिए तो बुंदेल खंड पठार का जल बेतवा धसान और केन नदिया द्वारा गंगा घाटे की तरफ यमुना नदे में अपवाहित किया जाता है जिस तरह से मालवा पठार से निकलने वाली नदिया कहा जाती है यमुना में जाती है उसी तरह से बुंदेल खंड पठार से निकलने वाली नदिया भी यमुना में ही जाती है गंगा में सता है इसलिए यहां की नधियों ने यहां पर बहुत सारे गहरे खड़ों और जलबर पर निर्मान किया है मुंद्धिल खंपठाद पर बहुत सारे घ्रकड़ और जल पर पहोड पाए जाते हैं यहां पर भारत के तीन स्थ भूर्य नीशतल जैसे कि बन्देल खंट पठार के इंतरगत स्थीत हैं पन्ना ताइगर वी जरौ पन्ना में क्या है पन्ना टाइगर रिजिरौ बागों सरक्षण के लिए एक बहुत खुसुरत स्था二 है पन्ना में इसको हम बोलते हैं पन्ना टाइगर रिजर के बीचो बीच भेने वाली जो नदी है उसको हम कहते हैं केन इसके बीचो बीच के नदी प्रवाइत होती है काफी चोड़ाई में जब आप बरसात के समय में जाएंगे मांसून काल में तो आप देखेंगे कि केन नदी बहुत ज़्यादा चोड़ाई में बहती है और अत्यधी चोड़ाई में बहती है इसके चलते कहीं कहीं पर बहुत दूर तक इसकी चोड़ाई दिखती है और जब आगे किसी घाटी में गिरती है तो एक अकेले जहरने के रूप में नहीं गिरती है पन्ना नदी वहाँ पर कह कहीं 6-7 अलग-अलग जरने बनाती है एक ही नदी अब बड़े-बड़े जरने बनाती है इतना तेज शोर मचाती है कि आपकी कान में दर्द होने लगेगा तो जो बुंदिल खंट पठार है जैसे पन्ना में के नदी तो ये बहुत सारे जलप्रपातों का निर्मान करती और जब आप यहां पर टाइगर रिजर्व है तो जब आप केन नदी पर किसी पूल से होकर गुजरेंगे पन्ना चेत्र वहां से आप किसी पूल से होकर गुजरेंगे तो आपको अगर सुबह 6-7 बज़े अगर आप जा रहा है तो आपको बहुत हद तक संभाग कि कुछ आपको के नदी में पानी पीते हुए बंड ऐसा होता है कि जब भी व subah वह पाणी पीने जाते हैं दिन भर उनहें प्यास नहीं लगते। वह उसकी बाद हम पढ़ेंगे बगेल खंडिका पठार यह चाह रहा है सोन नदी अमर कंटक चोटी यह है इस निकल कर पहले उत्तर और फिर उत्तर पूर की तरफ प्रवाइत होती है यह सोन नदी उसके लामा एक नदी सोन की सहयक है वह है रिहंद नदी जो सोन में मिल जाती है यह सोन की सहयक नदी और रिहंद नदियों की बीच का जो भूभाग है उसे हम क्या कहते हैं बगहेल खंड का पठार कहते हैं दो नदियों की बीच में है सो नदी और रिहंद नदी के बीच का जो भू भाग है पठार है उसे हम बगेल खंड का पठार कहता है इसकी दूसरी वस्तिति को समझने के लिए विंध्याचल परवस्तिने के सबसे जो पूर्वी भाग है उसे हम कैमूर पहाड़ी कहते हैं लिखा हुआ है विंध्याचल का सबसे पूर्वी भाग कैमूर पहाड़ी है जो कि बिहार तक चला जाता है आगे बिहार में कैमूर जिला है सुना होगा आपने अगर बिहार के हैं तो जानते ही होंगे बिहार में कैमूर जिला इसी कैमूर पहाड़ी के नामबर पढ़ा है क्योंकि कैमूर की पहाड़ी चली गए बिहार तक यह विंदाचल की विंदाचल स्रेडी का सबसे पूरी भाग बनाता है कैमूर तो कैमूर परवत की दक्षिण में इसकी अवस्तिती है बगेल खंड पठ पठार से होकर ही बैठती है अगर आप से पूछा जाएगा कि बखेल खंट पठार पर बने वाली प्रमुक नदी कौन से है सो नदी इसके साहरे आप किसी भी मुख्य पर इच्छा का उत्तर लिख सकते हैं चाहे प्राइब भायरत के पठार का उच्छा अच्छो या हिमालाय प्राइब आप यहां से बहुत खुबी आसानिस लिख सकते हैं चाहे 200 सब्दों में चाहे 1500 सब्दों किसी भी चीज को अगर बहुत ज्यादा खेचेंगे तो 1000 सब्द हो जाएंगे नार्मल से पर्चत देंगे तो 1500 सब्दों का हो जाता है दूसरा है पूर्वी पठार, पूर्वी पठार में कौन-कौन सी सरचनाय सामिल है, पूर्वी पठार के अंतरगत, छोटा नागपूर का पठार, पहले हम यहाँ पर दिखा दें एक बार आपको, पूर्वी पठार के अंतरगत, छोटा नागपूर का पठार, छोटा नागपूर का पठार यहाँ पर, उसकी उत्तर पूर्व में मेघाले पठार, छोटा नागपूर पठार के दक्षिण में उडिसा में गड़जात पहाड़ी है, गड़जात पहाड़ी के पस्चिम में च चोटा नागपूर पठार इसके इधर आने पर मेघाले पठार चोटा नागपूर पठार के दक्षिड में गढ़जात पहाड़ी गढ़जात पहाड़ी के ठीक पस्ची में 36 गढ़ बेसिन और उसके दक्षिड में दंड़का रहने का पठार जो तीन राज़्यों भेला हुआ है तो पूर्वी पठार के इंतरगत क्या क्या रखते हैं इसके इंतरगत चोटा नागपूर पठार मिघाले पठार गढ़जात पहाड़ी उडीशा की यद्म क्या करते हैं उडीशा उच भूणी और उसके पच्ची में है 36 गड़ बेसिन मितलब थाला च्छतिश गड़ बीचों बीच एकदम गहरा है थाले की तरहां मिदानी छेत्र में महानदी प्रवायत होती है, इसली नहीं हम महानदी बेसिन भी कहते हैं, 46 घर बेसिन के दक्षिन में दंड कारैने का पठार है इसमें सबसे पहले क्या पढंगे चोटा कपूर पढ़ते हैं, प्रायदेपी पठार के उत्तर पूर्वी सिरे पर छोटा नागपूर का पठार है छोटा नागपूर का जल है वो दो नदियों दोरा अपवाहित या प्रवाहित किया जाता है कौन-कौन से नदिया है दामोदर नदी छोटा नागपूर पठार का जल दो नदियों दोरा पूर्व या दक्षण पूर्व की तरह प्रवाइद करते हैं इन में से जो दामोदर नदी छोटा नागपूर पठार के बीचो बीच अपनी भरंश घाटी में प्रवाइद होती है और पूरब में जाकर हुगली नदी में पस्यम मंगाल की हुगली नदी में मिल जाती है चोटा नागपूर पठार वैसे तो इसका मुख के वुभाग जारखंड में स्थित है जारखंड में आपको दिखा दू कहा तक है यह चोटा नागपूर का पठार जारखंड में स्थित है ये जारकंड है लेकिन इस पठार के जो बाहर ही इससे है पस्टि मंगाल दक्षण में उडिशा और थोड़ा सा चतिस गड़ में भी चला गया है इसके बाहर ही इससे है लेकिन मुखे रूप से पठार जारकंड में दामोदर नदी छोटानागपूर पठार पर बीचों बीच अपनी भर्णस घाटी में पूर्व दिशा में प्रवाइथ होती दिशा क्या है पूरव और आगे जालकर पस्सिम मंगाल में हुगली नदी में मिल जाती है दामोदर भरंश का निर्माड कार्बोनी फेरस काल में हुआ था दामोदर भरंश का निर्माड छोटा नागपूर पठार पर कब हुआ था कार्बोनी फेरस युग में हुआ था चोटा नागपुर नदी की जो भ्रंश घाटी है चोटा नागपुर पठार को इस पस्ट रुप से दो भागों बाठती है वो कौन से हैं दो भाग हजारी भाग पठार और राची पठार दामोदर भ्रंश घाटी के उत्तर में हजारी भाग पठार है और दामोदर भ्रंश घाटी के दक्षण में यहाँ पर राची पठार है ठीक है हम से से पहले राची पठार को पढ़ेंगे राची पठार का जल स्वाड रेखा नदी द्वारा दक्षण पूरु दिशा में प् जो की उडिशा तटपर बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है जार खंड की राजधानी राची यहां पर है सोण रेखा नदी के तटपर है राची पठार का जो पस्मी भाग है वो आपक्छा करित अधिकूचा है जो काले धब्बे वाला छेतर देख रहे हैं राची यह उचा उठा हुआ एक संतल भूभाग है यानि पाठ प्रदेश एक उचा उठा हुए संतल मैदान की तरह है फिर से बता दे रहाओ राची पठार का पस्मी भाग जो की सबसे ज्यादा उचा है इसको हम पाठ प्रदेश करते हैं यह एक अधिक उचाई वाले मैदान की प्रदेश यानि राची पठार का ही जो पाठ प्रदेश है वो भारत में संप्राय मैदान का उधारन प्रस्तुत करता है या राची पठार का जो पस्मी पाठ प्रदेश है जो ज्यादा उच्या है वो भारत में संप्राय मैदान का उधारन प्रस्तुत करता है हजारी बागपठार दामदर भ्रूज गाटी समीब दामोदन नदी में आकर मिल जाती है हजारी बाग पठार भारत में सबसे ज़्यादा अबरक उत्पादन वाला छेतर है भारत में सबसे ज़्यादा अबरक उत्पादन कहा होता है हजारी बाग पठार पर है हजारी बाग पठार पर तीन ऐसे छेतर है जहां पर भारत मे सबसे ज़्यादा अब्रक का उत्पादन होता है कौन कौन से कोडर्मा गिरिडी बुकारो कोडर्मा गिरिडी और बुकारो यहां प्रभात में सबसे ज़्यादा अब्रक उत्पादन होता है चोटा नागपूर पठार को ये बहुत से धात्विक खनिजों और इधन खनिजों जैसे कोयला जैसे इधन खनिजों से संपन्न छेत रहे इसको हम खनिज की उत्तर पूर्वी पेटी कहते हैं व्थाम थी खनीशों की उत्तर पूर्वी चेतर करते हैं रिपैट। है चोटा नगपूर पथार को बहुत सारे खनीशों से संपन दात्रिक एनन धातुं के चलते हैं भारत का रूर कहते हैं रूर परदेश जर्मनी metu है कि में थैंब झ birthday फाजकर आते हैं कौन और चेटर कॉन-गति मपाला प्रक्रांज यहां kyya कोद दो छेटर में याद रखेगा दामोदर ब्रस्रुब गाटी में और दूसरा छेत्र कौन सा है सिंग भूम छेत्र कुछ लोग भूम लिखते हैं या भूम होगा भूमी नहीं होगा सिंग भूमी गलत है सिंग भूम छेत्र दामदर भूम घाटी विचो बीच पूर दिस्याम चली जयती भूम होगा था दामदर भूम घाटी में गोंडवाना क्रम की चट्ठाने पाई जाती है कौन सी चट्टाने पाई जाती है गोंडवाना क्रम की चट्टाने दमोदर नदी की ब्रहंश घाटी में पाई जाती है या दमोदर बेसिन में नदी का जो थाला होता उसे बेसिन कहते है यानि नदी की नीचे जो चट्टाने है उसमें गोंडवाना क्रम की चट्टाने है भा जो कि किस प्रकार का कोईला है बिटू मीनस कोईला है भारत का अंठान में प्रिशत कोईला गुंडवाना चट्टानों महीं पाय जाता है जो कि जम्मू कस्मीर में चेत में पाता है कारगेल वाले यह बात में नहीं बटमडवानागरम की चट्टावर्व में पाइजिए भारत में भारातं। हsilίν नदी घाटि में फएली व्हे रहेगा हैा सै जाने में लीए थुरूआ से देख में तो सही रहाएगा। भारत में गुडवाना करम की चत्टा ने चार नदी घाटी फेली हुई हैं पहली है दमोधर नदी की वरेंस घाटी जो कि यहांपर हुगली से मिल जाति है दूसरी है सोन नदी की वरेंस सोन नदी घाटी दमोधर नदी घाटी दूसरी उसके लमा महानदी घाटी यहां पर निकलती है और आख और तीसरी और दामोदर नदी घाटी तो भारत में गोंडवाना करम की चट्टा ने चार नदी घाटियों में पाई जाती हैं दामदर नधी घाटी, सोन नधी घाटी, महान नधी घाटी और गौदावरी नधी घाटी हम कोयले का अध्यान जब करेंगे तो इसके बारे में विस्तिर्त अध्यान करेंगे तो दामदर नधी घाटी ό anti şu गोंडवाना चट्टाने पाए जाती हैं और इसलिए वहाँ पर bituminis स्टकोएले का बंडार संचीत भारत में 99- collect गोंड़वनाकरम की चित्टानों में ही पाये जाता है कि इसकी अलमा सिंग भूम छेत्र जो की जारखंड का दक्छणी छेत्र है यह जो रेट कलर की लाएना आप देख रहे हैं यह जारखंड का दक्षडी छेत्र है छोटा नागपूर पठार का दक्षडी छेत्र इसको हम कहते हैं सिंग भूम छेत्र सिंग भूम छेतर में धारवाड करम की चट्टाने पाई जाती है यानि कि छोटा नागपूर पठार एक ऐसा पठार है जहां पे एक छोटे से छेतर में ही दो तरह की चट्टाने पाई जाती है गोडवाना करम की चट्टाने दामदर घाटी में और शिंस्ख भूमचहत्र में धरवाड करमranило की चत्ठाणों में यहाँ पर लोहा और यूरेनियम के निक्चहर पाए जाते हैं यहां बंडार पाए जाते हैं चट्टानों में जहां पर खनिजों का भंडार होता है उसे हम निक्षेप कहते हैं उनका जमाओ कोई भी खनी चट्टानों में सुध धुरूप में नहीं होती है कोई भी खनी चट्टानों के साथ जिसे लोहा भी आप निकालेंगे तो इदम सुध धुरूप में निकलेगी छटानीं निकाले फोड्र सूघ्ञें इस से को गलताय से नीचे उतिक टपक टो जिन चत्तां मे lists तो जाने में आ गूंपर करते चायर लोहा की बहब करते हैं तो लोहा भी इलग हो जाता है कि own play-old the green a ** और चट्टान प्यूंगी नहीं तो चिन सत्व उसके कहते हैं उसरे हम थनल पाइस्का के रूफ में मिलेधा यह निeno तो चटानों का जो वो परत्थ चटानों के परत हुती है जिसमें हर तरह की चटान में हर जग़ें नहीं पाहिजाता है हर ठरह की चटान में धातव कयह orang तरह के chciaеп्ली की गर्भ में आप जाएंगे तो एक निस्शित परत्थ मिलती है और उसी परत में धातों का mixर होगा चटानों की एक vicious परत होती है आयास्कज़े से कहते है चटानों की एक vicious परत में धातों मिली रहती है एक पट्टी पाई जाती है उसी को हם निक्षेप बोलते हैं तो धारवाड करफ़ी चटानों में कर दो सब्सक्राइब यहां पर सिंग भूमी छेतर में धरावार कर्म की जक्टाना है जहां विशेशुरुप से लोहे और यूरेनियम की निक्छेप मिलते हैं या भंडार मिलते हैं यानि की छोटा नागपुर पठार विशेशुरुप से तीन खनीजों के लिए जाना जाता है विशे शुरूप से कौन-कौन से खनीज है लोहा यूरेनियम और कोईला विटो मिनस कोईला इसे शुरूप से तीन तरह की खनीज यहां पर पाए जाते हैं छोटा नगफुर पठार के बाद हम पढ़ेंगे अगला पूर्वी पठार हम पढ़ रहा है तो पूर्वी पठा पठार के इंतरगत दूसरा छेतर जिसके बारे में पढ़ेंगे वह है मेघाले पठार है यह सब किताब से ही मैंने लिया हुआ है जूचला पूल्च टैस Cup है। कि इस शितर को पहले हम देख लेंगे तो अच्छा रहेगा। जोटा नागपूर पथार का ही उत्तर पूर्वी विस्तार है। आप पहले विसको ॡचुके हैं चोटा उत्तर पूर्वी विश्ता है , अतीत काल में, प्रयदुइपी पठार, जो छोंता नमाकफूर पठार है , छोंता नमाजबूर पठार के उत्तर पूर्वी शिरे पर राजमहल की पाडुएं यहा जार्कंड में इस्थी ,AN sentir आतीत में राजमहल की पहाड़ियां मेघाले पठार और उसके आगे एक और डॉट आप यहां पर यलो कुलर का देख रहे हैं कार्भी एगलांग पठार मेघाले पठार और कार्भी एगलांग पठार होते हुए ब्रंपुत्र नदी की घाटी तक पहुंचती थी कौन सी Нिरंतर और करमभध रूप में जब चोटा नाकपूर का निरंतर और करमभध रूप में ब्रह्म पठार पहुंचती थी वह अधें के बाद में बीचिसे नदियों अपने जलोड औसाथों से पाड़ दिया जिससे बांगलादेश और पस्चिम मंगाल के मैदानी भूमी का निर्माड हो गया उसे हम सामानित तो पर क्या नान देते हैं बीच के भाग को हम राजमहल गारो गयप कहते हैं बीच का जो गयप है उसे हम नाम देते हैं राजमहल गारो या मालदा गयप भी नाम देते हैं मालदा गयप राजमहल गारो नाम क्यों देते हैं क्योंकि इसके पस्मी भाग में यहां पे राजमहल पहाडिया है और इसके सबसे पस्मी भाग में मेगाले पठार का जो सबसे पस्मी भाग है यहां पे वो गारो पहाडी है गारो पहाडी मेगाले पठार पर सबसे पस्मी पहाडी है उसक मंगाल में जिला है माल्दा उसके नाम पर हम इसको माल्दा गैब भी नाम देते हैं मेघाले पठार के पूरु में या उत्तर पूरु में यहां पर लिखा है कार्भी एगलॉंग पठार मेघाले पठार के उत्तर पूरु में कार्भी एगलॉंग पठार जिसके अंतर के दो पहाडियां है इसके उत्तर में मिकीर पहाडियां हैं और दक्षणी भाग रेंगमा पहाडियां कहते हैं कार्वी एंगलांग पठार है ना इसके अंत्रगत दो पहाड़ियां है उत्तरी पहाड़ी को हम मिकीर पहाड़ी बोलते हैं या मिकीर हील और दक्षणी भाग को हम रेंगमा पहाड़ी बोलते हैं कार्भी इंगलांग पठार और ये दोनों पहाड़ियां असम घाटी में स्थित हैं यनि ब्रमपुत नदी की घाटी में स्थिते हैं पिलेक लगड का तक सब्सक्राइब ब्याट में सब्सक्राइब कर पाए बार होगी सब्सक्राइब परशकर क्योर गरव कि खासी गरव पहाड़ी उसके पूर में मिकीर और रेंगमा पांच पहाड़ कि पौर पथार भी में घाली संसे बाख तो इसके पहाड है के पैंद पनी कि पहाड़ी को देखते हैं यह गारवपहड़ी पर नोकरेक चोटी स्थिति आप लिखा हुआ है यही गारवपहड़ी सबसे पस्चि मैं है ना इसे पर नोकरेक चोटी स्थितित हैं यहां पर नोकरेक राष्ट रुद्ध धान प्रा स्थोर्ण मन ह्साल ot 1 ला मासिन राम है दूसरा आउसत वार्सिक वर्षा वाला इस्थल चेरा पूजी है उसके बाद यहां पर तुरा में भी बहुत ज्यादा वारिश होती है तुरा मिखाले पड़ तो नोकरिक चोटी के ठीक पसी में तुरा नाम का एक शहर है जब आप इधर से कभी आप नोकरिक राष्टी उद्यान घुमने जाएंगे तो जो रास्ता है आपका वो तुरा सहर से होकर गुजरता है तुरा सहर होते हुए ही आप नोकरिक राष्टी उद्यान घुमने जा सकते ह तुरा सहर से हो के गुजरेगा ध्यान रखिएगा गारों के पूरी भाग जो है वो खासी पहाडी है से गारों की सरवी भाग शीलां चोटी में गया पथागी की सलोड़ां परिस्तित थे इसलांग पूर्टी के अलामा राजधानी, शिलांग, चेरपूजी और मासिनराम यह भी खासी पहाडी परिस्थित है भार्त में सरवाधीक वा आवसतवार्शिक वर्षा वाला स्थल मासिनराम खासी परिस्थित है मिघाले-राज्य की सबसे पूर्वी पहाडी पुशा जाएगा ड्य वो मेघाले पठार से ती नदियों दवार अलग होता है कार्भी एगलांग पठार यहां पर ती नदिया बैती है जमुना ऐसे जैसे माँ लेते हैं यो तो ब्रहम पुत्र नदि बैते हैं वह रही है ब्रंपुत्र नदी पसिम बहती है और यहाँ पर दक्षण देशा मोग जाती है है ना चले जाती है बांगलानेश तो मिभाले पठार और कार्भी अंगलांग पठार के बीच में तीन नदियां उत्तर की तरफ बहते हैं ब्रंपुत्र नदी से मिल जाती है जमुना कोपिली और कलांग करते हैं यहीं तीन नदियां कार्भी अंगलांग पठार को में घाले पठार से अलग करती है यह पढ़ा अपने में घाले पठार उसके बाद हम पढ़ेंगे गड़जात पहाड़ी यहां पर देखते हैं पूर्वी पठार मद्धिवर्त्यू चुभूमी पहला जिसके अंतरगत आपने सारे पठार पढ़ें आप हम पूर्वी पठार मैंने बोला कि छोटा नागपुर पठार में घाले पठार और तीसरा यानि सी कौन से है गड़जात पहाड़ी गड़जात पहाड़ी को हम उड़ीसा उच्चभूमी भी कहते हैं क्योंकि यह उड़ीसा मेस्तित है और इसे हम उड़ीसा उच्चभूमी भी कहते हैं मैं गड़जात पहाड़ी मुख्य रुप से दो प्रकार के खनिज़ों के लिए जाने जाती है लोहा और बाक्षाइट उड़ीसा उच्चभूमी कि यहाँ पर दो प्रकार के खनिज़ पाई जाते हैं लूहा और बाक्षाइट में लोहे के भंडार से सम्म्रिद्ध तीन जिले हैं क्यों ज़र मयोर्भंज और सुन्दरगड उडिसा में लोहे से समरीद लॉएस के समरीद तीन जिले गढ़जात पहाड़ी के इंतर गती हैं यह तीनों जिले उडिसा में स्थित हैं गड़जात पहाड़ी का जल दो नदियों दोरा अपॉय disp किया जाता है ब्रामडी और वैतर नडी इसके पूरुं हिस्सेमें ब्रामडी नडी निकलती है और पश्च्मी हिस्सेमें वैतर नडी निकलती है यह धोनों नदियां वोरिशा में बंगाल की खाडी में हपना जल ग अगला महानदी बेसिन या चतिस गड़ बेसिन चतिस गड़ बेसिन चतिस गड़ बेसिन गड़ जात पहाड़ी के ठीक पस्चे में यहां पर यह वाला जो छित्र है आप देखी हरा हरा छित्र दिखाई दे रहा है आपको चारों तरफ पहाड़ीं से घिरा हुआ बिलकुल ग्रीन कलर का जो एरिया है वो यह दर्साता है कि चतिस गड़ यह चतिस गड़ चतिस दी प्रवाइत होती है इसको अच्छे से समझने के लिए हम इस मैप का प्रयोग करेंगे हां चतिस गड़ बेसिन है ना है कि गड़ जात पहाड़ी के पस्चे में चतिस गड़ बेसिन है यह चतिस गड़ का मध्य भाग है जो कि चारों तरफ से पहाड़ीं से घिरा हुआ अब चक्रित निचला और थाला नुमा छेतर है यानि जैसे हम वास बेसिन होता है न ऐसे गहरा उसी तरह चारों तरफ से पहाड़ीं से घिरा है इसे हम चतिस गड़ बेसिन चुकि इसमें महा नदी प्रवाहित होती है सबसे बड़ी नदी इसलिए इसको हम महा नदी का बे परस्श्मी भाग में में काल उत्तरी भाग में रामघड पूरुए बाग में बेल्कुल रहन missing इसे हम छट्य्स गड़ मैदान कहते हैं, उसकी साहिक नदियों द्वारा से चित है, और ये काफी उपजाव छेतर है, इसलिए यहाँ पर धान की खेती काफी सगंता से की जाती है, इसे हम धान का कोटोरा इसी दिए कभी कहते हैं, तो यह चट्यस गड़ बेसिन, 36 गड़ बेसिन में जो महा नदी प्रवाहित होती है जिस तरह से छोटा नाकपूर पठार पर बहने वाली दामोदर नदी की घाटी में गुंदवाना करम की चट्टाने पाए जाती है उसी परकार 36 गड़ बेसिन यानि महा नदी की घाटी में भी कार्बोनी फेरस योगीन गुंदवाना करम की चट्टाने पाए जाती है अर्था तोहाँ पर बिटूमीनस कोईला पाए जाता है अगला है दंड़ कारेन कपठार ए भी से डी क्योंकर की जैसे नमबरिंग हो रहा था वैसे आप करते रहीएगा हां हा हा ए लंड़ का decisipe बेसीन की थीक दक्षिन में दंड़ कारेन पेठार है दंढ़ कारेन पठार का जो मुख läuft सा चाटियस गड़ में पढ़ता है विल्कुल तटिस गड़ का सी रही ह prisoners ये रेट कलर की जो लाइन है आप देख रहे हैं ये ये 36 गड़ है पूरा तो 36 गड़ की दक्षडी भाग में दंदकारेन का पठार इस्थित है जो की मुख रूप से 36 गड़ राज्य में ही इस्थित है लेकिन इसका पस्चमी भाग चला जाता है आंदर प्रिदेश में और पूर्मी भाग चलाता है उड़िसा में इसका मतलब ये तीन राज्यों में फैला हुआ है लेकिन इसका सबसे ज्यादा भाग 36 गड़ में है दंदकारेन पठार का जो सबसे पस्चमी भाग है उसे अबुझ मार पहाड़ी कहते हैं आप लिखा है सबसे पस्चमी भाग को हम अबुझ मार पहाड़ियां कहते हैं और दंदकारेन पठार का जो दक्चणी भाग है उसे हम बस्तर पठार कहते हैं पस्चमी भाग को अबुझ मार पहाड़ी और दक्चणी भाग को बस्तर पठार कहते हैं ये दोनों अबुझ मार और बस्तर पठार ये दोनों 36 गड़ र Indraoti नदी द्वारा पस्यं में अपवःत क्या जाता है जो की की और पतर के नदी इंद्रावती नदी पुर्वी घाट जैसे पुर्वी घाट परवत के अंतरगत ओरिसा के कला हांडि अने ऑज्जिले से निकलती है और पश्म की ओर प्रवाही ठोती हुए बस्तर पठार को पार करती है और जब यह 36 गड़ की पस्चमी सीमा पर पहुंचती है तो 36 गड़ और आंदरपरदेश की सीमा के साथ साथ दक्षड की ओर मुर जाती है और सीमा के साथ साथ प्रभाइत होते हुए ग explorer नदी में मिल जाती है 36 गड़ में प्रमुक्स है यहाँ पर जग्दलपूर जगदलपूर इंदरावती नदी के तठ पर ही इस्थित है ये थोड़ा दूर लिखा हुआ है जगदलपूर लेकिन ये इंदरावती नदी के तठ पर ही इस्थित है जंड़कारे न पथार और यह हैं तंट्र और गोडावरी नदी तंट्र जब हमकरता है दंडकारेंड पठार के उत्तरी धाल से निकलने वाली तेल नदी, यहाँ पे लिखा तेल नदी, साध आपको ना दिख रहा हो, तेल नदी, दंडकारेंड पठार के उत्तरी धाल से निकलने वाली तेल नदी, महा नदी में, उत्तर में प्रवाहित होते हुए महा नदी में मि उत्तर से निकलने वाली तेल नदी उत्तर दिसाम प्रवाहित होती है और दक्षड से निकलने वाली इसके दक्षडी धा से निकलने वाली इंद्रावती साबरी और सिलेरु नदियां दक्षड के प्रवाहित होती है और गोदावरी नदी में मिल जाती है अब हम पढ़ेंगे अभी तक हमने पढ़ा मध्यवर्ती उच्छ भूमी जिसकी पहत हमने और आली परवत विंद्या परो थोते वे बगहल खंट का पठार पढ़ा उसके बाद हमने पूरी पठार पूरी पठार हमने छोटा नाक कुपूर का पठार मेघाले पठार गढ़जात पहाड़ी 36 कर पठार पठार सकता है तो आभ महाराश्ट में तुनाट करनाटक तक जो बठार है उसको हमबोरी घाट के बीच में महराष्ट और करनाटक के छेतर में जो पठार विस्तृत है उसको हम सामान रूप से दक्कन पठार ही करते हैं तो दक्कन पठार का विस्तार महराष्ट राज्य के आर पार सत्पुड़ा मैकाल स्रेडी से लेकर दक्षड में करनाटक पठार तक है इसके अंतरगत निम्लिखी सरचनाई सामिल की जा सकती है जैसे इसके अंतरगत कौन-कौन से सरचनाई सामिल है सत्पुड़ा स्रेडी हैना सत्पुड़ा स्रेडी के बाद सत्पुदा स्रेडी उसके बाद हम दक्कन का पठार सामिल करेंगे जो कि महरास्ट में है विश्य सुरुप से उसके बाद तेलंगाना पठार सामिल ले इसके अंतरगत करनाटक या मैसूर का पठार भी इसके इंतरगत शामिल है दकन का पठार महराश्र छेत्र के आरपार सत्पुड़ा मेकाल स्रेडी से लेकर दक्षड में कलंगाना और करनाटक पठार तक विश्ट रहे थे इसके इंतरगत हम्मुख्य रूप से दकन के पठार के इंतरगत हम मुख्य रूप से निम्रिखी सवरचनाय सामिल कीर कर सकते हैं जैसे सत्पुडा मैकाल स्रड़ी उसके दक्षण में महाराज्ष छेत्र में दक्कन पठार दक्कन पठार के दक्षण पूर में तेलंगाना पठार और दक्कन पठार के दक्षण में करनाटक या मैसूर पठार सबसे पहले हम शुरू करते हैं सत्पुडा मैकाल स्रड़ी की दक्षण में नर्मदा की भरहश घाटी है नर्मदा भरहश घाटी के ठीक दक्षण में नहीं पा रहा है चली से समझते विंध्याचलपुरत की दक्षट में नर्मदा भनश घाटी है उसके दक्षट में सत्पूडा स्रेड़ी है नर्मदा भनश के ठीक दक्षट में लेकिन दक्कन पठार की उत्तरी सीमा करनाटक सद्पूरा स्रेडि से निर्धारित होती है क्योंकि जो लावा महराश्ट छेत्र में जो लावा का प्रवा हुआ था वो लावा सद्पूरा स्रेडि होते हुए यहां तक इंदवर तक चलाया था जो मद्य प्रदेश में इसके उत्तर में नर्वदा भरंश है और दक्षण में तापी भरंश है यानि दो भरंश घाटियों की बीच में ब्लाक परवत की रूप में यह उठा हुआ है और मद्य प्रदेश राज में पस्चिम से पूर दिशा में विस्त्रित है सद्पूरा स्रेडि मुखिरू से मैकाल स्रेडी की रूप में फैला हुआ है सद्पूरा स्रेडी पस्चिम से पूर की तरफ तीन पहाडियों के रूप में फैला हुआ है सबसे पस्चिम में राज पीपला पहाडी जो कि मद्य प्रदेश के साथ सद्गुजरात में भी थुड़ी चली गई है राज पीपला सबसे पस्चमिस रड़ी है जो की गुजरात तक चली गई है महादेव पहाडी पर ही सत्पुडा की सबसे उची चोटी सत्पुडा की सबसे उची चोटी धूपगड महादेव पहाडी पर ही धूपगड के बिल्कुल समीप ही महादेव पहाडी पर ही धूब गर चोटी के बिलकुल समीब पंचमढी हिल स्टेशन है महादेव पहाडी के ठीक दक्षिण में अगर ये महादेव पहाडी है ये महादेव पहाडी के ठीक दक्षिण में यहाँ पर बैतूल पठार है यहां पर दक्षड में महादेव पाड़ी के बैथुल पठार से ही तापी नदी निकल कर पस्चिन दिसायम पर रहाईत होती है और खंबात की खाड़ी में अपना मोहाना बनाती है इसके मोहाने पर यहां पर सूरत सहर है सूरत के समीब खंबात की खाड़ी में अपना मोहाना मैकाल स्रेडी की सरोच चोटी अमरकंटक है इसकी सरोच चोटी अमरकंटक है अमरकंटक चोटी के आसपास का जो उचा छेत्र है समुचे छेत्र को हम अमरकंटक पठार कहते हैं मैकाल स्रेडी पर यहां पर बीचो बीच है अमरकंटक चोटी लेकिन अमरकंटक चोटी की चारो तरब का जो उचा उठा छेत रहे उसे हम सामाने तोर पर अमरकंटक पठार कहते हैं अमरकंटक पठार से दो नदिया निकलती है या हम कह सकते हैं कि अमरकंटक चोटी की समीब से बिल्कुल अमरकंटक चोटी से नदिया नहीं निकलती है क्योंकि हाँ glacier तो पाया नहीं जाते हैं कि चोटी पे से glacier है तो चोटी पे से नदिया निकलेंगे असा नहीं है अमरकंटक पठार से दो नदिया निकलती है या फिर हम कह सकते हैं कि अमरकंटक चोटी के समीब से दो नदिया निकलती है सोन और नर्मदा सो नदी इसके उत्तरी हिस्से से अमरकंटक पठा के उत्तरी हिस्से से निकल कर पहले उत्तर की और फिर उत्तर पूर की और प्रवाहित होते हुए पटना के समीब गंगा नदी में मिल जाती है जबकि नर्मदा नदी अमरकंटक चोटी के दक्षिण थोड़ा दूर दक्षिण से निकलती है और पस्चिम में अपनी भ्रांच घाटी में बहते हुए मद्ध प्रवाहित होते हुए गुजराच तट पर भढ़ोच के समीब खंबाती खाड़े में अपना मुहाना बनाती है जब नर्मदा नदी पस्चिम की तरव प्रवाहित होती है तो जबलपूर के समीब भेडा घाट एक स्थान है या जबलपूर में भेडा घाट नामक स्थान पर संग्मर्मर की चटाने पाई जाती है वहां पर तो भेडा घाट इस्थान पर संगमरमर की चटानों में बड़ा ही खुसूरत जलपरपात बनाती है जिसे हम धुआधार जलपरपात कहता है जलपरपात धुआधार ऐसे लिखेंगे धुआधार खुसूरत क्यों है? संगमरमर की चटानों के लिए खुसूरत है क्योंकि जब नर्मदा नदी जबलपूर में भेड़ा घाट में ऐसे नीचे की तरफ गिरती है बहुत उचा जलप्रपात नहीं है उचाई ज्यादा नहीं है लेकिन जब चारो तरफ संगमरमर की चट्टानों को काटते हुए बैती है तो बिल्कुल सफे चट्टाने संगमरम दक्कन पठार मुखी रुप से महराष्ट में विस्तरित है दक्कन पठार का निर्माण तब हुआ था जब प्रायदिपी भारत का भुखन गोंड़ोना लेंड से तूट कर अलग हुआ था तो मद्द के भाग में जॉलो मुखी लावा का दरार ही उदगार हुआ था जब लावा दरार के मध्यान से निकलता है तो धीरे-धीरे निकलता है क्योंकि दरार बन गया है लावा को लिध्वोटे के चैट्टानों को तोड़ना नहीं पढ़ रहा है विस्तरित सथ के साथ Hai जब लावा जल वाश्व के साथ मिलकर स्वystem ताकत के साथ लिथथ भ्यारिये इस्थल मंडल की चट्टानों को तोड़ कर विसफोट के साथ बहार निकलता है उसको कोई जगह अपने आप नहीं मिलती है तोड़ कर बहार निकलता है तो इसको हम केंदरी उद्भेदन या विसफोटक उद्गार कहते हैं केंदरी उद्भेदन या विसफोटक उद्गार ल दरारी रुदगार में निकलने वाला निकलने वाला लावा होता है बहुत पतला और तरल होता है जल्दी ठोस होकर जम नहीं पाता पतला होने के चलते ऐसा लावा दूर तक के छेत्रों में फैल जाता है क्योंकि उसको फैलने का समय मिलता है पतला है तरल है जल्दी जम नहीं पा रहा है तो दूर तक फैलता रहता है दरार से लावा निकल रहा है और दूर तक धीरे धीरे फैलता रहता है तो दरारी उद्गार की चलते महाराष छेत्र में लावा की कई परते करमिक रोप से एक के रचना पाई जाती है, जो कि जब लावा बाहर निकलता है धरतल के तो उससे बेसाल्ट चथानों का निर्माड होता है, है रहला है? «थान लावा कि कई करमित पढ़ते हैं» एक क्यों उपर एक जम्हा होती गई जिससे लफ़दार सिर्धी नुमा सतफ पाई जाती है इसलिए से हम दक्कन ट्राइप कहते हैं दक्कन ट्राइप की चट्टानें बेसाल चट्टान कीबनी हुई है बेसल चट्टानों के पक्षे से ही यहां पर रेगूर या फिर काली मालवा पठार पर लावा का प्रवा हुआ है हमने बताया मालवा पठार जॉलमखी लावा से निर्मित बेसाल्ट चत्तानों से निर्मित है इसलिए वहां पर काली मिट्टी पाई जाती है महाराश्ट पठार भी बेशाल चक्टानों से नहीं इसलिए यहाँ भी कालिमिटी पाई जाती Ini यहाँ लवा का प्रवा हुआ था लेकिन तेलंगाना पठार जो कि आंदर पुरदेश और तेलंगाना राज्जों में विस्तरी था है हुआ प्रजू में फ्राइब विस्त्रिद है अंधर्परदेश और तेलंगाना यह इसाय तिलंगाना है और पिलिगर के इसमृष्टतां हुर्ष महराष्ट नचानख तरब है त्रणहये उसको महराष्ट पथार है और य sf लेकिन तिलंगान पठ्थार पर विल्यावा प्रवा का प्रवा नहीं हुए यह प्रेंद से प्रवा हैं अधर भूमियां नहीं हैं और इंद जलता कि दस़िएन हम अलेकर पर दभ कहते हैं जिसे आप को प्रवाह नहीं होने की कारण तो महiana za महाराष्ठ महाराष्च की चेतरों में प्रफी छेतरों में पाला यहांं तक लवाह का सुद्रा नहीं हुआ इसके चलते तेलंगाना-Pal उबर खाबड इसलाग करती पाई जाती है तो वर्षा जल उन्ठालों में कटोरी नुमा इसला किरतियों में कटोरी क्या कर्षा कार को होते हैं लेकिन होते हैं बहुत बड़े-बड़े जैसे बड़े विशाल तालाब जहांपे अगर पानी कट्ठा होता है तो बड़े बड़े तालाब बन जाता है तो जब वर्षा होती है तो इन कटोरी नुमा सिलाकृतियों में वर्षा जल्िρη कट्ठा हो जाता है यही कारण है कि तेलंगाना आंद प्रदेश के भागों में प्राकृति के रोप से तालाब पाया जाते हैं जो राजधानी हैदराबाद और सिकंदराबाद इसी प्रिकार के ठाले यानि कटोरी नुमास्तला किर्थी में बसे हुए हैं अभी आप भुवा किर्थी को समझ रहे हैं हैं वाद म में तालाबों का अध्यान करेंगे इसके बाद हम पढ़ेंगी महराज पठार के दक्षिण में करनाटक या मैसूर पठार महाराज पठार के दक्षिण में यहां से यह पूरा है से करनाटक पठार के इस पूरे हैं क्या कहते हैं करनाटक पठार के था महाराज पठार के दक्षिण में और दक्षड में ये बिल्कुल निलगीरी परोती गाठ के पास यहां पर निलगीरी परोती गाठ है यानि इसकी करनाटक पठार की दक्षडी सीमा निलगीरी परोती गाठ के बिल्कुल समीब चले गई है करनाटक पठार के उत्तरी हिस्से का जल तुंग भद्रा नदियों द उसको हम मैसूर पठार करते हैं करनाटक पठार के ही बिल्कुल दक्षली हिस्से को जो की चला गया है निलगेरी प्रोड़ोती गांट तक उसको मैसूर पठार नाम देते हैं मैसूर पठार में दो भाग हैं अगर आप अनुपरस्त काट में देखें तो मैसूर पठार ऐसा है कुछ ऐसे मैसूर पठार का जो पस्मी भाग है अपेक्षाक्रित अधिक उचा है इस पस्मी भाग जो की अधिक उचा है उसे हम मालनट प्रदेश कहते हैं मालनट और जो कि मैसूर पठार का पूरवी भाग अपेक्षा करित नीचा और समतल है इसे हम मैदान प्रदेश कहते हैं मैदान छेतर कहते हैं वहां भी लोकल भासा में भी कहा जाता है पस्मी भाग को मालनट छेतर कहते हैं और इसके नीचले और समतल भाग को मैदान छेतर कह जो मालनट का पृदेश है वह पस्मी घाट की सीमा से लगा हुआ है और काफी उचा है यानि जंगलों से ढकी हुई हरी भरी जंगलों से ढकी हुई पहाड़िया और गहरी तंग घाटियां मालनट पृदेश के विश्चता हैं यह देखें, उची उची पहाडियां और बीज बीज में गहरी तंग घाटियां, तो जंगलों से धकी, हरी भरी जंगलों से धकी उची पहाडियां और गहरी और सकरी घाटियां मालनट प्रदेश के विश्यस्ताएं हैं, जो बाबा बूधन की पहाड़ी है, करनाटक में, व और मैदान छेतर से प्रवाहित होते हुए मालनेट प्रदे से निकलती है और मैदान छेतर से प्रवाहित होते हुए दक्षणपूर की ओर मुड़ जाती है और कोरो-मंडल तर्ड पर अपना मौंग बनाती है तमिलender summ में कोरो मंदल पर अपना मुहाना बढाने थोड़ी दिर पहले मैंने बताया था कि पठारी भारत का अध्यान या प्रायदविपी पठार का अध्यान पांच भागों में बांट कर किया जा सकता है जिसमें से मैंने मध्यवर्ति उच्भूमी उसके बाद पूरुवी पठार उसके बाद दक्कन पठार समाप्त किया और इसके बाद हम पस्मी घाट और पूरुवी घाट का ध्यान करेंगे तो इस क्रम में चौथा टॉपिक है पस्मी घाट पर उत्त इसका सामाने परचे हम ले ले है क्या और कैसे है और क्यों है पस्मी घाट परवत तापी नदी के मुहाने से सुरू होता है तापी नदी के मुहाना नरवदा के दक्षिन में है यह मुहाना आम तोर पे 22 डिगरी उत्तरी एक छांस परस्तित है 22 डिगरी एन मतलब उत्तरी एक छांस करकर रेखा बीचोबीच गुजरती आठ राज्यों से होकर है ना एक दो तीन चार पांच छे हां पात की बीचोबीच आठ राज्यों से होकर गुजरती है 23 डिगरी उत्तरी एक छांस है उसके दक्षण में 22 डिगरी उत्तरी एक छांस होगा है ना क्योंकि जैसे विशुवत के तरफ जाएंगे तो संख्या घट्ती चले जाएंगी तो 22 डिगरी उत्तरी एक छांस पर तापी नदी का मुहाना है तो यहीं से स्टार्ट होता है पस्मी घट परवत 22 डिगरी उत्तरी एक छांस पर तापी नदी के मुहाने से लेकर दक्षण में पस्मी तटी मैदान के साथ साथ या पस्मी तट के साथ साथ कन्या कुमारी तक 1600 किलोमेटर की लंबाई में फैला हुआ है सामनित इसका समाने नाम सहयाद्री है सामनित हम इसे ही सहयाद्री कहते हैं सहयाद्री स्थानी नाम सहयाद्री का पूरा छेत्र यानि पस्वी घाट परवत छे राज्यों में फैला हुआ है देखते हैं कौन-कौन सराज्य है तापी नदी के पास ये गुजरात में चला गया है गुजरात महारास्ट गोवा करनाटक केरल और नागरकोईल पहाड़ी इसकी सबसे दक्षडी पहाड़ी है पस्मी घाट परवत की नागरकोईल पहाड़ी चले गई है तमिलांड में कन्य कुमारी तक कन्या कुमारी तमिल लाड़ों में तो इस तरीके से कुल आठ राज्यों में पस्मी घाट परवत परवत वास्तों में एक सही मैने में परवत नहीं है यह प्राइद्विपी पठार का ही पस्मी भरंस कगार हम इसको कहते हैं प्राइद्विपी पठार कुछ इ यह पस्LYमी तटी मैदान उसके पूरो में पस्LYमी घाट परंवत ऐसे उठा हुआ है और उसके बाद प्रजीएफ्णी भायत का पठाड़ शुरू हitchens जाता है पूर्वी घाट परंवत और उसके बाद पूर्वी तटी मैदान यह पस्मी तटी मैदान और इसके बाद अरफ सागर है यह पूर्वी तटी मैदान इसके बाद बंगाल की खाड़ी है पूर्वी घाट परवत पस्मी घाट परवत है ना पस्मी घाट और यह पूर्वी घाट परवत तो ऐसा है कुछ ऐसा दिखता है तो पस्मी घाट परवत सही मायनें प्रवत नहीं है अक्चुल में ये प्रायदेपी पठार का ही पस्मी भरंश कगार है भरंश कगार मतलब खड़ी ढाल इस भरंश कगार का निर्माड तब हुआ था जब पठारी भुखंड गुंडवाना लेंड से तूटकर अलग हो रहा था ठीक है तो उस समय इस कगार का निर्माड हो गया था तूटकर अलग हुआ ये हिस्सा तो यहाँ पर कगार का निर्माड हो गया जब ये तूटकर अलग हो रहा था तो जौला मुखी लावा का प्रवा हुआ विशेश रूप से ये लावा का प्रवा सहयाद्री के उत्तरी छेत्रों में हुआ था लावा का प्रवा कहा हुआ था सह्याद्री के उत्तरी छेत्रों में लावा का प्रवा अधिक हुआ यहाँ पे है ना इसके चलते जो सह्याद्री का उत्तरी भाग है उसके उपरी सतह पर लावा की परत पाई जाती है यानि उत्तरी सहयाद्री का जो सत्य है वो लावा से ढखा हुआ है है ना उस पर लावा की परत पाई जाती है यही करण 자कर जो ब्हाग है वो अपेक्षाक्रित जादा उभरा हुआ दिखाई दिता है लावा की परतें इस पर चैटीज प्रवाहित हो गें थी इसे लिए उत्तरी सयाद्री के भाद अधिक उभरा हुआ दिखाई पड़ता है पस्मी भरंश कगार, सयाद्री की पस्मी भरंश कगार के कारण यहाँ पर जो नदिया प्रवाहित होकर अरब सागर में विलिन होती है पस्मी अरफ सागर की तरफ जो प्रवाहित होने वाली नदिया है वो अत्यधिक प्रपाती होती है मतलब बहुत प्रपाती मतलब तीव रढ़ाल के सहरे बैती है तो इसको हम कहते हैं अत्यधिक प्रपाती होना तो पस्मी तठपर बहने वाली जो नदियां है अरब सागर की तरफ वो अत्यधिक प्रपाती है इस भरंश कगार के सहरे अनेक छोटे छोटे जल प्रपातों का निर्माड हो गया है उधारण के लिए करनाटक में शरावती नदि ने भरंश कगार के सहरे जोग या गर्सुपपा जल प्रपात का निर्माड किया है है ना शरावती करनाटक में कहां पर है यह करनाटक में शरावती नदि परिस्थित है तो यहां पर नत्यधिक प्रपाती है अच्छा एक सवाल यह उड़ता है आपके फिमन में आता होगा कि धाल तो इसका पस्ण से पूर की तरफ है तो नदी यहां कैसे निकल जाती है अच्छा एक दो नदी नहीं बहती है उत्तर से लेकर दक्षिर तक पचासो छोटी छोटी नदियां ऐसी है जो पस्मी घाट परोत के से निकलती है और पस्मी खगार के सहरे पस्मी तटपर प्रवाहित होते हुए और अपसागर में चली जाती है तो यहां पर नदियां कैसे निकलती है इन को जल कहां से मिलता है नदियों को तो पठारी भारत में हैं समुध्र के पास है, तो बंगलोर में साल भर थोड़ी थोड़ी वर्षा होती रहती है, कि कोई समुद्री यहां पर समुद्री जलवायू के संपर्क में है, जलवाश हमेशा यहां थोड़ा भूत रहता है, तो बहुत ज़्यादा वर्षा नहीं होगी कि बाढ़ा जाए, लेकिन हमेशा थोड़ी थोड़ी वर्षा होती है, पठारी भारत में कठोर चट्टानों से बना हुआ है, तो बीच बीच में चट्टानों के बीच में दरार पाये जाते हैं, क्या पाये जाता है, दरार, चोड़ी अब होगाया जाता है। टो उन्हीं दरारों में जल संचीट रहता है और गहराई तक होते हैं अन्हीं दरारों का पानी पॉसमी में रिर नहेंको लगता है आप सुमाज में आ रहा होगा हमको लग रहा हैं अगर आप ध्यान से समझेंगे तो दरार के माधियों से पानी अंदर चला जाता है तो वो पानी जो है पस्मी भरंस का गार के सारे यहां पे धीरे-धीरे रिस्ता रहता है यही कारण है कि पस्मी तठ पर बहुत सी नदियां प्रभाइट होती है लेकिन चोटी होती है क्योंकि इनका उद्गम सुरूत पस्मी ढाल है प्राइदेपी पठार का पस्मी भरंस का गार पास सही निकलती है इसलिए नदियां बहुत ही छोटी होती है आपने देखा होगा कि पस्मी प्राइदेपी पठार में कुवे नहीं होते हैं कुमे खूदना एक तो कठीन है कि हिरा वही चथोर संग रचना अतार oppression survival टेली लखनों कानपूर बनार इला बात मुलाएं मिठी को सकते हैं अगर ठोध भी लिया प्रोप वो जो है कि चुकि दरार पाए जाते हैं मैं उल्टा बोल दिया हाँ तो चुकि खोद लिया किसी तरह तो दरार पाए जाते हैं तो दरारों से पानी वहां पर आकर मिलता रहता है कुवों में लेगिन खोदना ही कठीन है अगर खोद लेते तो दरारों से पानी कुवों में आ पस्वी घाट प्रोत को अध्यन की सुविधा के लिए तीन भागों बाढ़ सकते हैं A, B and C, मोटा मोटा, उत्तरी सहयाद्री, मध्यवर्ती सहयाद्री, और दक्षडी सहयाद्री, तो से पहले हम उत्तरी सहयाद्री, अध्यन सुविधा के लिए तीन भागों बाटाएंगे तो अच्छा रहता है, उत्तरी सहयाद्री को हम लेते हैं, उत्तरी सहयाद्री तापी नदी से लेकर गोवा तक विश्तरी थे, तापी नदी से लेकर गोवा की उत्तरी सीमा है ये जो रेट कलर की लाइन है या बलू मेंने कर दिया ये गोवा है तो तापी नदी से लेकर गोवा तक उत्तरी सहाध्री का विस्तार है उत्तरी सहाध्री का भाग उभरा हुआ है जो कि लावा के 36 परतों का प्रवा हुआ है उत्री सह चोटियां पए जाती हैं, जैसे तीक दख्षण में गश्ड कल्स चण्र ओस्रेटी की तीक दख्षण में यहाँ पर धुड से दूर Ming पर महाबलेश्वर चोटी है महाबलेश्वर चोटी से ही क्रिष्णा नदी निकलती है और पतलब क्रिष्णा नदी महारास्ट में महाबलेश्वर चोटी से निकलती है महाबलेश्वर कहा है महारास्ट में और पूर में करनाटक को और तेलंगाना को पार करते हो चली जाती है आंद्रप्रदेश में डेल्टा के निर्माण करती है सबसे उची चोटी कालसुबाई की ठीक उत्तर में यहाँ पर ठीक उत्तर में नहीं थोड़ा सा उत्तर में जाने पर हाँ पर सलहर चोटी है कौनसी सलहर सबसे उची चोटी कालसुबाई उसके दक्षड में हरिष्चंदर चोटी उसके दक्षड में महाबलिश्वर चोटी उत्तरी सहयाद्री की दक्षड में मध्यवर्ती सहयाद्री है जो की गोवा से लेकर निलगिरी परवती गाठ के दक्षड में पाल घाट दर्रे केरल में पाल घाट दर्रा है वहां तक विस्तरित है हम पहले बिता चुके हैं कि निलगीरी परवती घाट पूरी घाट और पूरी पस्मी घाट दक्षिड भारत में आपस मिल जाते हैं जिससे निलगीरी परवती घाट के निर्माड होता है तो मध्यवर्ती सहयादरी गोवा से लेकर निलगीरी परवती घाट के दक्षिड में क अधिक्तरभा करनाटक में इसमें प्रमुक रूप से मध्धिवर्ति सहयाध्री दुर्टिक न्द्रगत करनाटक में करनहें दो प्रमुक्चोटियां पाई जाती हैं कि एक तो कुन रिम्क्चोटि में में लिख दे रहा हूं यहां पर कुद्रे मुख चोटी और उसके दक्षण में ब्रह्मगीरी चोटी कुद्रे मुख चोटी यहां की सबसे मद्यवर्ती सहयाद्र की उची चोटी है उसके दक्षण में ब्रह्मगीरी चोटी के समीप से ही कावेरी नदी निकलती है और दक्षण पूर की प्रभाइत होते जो पूर्वी तठ है हरे कलर का मतलब समुद्र तल से बहुत पास में है समुद्र तल से उंचा नहीं है जो भी हरे कलर के मैप में दिखाए देते हैं वो उनकी उंचा ही समुद्र तल से ज्यादा नहीं है समुद्र तल के लभ लभ बराबर ही है यह तो यह जो तटी एरिया है उसको हम कोरो मंदल तट कहते हैं तमिलाडू का तट है ठीक है कुद्रे मुख चोटी और उसके दक्सिम में ब्रहमगिरी चोटी निलगिरी परवती गाट के समीप पस्मी घाट परवत पूर्वी घाट परवत से आकर मिल जाता है जैसे बोलां उसके लिखेंगे निलगिरी गाट पर दोनों पस्मी घाट पूर्वी घाट आकर आपस में मिल जाता है निलगिरी परवत का विस्तार तीन राज्यो में है करनाटक केरल और तमिलनाडू तमिलनाडू में है निलगेरी की सबसे उची चोटी डोडा बेटा इसकी सबसे उची चोटी डोडा बेटा किस राज में है आप बताएंगे ठीक है इसकी सबसे उची चोटी कौन से है निलगेरी की डोडा बेटा डोड़ा बेटा जो है निलगिरी की सबसे उची है लेकिन ये दक्षिड भारत की दूसरी सबसे उची चोटी है सबसे उची चोटी नहीं दक्षिड भारत की दक्षिड भारत की दूसरी सबसे उची चोटी है नेलगीरी परोद पर ही तमिल नाडु का प्रसिद्ध परेटन इस्थल उटी को हम उटक मंडल भी कहते हैं तमिल नाडु का प्रसिद्ध परेटन इस्थल या प्रसिद हिल स्टेशन उटक मंडल या उटी नेलगीरी पहाड़ियों पर ही इस्थी थे इसके अलावा निलगिरी पहाडियों के इंतरगत ही केरल में सांत घाटे इस्थित है यानि साइलेंट वली निलगिरी पहाडियों में स्थित सांत घाटी सदा बहार वर्षावनों से दूर तक ढखा हुआ एक जंगली छेतर है जिसमें सूर की किर्णे रिस रिस कर पहुंचती है बहुत ज्यादा अंदर धूप नहीं जाते क्योंकि बहुत उंचे वरिक्ष दूर तक और घंए वरिक्ष पहले हुए हैं जंगल इतना घंग है कि दूर तक सन्नाठा पसरा रहता है इसलिए हम इसको साइलेंट वैली कहते हैं साइलेंट वैली अपनी जय विविजता के लि तो और नहीं मिलती है जैसे में ऐसे संग पुछ बंदर या बहुत-तरह कि गिलहरी की परजातियां है या सापों की परजातियां इस यह वनसपतियों में भी ऐसे फूल पॉदधय और सधियां जो कहीं आने नहीं कि नदी प्रवाइट होती है कुंती पुझा बीच नदी प्रवाइट होती है अरब सागर की तरफ उसका नाम है कुंती पुझा इसको बीचो बीच पर्सिम की तरफ प्रोवयक्ट नेलगी परोध की दक्षण में, पाल-ःड धर्रा है, हुआ पाल-ःड धर्रा कैरल में इस्टिथ है, इसको हम पलकार्ड दर्रा भी कहता है कियोंकि कैरल में एक जिला है, है पलकाड इसल्एमाइस दर्रह ही करते है केरल ड्रशला ऋप्सरी दर्रह है कि इस दर्रह है में कोच्चीckt बनदर्रगाह को सड़क मार्ग और रेल मार्ग द्वारा को परिम तूर है और चैननेए से जोड़ा गया है कोच्ची को फालकाड दर्रह से होकर यहानि कीरल और तमिल नाडू की लोग सरक मार्ग और रेल मार्ग द्वारा पालघाट द्र्रे से ही होकर आते जाते हैं है्ना और भी कुछ हन्दर रहे हैं जिननके बारे मैं बताऊंगा हाँ दक्षणी सहाध्री पालगाट दर्रै की दक्षण में हम एक भाज फिर पालगाट द्रा बना भेहांपगा पाल घाट दर्रै है अब यहाँ पर हम देखिएंक दूसरे मैंसे ज़द आचा रहे और धक्षणी भारत की दूसरी सबसे चोटी दोदा बेटा अभी तक मने बैताया था कि पाल घीड दर्रे तक आलः गमन होता है पाल घीड दर्रे की दक्छिड में दक्छडी सहीाध्री है डक्छडी सहीाध्री के अंत्रगत उत्तर से दक्छडी की ओर क्रम सह 2 पहाड़ियां कन्या कुमारी तक चले gây इन में से सबसे पहले है अनामलाई चोटी यह पालगाट दर यहां पर बना हुआ है लिखा हुआ है उसके दक्षड में अनामलाई पहाड़ी अनामलाई पहाड़ी के दक्षड में काडामम हिल और काडामम हिल के दक्षड में नागर कोईल पहाड़ी यह करम से तीन पहाड़ अनाई मुडी या अनामदी अनामलाई की सबसे उची चोटी और यह ना केवल पस्मी घाट की पस्मी घाट की सबसे उची चोटी है बलकि ये पूरे दक्षिर भारत की भी सबसे उची चोटी है अगर आप से पूछे कि पस्मी घाट की सबसे उची चोटी अनामोदी और दक्षिर भारत की भी सबसे उची चोटी अनामोदी अनामुदी भी वास्तों में परवती गाठ कीतर है अगर आप ध्यास देखेंगे तो अनामुदी भी एक परवती गाठ कीतर है जहां से तीन तरफ पहाड़ियां निकली हुई है इसके उत्तर में अनामलाई पहाड़ी निकली है इसके दक्षिण में काडामाम पहाड़ी का व राज में काई पहाडी का विश्थार है रावो तीन स्वेज़ान आँकर आना-मुदी चोटी पर एक दूसर से मिल जाती हैं तमिलनाड़ु का प्रसीद्ध हेल के डाट पमेल्नाड़ु के अधेक स्थित है अना मलाय की दक्षण में कडामूं पाहडी को हम कहते हैं इझार कोईल पाहडी है जो कि कन्या कुमारी तक सुदर्स भारत कता है पोरवा relief पूर्वी घाट परवत पस्मी घाट परवत की अच्पले है कहां से कहां तक पूर्वी घाट परवत महानदी के मुहाने से लेकर यह महानदी पूर्वी घाट परवत महानदी के मुहाने से लेकर निलगिरी परवती घाट तक विस्तरी था मोटा मोटा है नो यहां से लेकर निलगिरी परवती घाट तक विस्तरी था लेकिन पूर्वी घाट पस्मी घाट परवत की तरह निरंतर और करंबध नहीं है जैसे पस्मी घाट परोट निरंतर और क्रमबद है के वल चार दर्र हैं जिनके माध्यम से इसको पार किया जा सकता है थोड़ी दर में बताऊंगा पस्मी घाट परोट परोट निरंतर नहीं है क्रमबद भी नहीं है बलकि बहुत ज़्यादा कटा चटा है ऐसा इसलिए कि पठारी भारत पर बंगाल की खाड़ी की तरब बहने वाली लंबी नदियों ने जैसे महानदी गोदावरी कृष्णाव, पेनार पालार, कावेरी पेनार उसके दक्षण में पालार है उसके दक्षण में कावेरी, और भी छोटी-छोटी नदिया है, तो इन छोटी और लंबी नदियों ने पूर्वी घाट परवत को जगा-जगा काट-छाट दिया है इसके चलते पूर्वी घाट इस्थानी पहाड़ीयों के रूप में नजार आता है और इस्थानी पहाड़ीयों के रूप में दिखाई भी देता है ये कौन-कौनसी इस्थानी पहाड़ीया है उधारण के लिए जैसे वैली कुंडा से रेड़ी पाल कुंडा पहाड़ी शेशा चलम पहाड़ी ये चारों पहाडियां आंदर प्रदेश में है और उसके दक्षण में तमिल नाडु राज्य में उत्तर से दक्षण की तरफ चार पहाडियां है जैसे जावादी हिल, शेवाराय हिल, पंचामलाई हिल, सीरूमलाई हिल ये तमिल नाडु में है तमिल नाडु में जो पहाडि कि अब सवाल है कि पूरी घाट परवत की सबसे उची चोटी कुछ सी है इस पर अलग-अलग किताबों में वहाँ से लिखी रहती है कभी क्लियर इस पस्थ निहीं हो पाता हैं कहीं लिखा रहता है निम गिरी कहीं महेंद्र गिरी चोटी अलग-अलग किताबों में लिखा रहता है हाल में ये पता चला है कि पूरी घाट परवत की सबसे उची चोटी आंदर परदिस में अराकू घाटी में एक परवत है जिंद गड़ा जिंद गड़ा चोटी ये पूरी घाट परवत की सबसे उची चोटी है इसके वस्तति विशे शुरुष से विशाखा पटन जिले में है ये हो गया पूर्वी घाट अब हम पस्मी घाट में जो दर्रे हैं उनके बारे थोड़ा पढ़ा दें पस्मी घाट परवत को कुछ खास दर्रों के साहता से ही पार किया जा सकता है क्योंकि वह बहुत ज्यादा निरंतर और करंबध दिखाई देती है है ना कि वह चार दर्रे हैं जिनके माध्यन से हैं पस्मी घाट परवत को आर पार कर सकते हैं यह चार दर्रे कौन कुछ से हैं पस्मी घाट परवत के डर्रे थाल घाट सबसे उत्तर ही दर रहा है उसके दक्षण में भोर घाट उसके दक्षण में पाल घाट और उसके दक्षण में संकोट्टा संकोट्टा दर्रा या संकोट्टा गैप सबसे उत्तरी धरत इन दर्रों के माध्यन से जो पस्मी तठपर इस्थित शहर है या महानगर पस्मी तठपर इस्थित महानगरों को जैसे मुंबई कोच्ची पस्मी तठपर इस्थित बंबई कोच्ची और त्रिवेंद्रम जैसे नगरों को पठारी भारत के नगरों से जोड़ा गया है इन्हें केवल इन दर्रों के माध्यम से पस्मी तठप की बंबई कोच्ची और त्रिवेंद्रम जैसे नगरों को ना केवल पठारी भारत के नगरों से जोड़ा गया है बलकि इन्हें उत्तर भारत के नगरों से भी जोड़ा जा सका है इनी दर्रों से होकर इन्हें आर पर किया जा सकता है पस्मी घाट परवत को सबसे उत्तर में है यहाँ पर थाल घाट दर्रा यहाँ पर ठीक है थाल घाट दर्रा सबसे उत्तरी दर्रा है पस्मी घाट में इस दर्रे से होकर थालगाट दर्रे के माध्यम से मुंबई को पठारी भारत में इस्थित नासिक जिले से और उसके आगे उत्तर भारत के नगरों और कॉलकाता से जोड़ा गया है यहां पर कुलकाता है उत्तरभाद के नगरें मोटा मोटा जैसे वपाल उसके बाद लखनू है नो थालघठ दर्रे की माध्य को महराज की नासीख और उत्तर भारत के नगरों और साथी कुलकाता महानगर से जड़ा गया है मुंबई भी एक महानगर है क्योंकि इसकी आबादी एक करोण से भी अधिक है तो एक करोण से आधिक आबादी वाले नगरों को महानगर कहते है या मेगा पोलिस भी कहते हैं उनको तो बाद में जन संख्या या नगरी करण में इसे पढ़ेंगे किताब में एक चीज में कहना चाहूँगा किताब में ऐसे गौर चैप्टर जिनके बारे में मैंने खुद अपने छात रेजियन पढ़ते समय नभो किया था कि बहुत से चीजें तो बहुत ही गौर तरीक से दी गई होती हैं जैसे जनसंख्या नगरीकरण परिवहन जैसे कौपी-पेस्ट लगता था कि कहीं से लाग कि कौपी पेस्ट किए आँ लेकि मैंने पूरा प्रेज किया कि जनसंख्या नगरीकरण परिवहन जैसे अध्याओं को देश्किया जादी के बाद इसी तरह से परिवहन सुई धाओं का जिस तरह से विकास हुआ फैक्ट तो रहें गई लेकिंगे अपनी किताब को लिखते समय इन लास्ट के अध्यायों को भी ऐसे लिखा जाए कि आप एक बार पढ़ें तो किसी विस्तर पर कुई कमी न दिखा लेकिन जब बुक पब्लिश हुई और मैंने खुद जनसंख्या वाला अध्याय एक बार खुद से पढ़ा तो मुझे लगा कि जनसंख्या वाला अध्याय बहुत ही अच्छा लिखा गया है आपको मैं सलाद हो इसलिए जनसंख्या का नाम ले रहा हूं क्योंकि आम तोर प जनसंख्या के लिए छोटे-छोटे प्रकाशन की मार्केट में मिलती रहती है छोटे-छोटी-छोटी पतली-पतली बुकलेट उससे हम जनगर्णा लेकि पढ़ लेते हैं और कई बार ऐसा होता कि जनसंख्या के विकास से समन्धित बहुत से मूल बाते हैं तो जिनको जनस चैप्टर से सामिल किया है कि आपको सभी तरह की जनकारी चाहे जनसंख्या नगरी करण का विकास हो या जनगड़ना हो या नगरी करण से समन्धित आकड़े हो या सिध्धान्त हो यह सब आपको पर्याप्त रुपे मिल जाएगा है ना बुक एक बार फिर से में कवर बहुत अच्छा लगा हो सकता है बहुत से लोगों को ना अच्छा लगे सबके अपनी पसंद होती है लेकिन जनसंख्या कि मुझे कहीं भी उसका पर्याप्त रुपे जनकारी मिलती नहीं थी ना किवल प्रेलिम की इसाब से बहुत अच्छे आंसर उससे बना लेंगे है न जैसे भारत में जनसंख्या की गुडवत्त से समतित ने टोपिक आते हैं जिसको हम बोलते हैं संभावना जैसे या जनसंख्या जब भड़ती चली जाती है हैना और भारत में अध्युच जो जनसंख्या है वो यूड़ा जनसंख्या की देमोगरेफिक डिविडेंट के बारे में भी बहुत अच्छी तरीके से मैं इसको लिखने का प्रयास किया है कि हम उसका दोहन की इस तरह से कर सकते हैं और हमारे लिए चुनोती भी एक तरीके से है और बाद में नुकसान भी पहुँचा सकता अगर हमने उसका अच्छे से दोहन नहीं किया क्योंकि किसी भी देश में जनांकी की लाब लेने की समभावना हमेशा नहीं रहती क्योंकि आज जो जनसंख्या युआ है कलो बोड़ी भी होने वाली है तो जब जनसंख्या युआ है तभी हम उसका लाब ले सकते हैं और जेमगरेफिक डिविडेंट का लाब लेने के लिए जनसंख्या का skilled यानि कुशल और educated होना जरूरी है यह उसका आज जो समाजिक infrastructure कहते हैं सिक्छा और कुशलता को तो समाजिक infrastructure अगर नहीं मजबूत है तो क्यों जनसंख्या युआ जनसंख्या तभी कुशल हो पाएगी जब उसका समाजिक infrastructure social infrastructure मजबूत रहेगा सिक्छा करना होता है जैसे अगर जनसंख्या बहुत ज्यादा उच्छे सिक्षी और कुशल हो भी गई लेकिन देश में हमारे रोजगार के परियापत उसर नहीं है चाह सरकारी चेतर में या फिर प्राइवेट चेतर में तो अगर रोजगार के आउसर दूसरी कंटेंट खरीदने पड़ते थे दूसरे दूसरे बुक के या नोट्स खरीदने पड़ते थे एक ही चीज को जानने के लिए फैक्ट यहां पड़ो पड़ो तो मैंने प्रियास कि एक चैप्टर में सारी बातें उससे समंधित अवेलेबल हैं जब मैं इसको लिख लेकिन पूरा नहीं कर पाता था लापरवाही में मैंने बुक के थोड़े थोड़े इससे कई बार लिखे लेकिन टाटाम एग्राहिल वाले लोग मुझसे मिले थे तो तभी उन्होंने मुझसे कहा था कि आप इसको लिखिए दो-तिन में मैंने लिखा लेकिन पूरा नहीं लिख पाया इसी तरह से 2021 में भी कुछ बाते मैंने लिखी कुछ चैप्टर्स लेकि पूरा नहीं लिख पाया क्योंकि बुक लिखते से मैं बहुत सी चीज़ें उसमें शामिल करने होते हैं आंकड़े चेत्र मांचेत्र कहीं से अधूरा पन ही लगना चाहिए सही लिखना होता है जाच कर लेना होत लाट और बोले कि आप एक किताब को लिख देजिए हमने कहा कि कई लिखने लगा होते तो मेरे दिमाह में अक्सर ही बात आती थी कि लिख तो रहा हूं लेकिन जब मैं इसे पूरा करूंगा पब्लिश होगा तो पता नहीं चात्रों को पशंदाय गा है नहीं सही होता रहा क्योंकि बजार में इतना कम डिजयन है किताबों को लेकर खास कर जब ख्लिपकार्ट एमेजन खुली तो एक भूबल की किताब आप सच करें सेकुड़ों किताबें सामने आ जाती है तो लेकिन अच्छी बात ही है कि बुक जब पब्लिश हुई तो 20 दिनों में ही किताब को बेस्ट सेलर का टैग मिल गया मैंने एक दिन अचानक से पब्लिकेशन वालों का फोन आया मुझे पास बोले कि जर्वधायों ने कहा क्या हुआ हुआ है और आपकी बुक के उपर बेस एजार या तीन हजार प्रति आपकी निकल एक रो मिलाकर तो मुझे अच्छा लगा कि छात्रों को पसंद आया और सबसे है इसलिए इसलिए च्छानी लगा कि मेरी किताब भी करें है इसलिए छात्रों के बीच बहूत ही गुरता वहाला कंटेंट गया जो कि कहीं सी कॉपी प्राटा से सम्मंदित हो अपडेट होते रहते हैं हमको चेक करना पड़ता है तो मैंने बताया कि सबसे उत्री है तो मुंबई महानगर को थाल घाट से उत्तरभाइद की नगरों से और कलकाता जोड़ इसी तरह से भोरगाट उसके दक्षण में महाराष्ट में ही नाशिक सब्स हुआ है तो भोरगाट दर्रे की मध्यम से मुम्बई को नाशिक और उसके पूर में बंगलोर और चेननी नर्ण ही महानगरों से जुड़ा गया नेन च teor इनेक वर्ल हैं स catch the किरल की पलकार जीर में पालगाट दर्रे से होकर किरल की कुच्ची बंदरगाह को क्रमसक कोयम बटूर और चन्दवी महानगरों से जोड़ा गया है एनच यहां पर कौन से एनच गुजरती है सेनकोटा गयप काडमम और नागरकोईल पहाड़ियों के बीच है इस गयप के माध्यम से तिरवेंद्रम नगर को तमिलनाड़ के मदुरई शहर से जोड़ा गया है तो जब निकल के एक सहर पहुँच गया तो अगर इधर से आपको चन्दी जाना है तो आप मुदरी से आगे चन्दी पहुँच जाना है तो यहां पर ऐसे कोईम बटूर चले जाएंगे यह कैसे जड़ा गया है सड़क मार्ग और रेल मार्ग द्वारा जुड़ा गया है ना यह जो कहिए भारत की भुआ करती कें तरगथ बहुत बड़े छीटर कभर हो गया है जिनमें से उत्तरी परवसरिंखला यानि हिमाले और दूसरा प्रायदेपी भारत का पठार क्रम में तो तीसरी नंबर पर आता है उत्तर भारत का विशाल मैदान लेगे चोकि हमने पठारी भारत पढ़ा तो हम उत्तरभाद का मिशाल मैदान थुड़ बाद में देखे लेंगे अभी हम देखेंगे तटी मैदान अच्छे से है ना पस्वी तटी मैदान पूर्वी तटी मैदान तो तीसरा भाग जो हम पढ़ रहा हैं तटी मैदान पठारी भारत के पूर tha फागों में तक्ठी मैदान के होता है जो भारत में इस्थित हैं वह समुद्र तल से जादा उचे नहीं है समुद्र तल से इनकी उचाई धार उत्तर भारत पा मैं या फिर पूरवी पंदान जो भी हरिक लर्ण के च्छित्र आप देख रहे हैं, वो दिखाते हैं कि इनकी उचाई समुद्र तल से बहुत ज़्यादा नहीं है, और ये मुलायम मिट्टी से बने हुए सम्तल च्छित्र होते हैं, बिलकुल, और समुद्र तल से इनकी उचाई भी बहुत कम होती है, भारत में सबसे बड़ा प्रेंगा ब्रेंपुत्र का मैदान इसे हम कहते हैं, या उत्तर भारत का विशाल मैदान भी हम कहते हैं, जबकि प्राइदेपी भारत के पूर्वी और पस्मी किनारों पर जो मैदान है, उससे हम तर्टी मैदान कहते हैं, जो अपेक्छा कृत सक्रा है, लंबाई लिए हु अधिक चोड़ाई आपको दिखाई दे रही है, यह से बातों के लिखना है, यही से पूछा जाएगा, मैं यह मान के पढ़ा रहा हूं कि आप किसी निकट एक्जाम के ही नहीं, लंबे समय तक की तैयरी करें, साल दो साल बाद भी आपको एक्जाम देखना चाहेंगे, देना प्रादी, गुदावरी, कृष्णा, कावेरी, अतीत में और भी नदिया निकलती रहे होंगी, क्योंकि एक लंबे समय काल में, प्रायदिपी भारत, गॉंडवाना लेंड से तूटकर अलग हुआ, उत्तरपूर की तरफ प्रवाहित हुआ, उत्तरपूर की तरफ तो ऐसा था, मान लेते हैं, टेबल की तरह ऐसे उठा हुआ था, मान लेते हैं, ठीक हैं, और इसके बाहरी छित्रों में क्या था, इसके बाहरी छित्रों में तटी मैदान तब नहीं हुआ करता था, क्योंकि दरार का निर्माड हुआ, गॉंडवाना लेंड और पठारी भारत की भी में हुआ कैसे हुआ क्योंकि 30 मैदान की मित्ति मुलायम है और पठारी भारत चूटकर रहा हुआ गोंडवाना लेंड से जोकी क्राचीन और द्रड़ भुखंड यह क्या है गोंडवाना लेंड से जुड़ा हुआ यह एक द्रड़ बुखंड है तो इसके दोनों तरफ मुलाय मिट्टी से बना हुआ मैदानी भाग कैसे आ गया और कब आ गया तो पठारी भारत से एक लंबे समय काल में जो नदिया निकलती थे वो प्रवाहित होकर जब अपनी घाटी में बहती थी तो पठार को अपरदित करती थी काटती छ नदि रहती थी नदियों की घाटी घाटी अंदर घाटी में एक दम इसी पर नहीं बैगी क्योंकि किसी नदियों की घाटी अंदर घहरी होती है न तो नदियों पठारी भारत को काट कर औशौदू का निक्षेपड बाहरी छेत्रों में करती थी है ना तो इसका पड़ाम यह हुआ यहां से भी निकलने वली नदियां आउसादों का निक्षेपड बाहरी छेत्रों में करती थी तो नदियों तोरा पठार को काट कर लाए गए आउसादों के निक्षेपड से पठारी भारत के पठारी भारत के बाहरी पूर्वी और पस्तिमी छेत्रों में मुलाय मिट्टी का जमाव किया और बालुकणों का जिससे तटी मैदान के निर्माड हुआ तटी मैदान के निर्माड में के नदियों का युग्दान नहीं है इसमें सागरी लहरों का भी युगदान है अतीत में शागर आके सीधे यहां पर तो समुद्र आकर सीधे याँ पर टकराता था समुद्र में जब 24 गंटे में दो बार उचा जवार उठता है जब उचा जवार उठता है तो खतरनाक लहरे उत्पन होती है और अचानक से आप गूम फी रहे हैं बैठे हुए हैं और आप देखें कि समुद्री लहरे खतरनाक रूप धायर कर रहे हैं तो वहाँ से हट जएए भाग जएए फिर भी आप नहीं मान रहे हैं वहाँ किसी उचे चटान पर बगल बैठे हुए हैं जैसे डिर सारे चटानी एरिया वाले कुछ तठ होते हैं तो खतरनाक होता है तो उचे जवार के समय उची लहरे उठती थी उची लहरे जब उठती हैं तो यहाँ तक उड़ जाती होगी कल्पना करिए उचे जवार के समय लहरे यहाँ तक उड़ जाती थी विकराल लहरे यहाँ तकरा रही हैं प्राचेन दिड़ भुखंड से तो लहरें जब टक्राएंगी तो अपरदन करेंगी चट्टानों को कटेंगी छाटेंगी है ना गर्मी पड़ेगा ठंडी पड़ेगी पानी भी टकरा रहा है उसे में तो चट्टाने कट छट कर अपरदीत हो जाती हैं और ये चट्टाने कह यहां जमा होती जाएंगी गेर कर नीचे यहां पर जमा होती जाएंगी बह समझ गया यहां पर यहां पर ऐसे तो यह पूरा छेतर मुलायं मिट्टी से बन गया दिरे-दिरे लहरों के टकराने से यानि अप अपर्दन और निक्षेपण करिया सागरी लहरों द्वारा जो तटी मैदान है वो सागरी तरंगों द्वारा अपर्दन और निक्षेपण करिया का भी प्रेडाम है प्रेडाम सुरूप यहाँ पर तटी मैदान के निर्वाण हो गया आप कल्पना कर पा रहे होंगे तो नदियों द्वारा जलोड असादों के निक्षेपन से और इसके लमा सागरी तरंगों के अपरदन निक्षेपन का भी प्रडाम है तटी मेदान तटी मेदानों में पस्मी तटी मेदान की कम है पूर्वी तर्टी मेदान की अधिक है इसके अध्यन के लिए इसको हम दो भागों बाटेंगे पूर्वी तर्टी मेदान और पस्मी तर्टी मेदान सबसे पहले हम सबसे पहले हम पस्मी तर्टी मेदान पढ़ेंगे पस्मी पस्मी तर्टी मेदान कच के रन से लेकर यहाँ पर कच्छ का रन है कच्छ के रन से लेकर तक्षण में कन्या कुमारी तक विस्तरित है है ना वह आपको यहाँ पर एक चीज बता दूँ कि भारती तटरिखा की लंबाई 1600 किलोमेटर है है ना और जो तटी मैदान है वो अरब सागर से लेकर बंगाल की खाड़ी तक 1600 किलोमेटर की लंबाई में तटरिखा के साथ-साथ फैला हुआ है यह मुझे शुरू में ही बता देना चाहिए था कि तटी मैदान तटरिखा की 100-100 किलोमेटर की लंबाई के साथ-साथ अरब सागर पाश्मी तटी मैदान कच्छी के रन से लेकि कन्या कुमारी तक फैला हुआ है पस्वी तटी मैदान कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो पाश्मी तटी मैदान की को्ढाई आप इच्छा की पूरवी तटी मैदान की तुलना में कम है पस्वी तटी मैदान की इप हैसे के अंद है आप देखेंगे तो नर्मदा और तापी नदियों की मोहाने पर मिलते इं press है और ओर यह आ पस्मी घाट से पस्मी घाट की तरफ पस्मी घाट की पस्मी घाल से निकल कर पस्मी घाट की पस्मी घाल से निकल कर पस्मी घाट की पस्मी घाल से निकल कर पस्मी घाट की तरफ पस्मी घाल से निकल कर अत्यदिक तीवरगामी होती है क्योंकि धाल के सहरे बहती है धाल के सहरे बहती हैं तो बहुती तेजी से बहती है तो तीवरगा में होने के कारण ये नदियां अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती बलकि एस्चुवरी का निर्माण करती है एस्चुवरी को हम हिंदी में जौर नदमुख बोलते हैं पस्वी तटी मैदान पर प्रवाहित होने जितनी भी नदियां ये अपने मुहाने पर एस्चुवरी का निर्माण करते हैं एस्चुवरी क्या होता है इसको विश्चुवरी तरुस से जब हम नदी वाला ध्याय पढ़ेंगे अपवा तंत्र वाला वहां पर हम समझ पाएंगे यहाँ पर टॉपिक भटक जाएगा आप मोटा मोटा एस्चुवरी का मतलब इतना समझ लेजे कि नदी जब किसी ऐसी घाटी में प्रवाइट होती है जो काफी ढाल दार है तो नदी आउसादों का निक्षेपड नहीं कर पाती तर्टी शित्रों में सारा का सारा आउसाद बहा कर तेजी से समदर में घोश जाती है अंदर और एस्चुरी की एक विशिस्ता ये है कि समदर का लेबल उपर रहता है और नदी की घाटी नीचे रहती है आसमझ गया है ढाल से बहा कर आती है तो समदर का लेबल उपर रहता है और नदी की घाटी समुद्र सागर सता के नीचे चली जाती है यानि नदी एदम समुद्र में जाके समा जाती है स्पीट के साथ तो ऐसे इस्तितिमे नदी अपने मुहाने पर आउसादों का निक्षेपड नहीं कर पाती जिससे डिल्टा का निर्मार नहीं हो पाता डेल्टा का निर्मार उसी परिस्थितिम हो सकता है जब नदियां बहुत इन्निम्न ढ़ाल के साथ प्रवाइट हो रहे हैं ढ़ाल बहुत कम हो ऐसे इस्थितिम नदियां अपने आउसादों को बहा नहीं पाती है और तट पर ले जाकर छोड़ देती हैं तट पर जमा करतेने से ही डेल्टा छेत्रों का निर्मार होता है उदाहरण के लिए उत्तर भारत में प्रवाइट होने वाली नदियां जैसे गंगा नदि इसको हम इस मैप से समझेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा गंगा नदि उत्तर भारत की मैदान में जैसे प्रवाइट हो रही है है ना बांगला देश में आई बहुत कम ढ़ाल है पहाडी छेत्रों में हिमाले में तो अच्छा खासा ढ़ाल है लेकिन उत्तर भारत का मैदान आप कलपना करिए लखनओ, दिल्ली, बनारा, सिल्हाबाद यहाँ जमिन में ढ़ाल मिलती है बिल्कुल संतल मैदान है आपे ऐसे छेत्रों से होते हुए विमगा नदि यह बांगला देश से पहुंचती है तो उसमें ढ़ाल बिल्कुल नहीं रहता है जैसे लगता है कि नदी तडप रही हो कि हम जाएं तो जाएं कि दर क्योंकि उसको रास्ता नहीं मिला और ढाली नहीं है तो नदी का पानी, नदी की पानी को भाव की दिशा नहीं मिल ले नदियां विवश होकर दूसरी तरफ निकल पड़ती है जहां उनको मौका और रास्ता मिलता उधर ही बहने लगती है तो मुक्ह नदी का साथ छोडने वाली जो धाराएं होती है तट के पास, मुक्ह नदी का साथ छोड़कर अलग प्रवाहित होने वाली धाराओं को वितरिका कहते है जैसे सबसे गंगा नधी की सबसे बड़ी वित्रीख है हुगली नदी जो मिंगाल में उसका इसाथ झोड़कर दक्षिल की तरह प्रवाई टोने लगती है कॉलकाता हुगली नदी के तट पर ही इस्तित थी है तो यह वित्री नधी इस बात की से उस्ट करथे है कि नदी जिस भूमी पर प्रवाही थोरी उसमें ढाल बिल्कुल नहीं है तो यह वितरिकाएं अलग अलग दिशाओं में आवसाद लेकर प्रवाही थोरी है आवसाद वो मिट्टी जो पहाड़ों से काट कर लाई है उसको हम आवसाद कहते हैं तो तट पर पहुंचते पूर्थी परवती छेत्रों से हो रही है गंगा नदी द्वारा भी सांगपो नदी द्वारा भी तो जो डेल्टा छेत्र होता है ऐसे त्रेबुजा कर बनता है इसे हम डेल्टा कहते हैं डेल्टा छेत्र हमेशा समुद्र की तरफ आगे की तरफ बढ़ता रहता है क्योंकि अवसादों की आपूरती परवती छेत्रों से चलती रहती है अवसाद यहाँ पर हमेशा नए जमा होती रहते हैं इसलिए धिरी धिरी डिल्टा छेत्रों में नई भूमी का भी निर्माड होता रहता है गल्टा छेत्र मेशा समुद्र की तरफ आगे की तरफ बढ़ता रहता है गंगा मैदान में बहने वाली नदियां डिल्टा के निर्माड करती हैं इसके अलबा पठारी भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली जो नदियां है उनमें भी अधिकांस नदियां जो पूर्वी तरफ पर बंगाल की खाड़ी में अपना जलगी रहती हैं जैसे गोदावरी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, पेनार ये सभी नदियां अपने मुहानों पर डेल्टा करने निर्माड करती हैं क्योंकि एक लंबी दूरी से प्रवाहित हो के आ रही हैं तो पठारी भारत को काट कर अपने साथ जलोड आउसाद बहा कर लाती हैं जिसको तटी छेत्रों में जमा कर देती हैं आप मांचीत्र में कर दिहान से देखेंगे तो गंगा कावेरी का जो मुहाना है यह आगे की तरफ निकला है स्वरी गोदावरी और क्रिष्णा का जो मुहाना है यह गोदावरी का मुहाना है और यह क्रिष्णा नदी का मुहाना है आप देखेंगे तो यह मुहाना इनके मुहाने पर जो भोमी है समुद्री की तरब आगे की तरब बढ़ी वही है। क्यों बढ़ गई? क्योंकि इन अधिया देड़ सारे आवसात काट कर ला रहे हैं, और अपने मुहाने पर जमाक कर रहे हैं। इसके चलते ही डेल्टा छेतर समुद्र की तरब आगे बढ़ता रहता है, पूर्वी तट पर बहने वाले जितनी भी नदिया हैं, वो सभी अपनी मुहाने पर डेल्टा के निर्माड कर रही है, यानि बंगाल की खाड़ी की नदिया है ये, वही अरब सागर में बहने वाली पस्मी घाट के पस्मी ढाल से आतो निकलती हैं, जिससे उनकी रप्तार तीवर होती है और घाटी गहरी होती है, गहरी घाटी में तीवर रप्तार के साथ बह रहे हैं, उसके लागा दो भरंश घाटी में बहने वाली नदिया है, तापी और सत्पुडा, ये दोनों भी पस्मी घाटी मेदान निमजन का परड़ाम है, किसका परड़ाम है, यानि अतीत मिसमे निमजन हुआ है, हम किताबों में अक्सर देख की घवरा जाते होंगे कि इतनी कठीन कठीन सब्द कहां से हम पढ़ें, और दुसरा एक और सब्दा आता है उनमजन, जानना जरूरी है क्योंकि यही पढ़ना है, जो पढ़ना है उसके बारे में जरूरी है, उनमजन, यही पढ़ना है, तो जानना है इसको, निमजन का मतलब होता है डूब जाना, समुद्र में डूब जाना, यानि जमीन का समुद्र के नीचे चला जाना, और उनमजन का मतलब है जमीन का समु समुद्र के बाहर निकलाना यानि उनमजन मतलब बाहर निकलाना जो पस्वी तटी मैदान है अतीत में उसका निमजन हुआ है समुद्र में ढूब गया है यही करण है कि आप पस्वी तटी मैदान को के पास पस्वी तटी मैदान के पास समुद्री छेतर देखिए कम नीले हल पॉसरा suivre को संदर को दर्षाता है लेकिन जो हलका नीली रंग समुदर को समुदर kows दर्षाता है कंगरे समुद्री भाग को movimiento राता है तो चुक्ि ताठ का ही निमज्जण हुआ थो तत दूब की कहां लागया समुद्र में यही करने की पस्मी तटी मैदान की पास समुद्र की गहराई कम है तट के पास जो समुद्री छेत्र होता है उसे हम महादीपी मगन तट बोलते हैं क्योंकि महादीप का ही भाग है जो मगन हो गया है जलमगन महादीप का ओ भाग जो समुद्र में जाकर जल्मगन हो गया है उसे हम जल्मगन तट कहते हैं तो तट के पास सिछले समुद्र को हम क्या बोलते हैं जल्मगन तट तो चुकि पस्वी तट का निमजन हुआ है यही कराण है कि पस्वी तटी मैदान के पस्वी में जो अरब सागर का भाग है उसमें महादुईपिय मगन त टट की चोड़ाई जदा दिखाई दिती है जबकि पूर्वी तट, पूर्वी तटी मैदान उन्मजन का परणाम हुआ है, यही करणा की पूर्वी तट के पास बंगाल की खाड़ी में जो महादूपी मगने तट है, महादूपी मगने तट की चोड़ाई बड़ी कम है, बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में महादूपी मगने तट की चोड़ाई बहुत कम है, दिखाई भी दे रही आपको, और अरब साकर में, जो कि यहाँ पर निमजन हुआ है ढूब गया है इसलिए मगन तट की चोड़ाई ज्यादा है तो जो ऐसे तटो पर प्राकर्तिक रूप से बंद्रगाहूं का विकास होता है ऐसे तट बंद्रगाहूं के विकास की अधिक अनुकूल परिसितियां परदान करते हैं जबकि पूर्वी तटी मैदान के पास जो कि मगन तट की चुड़ाई काफी कम है तो ऐसे तट बंदरगाहों की विकास की कम अनुकूल परिसितियां परदान करते हैं जिसके चलते हैं करितरिम बंदरगाहों का विकास ज्यादा करना पड़ता है, जबकि पस्मी तठ पर, पस्मी तठ जो की बंदरगाओं के विकास से अधिक अनुकुल है, क्योंकि मगन तठ की चुड़ाई ज्यादा है, तो यहाँ प्राकृतिक बंदरगाओं का विकास हुआ है, कौन-कौन से प्राकृतिक बंदरगाओं का व हैं गुजरात में यह प्राकृतिक बंदर्गां यह ठिक हैं कंड़ला जहां कि मुंबई में मजगाओ डाख है कि मजगाओ बंदर्गा मजगा बंदर्गा की ठीक दक्षड में बंबई में है नावाशवा पडिक अ मुंबई के ठीक दक्षिड में नावा शेवा मजगाहों के ठीक दक्षिड में यह नावा शेवा बंदरगाह है जब हम बंदरगाहों का अध्यन करेंगे तो इनके लोकेशन और अस्तिक और अच्छे से समझेगे यह हम पढ़ेंगे परिवहन भारत में परिवहन का विकास ज इसका नाम है मरमगाओ कहीं मरमगाओ लिक्हा रहता है कहीं मरमगाओ, उसके ठीक है कि प्राकृतिक बंदरगाया क्यों क्योंकि हम मगन तट काफी चोड़ाई लिए और ऐसे तट बंदरगाओं के विकास के लिए नकुल होते क्यों जहाजों का आने जाने के लिए असान होते हैं आपर तट रेखा जो है कुछ इस तरह से कटी छटी रहती है जिसमें की बहुत उची लहरे नहीं उठ पाते हैं बंदरगाँ के विकास के लिए तट ऐसे तट ज्यादा अच्छी होते हैं जो कटे फटे होते हैं है ना और बिलकुल जो सीधे तट होते हैं जैसे आप चेन्दे में जाएंगे तो जो भी रिजन हो चेन्दे में समुद्री लहरें बहुत ज्यादा उड़ती हैं इतनी उधान के लिए पस्वी तटका निमजन हुआ है इसका उधान क्या है काठियावार गुजरात का चुका प्रादीप है उसके सबसे पस्वी सिरे पर है उखा बंदरगा है ठीक पस्वी यहां पर अतीत में एक पराड़ी सहर है जिसका वड़न गरंथों में मिलता है भारत के द्वारका कभी मुख्य भूमी पर हुआ करता था क्योंकि द्वारका का वड़न जिस तरह से हुआ करता द्वारका की राजा थे द्वारका धिश भगवान क्रिश्न तो यह मुख्य भूमी पर था लेकिन अब यह समुद्र में समा चुका है अब मंगन तटका हिस्सा हो गय पस्वी तटी मैदान को सुविधा के लिए हम पांच भागों बाटेंगे अध्यन के लिए कच्छकारण दूसरा है काठियावड का मैदान तीसरा है कौंकर तट्ट कौंकर तटी मैदान या कौंकर तट भी कह सकते हैं या कौंकर तटी मैदान भी कह सकते हैं क्योंकि मैदान है उसके बाद कंणर तट या कंणर तटी मैदान उसके बाद हैं मालाबार तटी मैदान या मालाबार तट सबसे पहले हम पढ़ेंगे कच्छकारण कच्छ के रन को गुजरात में दो प्रायदीप है दक्षड में है कठ्याओर प्रायदीप और उत्तर में है कच्छ प्रायदीप दोनों प्रायदीप की बीच में कच्छ करान कच्छ करन की रूप में जो कच्छ प्रायदीप है कच्छ प्रायदीब का जो उत्तरी भाग है वो दल्दली है उस दल्दली भाग को हम कच्छ का रन कहते हैं दल्दली क्यों है? क्योंकि समुद्र की समय समुद्र का जो खारा पानी है इस पर आच्छादित हो जाता है जब उच्छ जवार की स्थिति होती है तो समुद्र की खारे पानी का इस पर आच्छादन हो जाता है जिसको हम इस मैप से समझेंगे तो ज़्याद आच्छा रहेगा यहां पर समुद्र का खारा पानी चारो तरह भर जाता है तो समुद्र की खारे पानी से निर्मित ये एक दलदली मैदान है कच्छ प्रायद्रीप का उत्तरी छेत्र एक दलदली मैदान है ठीक है प्रारंब में ये दलदली मैदान मुख्य भूमी का हिस्सा नहीं था मैं अतीत की बात कर रहा हूँ अतीत में जो कच्छ का रन है वो एक समुद्री छेत्र हुआ करता था इस समुद्री छेत्र की बीचु बीच में एक द्वीब था और इस द्वीब के चारो तरफ समुद्री पानी हुआ करता था, लेकिन पाकिस्तान में बहने वाली सिंदु और उसकी सहयक नदियों ने, क्योंकि कोई भी नदिय आती है तो उसकी वितरिकाओं का विकास होता है न दिल्टा के निर्माण करती है, तो सिंदु और उसकी वितरिकाओं ने कच्छ के रंच छेत्र में जो समुद्री छेत्र था, उसमें औसादों का निक्षेपण किया, जलोड औसादों का जो परुट्टों से काट कर लाए जाता, मिट्टी, बालो, गाद, औसाद, कंकर, पत पास समुद्री छेत्र नहीं रहा, इस प्रक्रिया से कच्छ के रंच निर्माण हुआ, ठीक है? जब इसमे उत्तरी जो इसका भाग है, उसको महान कच्छ का रंद बोलते हैं, कच्छ का प्रेदिव को आप ध्याँ से देखे, इसका जो उत्तरी भाग है, उसको महान कच्छ कारण बोलते हैं दक्षडी भाग को छोटा कच करण बोलते हैं दक्षडी भाग सुष्क है मतलब वहां उतना दल्दल नहीं है सुखा भूमी अलबख वहां पर गुजरात का प्रमुक्स भुज बसा हुआ है यहां पर 2001 में भीषड भुकम पाया था जो कि गुजरात में जब गर्मिया आती है ना तो आश्वी करण तेज होने लगता है क्योंकि करकर एखा कहां से गुजरती है करकर एखा बारत के बीचों-बीच गुजरात से प्रिवेश्च करती है और आठ राजन सों कर गुजरती है तो यहां पर जून के महीने में 21 जून को सुर्ग की पानसुन की आरफ सागर साखा पस्मी घाट परवस से एक जून को ही टकरा कर माला बार तट परवर्सा करता है लेकिन उत्तर भारत की मैदान में पहुंचने में इसको टाइम लगता है उत्तर भारत के मैदान में पहुंचने में 10 जुलाई या 15 जुलाई का समय भी आजाता तो जब भूमी सूख जाती है गर्मी आने पर वस्थी करणके चलते यहाँ पर दूर तक नमक की परत की सफेद चादर बिच्वी दिखाई देती है, जिसे सफेद रगिस्तान केते हैं, दूर तक सफेदी नजर आएगी, सफेद सफेद भूमी नजर आएगी चाओ तरफ, इसको सफेद रगिस्तान भी बोलते हैं, ठीक है, और जून के बाद जुलाई तकाते आते हैं, जब दक्षिरी पस तो बरसात में इतना जब रजल मगून हो जाता है कि यहां पर क्यों तीन दीप इस्थल खंड के रूप में दिखाई देते हैं, यह तीन दीप कौन कौन से हैं, यानि इस्थल खंड के रूप में क्यों तीन दीप दिखाई देते हैं, क्योंकि चारोत पानी ही पानी होता है तुस्ता से पस्वी दृप को पच्छम दृप बोलते हैं पच्छम पच्छम को इंग्लिष में बोलते हैं, Western वेश्टर बेस्टर वेस्टर नाइलेंड पच्छम दृप और उसके पूर में खादेर दृप में बेला दृप तो वर्शाक में ईसा दिखाई देता है थे ना प कच्छ का रन का मतलब गजराती भासा में रिघीस्तानी छेत्रें निरंजन छेट्र होता है लिए प्लव्यक्वर्भ पोर्ण केसे किया कि यहाँ पर आबादी नहीं पाए जाती है अबाधी ने अब जिला बनाद यह किलया को क्योंकि आबादी भूत कम है भारत में जंगली गधों का एक मात्रा बहारण यहां पाए जाते हैं उनको सब्चित किया गया है है ना आप पढ़े होंगे यह हो गया कच्छ का रन जो कि में दलदली मैदान है एक तरह का भारत में अब हम दूसरा पढ़ेंगे काठिया वड़ इस मैप से जब अच्छर हैगा पसमी तर्टी मैदान को हमने कहां पांच भागों में बात कर अध्यन करेंगे कच्छ करण काठिया वड़ मैदान कॉंकर तट कनड़ तट और मालबार तट तो दूसरा हम पढ़ रहे हैं काठिया वड़ मैदान काठिया वड़ प्रादीप परिस्तित है कछ्च की खाड geen काथियावार मैदान कोजिए काथियावार प्रयदीब काथ्यावार मैदान के काथियवार मैदान के बीचों बीच उसकी मद्र का चेतल पहाड़ी है। जाषस मितलब होता है इसकी युचाइट डिका dat बिलकुल बीच की भागों को छोड़ दिया जाए तो काठिया प्राद्रीब का ज्यादा अतर भाग भाग मैदानी है है ना जो मद्ध में जो पहाड़ियां है वो लावा चट्टानों से बनी हुई है प्रादिपी भारत का भुखंड जब तूटकर अलग हो रहा था तो आप पड़ रखें हैं कि गरार के सहरे महराश के छेत्र में जालमखी लावा का प्रवा हुआ था है ना लावा चट्टान से बनी हुई यहां पर दक्कन ट्रैप पाई जाते हैं जिसकी चट्टाने बैसाल्ट की बनी हुई है तो लावा का प्रवा यहां पर गुजरात के छेत्रों में थोड़ा बहुत हो गया था इसके चलते जो गुजरात की पहाड़ियां है मांडव गिरनार एवरिधिं और ग पास की खेती होती है मांडव पहाड़ी बिल्कुल बिचो बीच है अचा एक चीज़े दिख लिए काठ्यावाड मैदान के उत्तर पूर्वी सिरा इधर उत्तर होता है और इधर पूर होता है तो उत्तर पूर्वी सिरे पर नल सरोवर जो की पक्चिय अभ्यारण क्या है ज मतलब समझ लेजे तो इसके बिल्कुल बीचो बीच मांडव पहाड़ी इस्तित है भारत में मांडव पहाड़ी अपकेंद्री अपवाह का उधारान प्रस्तुत करती है जब आप नदी प्रतुरूप पढ़े होंगे व्रिक्षाकार अपवाह प्रतुरूप है नदियों की धाराये कई तरह की प्रतुरूप बनाती है तो उसे में से आप केंद्री अपवाह प्रतुरूप और दूसरा है अब ही केंदरी अपवापतरूप जब किसी एक बिंदू से नदिया निकल कर बाहर ही दिशांकू प्रवाइद होती हैं किसी केंदरी भाग से निकल कर नदियां चारो दिशांकू पपरवाइट होती हैं बाँर की तरफ, इसको हम अपकेंदरी अपववाप पर दूरूप किरते हैं, चीकुत है? लेकिन जब नदिया चारो और से आ कर किसी एक ही जील या गड़्े में समाझां जाती हैं, तो इसको हम आपकेंदरी अपववाप पर दूरूप केरते हैं, भा नर्मदा और सोन बड़ी नदिया हैं, इसके लावा अमर कंटक पठार के दक्षडी भागों में कुछ नदिया बहा कर चलिया आती है, 36 गड़ वह चोटी नदिया है, तो अमर कंटक पठार भी अपकेंद्री अपवा का उधारन पर सुथ करता है, जहां से निकलकर नदिया ब होती हैं, जब मांसुन काल आता है, थोड़ी बहुत बारिश होती है, तो नदिया निकल पड़ती हैं, लेकिन छोटी नदिया होती है, समुद्र तर तक नहीं पहुच पाती हैं, अपनी मंजिल तक नहीं पहुच पाती हैं, उनमें पानी इतना कम होता है कि राजस्थान में बीच बीच में जहां गड़े हैं, जिसमें खारा जला है, जीलों का पानी खारा है, अब बाद में पढ़ेंगी को समुदर का पानी है कैसा है, रास्थान में जो लमडी जीले हैं या खारे पानी की जीले हैं, तो जो छोटी नदिया निकलती हैं, उन्हें खारे पानी की जील भादर नदी श्यायक निकलती है फिर से बता दू मांडो पहाड इसे निकल कर बाहर के और प्रवाहित होनेवाली नदिया हैं भोगवा भद्रा मच्छु और भादर मांडो इल से निकलकर भोगवा और भद्रा नदियां पूरों बहते हुए खमभात की खाड़िया जल गिराती है मच्छु नदी और गुजुरात की हैं कहां प्रवाहित हो रही हैं काथिया और मैदान में प्रवाइत होने वाली नदिया आया मच्छो नदी उत्तर क्यों प्रवाहित होते हुए कचके रन में विरिन हो जाती है जबकि भादर नदी पंस्टम की तरफ बेहते हुए पोरबंदर तट पर गिरती है है मांडो पहाडी की दक्षण में गिर नार पहाडी है उसके पुस्चिम दक्षण में गिर पहाडी है ठीक है गिर पहाडी के निकलकर पूरु दिशां प्रोहाःथ हuste है सके नाम है शैत्रुण जीए निकलकर पूरु दिशां प्रोहाइथ लिए क खाड़े में गिरता है ये तो आपने गुजरात के दो मैदान देखे कच्छकरन और काठियावड मैदान दक्छली गुजरात में भी मैदान है आप यहाँ पर देखेंगे तो पस्मी तटी मैदान का वह भाग पस्मी तटी मैदान का वह भाग जो दक्चली गुजरात में यानि खंबात की खाड़ी की पूरो मेश थी थे पस्वी तठी मैदान का वह भाग जो खंबात की खाड़ी की पूरो मेश थी थे उसे दक्चली गुजरात का मैदान कहते हैं क्या कहते हैं दक्चली गुजरात की मैदान मेदान पर चार परमुख नदियां प्रवाइट होती हैं, और खंबात की खाड़ी में गिरती हैं, दक्षरी गुजरात के मैदान पर चार नदियां प्रवाइट होती हैं, और खंबात की खाड़ी में गिरती हैं, साबर मती नदी, माही नदी, नरमदा नदी, तापी नदी, ह रुवाईत होती हैं खमबात इखाडी में चल गिराती हैं साबर मती नदी की मुहाने से लेकर तापी नदी के मुहाने तक खमबात इखाडी का जो पूर्वी तट है खमबात इखाडी का पूर्वी तट जो साबर मती से लेकर तापी नदी के मुहाने तक है वो एक दलदली भूमी के रूप में, या दलदली तट के रूप में है, करण चार नदियां यहाँ पर अपना मुहाना बनाती है, जिससे चार उतरब जल फैला होता है, इसके लावाँ खंबात की खाड़ी एक सकरा खाड़ी है, जब उच्छे जवार की इस्तिती होती है, तो कोंकर तट, कोंकर तट कहां से कहां तक है, कोंकर तट का विस्तार, दमन से लेकर गुवा तक है, दमन तक तो दक्षड गुजरात का मैदान है, दमन से लेकर गुवा तक कोंकर तट का विस्तार है, कोंकर तट या कोंकर तटी मैदान, दो राज्यों फैला हुआ है, यह महार watch और दक्षिन में गोवा में दो राज़ुं फैलावा टटी मैदान ही है का कॉंकर्ड टटी मैदान पर दो नदियाल प्रवाहित होती है पस्मी घाट पर्वत के पसमी ढाल प्रवस्क पस्मी घाट प्रवत के परस्मी ढाल से निकल कर परवह钓 ह वाली दो नदिया कोंकळ-30 मैदान पर प्रवाहित होती हैं यह नदिया है वयतरडा कि क्या है दौत में दो नदिया TV माँडवीIRE मलाास में भारत में दो नदिया एक एक वयतरडा और वैतरडी नदी गर्जात पहाड़ी से निकल कर उरिसा तटपर मुहाना बनाती है उसका नाम वैतरडी है गर्जात पहाड़ी को उरिसा उच्चे भूमी भी कहते हैं इसके पहले मैंने पढ़ाया था थोड़ दर पहले तो यह वैतरडी नदी लिगी महराष्ट में यहां पर जो नदी पुरहाइत होती है उसका नाम है वैतरडा किताब में मैंने बोला था कि पहला संस्क्रण है तो कुछ से टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है तो कहीं कहीं तो वहाँ पर वैतरडा को वैतरडी नदी लिग दिया गया है तो आप कृपय उसको सुधार लेजेगा तो अच आफिक वैतरडा मांडविर जुवारी नदीया है गोव में यह दो प्रमुक नदीया मांडविर जुवारी जब आप कभी गुंने जाएंगे तो एयरपोर्ट पे उतरेंगे जैसे वहाँ पर एयरपोर्ट है दाबोली में एयरपोर्ट या फिरेली स्टेसों पर आगर तो आपको इन दोनों नदियों को जगर जगर पार करना पड़ेगा दिखेंगे आपको अब बड़ा ही सुन्दर दिखता है चार तरफ नारियल के पेड़ होते हैं और इसे चोड़ाई में बहती रहती है तो वहां पर मांडवी जुवारी यही दो नदिया दिखेंगी आपक है चौथा है कन्नरतत् गोवा से लेकर मंगलोर तक पस्मी तटी मैदान का वह भाग जो गोवा से लेकर मंगलोर तक फैला हुआ है उसे हम कन्नरतत कहते हैं या इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कभी कभी शहर नहीं पूछके नदियां पुछ लेगा, यह लिखित में से कौन दो नदियों के बिच का नड़ तठेला हुआ है, तो गोवा की दक्षिण में यहाँ पर है, पस्मी घाट के पस्मी ढ़ाल से निकल कर, नित्रवती नदी, सुरी काली नदी पस्मी घाट परवत के पस्मी ढ़ाल से निकल कर काली नदी गोवा की दक्षडी सीमा पर प्रवाहित होती है यानि गोवा की दक्षडी में करनाटक है तो करनाटक और गोवा की यह सीमा है उसी पर काली नदी प्रवाहित होती है कहाँ निकलती है पस्मी कर नेत्रवती नदी के बीच का जो पस्मी तटी मैदान हैं से हम कन्नड तट कहते हैं कन्नड तट पर मुख्य रूप से चार नदियां प्रवाहित होती हैं पहली तो है काली पस्मी घाट से निकल कर पस्मी तटी मैदान पर स्वारी कन्नड तटी मैदान पर चार नदियां प् पर जहां पर कॉंकर तट महराश और गुवाम फैला हुआ है करनाटक राज में फैला हुआ है मंगलोर से लेकर कन्या कुमारी तक मालाबार तट का विस्तार है मालाबार तट मुख्यरूप से केरल में इस्थित है मालाबार तट मुख्यरूप से केरल राज में इस्थित है यहां की दो प्रमुख्य इस्ता है मालाबार तट की पहले तो दक्षडी पस्वी मांसुन की अरफ से अगर साखाया दक्षडी पस्वी मांसुन सबसे पहले एक जुन को पस्वी घाट परवर्ट के पस्वी ढाल से टकराकर मालाबार तट पर ही प्रसफोट के रुप में वर्षा करता यानि पहली बार टकराता और भारी होती है प्रसफोट के रुप में एक जुन के वर्षा होती है मालाबार तट पर दूसरी विशिस्ता ये है कि मालाबार तट तटी मैदानों में सबसे नीची भूमी किसकी है मालाबार तट की है तो नीची भूमी का मतलब होता ही समुद्र सतह से इसकी उचाई नहीं है नीची भूमी होने की कारण मुख्य भूमी में समुद्री जल अंदर तक घुस गया है जगा जगा अब समझें यह नीला छेतर है यह समुद्री पानी है जो मुख्य भूमी में अंदर की तरफ प्रवेश कर गया आप सहद अब देख पा रहे हो यह थोड़ सा और मोटाइम में बिना दू एक, दो, तीन यह यह इसको इस मैप में समझाओंगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा यहाँ पर देखते हैं नीची भूमी होने के चलते जगा जगा पर समुद्री जल मुख्य भूमी में अंदर की तरह पुरवेश कर गया है ठीक है जिसमें खारा जल पाया जाता है समुद्र का खारा पानी इसको हम बैक वाटर एरिया बोलते हैं क्या बोलते हैं पस्च जल छेत्र बैक वाटर एरिया इसको बोलते हैं इस थानी रूप से हम ऐसे यह जील की तरह दिखाई दिखाई देती हैं बिल्कुल जिसमें खारा-पानी पाय जाता है सुमुतुर का खारा-पानी भूमें अंदर की तरह प्रूस कर गया है, जिसे हम बस जल छेतर ब्रेकेट में बैक वाटर देरिया बोलते हैं इस ठानी रूपसे जिल की तरह दिखाई देती हैं और इन खारे पाने की जिलों को इस ठानी रूपसे हम कयाल कहते हैं वहां के लोग क्या बोलते हैं कयाल इस तरह से मलाबार्थट पर कई कयाल का विकास हुआ है जैसे जैसे वेंबानाट वेंबानाट कयाल दूसरी है अस्टमुदी कयाल तीसरी है कायम कुलम कयाल चौथी है मुरियाट कयाल इन में से 130 किलोमेटर की लंबाई वाली सबसे लंबी कयाल वेंबानाट है कहां मेलाबार्थट पर भारत में इसने हम लैगवोन जीले बोलते हैं हमने थोड़े पहले बोला था है कि जील नुमा दिखाई देती हैं तो ऐस जीलों को जो तट पर इस्थित होती है और उनका पानी समुद्री जल से मिला होता है तट पर इस्थित ऐसे खारी पानी वाले जीलों को जिनका पानी समुद्री जल से मिला होता है इने हम लैगून जील कहते हैं दैक वाटर एरिया भी कहते हैं मालाबार तट पर इस्थानी रुप से इसे कयाल कहते हैं, तो भारत में सबसे बड़ी लेगून जील कौन सी है, उडिसा में चिलका जील, उडिसा में चिलका जील, भारत में सबसे बड़ी लेगून जील है, यहाँ पर, यह चिलका जील, है ना, यह सबसे बड़ी, सबसे बड़ी खारे पानी की जील है, लेकिन सबसे बड़ी खारे पानी की अंता इस्थली जील पूछा जाएगा अंता इस्थली जील तो राजस्थान की सामभर जील है लेकिन सबसे बड़ी खारे पानी वाली जील चिलका है मालाबार तर्ट पर सबसे बड़ी लगून जील कौन सी है मालाबार तर्ट पर सबसे लगून जील या कयाल विंबानाड है 130 किलोमेटर लंबाई है तो ये जो कयाल होते हैं या लगून ये तीन तरफ से घीरे होते हैं किसे मुख के भूमी से घीरे होते हैं माल लेते हैं भारत का पस्मी तठ थोड़े दर के लिए समझने के लिए और उसके बाद ये है बास्मी तठ माल लेते हैं ये है भारत ये है दक्षिड भारत और इधर क्या है अरब सागर अरब सागर का पानी और ये कौन सा एरिया है ये है मालाबार्थट इसको ऐसे लिख देते हैं ये मुक के भूमि में चोकि ये नीची भूमी और छेतर है तो अहारा पानी मुक के भूम में अंदर तक घुश गया है जिसे किसक देर्माण हो गया है इस पर क्रिया से लैगोन झील कस सब्स नहीं लगातेश्व उर लगून का निर्माण हो गया है तो जो होते 3 तरफ से घीर होते हैं मुख्य हो में से इनके मोहाने पर समुदरी पानी का lagoon के खारेपानी से समुदर के खारेपानी का मिलन होता रहता्य मोहाने पर समुदरी लہरें लगतार तट की तरफ। उच्च ज्वैर की स्थितिम विश्स रूप से और ऐसे भी निरंतर सामा निरुप से तट की तरह प्रवाहित होती हैं, समुद्री लह रहे हैं, कैसे प्रवाहित होती हैं, ऐसे, है ना, ऐसे प्रवाहित होती हैं, तो समुद्री तरंगी जब तट से टकराती हैं, तो हमेशा तट का आपरदन करती हैं, है ना, इसके लिए नदियों दोर लाए गए ओसादों को वापस धक ळती है तरंगे क्योंकि नीची भूमी का छेत्र जिस पर समुदर का पाणी अंदर चला जाता है तो नदेख जो आवसाद लाती है उन अवसादों को समुदरी तरंगे अंदर की तरह फिर धक लती है क्रिया से क्या होता है इसके अलमा समुद्री लहरें खुद भी अपरदन क्रिया करती तर्टो पर जिससे मलवा प्राप्त होता रहता है बालो, मिट्टी, कंकर, बजरी, everything तो तरंगे जो बार-बार तर्ट से टकराती है तो इसका प्रड़ाम यह होता है यह जो लगून का मुँ है ना, यह दिरे-दिरे बंद होता रहता है अवसादों के जमाओ से लहरों के टकराने से अवसाद जमाओ होते हैं और अवसादों के जमाओ से लगून का मुँ बंद होता रहता है क्यों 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 कि आउसादों की जमाओं से औरोधक बनते रहते हैं लगून के मुहाने पर क्या बनते रहते हैं औरोधक औरोधक क्या करते हैं लगून के मुह को ध्रे ध्रे बंद करते रहते हैं ठीक है तो दो औरोधकों के बीच का वह सक्रा भाग जिससे होकर समुद्री पानी लगून के पानी से मिलता है उस सक्रे भाग को क्या बोलते हैं इस पिट उस सक्रे भाग को हम इस पिट बोलते हैं ये खुला छेत्र होता है जिससे लगून का पानी समुद्री पानी से मिल रहा होता है मालावार तठ पर एक प्रमुक बंदर गाई है कोची कोची ऐसे ही स्पिट पर बसा हुआ है कोची शहर में व्यापार की सम्होना बंदर गान छेतर है वेपार वाडिजी का छेतर है जहां जोगा प्रमाद होता उससी बहुत से लोग्ता है कंचारी टेकनिकल डक्षिता रखन इहां पर पूर्टगाली ऊकड़ा था जब यहां पूर्टगाली थे तो उन्हों कोची में बहुत सारे गत्विधियों के संगरहला हैं हमके किले हैं हाँ पर आप जाएंगे कोची तो आपको लगेगा कि आप पूर्टगाल में घूम रहे हो अलग कल्चर दिखाए देगा कोचिन का तो कोची में जनसंख्या बढ़ती चली गई तो जगह की कमी पड़ी तो कोची की विस्तार की रूप में एक दूइप यहाँ प वेंबानाट जिल में कोची सहर के कोची सहर के विस्तार की रूप में वेलिंगिटन दीप का निर्माड किया गया है यह कृत्रिम का मतलब मानो निर्मित यह कृत्रिम दीप है यानि मानो निर्मित दीप है प्राकृतिक नहीं है वेलिंगिटन दीप किस जिल में है या किस नियुक्स लगुन में, वेंबानाथ। यहाँ पर प्रतेख साल티ण में नमका opinion दौड ४्रतेजी सेवर्टा होती है। जिसमें धेर सारी ऐसी नाव होती है जिनकी चोड़ाई बहुत कम होती है लंबाई बहुत ज्यादा होती है एक ही नाव पर 50 लोग बैठकर चपू तेजी से चलाते रहते हैं कि देखते हैं कि नाव तेजी से भागती है 50 लोग एक ही नाव पर चपू चलाते हैं तेजी से नौकार दोड़ पर च्प किता जो लेगूण छेतर होते है्म मत से पालन के लिए लिए बहुत ऑनकूल छेतर होते हैं क्योंकि खनेजों की आपूरती चुकी मुखे भूमी में पूर्ठी जलते यहां पर समुद्री जल चैति है। इसके अलावा। समुध्री जल सांत रहता है लगून में। वनस्पतियां ज्यादा है। कि खने जो क्यापूरती ज्यादा हो रही है तो अनस्पधियां ज्यादा होगी दूसरा ये शान्त जल छेत्र है समुद्री जियों के लिए नर्सरी का काम करता है अपना प्रारंभी की विकास जैसे छोटी-छोटी मचलियां यहां बहुत ज्यादा पाएंगी बड़ी मचलिय ऐसे कलपना करना एक बात है लेकिन जब आप वहां पर बोटिंग करेंगे तो एकदम अलग दुनिया में आप खुद को पाएंगे आप ऐसे भी बोट होते हैं जो आपको 24 घंटे ठारने के सुधा देंगे बिल्कुल होटल की तरह रहते हैं हाला कि 24 घंटा वहां पर रुक में अपना अलग मज़ा होता है क्योंकि आप बड़े बोट में घुनते हैं तो छोटे-छोटे स्टीमर भी आपको आफर करते हैं कि हम कम पैसे में आपको स्टीमर कम जा देंगे तो आपको दूर-दूर तक स्टीमर की सेर कराते हैं इसमें बीच-बीच में गाउं भी मिले इस बात को जो लोग नहीं खाते हैं वो नहीं समझ पाएंगे तो ऐसे गाउं में जवाब पहुचेंगे जहां बहुत अच्छे अच्छे प्रजाते कि कार्ड तूना कौन-कौन से मचलियां पकड़ कहां पर रखते हैं और बड़ा महना बेचते हैं वो लोग और मचलिय मिल जाने पर उसको पकाएंगे कहां जिस बोट पे आप हैं उसी पर पकता है खाने के लिए तो खाने पीडिक चौकिल लों के लिए भी मज़ेदार जगोंती है तो इसके लावाँ भी अस्ट्रमुदी है मुरियाठ क्याल है तो केरल जो है लगून या क्याल का छेत्र है इसके रेट कलर से जो लाइन आप देख रहे हैं पूर्वी घाट परवत है पूर्वी घाट परवत की ठीक पूर्वी भाग में वाइट कलर की जो पट्टी आप देख रहे हैं पूर्वी भाग में पूर्वी तटी मैदान है पूर्वी तटी मैदान पूर्वी घाट के ठीक पूर्वी तटी के रूप में है। ज्स तरह से पस्मी तटी मैदान का निर्मार नदियों ने अपने जलोड अवसादों से किया है। अपने जलोड वासादों से किया है। प्राइड़ीपी भारत की अधिकास नदियां बंगाल की खाड़ी में अपना जलगी राती हैं, उदारण के लिए महा नदी, गोदावरी नदी, कृष्णा नदी, कावेरी नदी, तो पूर्वी घाट, प्राइड़ी भारत से बंगाल की खाड़ी की ओर प्रवाहित होने वा काट छाट दिया है, और बहा कर लाए गए अवसादों से, परवत को काटेंगे तुन्हें अवसाद प्राप्थ होगा ना, बालू, मिट्टी, कंकड़, everything प्राप्थ होगा, तो जगए-जगए काट छाट दिया है, और बहा कर लाए गए अपने अवसादों से, अपने मु मैदान की तुल्ना में अधिक हो गई है, जहां भी, जहां कहीं भी, पूर्वी तटी मैदान में नदियों का मुहाना है, और नदियों ने डिल्टा छेत्रों का निर्माण कर दिया है, वहाँ पर पूर्वी तटी मैदान की जो आउसत चोड़ाई है, वो एक सो आउसत 120 किलो मिटर है इसकी आउसर चोड़ाई है यानि काफी चोड़ा मैदान है इस मैदान की सबसे जबर चोड़ाई दिखाई देती है काविरी नदी के डेल्टा के पास यहाँ पर इसकी चोड़ाई बढ़कर चली जाती है 130 किलो मिटर तक ठीक है पूर्वी तटी मैदान उनमजन का उधारण है पूर्वी तटी मैदान उनमजन का उधारण है मतलब अप लिफ्टिंग समुद्र से बाहर निकल आया है आप यहाँ पर देख सकते हैं उनमजन का पड़ाम है अर्थाती सागर सता से बाहर निकल आया है सागर सता से बाहर निकल आने के काराण पूर्वी तट पर मगन तट की चोड़ाई अपक्छाक्रित कम दिखाई देती है पस्मी तट पर मगन तट की चोड़ाई जहां अधिक है वही पूरी तट पर मगन तट अपेक्चा क्रिट कम चोड़ा है ऐसे तट बंदरगाहों के विकास के लिए अनकोल नहीं होता है यही कराणा कि पूरी तट पर पस्मी तट की तुलना में कम बंदरगाहों का विकास हुआ है पूर्वी तटी मेदान पर मुख्य रूप से तीन जिलें पाए जादी है चिलका जिल दूसरी कोले रूप और तीसरी पुली कट जिल इनमें से चिलका जिल महानादी डेल्टा के ठीक दक्षिण में ओडिसा राज्ज में है पुली कट जिल आंद्र परदेस राज्ज में कृष्णा और गोदावरी नदियों के डेल्टा छित्र में है ये तर्ट परिस्थित नहीं है ये अन्तह स्थली जिल है जो की कृष्णा और गोदावरी नदियों के डेल्टा के ठीक मद्ध में स्थित है ये कुलेरु जिल और पुरिकट जील, तमिल नाडु और आंध्र प्रदेश राज्यों की सीमा पर स्थिथ है। चलका जील और पुलिकट जील यह दोनो जीलें देल्याओन जील के उधायरण है। पूर्वी तट पर ये दोनों लेगून जीलों के उधाय हैं जिनके बारे में आपने थोड़े दिर अभी पहला पढ़ा कि इसका निर्मार कैसे होता है समुद्र का खारा जल जब मुख भूमे में अंदर प्रवेश कर जाता है तो उसे लेगून जील का निर्मार होता है ये तो हम अंतह इस्थली डेलटाई जील कहते हैं आपसे कोशन पूछा जा सकता है कि निर्मार के तुन से डेलटाई जील है तो ये अंतह इस्थली डेलटाई जील है पतलब दोनों डेलटाओं की मध्य में स्थित है और तटपना होकर मुख के भूमे में अंदर है ठीक है उत्कल मैदान या उत्कल तट्ट दूसरा आंद्र तट्ट और तीसरा कोरो मंडल तट्ट उत्कल तटी मैदान सौत रेखा नदी से लेकर महानधी डिल्टा तक है या इसको ऐसा भी माना जा सकता है कि उत्कल तट्ट की मैदान स्वाड रेखा नदі को महाने से लेकर चिल्का जिल्ट रखे यह उतकल तटी मैदान पर परफित्फ होतने हुन उलि मुखिनदी है, हौनदी की डिल्टा छेतर में उतकल मैदान की चढ़ाई सबसे जादा है। पारदीप एक उतकल तटी मैदान पर स्थित सबसे प्रमुक बंदरगा है पारदीप जो की महानदी डिल्टा के छेत्र में ही इस्थित है, है ना, महानदी की डिल्टा की छेत्र में इस्थित पारदीप एक प्रमूख द्वीपी ये बंदरगा भी हम इसको उपका सकते हैं एक द्वीपी इस्थिति में ये है ना इसके लावाँ चिलका जील के ठीक दक्षिण में उडिसा राज्य में ही हलाकि चिलका जील के ठीक दक्षिण में उडिसा राज्य में ही यहाँ पर गोपाल पूरबंदरगा है यह एक छोटा बंदरगा है क्या है? छोटा बंदरगा है बिल्कुल दूसरा आंध्रतट की बारे में आपने उत्कुल तट पढ़ा आंध्रतट आंध्रतट चिलका जहिल से लेकर पुली कट जील तक आंध्रतट का विस्तार है आंध्रतट का निर्माड मुख्युरुप से दो नदियों ने अपने मुहाने पर डिल्टा के प्रसार द्वारा किया है कृष्णा और गोदावरी नदियों ने अपने मुहाने पर विस्त्रिट डिल्टा छित्रों का निर्माड करके आंधर तटी मैदान का निर्माड किया है इन दोनों नदियों के मुहाने पर विस्त्रिट डिल्टा छित्रों का निर्माड किया गया है जिससे इन दोनों नदियों के डेल्टाई छेत्र लगातार बंगाल की खाड़ी की तरफ विक्सित होते जा रहा है या विस्तरित होते जा रहा है जिससे इन दोनों नदियों के डेल्टाई छेत्रों में नई भूमी का निर्माण हो रहा है यानि आंध्र तटी मैदान की चोड़ाई अभी भी लगातार बढ़ती जा रही है इन दोनों नदियों के डेल्टाई छेत्रों के मद्य अंतह इस्थली कोलेरु जिल है जिसे हम डेल्टाई जिल भी कहते हैं क्या नम है कोलेरु जिल अंतरिस्थली डिल्टाई जिल है जिसे हम इस अंतरिस्थली या डिल्टाई जिल कहते हैं अतीत में कभी ऐसा समय था कि कोलेरू एक लेगून जिल थी यानि तठ परिस्थित थी वर्तमान में कोलेरू एक ताजे पानी की जिल है कर लिजिएगा एक अंतरिस्थली डिल्टाई जिल है और एक ताजे पानी वाली जिल है जबकि चिलका और पुलिकट ताजे पानी जिल नहीं है खारे पानी वाली जिल है कुलेरु वर्तमान में एक ताजे पाने की जिल है लेकिन अतीत में ऐसा था कि कुलेरु तठ परिस्थी था और एक लेगोन जिल हुआ करता था लेकिन जब कृष्णा और गोदावरी नदियों ने अपने मुहानों पर विस्तिर डेल्टा चेत्रों का निर्मार कर दिया और ड डेल्टा चेत्र आगी की तरफ बढ़ गए तो यह सुभाविक रूप से एक अंतर स्थली जिल बन गई है ना जिसे हम डेल्टा इजिल कहते हैं आंदर तथ पर दो प्रमुक बंदरगा है एक तो आंदर तथी मैदान के उत्तरी भागो में यहां पे आंदर तथी मैदान के उत्तरी भाग में विशाखा पट्टनम बंदरगा है दूसरा प्रमुक बंदरगा है, गोदावरी और क्रिष्णा नदियों के ठीक मध्य भाग में, ये गोदावरी नदी का डिल्टा आगे कितरों बढ़ा हुआ, ये क्रिष्णा नदी का डिल्टा आगे कितरों बढ़ा हुआ, इन दोनों डिल्टाओं के ठीक मध्य भाग में, म पट्नम बंदरगा है एक तीसरा छोटा बंदरगा भी है गोदावरी डेल्टा के ठीक उत्तर में यहाँ पर काकी नाड़ा बंदरगा है काकी नाड़ा गोदावरी डेल्टा में ही केंद्रसासित प्रदेश पुदुचेरी का एक छेत्र नहां पर है यनम गोदावरी डेल्टा में ही केंद्रसासित प्रदेश पुदुचेरी का छेत्र यनम इस्तित है इसके बाद तीसरा है कौरो मंदल तट पुली कट जीय से लेकर कन्या कुमारी तक कौरो मंदल तट का विस्तार है कौरो मंदल तट का जो मैदान है वो कावेरी नदी द्वारा बहा कर लाए गए जलोड आवसाद से पूरीतन से धका हुआ है कावेरी नदी द्वारा बहा कर लाए गए जलोड आवसाद से पूरीतन से धका हुआ है इसलिए जलोड आवसाद जहां भी एकठा होता है जाए गंगा घटी चाहे उत्तरभात के विशाल मैदान में जिसे हम गंगा का मैदान भी कहते हैं नदियां जहां भी पहाड़ों से काट कर धिर सारे आवसाद लाती है और मिचहा देती है तो इस हम जलोड मैदान कहते हैं तो कोरोमंडल तड़ भी विशतरि जलोड मैदान का Erfolg मेदान के निर्मार किस नहीं किया। कावेरी नदि नहीं किया तो ऐसे मैदान काफी उपजाव होते हैं तो कावेरी की जो घात यानि कोरोमंडल तट यह काफी उपजाओ मैदान है और यहां पर चावल की खेती सगन रूप में की जाती चावल की खेती के लिए परसेद्द छेतर है यह पूरी तटी मैदान में सबसे ज्यादा चोड़ाई कोरोमंडल तट पर ही मिलती है विशेश रूप से कावेरी नदी की डिल्टा छेत्र में जहां कोरोमंडल तट की औसच चोड़ाई 100 किलोमेटर है वहीं पूरी तटी मैदान की औसच चोड़ाई 120 किलोमेटर है है ना 120 किलोमेटर वहीं कोरोमंडल तट पर कावरी नदी की डेल्टा के पास पूरी तटी मैदान की चोड़ाई 130 किलो मेटर पाई जाती है सबसे ज़्यादा चोड़ाई हैं पर है कावरी नदी की डेल्टा के ठीक उत्तर में या चेन्नाई के दक्षण में पूदुचेरी केंदसासित प्रदेश केंदसासित प्रदेश पूदुचेरी की राजधानी या पांड़ी चेरी की राजधानी पांड़ी चेरी है जैसे हम पूदुचेरी भी कहते है केंदसासित प्रदेश की राजधानी पांड़ी चेरी जबकि ये चेन्ने की दक्षण में कुरमंडल तट पर इस्थित है जबकि कावेरी नर्दी के डेल्टा छेत्र में केंद्रसासित प्रदेश पांडिचेरी काही एक छेत्र कराईकल है यह डेल्टा छेत्र में आप देखेंगे कावेरी डेल्टा के ठेक दक्षण में कलीमर पॉइंट है इसे हम कहते हैं कलीमर पॉइंट कलीमर पॉइंट पर कोरो मंडल तट बिल्कुल 90 डिगरी पस्चिम की तरव घम जाता है ठीक है कलीमर पॉइंट से लेकर रामेशोरम यहां पर रामेशोरम है कलीमर पॉइंट से लेकर रामेशोरम तक का जो कोरो मंडल तट है वो पाक की खाड़ी कहते हैं कहां से कलीमर पॉइंट से लेकर रामेशोरम तक के छेत्र को यह हो गया पूर्ली तटी मेदान पूरी तटी मेदान की एक और विशिस्ता है जहां पर दक्षडी पस्वी मांसुन काल में कोरो मंडल तट सबसे पहले वर्षा प्राप्त करता है और भारत में सरवाधिक वर्षा का छेत्र है कब जब ग्रेश्म रेतु में दक्षडी पस्वी मानसून की अरफ सागर साखा यहां पहुंचती है तो सबसे पहले कोरो मंदल तट पर ही वर्षा करती है और यह भारत में सरवाधी के वर्षा वाला छेतर है वहीं कोरो मंदल तट दूसरी तरफ कोरो मंदल तट दक्षडी प यहां पर वर्षा नहीं प्राप्त होती है, बलकि यहां पर शीत काल में वर्षा प्राप्त होती है, जाड़े की दिनों में यहां पर वर्षा प्राप्त होती है, किससे होती है, उत्तर पूर्वी मांसुन से, उत्तर पूर्वी यानि उत्तर पूर्वी की तरफ से आने वाली जो पौने हैं, उत्तर पूरु इधर है, इधर उत्तर है और इधर पूरु है, तो उत्तर पूरु की तरफ से जो आने वाली पौने हैं, उनसे वर्षा होती है, शीत काल में भारतियु महादुई पर उत्तर पूरु ही प्रवाईत होती है, जैसे आपने पढ़ा होगा कि मानस मांसून का अर्थ है मौसम के अनुसार पौनों के दिशा उलट जाना या बदल जाना तो गर्मी की दिनों में भारती उप महादूई पर भारती महादूई पर उत्तर पूर्वी मांसून परवाहित होती है और को कि कोरो मंडल तत पर चकरा कर जाड़े की दिनों में आपर वर्षा करती है, तटी मैदान के बाद हम उत्तर भारत का विशाल मैदान देखेंगे, भारत के तट वरती मैदान अभी आपने देखा, है नो, ये सारा विवरन आपने भी पढ़ा, ठीक है, एक बार इसको आप देख सकते हैं किस तरह से लिखा हुआ है, यह प्रायदेपी भारत का पठार पड़ते हैं और उसके बाद उत्तर भारत का विशाल मैदान, इसलिए विवरन उपर दिया गया है, है न, तटी मैदान के उपर है, कंफ्यूशन एक जरूत नहीं है, यहाँ पे इसके बारे हम को जनकरे लिखी वी जिसको आप देख सकते हैं आई इसको हम मैब से समझते हैं। सिंदु गंगा और बरंपुत्र नदी तंत्रों नदी तंत्र का मतलब होता है मुख्य नदी और उसकी सहयक नदी तो इसको हम सिंदु गंगा और बरंपुत्र का मैदान भी बोलते हैं क्योंकि इसका निर्माड सिंदु गंगा और बरंपुत्र नदी तंत्रों द्वारा बहा कर लाए गए जलोड आउसादों से हुआ है इन दियों ने अपने जलोड आउसादों से इस बीच के भाग को भर दिया है यानि हिमाले प्रादिवी पठार के बीच के भाग को जलोड आउसादों से भर दिया गया है और इसी से बिल्कुल समतल सपाथ उपजाओ मैदान का यह पर निर्माड हुआ है जिसकी उचाई कहीं भी चाहे अगर आप पंजाब से असंत कहीं भी देखेंगे इसकी उचाई सागर सता से 200 मीटर से जादा नहीं मिलेगी अधिकतम उचाई कितनी है सागर सता से लगभक 200 मीटर तक है वास्तो में उत्तर भारत का मैदान एक भू अभ अभिनती गर्थ के रूप में उस भू अभिनती गर्थ में नद्यों द्वारा बहा कर लाए गए जलोड आउसाद भर दिये गया है यानि मिट्टी भर दी गई यह कुछ ऐसी कल्पना के जैसे गड़्धे में मट्टी पाट दे जाती है वैसे इसी मट्टी से भर दिया गय यह भू अभिनती गर्थ है क्या इसको हम समझ लेते हैं इधर साउथ और इधर नौर्थ यह हिमाले की तीन स्रेडिया है उत्तर में दक्षिड में प्राइदिपी भारत का पठार है बीज में वह अभिनती गर्थ है जिसे हिमाले से निकलने वाली नदियों ने अपने जलोड आउसादों से भर दिया हुआ कैसे जब टेथी सागर से टेथी सागर में लंबे समयकाल से आउसादी चट्टानों का जमा हो रहा था आउसादों के जमाओ से टेथी सागर में आउसादी चट्टाने बनी प्राइदिपी भारत का भुखंड उत्तरपूर की तरफ प्रोहित हो रहा था दबाव पढ़ने से हिमाले की तीनों स्रेडियां तेथी सागर में जमा आउसादी मलबा वलित हो गया आउसादी चट्ट रूप में बचा रह गया था, यानि उत्तर भारत का मैदान टेथिस सागर का औसेस्ट भाग है, जिसे प्रायदिपी पठार और हिमालय से निकलने वाली नदियों ने अपने जलोड औसादों से इसे भर दिया, इस मैदान में जलोड औसाद की गहराई इसको भर दिया, तो य इस पूरे मैदान में पंजाब से लेकर असन तक जलोड औसादों की गहराई, अधिक्तम गहराई कितनी मिलती है, 2000 मीटर या हम कहें तो 2 किलो मीटर, यानि कि इस सबसे गहराई प्रायदिपी पठार की तरफ जाएंगे तो जलोड औसाद की गहराई कम मिलेगी, क्योंकि ढ हिमाले की तरफ गहराई कम मिलेगी, लेकिन अधिक्तम गहराई अगर आप उतरेंगे, तो अधिक्तम गहराई आपको कितनी मिलेगी, यानि बिल्कुल बीच की भाग में यहाँ, यह बीच की भाग में अधिक्तम गहराई मिलेगी, तो अधिक्तम गहराई 2000 मीटर या 2 किलो म करेंगे तो आपको वैसी पथरीली भूमे मिलेगी बिलकुल चटान की तरह जैसे कि प्रायदेपी भारत के पठार में पथरीली भूमे मिलती है तो लेकिन अभी क्या है जलोड अवसादों से भरा हुआ है तो ये मुलाय मिट्टी से बना हुआ छेत्र उत्तर भारत का मैदान पंजाब से लिकर असम घाटी तक जो कि बिलकुल मुलाय मिट्टी से भरा हुआ है इसकी शिलाय भेद्ध है बड़े आसानी से आप यहां ड्रेलिंग कर सकते हैं तो चुकि मुलाय मिट्टी से बना हुआ पूरा छेत्र है इसलिए उत्तर भारत का मैदान चुकि मुलाय की तरह काम करता है इसको हम कहते हैं वाटर ट्रैप जल भृत की तरह मतलब सोखते की तरह काम करता है जिस तरह से सोखता पानी को सोख लेता है ना उसी तरह से उत्तर भारत का विशाल मैदान भी चाहे वर्शा जल हो या नदी का जल हो इसमें हमेशा नीचे की तरह भूमिगत जल यहां पर तो बड़े इस वक्ते और जल्दित की तरह काम करता है उत्तरभायत का मैदान क्योंकि इसकी मिठी मुलायम है इसलिए उत्तरभायत के मैदान में भूमिगत जल का विशाल भंडार पाये जाता है चाहे वर्षा हो या नदी जल सबको यह सोख लेता है इसमें वर्षा जल और नदी जल का संचय होता रहता है यह सुविधा प्रायदेपी भारत के पठार और हिमाले छेतर में नहीं है क्योंकि भूमी पत्रे ली है है यहां जो भी पानी कठा होता है वर्षा जल उदरारों में चला जाता है चट्टानों के बीच-बीच में दर रिचार्ज होते रहते हैं यहां ग्राउंड वाटर अंडर ग्राउंड वाटर से रिचार्ज होते रहते हैं उत्तर भारत के मैदान भी रिचार्ज होता रहता है क्योंकि मुलाय मिट्टी है पत्रिली भूमी जहां भी वहां पर भूमी का जल भंडार बहुत जादा नहीं मिल हुआ है पूरे उत्तर भारत के मैदान में नलकूप और कुवे चलंगे पंजाब में तो नलकूपों की संधनता इतनी जाद है कि हर पचास सो मीटर पर एक नलकूप लगाए गया है इसलिए पंजाब जो हरित करांती में सबसे आगे रहा क्योंकि सबसे खेती करने के लिए सागरा लखनोव इलहाबाद वारारसी पत्नाक कानपपूर कौका ताउर यहाँ पOsief बरने के लिए यहाँ पर उपजाओ च्रहें क्रेशी च्छेत्रों की यहाँपर कमी नहीं है तो बड़े असानी से चुकि पानी मिल जाता है इसलिए नलकूप और कुवा उच्छ भूमी जल्विभाजा का काम करती है अर्वली पर उस्रेड़ी उत्तर की तरफ बढ़ती है तुसे दिल्ली का टक कहते हैं दिल्ली के पास है ना अर्वली इस्रेड़ी के ठीक यहां पर पस्चिब में अम्बाला नाम का जगह है ठीक है यहां पर है अम्बाला इसको हम अम्बाला उच्छ भूमी कहते हैं क्योंकि उत्तर भारत की विशाल मैदान में ये उची भूमी का छेतर है इसकी उचाई समुद्र सतह से अधिक कम पाई जाती है यहां पर इसके दोनों तरफ आप जाएंगे तो आप समुद्र तल की तरफ नीचे चले जाएंगे मतलब उचाई कम पाएंगे सब उत्तर भारत की मैदान की सरवाधिक उचाई हैं अम्बाला उच्छ भूमी के पास मिलती है तो अम्बाला उच्छ भूमी उत्तर भारत की मैदान में जल्वी भाजक का काम करता है यानि अम्बाला उच्छ भू के अधार पर अगर हम देखें संग्राचनात्मक विशिस्ता के अधार पर तो उत्तर भारत की विशाल मैदान को हम चार भागों बाढ़ते हैं संग्राचनात्मक विशिस्ता जैसे भाबर, तराई, भांगर, खादर भाबर और तराई की बारे में आपने भुवाकर्तिक यु टाइम ही देना चाहता क्योंकि सरल भाग है आप पढ़ चुके होंगे तो संराचनात्र विश्यस्ता के दर पर चार भागों माड़ते हैं कौन-कौन सा है भाबर चेत्र, तराई चेत्र, खादर चेत्र और बांगर चेत्र तो भाबर तराई तो पढ़ लिए शिवालिक की तलहटी में यानि परवतबदी भागों में बड़े-बड़े गोलाश्मों का जमाव पाया जाता है और उसतन 10 किलोमेटर चोड़ी पट्टी में पंजाब से लेकर तिस्ता नदी तक पंजाब से लेकर तिस्ता नदी तक शिवालिक की तहलटी में 10 से 12 किलोमेटर की आउसत चोड़ाई में बड़े-बड़े गोलाश्मों का जमाव पाया जाता है जिसे भाबर चेत्र कहता है हिमाले से निकलने वाली नदिया जब भाबर निकलती हैं दक्षण में और दक्षण की तरह नदियां बहते हुए आती हैं तो भाबर छेत्र की चलते नदियों का जल बिल्कुल तितर बितर हो जाता है इस पस्ट धारा का भाव होता है दल्दली छेत्र का निर्मार हो जाता है इस कारण तो दल्दली छेत्र को हम जो कि शि नदी के मोर से लेकर तिस्ता नदी तक भाबर छेतर है, तो सिंदु नदी के मोर से लेकर तिस्ता नदी तक तराई छेतर भी पाये जाता है। खादर और बंगर उत्तर भारत की मैदान में नदी के पास की जो जमीन होती है नदी के पास का जो नमीन जलोड का मैदान होता है। इपनी चोड़ाई बढ़ा देती है, नदी के वल पानी की चोड़ाई नहीं बढ़ाती है, आवसादों की चोड़ाई भी बढ़ा देती है, तो नदी जब बाड़ करित हो जाती है, तो दोनों किनारों पर दूर तक के छेत्रों में मिट्टी बिछा देती है, हिमाला से काट क दूर का जो छेत्र है, यानि कि नदी इस घाटी में बै रही है, तो दूर का जो छेत्र होता है, ऐसे, यानि कि एक नदी यहां पर बैती है, आ रही है, गड़े में, एक यहां, तो बीच नदी की घाटी से दूर का जो उचाई वाला छेत्र है, यहां पर प्रतेक वर्स जलोड का नमीनी करण नहीं हो पाता, यह बहुत ही पुराना जलोड है, यह जलोड तब का है जब उत्तर भारत के मैदान का निर्माड हो रहा था, तब यहां कभी नदिया बहती थी, लेकिन अब यहां नदी उचाई वाले छेत्र में नहीं बहती है, तो नदी से दूर जो उ पंजाब से लेकर असन तक उत्तर भारत के मैदान की स्राण रचना एक समान नहीं है, इसमें विवेधिता पाई जाती है, छेत्री आधार पर, पंजाब से लेकर असन तक छेत्री आधार पर उत्तर भारत के मैदान की स्राण रचना में विवेधिता पाई जाती है, अंतर पाय जाता है पंजाब की मैदान की प्रक्रिती कुछ और है राजस्थान के मैदान की प्रक्रिती कुछ और यहां थार का मरुस्थल भी पाय जाता है गंगा घाटी की प्रक्रिती कुछ और है तो संग्रेशनात्मक विविधताओं के अधार पर उत्तर भारत के विशाल मैदा को चार भागों में बाठते हैं पहला है पंजाब का मैदान दूसरा है राजस्थान का मैदान इसमें आपको पढ़ने में सबसे ज़्यादा दिल्चस्पी रहेगी राजस्थान का मैदान पढ़ने में क्योंकि विविद्दा से भरा पढ़ा हुआ है राजस्थान का मैदान तीसरा है गंगा का मैदान, ठीक है, और चोथा है ब्रह्म पुत्र का मैदान, जबसे पहले में सुरू करेंगे पंजाब का मैदान, ठीक है, देखे, पंजाब का मैदान में सबसे पस्ची में सिंध का मैदान है सिंध, मैं सिंधू नहीं बोलाओ सिंध, सबसे पस्ची में भारती उक महादूइप में हिमाले के दक्षिण में प्रादिवी पठार के उत्तर में, सबसे पस्ची में सिंध का मैदान है, लेकि सिंध का मैदान के मैदान के निर्मार असम से लेकर पंजाब तक ही नहीं है बलकि उत्तर भारत के मैदान के मिमार असम से लेकर सिंद्र तक है लेकिन सिंद्र का छेतर पाकिस्तान में है और इसका निर्मान सिंद्र नदी द्वारा भाग कर लाए गए औसादों को भर देने से हुआ है यानि काटता हो चलो सिंद्ध नुदी के पूर में यह है पंजाब का मैदान ठीक है यह वाला हिसा पंजाब के मैदान के ठीक दक्षिड में यहाँ पर है राजस्थान का मैदान पंजाब के मैदान के पूर में यहाँ तक है गंगा का मैदान और ये वाला हिस्सा है, बरंपुत्र का मैदान, तो सिंध के मैदान के पूर में भारत में पंजाब का मैदान है, हेटिन डाल देंगे पंजाब का मैदान, दो नदियों की बीज की भूमी को दौब कहते हैं, पंजाब का मतलब होता है पांच नदियों की भूमी, पंजाब का पंजाब को मैंदा हमें पड़ रहा है सिंधु नदी की मुख्य सहायक नदीयों का पसिम से पूर की तरफ अगर आप करम देखेंगे तो इन नदीयों का करम है जेलम जेनाब रावी व्यास और सतलच पंजाब की भूमी इनी पांच नदीयों द्वारा बहा कर लाए गए जलोड आसादों के निक्षेपड से बनी है ये पांच नदियां है जो पंजाब में बहती है पंजाब का छेतर किवल भारत में नहीं है विभाजन के बाद पंजाब का छेतर भी पाकिस्तान में चला गया लेकिं यहां पर हम भारत पाकिस्तान नहीं करेंगे यहां पर हम पंजाब पढ़ेंगे तो पंजाब की भूमे भी पांच नदियों से बने हुई है ठीक है? कौन-कौन सी पांच नदिया है? यह सिंधु की पांच सहयक नदिया है जेलम चिनाव रावी व्यास अतलज ये मुख नदिया है सेंधु नदि की और इनी नदियों दोरा बहा कर लाएगे जलोड़ असादों से पंजाब की मेदान का निर्मार हुआ है पंजाब का वो हिस्सा जो भारत में इस्थित है उसका निर्मार रावी व्यास और सतलज नदियों दोरा बहा कर लाएगे असादों के निक्षेपन से हुआ है धेलम नदी पंजाब में जहां बहती हूँ पाकिस्तान का हिस्सा है भारत में ये क्यों कश्मीर में बहती है कहां बहती है कश्मीर में जब कश्मीर को पार करके पस्चिम में चली जाती है तो पंजाब में तो बहती है लेकिन हो कस्मीर का पंजाब है चेनाम नदी भी और रावी व्यास सतलज नदियों ने भारत में इस्थित पंजाब के मैदान का निर्मार किया है। दो नदियों की बीच की भूमी को हम दौाब कहते हैं। पंजाब पांच नदियों की बीच की भूमी है। सिंदु नदी से लेकर पूरू में सतलज नदी तक कुल छे नदियां हो गई, अगर सिंदु को सामिल करें, तो छे नदियां हो गई, सिंदु नदी से लेकर, तो छे नदियों के बीच कई दवाब पाय जाते हैं, दो नदियों के बीच में दवाब होता है, तो सिंदु से ले A, B, C, D, E. छे नदिया हैं, तो छे नदियों के बीच में पांच दवाब पाए जाएंगे. पहले दवाब का नाम है सिंदु सागर दवाब. सिंदु सागर दवाब हम पस्चिन से पूरव की तरफ चल रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि सिंदु सागर दवाब किसके किसके बीच होगा. सिंदु सागर दवाब सिंदु और जेलम नदि के बीच है, यहाँ पर. यहाँ पर हम लिग दें, सिंदु और जेलम नदि के बीच सिंदु सागर. उसके बाद चाज दवाब. सिंधु जेलम जेलम की पूरम जो नदी बहती है जेलम की पूरम उसका नाम है चिनाब तो जेलम प्लस चिनाब जेलम और चिनाब नदियों के विए चाज का दुआब है चिनाब नदी की पूरम जो नदी बहती है उसका नाम है रावी तो सिंधु, सागर, छाज, रेचना, रेचना, दुआब, रेचना दुआब है, चेनाब और रावी नदियों के बीच, उसके बाद है, बारी दुआब, बारी दुआब है, रावी, और रावी के पूर में कौन से नदी बेती है, व्यास नदी, इन दो नदियों के बीच है, सबसे पूरी दुआब है, बिस्त, बिस्त दुआब है, व्यास और व्यास नदी के पूर में कौन से नदी बेती है, सिंधु के साहब, सतलच, इन दो नद पहले तो आप सिंदु नदी की पांचों साहिक नदियां उनका करम याद रखेंगे कि सिंदु जेलम चिनाब रावी व्यास अतलच इस तरीके से फिर आप उनके बीच में दौाबों का नाम याद करने का प्रयास करेंगे सिंदु पंजाब में जो मैंने पहले बिता है कि रचनात्मक विसेस्ताओं के अधार पर चार भागों बाटा गया है उत्तर भारत की मैदान को तो पंजाब में भी खादर भूमी और बांगर भूमी पाई जाती है पंजाब में नदियों की समीब की जो खादर भूमी होती है पंजाब में पंजाब का मैदान दो राज्यों फेला हुआ है पंजाब और हरियाणा में ठीक है? भोल गया था बता दिया तो पंजाब में जो नदियों की समीप की जो नमीन जलोड का मैदान होता है, जिसे हम खादर भूमी कहते हैं, पंजाब में उसे स्थानी भासा में बेट कहते हैं, क्या बोलते हैं? खादर भूमी को बेट बोलते हैं तो कुछ ऐसा होता है ठीक है? बीच की भाग में यहाँ पर नदी बह रही है यहाँ पर ठीक है? यह नदी प्रोवाइट हो रही बीच की भाग में तो नदी की पास वाली जो जमीन होती है उसको इस थानी भासम क्या बोलते है? नए खादर भूमी को बेट बोलते है यहाँ भी बेट है और इधर भी बेट होगा है ना पंजाब में नदी नदी ओके दोनों तरप जो खड़ी ढ़ाल वाली भूमिया होती है ना, दोनों तरप राजस्थान का मैदान पंजाब के मैदान के ठीक दक्षिड में है या दक्षिड पस्षिब में है पंजाब के दक्षिड में और अरावली के पस्षिब में अरावली स्रेडी के पस्षिब में जब आप जाएंगे यह अरावली स्रेडी है इसके पस्षिब में राजस्थान क के मैदान का विस्तार है पंजाब के मैदान का ढाल भी दक्षडपूर की तरफ है क्योंकि यहां बहने वाली नदिया अरफ सागर की तरफ चली जाती है राजस्थान में भी निकलने वाली जो लूनी नदिया कच्किरन की तरफ चली जाती है तो पंजाब के मैदान की तरह अर आरावली के पश्री में इस्थित है राजस्थान का मैदान आरावली के पश्री में इस्थित है राजस्थान के मैदान कभी समुद्री छेत्र हुआ करता था बहुत पहले अतीत में यहां पर अरब सागर का विस्तार यहां तक हुआ करता था लेकिन बाद में जो सागर नितल है पीछे हट गया तो राजस्थान के मैदान का निर्मार समुद्र तली के पीछे हटने से हुआ है यानि अतीत में कभी ये समुद्र का हिस्सा था वो यूघ कों सा था मेस्व जो इक कल्प में यह समुद्र का हिसा हुआ इसका प्रमाड क्या थार राजस्थान में बहुत सी खारे पानी वाली नंकीन जहीं पाई जाती है और आवली के प्सें म्यार प्रोव में नहीं पाई जाएंगी और आवली के पस्चे में बहुत सी नमकीन पानी वाली जीले पाई जाती ही खारे पानी वाली जो कि इस बात का प्रमाढ है कि ये कभी यहाँ पर समुद्र का विस्तार हुआ करता था और समुद्र जब बाद पीछे हट गया तो खारे पानी वाली जिलें आवसेश की रूप में आपे छूट गई राजस्थान का मैदान एक शूष क छेत्र है बहुत कम वर्षा प्राप्त करता है बहुत कम वर्षा वाला इस थले भारत में और ये एक शूष क छेत्र है और आवली की पस्चिम में जैसे जैसे आप पस्चिम दिसा में जाएंगे और आवली की पस्चिम में वर्षा की मातरा अचानक से घट जाती है और आवली की पूरवी छेत्रों में गंगा घाटी के पाप्शिम दिशा में आप जैसे-जैसे जाएंगे वर्षा की मात्रा में और ज्यादा गिरा उटाती है, शुक्ष्कता बढ़ती चले जाती है, clear? पाप्शिम में जाने पर, यहां पर एक समवर्षा रेखा है, जो इसको पिला रटा दे रहा हूं, और आली की पाप्शिम मे 25 cm वार्षिक वर्षा की एक समवर्षा रेखा है 25 cm यह यह ऐसी रेखा है जो समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाती है कल्पना करिए समान वर्षा वाले स्थान को मिलाने वाली रेखा को हम समवर्षा रेखा कहते हैं बता रहे हैं कि इन सभी स्थानों पर एक जैसी वर्षा होती है तो राजस्थान में 25 सेंटीमीटर की समवर्षा रेखा 25 सेंटीमीटर की समवर्षा रेखा राजस्थान के मैदान को दो भागों में वाटती है ठीक है अरावली की अरावली स्रेडी की पस्षिम में एक सकरी प दक्षण की ओर एक सकरी पट्टी है जिसमें वर्षा की मात्रा 25 cm से अधिक पाई जाती है इसे हम क्या कहते हैं राजस्थान बांगर कहते है यह अरावली की पश्ची में जो राजस्थान का मैदान है सकरी पट्टी की रूप में उसे हम राजस्थान बांगर कहते हैं और वह वहां पर वर्षा 25 cm से अधिक होती है ये 25 cm की समोरशा रेखा जब कि राजस्थान बांगर की पस्चिम में जाने पर राजस्थान बांगर के आप पस्चिम अगर जाएंगे तो वहां पर वर्षा की मात्रा 25 cm से कम पाई जाती है आराली के पस् rhythm में 25 cm से अधिक वर्षा वाली सक्री पट्टी पाई जाती है उत्तर और दक्षिर दिशा में उसे हम राजास्थान बंगर केवेते हैं और राजास्थान बंगर पस्Ad जाने पर वर्षा की मातरा अचानत से 25 cm से भी नीचे गिर जाती है जिसे हम थार का मरुस्थर कहते हैं इसे हम इंडियन ग्रेट डेजर्ट भी बोलते हैं ग्रेट इंडियन डेजर्ट तो अरावली के पस्षी में राजस्थान बंगर है और उसके पस्षी में यहाँ पर ग्रेट इंडियन डेजर्ट है जो रजस्थान बंगर का भाग है वो अरावली के पस्वी में वास्तो में एक उपजाव जलोड मैदान का हिस्सा है जब मांसून काल में बारिश होती है रजस्थान में साल भर कोई भी नदी नहीं पहती जब दक्षडी पस्वी मांसून से थोड़ी बहुत आड़ता प्राप्त करता है अरावली तो अरावली की पस्वी ढ़ल से कुछ नदियां रजस्थान मैदान की तरफ प्रवाहित होने लगती है किसे पस्चमी ढाल से निकल कर कुछ नदियां राजस्थान मैदान की तरफ प्रवाहित होती हैं तो अरावली स्रेडी के पस्चमी ढाल से निकलने वाली नदियां राजस्थान बांगर को सीचते हुए दक्षड पस्चम दिसा में प्रवाहित होती हैं राजस्थान, बांगर और अरावली सुरीडि के मध्य में जलोड नदियों द्वारा सिचित मैंने बताने कि पस्टमी ढूल से नदिया निकलते हैं जो कि चली जाती हैं दक्षित पस्टमी दी सामें नदियों को भी कलर बना दू ये पहले नदी निकली दूसरी तीसरी, ये नदीände अबलू कुलर की तो अराले के पशे में नदीयो द्वारा सेचित जलोड उपजाओ मैदान की एक सकरी पट्टी पाये जाती है ऐसे, है न? ये जलोड मैदान की एक बहुत ही उपजाओ सकरी पट्टी है इसके वस्तितिका है राजस्थान बांगर और अरावलि के मद्ध में इस उपजाऊ जलोर सक्री पट्टी को रोही कहते हैं. क्या बोलते हैं? रोही. यानि के कुछ ऐसा है. इधर राजस्थान बांगर है. बांगर. उसके पूर रोही है. यानि नदियर द्वारा सिचित भू जो की जलोड उपजाव मैदान से बनी है और उसके पूर में क्या है अरावली है रोए छेत्र जो की अतिधिक उपजाव मैदान है राजस्थान में सबसे जढ़ा सघंखेती इसी रोए छेत्र में की जाती है और आवली के ठीक पस्ची में, क्योंकि ये नदियों दूरा सिचित भी है और जलोड उपजाओ मैदान है उपजाओ होने के चलते, रोही के छेत्र में सबसे ज़्यादा राजस्थान में यानि खेती के लिए राजस्थान में सबसे उपजाओ छेत्र क्या है? रोही का छेत्र है, रोही के पस्षी में राजस्थान बांगर है, गलत लिग दिया, राजस्थान बांगर, राजस्थान बांगर में खारे पाने की जहले पाई जाती हैं, जिनमें से तीन प्रमुक हैं, कौन-कौन से? रस्थान बांगर में खारे पाने की कुछ जेले पाई जाती हैं इनमें से तीन मत पूर है सांभर, डिडवाना और लूड करणसर सांभर, डिडवाना ये तीनों खारे पाने की जिले हैं कहां पे हैं? राजस्थान बांगर में थार मरुस्थल में नहीं हैं, राजस्थान बांगर में इस्थित हैं थार मरुस्थल में तो जिल बचे की नहीं, सब सोख लिया जाएगा क्योंकि तो गर्मी बहुत पढ़ती है, उपर से बालू में कुछ बचेगा नहीं, जाओ तरब बालू के टिबबे ही टिबबे हैं, तो वहाँ जिल नहीं पाए जाएगा, यह जो खारे पाने की जिले पाई जाती हैं, और आले की पस्चे में राजस्थान बांगर की छेतर मे जिल यहां पर चेलका है, लेकिन भारत की सबसे बड़ी अंतolphि एस्थली खारे पाने की जिल सामभर जिल है, राजस्थान की जो घिले हैं, यानि राजस्थान में अंत्रि अपोह का भी उधारन मिलता है, अंत्रिश्थान यानि नदियान तो निकलती हैं, लेकिन साहों से आकर राजस्थान की खारे पानी की जीलों में मिल जाती हैं इन खारे पानी की जीलों को हम प्लाया भी कहते हैं क्या बोलते हैं खारे फानी के जिलों क्या बोलते हैं पलाया जो कि इस बात का प्रमाण है कि कभी इस छेतर में ये छेतर समुद्री छेतर हुआ करता थे और ये समुद्र में डूबा हुआ छेतर था राजस्थान की पस्यमी डाल से निकलने वाली लूनी नदी, राजस्थान बांगर की पस्यमी च्छेत्रे उसे हम क्या बोलते हैं? थार मरुस्थल. थार मरुस्थल एक बहुती शुष्क छेत्र है जहां वर्षा 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है. लूनी नदी जो की अरावली की पस्वी ढाल से निकलती है थार मरुस्थल में चली जाती है कहां चली जाती है थार मरुस्थल में चली जाती है और ये थार मरुस्थल से होकर बहने वाली एक प्रमुक नदी है और साथ में राजस्थान की सबसे लंबी नदी है थार मरुस्थन बने वाली नदी कौन सी है लूनी नदी कहां से निकलती है अरावली के पस्चमी ढाल से और यह राजस्थान की सबसे लंबी नदी है दक्षिण पस्चिन दिसा में ढाल के नरूप तो प्रवाहित होती है लेकिन समुदर तक नहीं पहुँच पाती बलकि कच् के रन में विलीन हो जाती है यह भी एक कारणा की कच्छ का रन दल्दली छेत्र बना रहता है क्योंकि नदी आकर वहीं पर विलीन हो जाती है जलको बहां नहीं पाती है ठीक है अब हम देखते हैं थार मरुस्थल में क्या है हाँ अरावली पहाड़ी निकलती कहां से है यह भी देख लेना है यहाँ पर अरावली की पस्मिट हाल पर एक जिला है अजमेर है अजमेर में अरावली की एक नाग पहाड़ी है अरावली की पस्मिट हाल पर अजमेर जिले में नाग पहाड़ी सर्ल को बेटेवे बार करती है समूदर का हिसळा करता घक हाँ अरावली पस्मिट में राजस्थान बंगर यह राज्थान बंगर का छेत्र है और राज्थान बंगर के यह राज्थान बंगर है और उसके पस्जिमी छेत्र में यह थार मरुस्थाल ठीक है थार मरुस्थल एक उस्र कटिबंधी ये मरुस्थल है यानि जो उस्र कटिबंधी छेतर में होते हैं जहां गर्मी पड़ती जैसे भारत में लद्दाक भी एक मरुस्थल है लेकिन लद्दाक एक शीत मरुस्थल है बरुस्थल का मतलब होता है जहां बारिश ना हो, सिंपल से बात है, मरुस्थल दो प्रकार के होते हैं, जहां बारिश ना हो उसे बरुस्थल कहते हैं, दो प्रकार के होते हैं, शीत मरुस्थल और उसर मरुस्थल, इन सब बातों पर विश्व भूगल में अच्छे सिस्टर चाहोगी ठीक है तो थार्व उस्थर में तीन तरह की इस्तला किरतियां मिलती हैं बालू का इस्तूप तीन तरकी इस्तला कृतियों से विस्ष्ष्ष्ट है बालू का उस्थूप बालू का स्थूपों में ही एक विस्ष्ष प्रकार का बालू का स्थूप होता है, जिसे चापा कार बोलते हैं, चापा कार रेतीले टिबबे जो खीशकते रहते हैं, या चापा कार रेतीले स्थूप, चापा कार रेतीले टिबबे या बालू का स्थूप, या बालू का स्थ स्लाकिर्ती मिलती है दूसरी इस्लाक इयहां मिलते है छत्रक चठन भया थार मरुष्थल में clarify अर्यए रहा है यहां पर अर्यां वरुष्थल में यह नहीं है यह चारुषदेश छेवे तोप द् Expecto जो आर्द्र छेत्र हैं जैसे गुंगा खाटी या हिमाले यहाँ पर आर्द्र छेत्र है तो यहाँ पर बहते हुए नदी का काम महत्पूर हो जाता है यानि नदियां अपरदन करती है आर्द्र छेत्रों में जो वेट लेंड्स होता है लेकिन जो सुष्क छेत्र हैं ड्राइ लेकिन हवा है ती रगती हे और हवा जब रगती है तो बालू कड़ों को उड़ाती रती है अपनंे साथ तो बालू कड़ों से यूख्त हवाएं जब लगा तार किसी सता से चट्टान से टकराती है उनको तो नो हीनक्ताइग तो पेται पड़ाम यह हुआ कि पूरा का पूरा छेत्र बालुका टिब्बों से भर गया धिरे-धिरे, यानि चट्टानों के चुकड़े बालुका स्थोप में बदल गया, है न, यहां पाउन का काम मत पूर है, बाते हुगे, तो बालुका स्थोपों के निर्माट पाउन की चलते हु है कि उधर ही जाएंगे, लेकिन अपनी आकार को नहीं बदलते हैं, उसी आकार में रहेंगे, यह दिखते हैं किस तरह से दिखते हैं, जैसे, यह बालुका टिब्बा है, और यह अधर को आशुमन पीछे की तरफ क उसका डॉल है, यह सामने का डाल है, यह भी ड्ाल है, सामने का, और यह पीछे कंचायी वाल्ट कर डिखता चलाएगा है यह बालुका स्थोप्य पीछ्एकता चलािएगा एसे खड़ी ऐसे छत्रक चट्टाने मिलेंगे जब हवाएं बहती हैं तो मुलायम चट्टानों को तेजी से काटती चले जाती हैं अगर नीचे मुलायम चट्टाने हैं तो उनको तेजी से काटती चले जाती हैं और उपर की चट्टान अगर कठोर है तो उतनी तेजी से उसका परदन नहीं होता है जबकि निचली चट्टाने जो मुलाएं में उनका परदन तेजी से होता चला जाता है तो ऐसे चट्टानों को हम छत्रक चट्टाने कहते हैं उपर से छाते की तरह होती है और तीसरे इसला किरती है मरू उद्यान जो थार मरूस्थल मिलती है मरू उद्यान का मतलब दूर तक फैले हुए रेतिली सता जो दूर तक फैली हुई है और बीच बीच में उसमें कुछ कटिली जाडियां दिखाई देती है थोड़ी थोड़ी दोरी पे उसको मरूद ध्यान बोलते हैं जैसे क्यक्टास नाखफनी ये सब ठीक है तो तीन तरग इसला किरतिया दिखाई देती हैं यहाँ पर जो भी इसला किरतिया है वह पावन क्रिया द्वारा निर्मित हुई है बाते हुए पावन द्वारा है जैसे जो दपूर जैसal Mehr Vika और के यहार निर्मित है तो सफिके जैसे जोद्वपूर्स पीसली मेर बाड मेर, बिका मेर यह हो गया रजस्थान का मैदान ऐसी पत्रीली भूमे मिलेगी बिल्कुल चट्टान की तरह है जैसे कि प्राइदेपी भारत के पत्थार में पत्रीली भूमे मिलती है तो लेकिन अभी क्या है जलोड अवसादों से भरा हुआ है तो यह मुलाय मिट्टी से बना हुआ छेतर है उत्तर भारत का मैदान पंजाब से लिकर असम घाटी तक जो कि बरमपुत्र का मैदान है पंजाब से लिकर असम घाटी तक बिल्कुल मुलाय मिट्टी से भरा हुआ है इसकी शिलाएं भेद्ध है, बड़े आसानी से आप यहां ड्रेलिंग कर सकते हैं, तो चुकि मुलाएं मिट्टी से बना हुआ पूरा छेटर है, इसलिए उत्तर भारत का मैदान, चुकि मुलाएं मिट्टी से बना हुआ है, जलोड असादों से पटा हुआ है, इसलिए यह मै सोकता पानी को सोख लेता है न, उसी तरह से उत्तर भारत का विशाल मैदान भी, चाहे वर्षा जल हो, या नदी का जल हो, इसमें हमेशा नीचे की तरफ रिष्टा रहता है, और बड़े आसानी से इसमें भूमिगत जल का संचे होता रहता है, और नीचे जाने पर इसमें यहां तक भूमिगत पानी मिलता है, भूमिगत जल यहां पर, तो बड़े इस वक्ते और जल रित की तरह काम करता है उत्तर भायत का मैदान क्योंकि इसकी मिट्टी मुलायम है, इसलिए उत्तर भायत के मैदान में भूमिगत जल का विशाल भंडार पाय जाता है, चाहे वर जल दरारों में चला जाता है, चट्टानों के बीच में दरारों में पानी कठा रहता है, यहां पर वो सुविधा नहीं है, हाँ, जैसे 36 गड़ बेसिन, हरा छेतर दिखाई दे रहा है, जो हरे छेतर हैं, वहां पर मुलायम मिट्टी का छेतर है, या तटी छेतर, तटी छेतर बहुत जयादा नहीं मिलेगा भी तो चट्टानों के बीच जो दरार होते हैं उसमें पानी चला जाता है तो यह सोक्ते की तरह काम करता है, इसलिए बड़ी आसाने से उत्तर भारत के मैदान में नलकूप और कुओं द्वरासी चाहिए उस्था का प्रचलन हुआ है पूरे उत्तर भारत के मैदान में नलकूप और कुओं चलनगे पंजाब में तो नलकूपों की संधनता इतनी जादा है कि हर पचास सो मिटर पर एक नलकूप लगाए गया है दस लाखी नगरों की संध्या भी यहां खूब है जैसे दिली, मेरट, आगरा, लखनो, इलाबाद, वारारसी, पटनाक, कानपूर, कॉलकाता, बहुत सारे दस लाखी नगर है यहां पर इतना जन संध्या का बसाओ इसी लिए हो पाया, क्योंकि जन संध्या का पेट भरने के लिए यहां पर उपजाओ छेत्र है कृशी छेत्रों की यहां पर कमी नहीं है है ना तो बड़े असानी से चोड़ी यहां पे पानी मिल जाता है इसलिए नलकूप और कुवा तरह सिचाइवी वस्था का विकास हुआ है इस मेदान को अमबाला उच्छ भूमी जल्विभाजा का काम करती हैं पर कैसे अमबाला उच्छु भूमी इस मैदान में जलु भाजय का काम करती है और आवली परुसरेडी उत्तर की तरब बढ़ती है तो उसे दिल्ली का टक कहते हैं दिल्ली के पास है ना और आवली स्रेडी के ठीक यहाँ पर पस्षिब में अम्बाला नाम का जगह है ठीक है यहां पर है अम्बाला इसको हम अम्बाला उच्च भूमी कहते हैं क्योंकि उत्तर भारत की विशाल मैदान में ये उची भूमी का छित्र है इसकी उचाई समुद्र सत्ह से अधिक कम पाई जाती है इसके दोनों तरफ आप जाएंगे तो आ मैदान में जल्वी भाजक का काम करता है यानि अम्बाला उच्च भूमी गंगा नदी तंत्र को बंगाल की खाड़ी की तरफ बहने के लिए बादे करता है और सिंदु नदी तंत्र को अरब सागर की तरफ बहने के लिए बादे करता है तो उच्च भूमी जल्वी भाजक क काम करती है सरचनात्मक विशिस्ता के अधार पर अगर हम देखें संग्राचनात्मक विशिस्ता के अधार पर तो उत्तर भारत की विशाल मैदान को हम चार भागों बाढते हैं संग्राचनात्मक विशिस्ता जैसे भाबर, तराई, भांगर, खादर भाबर और तराई की बार रहे थे तो आपने पढ़ा कि गोलाश्मों का छेत्र श्रीवाली की परोधपदी भागों में आप हेडिंग डाल देंगे कि सरचनात्मक विश्यस्ता के अधार पर उप्तर भारत की मैदान को चार भागों बाढ़ते हैं मैं इस भाग में ज्यादा टाइम नहीं देना चाहता है क्योंकि सरचनात्मक विश्यस्ता के अधार पर चार भागों माढ़ते हैं कौन-कौन सा है भाबर चेत्र तराई चेत्र खादर चेत्र और बांगर चेत्र तो भापर तराई तो अपड़ लिए शिवालिक की तलहटी में यानि परवत्वदी भागों में बड़े-बड़े गोलाश्मों का जमाव पाया जाता है और सतन 10 किलोमेटर चोड़ी पट्टी में पंजाब से लेकर तिस्ता नदी तक पंजाब से लेकर तिस्ता नदी तक शिवालिक के तहलटी में 10 से 12 किलोमेटर की ऑसा चोड़ाई में बड़े-बड़े आती हैं तो भाबर छेत्र की चलते नदियों का जल बिल्कुल तितर बितर हो जाता है, इस पस्ट धारा का भाव होता है, दल्दली छेत्र का निर्मार हो जाता है इस करणा, तो दल्दली छेत्र को हम जो कि शिवालिक के तलहटी में भाबर छेत्र के बाहर आने पर 14-15 किलोमी तिस्ता नजी तक तराई छेतर भी पाय जाता है खादर और बंगर उत्तर भारत की मैदान में नदी की पास की जो जमीन होती है न नदी की पास का जो नमीन जलोड का मैदान होता है नदी की पास नमीन जलोड का मैदान होता है नए जलोड का मैदान होता है उसे हम खादर कहते हैं नदी से दूर जाने पर पूराने जलोड का मैदान मिलता है उसे हम बांगर कहते हैं नदी के पास जो नए जलोड का मैदान होता है उसे हम नया क्यों कह रहे हैं नदी प्रतेक साल जुलाई में बारिश शुरू हो जाती उत्तर भारत की मैदान में, नदियों में बार आ जाता है, नदि अपनी चोड़ाई बढ़ा देती है, नदि के वल पानी की चोड़ाई नहीं बढ़ाती है, आवसादों की चोड़ाई भी बढ़ा देती है, तो नदि जब बार करित हो जाती है, तो दोनों किनारों पर दूर के छेत्रों में मिट्टी बिछा देती है हिमाला से काट कर लए गए मिट्टी को बिछा देती है और खादर छेत्रों में प्रते एक साल उपजाव मिट्टी का नमीनी करण हो जाता है हर साल यहां नई मिट्टी बिछा दे आती है खादर की भूमी बहुत ज्यादा उपजाव होती है नदी की पास की जमीन होती है ये और बांगर जो ये नदी से दूर का जो छेत्र है यानि कि नदी इस घाटी में बैरी है तो दूर का जो छेत्र होता है ऐसे यानि कि एक नदी यहां पर बैती है आ रही है गड़े में एक यहां तो बीच नदी की घाटी से दूर का जो उचाई वाला छेत्र है यहां पर प्रतेक वर्स जलोड का नमीनी करण नहीं हो पाता यह बहुत ही पुराना जलोड है यह जलोड तब का है जब उत्तर भारत के ठीक है तो सरचनात्मक विश्चिस्ता के अधार पर उत्तर भारत की मैदान को चार भागों बाठते हैं अभी मैंने दिखाया लेकिन पंजाब से लेकर असन तक पंजाब से लेकर असन तक उत्तर भारत की मैदान की सरण रचना एक समान नहीं है इसमें विविद्रिता है राजास्थान के मैड़न की प्रकेति कुछ और यहां थार का मृस्तरोर विपाये जाता है गंगा घाटी के प्रकेति कुछ और है तो सग्रैसीनात्मक विषताओं के का धार पर छेत्री संग्रेशनात्मक वित्ताओं के अधार पर उत्तर भारत की विशाल मेदान को चार भागों में बाढ़ते हैं पहला है पंजाब का मेदान दूसरा है राजस्थान का मैदान इसमें आपको पढ़ने में सबसे ज़्यादा दिल्चस्पी रहेगी राजस्थान का मैदान पढ़ने में क्योंकि विविद्ता से भरा पढ़ा हुआ है राजस्थान का मैदान तीसरा है गंगा का मैदान ठीक है और चोथा है ब्रह्म पुत्र का मैदान सबसे पहले हम सुरू करेंगे पंजाब का मैदान ठीक है देखें तर भारत की मैदान में सबसे पस्ची में सिंध का मैदान है सिंध का मैदान पाकिस्तान में भारत का हिस्सा नहीं है सिंध के मैदान का निर्माण सिंधु नती दोरा लाए गए जलोडों के अवसाद से हुई है राजनीती की भाजन बाद में हुआ प्रकिर्टी ने अपना काम पहले ही कर दिया था और प्रकिर्टी बोलती कि उत्तर भारत के मैदान के निर्मार असम से लेकर पंजाब तक ही नहीं है बलकि उत्तर भारत के मैदान के निर्मार असम से लेकर सिंद्र तक है लेकिन सिंद्र क के पूरु में पंजाब का मैदान है, यहाँ पर काटता हो चलो सिंद्धुनदी के पूरु में यह है पंजाब का मैदान ठीक है, यह वला हिसा पंजाब के मैदान के ठीक दक्षिड में, यहाँ पर है राजस्थान का मैदान, पंजाब के मैदान मैदान के पूर में यहां तक है गंगा का मैदान और यह वाला हिस्सा है ब्रंपुत्र का मैदान तो सिंद के मैदान के पूर में भारत में पंजाब का मैदान है हेटिन डाल देंगे पंजाब का मैदान दो नदियों की वीज की भूमी को दुआप कहते हैं दो नदियों की वी सिंदु नदी की मुख्य सहायक नदियों का प्रस्यम से पूर की तरफ अगर आप करम देखेंगे तो इन नदियों का करम है जेलम, जेनाब, रावी, व्यास और सतलच पंजाब की भूमे इन्ही 5 नदियों द्वारा बहा कर लाे गये जलोर आसादों के निक्षेपड से बनी है ये पांच नदियां हैं जो पंजाब में बहती है पंजाब का छेतर किवल भारत में नहीं है विभाजन के बाद पंजाब का छेतर भी पाकिस्तान में चला गया लेकिं यहाँ पे हम भारत पाकिस्तान नहीं करेंगे यहाँ पे हम पंजाब पढ़ेंगे तो पंजाब की भूमे भी पांच नदियों से बने हुई है ठीक है कौन-कौन सी पांच नदिया है ये सिंधु की पांच सहयक नदिया है जेलम, चिनाब, रावी व्यास, अतलज ये मुख नदिया है सिंधु नदि की और इन्ही नदियों द्वारा बहा कर लाएगे जलोड़ असादों से पंजाब की मैदान का निर्मार हुआ है पंजाब का वो हिस्सा जो भारत में इस्थित है उसका निर्माड रावी व्यास और सतलज नदियों द्वारा बहा कर लाए गए असादों के निक्षेपन से हुआ है धेलम नदी पंजाब में जहां बहती हो पाकिस्तान का हिस्सा है भारत में ये के ओल कश्मीर में बहती है कहां बहती है कश्मीर में जब कश्मीर को पार करके पस्चिम में चली जाती है तो पंजाब में तो बहती है लेकिन हो कश्मीर का पंजाब है चेनाम नदी भी जम्मु क पसंनेल में विवा जब जब जम्मो कस्मिर को छोड़कर टेसा में प्रवहित होती हैं विवा जदुबुदुन पूरग की और इन दूआब की हम नाम देख लेते हैं ठीक है, पस्षिन से पूर की और इन दवाबों की नाम है A, B, C, D, E छे नदिया हैं, तो छे नदियों के बीच में पाँच दवाब पाए जाएंगे पहले दवाब का नाम है सिंदु सागर दवाब सिंदु सागर दवाब हम पस्षिन से पूरव की तरफ चल रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि सिंदु सागर दवाब किस के किस के बीच होगा सिंदु सागर दवाब सिंदु और जेलम नदि के बीच है यहाँ पर यहाँ पर लिख दें सिंधू और जेलम नदी के बीच सिंधु चागर उसके बाद है छाज द्वाब सिंधू जेलम जेलम की पूर में जो नदी बहती है जेलम की पूर में उसका नाम है चिनाब तो जेलम प्लस चेनाब जेलम और चेनाब नदियों के भी छाज का दुआब है चेनाब नदि की पूर में जो नदी बहती है उसका नाम है रावी तो सिंधु, सागर, छाज, रेचना रेचना दुआब रेचना दुआब है चेनाब और रावी नदियों के बीच उसके बाद है बारी दुवाब बारी दुवाब है रावी और रावी को पूर में कौन सी नदी बेती है व्यास नदी इन दो नदियों के बीच है सबसे पूर्वी दुवाब है बिस्त 20 दौब हैं व्यास और व्यास नदी के पूरों में कोँ से नदी बेती है सिंदु की साहब सतलच इन दो नदियों के बीच इन दौबों के नाम आपको याद रखना जरूरी है सिंदु छाज रेचना बारे दौब पहले तो आप सिंदु नदी की पांचों साहएक नदियां जो हैं उनका करम याद रखेंगे कि सिंदु, जेलम, चिनाब, रावी, व्यास, अतलच इस तरीके से फिर आप उनके बीच में दौबों के नाम याद करने का प्रयास करेंगे सिंदु, पंजाब में जो मैंने पहले बिता हैं कि रचनात में विस्षिस्ताओं के अधार पर चार भागों बाटा गया है, उतर भारत की मैदान को तो पंजाब में भी खादर भूमी और बांगर भूमी पाई जाती है पंजाब में नदियों की समीब की जो नवीन जलोड का मैदान होता है जिसे हम खादर भूमी कहते हैं पंजाब में उसे इस्थानी भासा में बेट कहते हैं क्या बोलते हैं, खादर भूमी को बेट बोलते हैं तो कुछ ऐसा होता है ठीक है बीच की भाग में यहाँ पे नदी बेह रही है यहां पर, ठीक है, यह नदी प्रवाइट हो रही बीच की भाग में, तो नदी की पास वाली जो जमीन होती है, उसको इस थानी भासम क्या बोलते हैं, नए खादर भूमी को बेट बोलते हैं, यहां भी बेट है और इधर भी बेट होगा है ना, पंजाब में नदीयों के दोन होगा, पंजाब की मैदान की बाद हम पढ़ेंगे रजस्थान का मैदान, रजस्थान का मैदान, पंजाब की मैदान की ठीक दक्षड में है, या दक्षड पस्षी में है, पंजाब की दक्षड में और अरावली की पस्षी में, अरावली स्रेडी की पस्षी में जब आप इसके पस्ची में राजस्थान के मैदान का विस्तार है पंजाब के मैदान का ढाल भी दक्षडपूर की तरफ है क्योंकि यहाँ बहने वाली नदिया आरफ सागर की तरफ चली जाती है राजस्थान में भी निकलने वाली जो लूनी नदिया कच्किरन की तरफ चली जाती है तो पंजाब के मैदान की तरह अरावली सॉरी पंजाब के मैदान की तरह राजस्थान के मैदान के अधाल भी किदर है दक्षडपूर की तरह है राजस्थान का मैदान हम पड़ रहे हैं इसको भी मिटा देते हैं यह पंजाब कमेदान पंजाब कमेदान आरावली के पश्री में स्थित है राजस्थान कमेदान कभी समुद्री छेत्र हुआ करता था बहुत पहले अतीत में यहां पर अरब सागर का विस्तार यहां तक हुआ करता था लेकिन बाद में जो सागर नितल है पीछे हट गया तो राजस्थान के मैदान का निर्मार समुद्र तली के पीछे हटने से हुआ है यानि अतीत में कभी यह समुद्र का हिस्सा था वो युक क कल्प में यह समुद्र का हिसा हुआ करता था इसका प्रमाध क्या है राजस्थान में बहुत सी खारे पानी वाली नमकीन जीले पाई जाती है उषेष की रूप में हापे छूट गई राजस्थान का मैदान एक शूष के छेत्र है, बहुती कम वर्षा प्राप्त करता है, बहुती कम वर्षा वाला इस थले भारत में और एक शूष के छेत्र है, अरावली की पस्चिम में जैसे जैसे आप पस्चिम दिसा में जाएंगे, अरावली की पस्चिम में वर्षा की मा मात्रा अचानक से घट जाती है कहां राजस्थान के मैदान में और आले की पस्चिम में यानि राजस्थान के मैदान में पस्चिम दिसान में जैसे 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 जाएंगे वर्षा की मात्रा में और ज्यादा गिरा उटाती है शुक्षकता बढ़ती चली जाती है पस्चिम मे वार्षिक वर्षा की एक समवर्षा रेखा है 25 सेंटिमीटर यह यह ऐसी रेखा है जो समान वर्षा वाले स्थानों को मिलाती है कल्पना करिए समान वर्षा वाले समान वर्षा वाले स्थान को मिलाने वाली रेखा को हम समवर्षा रेखा कहते हैं यह बता रहे हैं कि इन सभी स्थानों पर एक जैसी वर्षा होती है, तो राजस्थान में 25 सेंटीमीटर की समवर्षा रेखा, 25 सेंटीमीटर की समवर्षा रेखा, राजस्थान के मैदान को दो भागों में बाटती है ठीक है अरावली की अरावली स्रेडी की पस्षिम में एक सकरी पट्टी में ठीक है वर्षा 25 सेंटीमीटर से अधिक पाए जाती है अरावली की ठीक पस्षिम में उत्तर से दक्षण की ओर एक सकरी पट्टी है जिसमें वर्षा की मात्रा 25 cm से अधिक पाई जाती है इसे हम क्या कहते हैं राजस्थान बांगर कहते है यानि अरावली की पस्षी में जो राजस्थान का मैदान है सकरी पट्टी की रूप में उसे हम राजस्थान बांगर कहते हैं और वहाँ पर वर्षा 25 cm से अधिक होती है, यह 25 cm की समोर्षा रेखा, जबकि राजस्थान बांगर के पस्षी में जाने पर, राजस्थान बांगर के आप पस्षी में अगर जाएंगे, तो वहाँ पर वर्षा की मात्रा 25 cm से कम पाई जाती है, और आली के पस्षी में 25 cm से अ परशा की मात्रा अचानस से 25 से भी नीचे गिर जाती है जिसे हम फार का मरुस्तल कहते हैं इसे हम इंडियन ग्रेट डेजर्ट भी बोलता है ग्रेट इंडियन डेजर्ट अरराौली की पस्ची में रज्थान बंगर है और उसके पस्ची में यहाँपर ग्रेट इंडियन जो रजस्थान बंगर का भाग है वो अरावली के पस्वी में वास्तों में एक उपजाओ जलोड मैदान का हिस्सा है जब मांसून काल में बारिश होती है रजस्थान में साल भर कोई भी नदी नहीं पहती जब दक्षडी पस्वी मांसून से थोड़ी बहुत आठदता प्राप्त करता है अरावली तो अरावली की पस्वी ढ़ल से कुछ नदियां रजस्थान मैदान की तरफ प्रवाहित होने लगती है किसे पस्चमी ढाल से निकल कर कुछ नदियां राजस्थान मैदान की तरफ प्रवाहित होती है तो अरावली स्रेडी के पस्चमी ढाल से निकलने वाली नदियां राजस्थान बांगर को सीचते हुए दक्षड पस्चम दिशा में प्रवाहित होती है राजस्थान बांगर और अरावलिस र्रेडी के मध्वें, जलोड नदियों दौरा सिचित राजस्थान बांगर और अरावलिस र्रेडी के मध्वें, नदियों द्वरा सिचित глубुती है, मैंने बताने कि पस्वी ढ़ Deixa नदिया निकलते हैं जो कि चली जाती है दक्षिड पस्टिंद सामें नदियों को अभी बना दो ये पहली नदिय निकली दूसरी तीसरी ये नदिय अब बलू कलर की तो अरावली के पस्टिंद में नदियों दोरा सेचित जलोड उपजाओ मैदान की एक सकरी पट्टी पाए जाती है अईसे है ना ये जलोड मैदान की एक बहुत ही उपजाओ शकरी पत्ती है इसके वस्तितिक है राजस्थान बांगर और अरावली के मद्ध में इस उपजाओ जलोड सकरी पत्ती को रोही कहते हैं क्या believe आक बोलते है रोही यानि कि कुछ ऐसा है इधर राजस्थान बांगर है बंगर उसके पूर में रोही है यानि नदियों द्वारा सिचित भूमी जो की जलोड उपजाओ मैदान से बनी है और उसके पूर में क्या है? अरावली है रोही छेत्र जो की अतिधिक उपजाओ मैदान है राजस्थान में सबसे ज़्यादा सखन खेती इसी रोही छेत्र में की जाती है अरावली के ठीक पस्चि में क्योंकि नदियों द्वारा सिचित भी है और जलोड उपजाओ मैदान है उपजाओ होने की चलते रोही के छेत्र में सबसे ज़्यादा राजस्थान में खेती के लिए राजस्थान में सबसे उपजाओ छेत्र क्या है रोही का छेत्र है रोही के पस्चे में राजस्थान बांगर है गलत लिग दिया राजस्थान बांगर राजस्थान बांगर में खारे पाने की जहले पाई जाती है जिनमें से तीन प्रमुक हैं कौन-कौन से डिडवाना और लूड करण सर, संबर, डिडवाना, लूड करण सर, ये नाम है, ये तीनों खारे पाने के जिले हैं, कहांपे हैं? राजुस्थान बांगर में है ठारम रुस्थाल में नहीं है राजस्थान बांगर में इस्थित है ठार मरुस्थाल मे तो जिल बचे की नहीं तो भालू science में उप जाओ मैदान है तो वहाँ पर तीन जीले पाज़े जाते हैं इन में से सामभर भारत की सबसे बड़ी अनतहिस्थली अपोह का भी उधारण मिलता है अंतह इस्थली यानि नदियां तो निकलती हैं लेकिन समुद्र की तरफ न जाकर अंदर ही खतम हो जाती हैं तो रजस्थान भारत के एक ऐसा राज्य जहां अंतह इस्थली अपवा के उधारण मिलते हैं यहां अरावली की पस्मी ढाल से निकलने वाली जो नदियां होती हैं वो चारों दिशाओं से आकर राजस्थान की खारे पानी की जीलों में मिल जाती हैं इन खारे पानी की जीलों को हम प्लाया भी कहते हैं क्या बोलते हैं का बोलते हैं जो इस बात का प्रम्यान है कि इस छेत्र में यह समुद्री छेत्र हुआ करता था जैने समुद्र में डूबा वचेत्र था राजनित्तान की पस्ष्मी ढाल से निकलने वाली लुनी नदी राजन्थान बांगर की पस्ष्मी जो चेट्र उससे हम क्या बोलते हैं? थार मरुस्थ slippers एक बहुती शुष्क चेट्र है जहां वर्षा 25 सैंटी मिटर से भी कम होती है लूनी नदी जो की अरावली की पस्वी ढाल से निकलती है थार मरुस्थल में चली जाती है कहां चली जाती है थार मरुस्थल में चली जाती है और ये थार मरुस्थल से होकर बहने वाली एक प्रमुख नदी है और साथ में राजस्थान की सबसे लंबी नदी है थार मरुस्थन बने वाली नदी कौन सी है लूनी नदी कहां से निकलती है अरावली के पस्चमी ढाल से और यह राजस्थान की सबसे लंबी नदी है दक्षिड पस्चिन दिसा में ढाल के नरूप तो प्रवाहित होती है लेकिन समुदर तक नहीं पहुंच पाती बलकि के रन में विलीन हो जाती है ये भी एक कारणा की कच्छ का रन दलदली छेत्र बना रहता है क्योंकि नदी आकर वहीं पर विलीन हो जाती है जल को भाहा नहीं पाती है ठीक है अब हम देखते हैं थार मरुस्थल में क्या है हाँ अरावली पहाड़ी निकलती कहा से है यह भी देख लेना है यहाँ पर अरावली की पस्मिट हाल पर एक जिला है अजमेर है अजमेर में अरावली की एक नाग पहाड़ी है अरावली की पस्मिट हाल पर अजमेर जिले में नाग पहाड़ी से अरावली पर लूनी नदी निकलती है और थार बरुस्थल को बाते वे पार करती है थार बरुस्थल में सुझय कल्ब में समुद्र का हिस्सा हुआ करता था अरावली की पस्मिट में समुद्र का हिस्सा ठीक है थार मरुस्थल एक उस्र कटिबंदी ये मरुस्थल है यानि जो उस्र कटिबंदी छेतर में होते हैं जहां गर्मी पड़ती जैसे भारत में लद्दाक भी एक मरुस्थल है लेकिन लद्दाक एक शीत मरुस्थल है बरुस्थल का मतलब होता है जहां बारिश ना हो, सिंपल से बात है, मरुस्थल दो प्रकार के होते हैं, जहां बारिश ना हो उसे बरुस्थल कहते हैं, दो प्रकार के होते हैं, शीत मरुस्थल और उसर मरुस्थल, इन सब बातों पर विश्व भूगल में अच्छे सिस्टर जाओगी ठीक है तो थार्व उस्थल में तीन तरह की इस्तला किरतियां मिलती हैं बालुका इस्तूप तीन तरग इस्तला कृतियों से विशिस्ट है बालू का उस्तूप बालू का उस्तूपों में ही विशिस्ट प्रकार का बालू का उस्तूप होता जिसे चापा कार बोलता है चापा कार रेतियले टिब्बे जो खिशकते रहते हैं या चापा का रेतेले स्टूप चापा का रेतेले टिब्बे या बालू का स्टूप की पहले स्थिला किरती मिलती है दूसरी स्थिला किरती यहां मिलती है छत्रक चट्टाने मिलती है छत्रक शिलाएं छत्रक शिलाएं मिलती है और यहां तीसरी स्थिला किरती मिलती है मरू उ यहां पर थार मरुस्थल में, यह कहां से है बालू का टिब्बे, शुष्क मरुस्थल में बहते हुए पोवन का काम महत्य पूढ़ होता है, जो आर्द्र छेत्र हैं जैसे गरंगा खाटी या हिमाले, यहां पर आर्द्र छेत्र हैं तो यहां पर बहते हुए नदी का काम महत् परणों का काम यहां परणों का काम परणों दोरा किया जाता है आतीत में यहां पर चट्टाने हुआ करती थी दरातल पर लेकिन हवा यहां तीवर गती से बहती है और हवा जब यहां तीवर गती से बहती है तो बालू कड़ों को उड़ाती रहती है अपने साथ तो बालू चुकडे बालुका इस्तोप में बदल गया है ना यहां पावन का काम मत पूर है बते हुए तो बालुका इस्तोपों को निर्मार्ट पावन की चलते हुआ है पावन की दिशा में जो बालुका इस्तोप खिशकते रहते हैं उन्हें हम चापा का रेटेले टिब्बे कहते हैं उनको असली भासा में बर्खान बोलते हैं, एक शब्द में, ये रेतिले टिब्बे हैं जो प्रवन प्रवा की दिशा में खिशकते रहते हैं, जिदर हवा जाएगे उधर ही जाएंगे, लेकिन अपनी आकार को नहीं बदलते हैं, उसी आकार में रहेंगे, ये दिखते को बर खान किस तरह से दिखते हैं, जैसे, ये बालो का टिब्बा है, और ये पीछे की तरफ का उसका ढाल है, है ना, ये सामने का ढाल है, ये भी डाल है, सामने का और ये पीछे की तरफ भीशकता चला जाएगा, इसे चापकर बालो का अस्तूप और टिब्बा बोलते हैं, बरखान बोलते हैं, दूसरी सलेकिरती छत्रक चट्टाने हैं, छत्रक शिलाएं, वो कुछ, जब आप थारमरुस्थन जाएंगे तो बा खड़ी ऐसे चत्रक चट्टाने मिलेंगे जब हवाएं बहती हैं तो मुलायम चट्टानों को तेजी से काटती चले जाती हैं अगर नीचे मुलायम चट्टाने हैं तो उनको तेजी से काटती चले जाती हैं और उपर की चट्टान अगर कठोर है, तो उतनी तेजी से उसका अपरदन नहीं होता, जबकि निचली चट्टाने जो मुलाएं, उनका अपरदन तेजी से होता चला जाता है, तो ऐसे चट्टानों को हम छत्रक चट्टाने कहते हैं, उपर से छाते की तरह होती हैं, और तीसर काम इत्पूर होता है पाकिस्तान से लगता है वो पूरा का पूरा थार मरुस्थल से भरा हुआ है, थार मरुस्थल के लो भारत में नहीं, पाकिस्तान में चला गया है, लेकिन जो राजस्थान का जो बॉर्डर है, जो पाकिस्तान से लगता है, वहाँ इतना ड्राई एरिया होने के बाद भी, शुष्क होने के बाद भी, बहुत सारे जिले, बहुत सारे नगर यहां पर डेवलप हो गए हैं, सहर, जनगनों तो ज्यादा इसलिए सहर भी यहां बसके हैं, जैसे जोधपूर, जैसल मेर, बार मेर, बिका मेर, यह हो गया रजस्थान का मैदान.